नमस्कार साथियों, मैं हूं अनुराग मिश्रा। आप लोगों का इस वीडियो क्लास में एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग जो अभी अध्ययन जो कर रहे हैं वो मैंने एक सीरीज बनाई है जिसका नाम मैंने रखा है end game GS video series. वो क्यों रखा गया है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। मैं एक वीडियो डालूंगा किसी सब्जेक्ट का, उसमें शुरू से लेकर एंड तक उस सब्जेक्ट के बारे में दिया गया होगा और जितने भी यानी कि शुरू से लेकर एंड तक जितने भी तरह के आप एग्जाम देंगे उन एग्जाम में जो भी प्रश्न आएंगे उस सब्जेक्ट से संबंधित तो वो आप हल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने आधुनिक भारत का वीडियो मैंने डाला था, वो छः से सात घंटे का वीडियो था, तो यदि आप छः से सात घंटे का वीडियो है उसे यदि आप दो से तीन बार देख लेंगे तो जितने भी तरह के आप एग्जाम देने जाएंगे उनमें से उन प्रश्नों को आप हल कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने इंडियन पॉलिटी का डाला है, तो इंडियन पॉलिटी में जितने भी तरह के आपके जो प्रश्न आएंगे वो आप हल कर सकते हैं। किससे संबंधित? इंडियन पॉलिटी से संबंधित जितने भी तरह के आप प्रश्न आएंगे, ठीक है। तो GS वीडियो सीरीज मैंने इसलिए रखा है कि सारे सब्जेक्ट के इसमें वीडियो आएंगे और उसमें एक वीडियो में सब कुछ अंत कर दिया जाएगा और आखिर में लास्ट में एक वीडियो और डालूंगा जिसमें पूरी GS ही होगी, यानी साठ से सत्तर घंटे का जो वीडियो होगा उसमें पूरी की पूरी GS होगी और आप जो भी एग्जाम देना चाहेंगे उसे एक, एक से दो दिन पहले देख लें उसे और आप क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो साथियों आज थोड़ी सी बात भी करना चाहूँगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आप हमें सपोर्ट करते हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यदि नहीं करते हैं तो आप, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हुआ क्या है कि आप, मैं चाहता हूँ कि मैं इससे पहले नहीं कहता था, लेकिन मैं आज कहना चाहता हूँ आप लोगों से कि आप लोग जब वीडियो देखते हो आपको अच्छा लगता है तो रिक्वेस्ट है आपसे कि आप उसको लाइक कर दिया करें। शर्म आती है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप मत लाइक करें, अपना जहाँ पर भी जो करना चाहते हैं करें, लेकिन क्यों और डिसलाइक जब कोई कीड़ा करता है तो मैं ये चाहता हूँ कि उसमें जो कमी रह गई है वो कमेंट करके बता दिया करें, क्योंकि मैं दस से बारह घंटे का यदि मैं वीडियो बना लेता हूँ तो कोई व्यक्ति एक मिनट का समय तो दे सकता है, क्योंकि मेहनत की है मैंने, ये फालतू की बकवास करके नहीं किया है कि ऐसे कहीं से इधर उधर से कॉपी मार दिया, मतलब पूरा वीडियो इधर से कॉपी मार दिया, ऐसा तो नहीं किया है। बहुत मेहनत लगती है इसमें, ठीक है। पहले पीपीटी बनाओ, तमाम चीज़ें, वो मैं बार बार नहीं बताना चाहूँगा, बस इतना काफ़ी है बताना कि बहुत मेहनत लगती है। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप लाइक किया करें, उसे शेयर किया करें। अब एक बार और बात मैं बताऊँगा कि इस वीडियो को मैंने इतना लेट क्यों कर दिया, तो वो सबसे पहला कारण ये था कि ये जो चाहिए ज्योग्राफी का वीडियो था उसमें मैप की बहुत ज़रूरत पड़ती है, इसलिए एक एक मैप को बहुत संभाल के बहुत अच्छे से लगाया है मैंने, बनाना भी पड़ा है कुछ और भी बहुत सारी चीज़ें तैयारी करनी पड़ी। और दूसरा कारण है इस वीडियो को लेट करने का, वो मैंने जानबूझ के किया है। मैंने जो जी मैंने वीडियो डाला था, मैंने कहा था कि यदि आप इस वीडियो को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और अन्य लोगों तक पहुंचाएंगे, व्हाट्सएप, फेसबुक, जितने भी तरह के सोशल मीडिया है उस पर यदि आप पहुंचाते हैं तो मैं वीडियो दूसरा तुरंत डालूंगा। यानी कि जैसे हिस्ट्री का मैंने वीडियो डाला, आप लोगों ने अच्छा रिस्पॉन्स दिया हिस्ट्री को, आपने उसको शेयर किया, लाइक किया और भी कई लोगों को इधर उधर भेजा।
तो मुझे अच्छा लगा, मैंने तुरंत उसका दूसरा वर्जन डाल दिया, यानी कि तुरंत इंडियन पॉलिटी का डाल दिया जो कि 10 घंटे का था और 10 घंटे बहुत मायने रखते हैं और पूरी पॉलिटी थी। लेकिन पॉलिटी पर आप लोगों ने क्या किया, आपने एक बार में पूरी ताकत दिखा दी कि भाई साहब अब मन भर गया, अब तो जब शुरुआत ही हो गई है तो अब तो मैं सारे वीडियो डालूंगा ही, क्योंकि आप लोग शेयर करें चाहे ना करें। लेकिन ऐसा नहीं, यदि मुझे लगता है कि मैं मेहनत कर रहा हूँ तो उसका मैं थोड़ा सा फल, मतलब मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा आप लोग भी सपोर्ट करें, समझ में आया। तो आप लोग उसे शेयर किया करें, लाइक किया करें, और लाइक ज़रूर इसलिए कर दिया करें क्योंकि मान लीजिए किसी वीडियो पे 200 लाइक आते हैं तो कोई दो से या तीन डिसलाइक आ जाते हैं मान लीजिए, लेकिन ये जो डिसलाइक आए हैं वो शुरू में ही यदि आ जाते हैं तीन से चार लाइक होने के बाद ही, तो उससे क्या रहता है, क्योंकि आप लोगों को जो लाइक करने वाले हैं पसंद आता है, उन्हें लाइक करने में शर्म आती है, तो क्या रहता है कि जो कीड़े होते हैं जो डसते हैं अक्सर, मतलब हर प्रजाति, मतलब आप कोई भी वीडियो देखेंगे उसमें डिसलाइक होगा ही होगा। उस दुनिया में कितना भी, उस ब्रह्मांड में सबसे अच्छा वीडियो उसके बाद भी डिसलाइक हो, क्यों? कीड़े जो होते हैं वो डसना जानते हैं, तो कीड़ों की जो प्रजातियां होती हैं उनसे हमें कोई मतलब नहीं। तो आपको यदि अच्छा लगता है लाइक कर दिया करें, इससे क्या रहता है कि जो नया वीडियो देखने वाला होता है तो वो देखता है भाई साहब लाइक हैं इस पे वीडियो पे, तो क्या रहता है कि वो उसे अच्छा लगता है। क्योंकि मैं नहीं चाहता कोई अच्छा वीडियो बनाऊँ और कोई कीड़ा उसे डिसलाइक कर जाए, इससे क्या रहेगा दूसरों पर उस वीडियो का असर पड़ेगा, यानी कि वो खराब कैटेगरी में आ जाएगा। लेकिन मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ मेहनत करूँ तो वो सब लोग उसे अच्छे से देखें। एक लाइक और डिसलाइक से उसे फ़र्क तो नहीं पड़ता, लेकिन यदि लाइक कर देंगे तो बहुत खुशी की बात है, और अन्य लोगों को क्या होगा उसे देखने में क्या होती खिंचाव सा महसूस होता है और देखते हैं अच्छा लगता है, तो बस ये होता है। और एक बात कहना चाहूँगा इसमें शुरू करने से पहले कि होता क्या है कि जैसे मान लीजिए मेरी किसी को शक्ल पसंद नहीं है, मेरी आवाज़ पसंद नहीं है, कभी-कभी हो सकता है मैं तुतला जाता हूँ, मतलब हकला जाता हूँ, या कभी-कभी अटक जाता हूँ बोलते समय, ठीक है। तो वो चीज़ें होती हैं अपनी अपनी, ईश्वर ने सबको अपना अपना तरीके से बनाया है, तो उसमें तो मैं कुछ नहीं कर सकता, जैसा हूँ वैसा ही रहूँगा हमेशा से। तो कभी-कभी ऐसा लगता है जैसे आप लोगों को मैं, मैं अटक जाता हूँ कहीं पर भी, मतलब बोलते बोलते कोई शब्द जैसे अटपटा सा जाता हूँ, हिचकिचा जाता हूँ, तो उसका टेंशन न लिया करें, थोड़ा सपोर्ट कर दें, लेकिन आपको कोई गलत चीज़ नहीं मिलेगी, ये वाली भी बात है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ लेते हैं। चलिए तो आ, आगे बढ़ लेते हैं। ये है आपका इंडियन ज्योग्राफी यानी कि भारत का भूगोल के बारे में, और ये भारत के भूगोल का है grand father of all video, यानी कि ना ये पापा है, क्यों ये सभी वीडियो का पापा न होकर मैंने क्या बताया, ये दादाजी है। क्यों है, जब आप इसको देखेंगे तो लगेगा कि हाँ मैंने कोई वीडियो देखा था ज्योग्राफी का और जिसमें मुझे कुछ मिला था, ठीक है। समझ में आ गया ना कि आपको महसूस होगा कि हाँ सच में मैंने कुछ पढ़ा है, क्योंकि मैंने एक ही में कंबाइंड कर दिया है मैंने पूरा ज्योग्राफी, और इस तरह से दिया है कि आप लोग मैप के साथ समझ सकें। और इतना डिटेल में भी मैंने बताया है मैंने कि मैंने इसको मैं डेढ़ से दो सौ घंटे में इसे ख़त्म करूंगा, लेकिन उसके बाद भी दस से बारह घंटे में इसको मैं ख़त्म करूंगा शॉर्ट में। लेकिन इतना डिटेल में फिर भी है कि आप जब कोई क्वेश्चन सॉल्व करेंगे या फिर जब आप किसी एग्जाम में बैठेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ हम घर से पढ़कर आए हैं, ठीक है।
एक बार फिर से मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि यदि आप लोग वीडियो को यदि आप पसंद करते हैं तो लाइक जरूर कर दिया करें और शेयर जरूर कर दिया करें। मैं इस वीडियो के साथ एक पीडीएफ भी दूंगा, लेकिन पीडीएफ के बारे में मैंने एक शर्त नई बनाई है कि पीडीएफ एक से लेकर एक से लेकर अगर 150 तक या 150, 160, 170 तक भी पेज हो जाते हैं तो वो मैं आप लोगों को फ्री दे दूंगा। लेकिन 200 से ऊपर पेज होते हैं, यानी कि 200 क्रॉस कर जाता है, जैसे कि 199 तक मैं आप लोगों को फ्री दे दूंगा, क्योंकि एक पेज की पीडीएफ मतलब 10 पेज की पीडीएफ बनाने में समय लगता है एक से डेढ़ घंटे का। तो मैं चाहता हूं कि जो मेहनत कर रहा हूं उसका कुछ मिले। इस पीडीएफ को पेड करने का मकसद क्या है मैं, मैं आ, आ, आगे बता दूंगा, ठीक है। चलिए तो शुरू कर लेते हैं भारत का भूगोल के बारे में। तो आइए, तो सबसे पहले हम एक इसमें शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक नज़र बता देता हूँ कि इस वीडियो में मैं पढ़ूंगा क्या क्या, मतलब मैं आप लोगों को क्या क्या पढ़ाऊँगा, शॉर्ट में हल्का सा बता देता हूँ कि सबसे पहले मैं आप लोगों को इसमें बताऊँगा कि भारत की स्थिति, भारत की अवस्थिति, भारत की आकृति और विस्तार के बारे में। इसमें हम जानेंगे भारत के पड़ोसी देश की सीमा विस्तार के साथ के बारे में, भारत के अंतिम बिंदुओं के बारे में। इसमें हम जो पड़ोसी देश हैं उनसे कौन-कौन से राज्य टच होते हैं, इस तरह के ये भी जानेंगे। पांच ऐसे क्षेत्रफल वाले राज्य जानेंगे और भी कई सारी चीज़ें जैसे अंतर्राष्ट्रीय रेखाएं हैं उनके बारे में जानेंगे, प्रमुख चैनल या जल संधि या जल डमरू मध्य के बारे में हम जानेंगे। इसी में ही इसमें हम जानेंगे कि कर्क रेखा जो होती है भारत से किन किन राज्यों से होकर गुजरती है, भारत के प्रादेशिक जम प्रादेशिक समुद्री सीमा के बारे में जानेंगे, जैसे कि आपकी संलग्न क्षेत्र हो गया, अनन्य आर्थिक क्षेत्र हो गया, उच्च सागर हो गया, इस इसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। इसके बाद इसी में हम जो बात करेंगे कि भारत के भौतिक प्रदेश, जैसे कि आपका उत्तर में हिमालय के बारे में हम जानेंगे, ठीक है, ट्रांस हिमालय के बारे में जानेंगे, बृहद हिमालय के बारे में जानेंगे, उसमें बृहद हिमालय की प्रमुख जो हिम नदियाँ हैं उसके बारे में जानेंगे, प्रमुख चोटियाँ हैं उसके बारे में जानेंगे, ठीक है। मैंने लिख लिया है इसको, मैं एक नज़र आप लोगों को बता देता हूँ। इसके बाद मध्य हिमालय के बारे में जानेंगे, शिवालिक श्रेणी के बारे में जानेंगे, नदी घाटियों के आधार पर हिमालय का विभाजन के बारे में भी जानेंगे, जिसमें होगा जैसे पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय, असम हिमालय, ठीक है। इसके बाद हम इसी में हम बात करेंगे प्रायद्वीपीय पठार के बारे में। प्रायद्वीपीय पठार में कौन कौन सी आकृतियां शामिल की गई, जैसे कि अरावली श्रेणी, पूर्वी राजस्थान की उच्च भूमि, मालवा का पठार, बुंदेलखंड की उच्च भूमियाँ, विंध्याचल और बघेलखंड का पठार, छोटा नागपुर का पठार, मेघालय का पठार। इसके बाद दक्कन का पठार उसी में शामिल किया जाता है, उसमें भी हम जानेंगे, जैसे दक्कन के पठार में क्या क्या आ जाता है, सतपुड़ा श्रेणी, महाराष्ट्र का पठार, महानदी बेसिन, दंडकारण्य, तेलंगाना और आंध्र पठार, ठीक है। इसके बाद मध्यवर्ती उच्च भूमियों के बारे में जानेंगे, जिसमें अरावली हो गया, मालवा का पठार, बुंदेलखंड, ठीक है, ये चीज़ें हम जानेंगे इसमें। इसके बाद जैसे कि पश्चिमी घाट हो गया, पूर्वी घाट हो गया, उसमें जो पर्वत श्रृंखला है उसमें छोटी छोटी चोटियां हैं उनके बारे में जानेंगे, छोटी छोटी पहाड़ियाँ उनके बारे में जानेंगे। उसके बाद इसी में हम जानेंगे उत्तर भारत के मैदान के भी बारे में भी, ठीक है। उत्तर भारत के मैदान के बारे में भी हम इसमें बात करेंगे, जिसमें आप शामिल हो जाता है आपका भाबर वाला क्षेत्र, तराई वाला क्षेत्र, बांगड़ वाला क्षेत्र, खादर वाला क्षेत्र, डेल्टा के बारे में भी जानेंगे, तटवर्ती मैदानों के बारे में जानेंगे, पश्चिमी तटीय मैदानों के बारे में जानेंगे, पूर्वी तटीय मैदान के बारे में जानेंगे। उसके पूर्वी तटीय और पश्चिमी तटीय जो क्षेत्र हैं उनमें छोटे छोटे जो क्षेत्र हैं, जैसे कि आपका उत्तरी सरकार तट हो गया, कोरोमंडल तट हो गया, उत्कल तट हो गया और आपका कोंकण तट हो गया, मालाबार तट हो गया, इस तरह के क्षेत्र हम जानेंगे। इसके बाद भारत के जो द्वीप समूह यानी कि जो आइसलैंड हैं उनके बारे में जानेंगे, जैसे बंगाल खाड़ी, बंगाल की खाड़ी के द्वीप जानेंगे, उसमें हम अरब सागरीय द्वीप जानेंगे, जैसे अरब सागर में कौन कौन से द्वीप है, जैसे लक्षद्वीप किस किसमें है, लक्षद्वीप अपना कहाँ से कौन कौन से क्षेत्र तक विस्तृत है, लक्षद्वीप की राजधानी क्या है, इस तरह की चीज़ें जानेंगे। इसके बाद अप तट अप तटीय द्वीपों के बारे में भी जानेंगे वो क्या होते हैं। इसके बाद पश्चिमी तटीय द्वीपों के बारे में भी जानेंगे, पूर्वी तटीय द्वीपों के बारे में भी हम अलग अलग करके जान लेंगे। इसके बाद भारत की नदियाँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं उनको भी हम इसमें बात करने वाले हैं। भारत की नदियों को जैसे मैंने बताया था दो भागों में बांटा जाता है, जैसे हिमालयी अपवाह तंत्र और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। हिमालयी अपवाह तंत्र को तीन भागों में बांटा जाता है, उसको हम जानेंगे। हिमालयी अपवाह तंत्र को किस किस में बांटा जाता है, सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंधु की नदियों, सहायक नदियों के बारे में भी जानेंगे। जैसे सिंधु की सहायक नदियाँ झेलम हो गई, चिनाब हो गई, रावी हो गई, सतलज हो गई। गंगा की सहायक नदियों के बारे में जैसे चंबल, यमुना, सोन, रामगंगा, घाघरा, गंडक, कोसी। इसके बाद ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियों के बारे में जैसे पगला दिया, ये वो फलाना, इनका तमाम तमाम तरह की होती हैं। इसके प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र के बारे में भी जानेंगे, यानी जो दक्षिण की नदियाँ हैं उनके बारे में हम इसमें बात करेंगे, जिसमें आपका हो जाएगा बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियाँ, ठीक है, जिसमें आपकी महानदी आती है, गोदावरी आती है, ब्राह्मणी आती है, बैतरणी आती है, स्वर्णरेखा आती है आदि जैसी नदियाँ। इसके बाद कृष्णा आती है, कावेरी आती है। इसके बाद अरब सागर में जल गिराने वाली नदियाँ, यानी बंगाल खाड़ी के बाद अरब सागर में जल गिराने वाली नदियों के बारे में भी हम इसमें बात करेंगे, जैसे नर्मदा हो गई, तापी हो गई, साबरमती हो गई, माही हो गई, घग्गर हो गई और बहुत सारी नदियाँ, जैसे गुजरात की कुछ नदियाँ हैं सतरंजी, भादर। इसके बाद केरल में है भरतपुझा, पेरियार, पाम्बा। इसके बाद मेघालय में कुछ नदियाँ हैं आपकी उनिया, उनमें अन्य नदियों जो हैं उनके बारे में हम हल्का सा बात कर लें। कर्नाटक की कुछ नदियाँ जैसे कि गंगावेली, शरावती, गोवा की कुछ नदियाँ हैं, पश्चिम बंगाल की कुछ नदियाँ हैं, कर्नाटक की कुछ नदियाँ हैं, ठीक है। तो समझ में आ गया ना। उसके बाद उन नदियों की लंबाई के बारे में जानेंगे, यानी सबसे लंबी नदी कौन सी है, सबसे बड़ी नदी कौन सी, इसके बारे में हल्का सा हम जानेंगे। भारत के प्रमुख झीलों के बारे में हम इसमें चर्चा करेंगे, जैसे क्या कि विवर्तन की झीलें हैं, ज्वालामुखी क्रिया से बनी झीलें हैं, लैगून झीलें हैं, हिमानी द्वारा निर्मित झीलें हैं, वायु द्वारा निर्मित झीलें हैं, इनके बारे में हम बात करेंगे। इसके बाद अन्य कुछ झीलें जैसे छोटे मोटे क्षेत्र की भी झीलें, जैसे लोकटक झील, डल झील, शेषनाग झील, उदय सागर, फतेह सागर, राजसमंद, बेम्बानाथ, मानसरोवर, अनंतनाग, पिछोला, ऐसे कुछ अन्य झीलें हैं, उनके बारे में जानेंगे। इसके बाद भारत के प्रमुख जलप्रपात यानी कि जो झरने होते हैं या कहें जो वाटरफॉल्स होते हैं उनके बारे में भी हम इसमें बात करेंगे, जैसे शिव समुद्र, शिव समुद्रम हो गया, कुचिकल हो गया, कोकल हो गया, येना हो गया, येना भी बोलते थे, येना, इसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। इतना यानी कि हम इसको हम शॉर्ट में बनाएंगे क्योंकि लोगों ने कहा ज़्यादा बड़ा वीडियो से थोड़ी सी परेशानी आती है, तो मैं सोचता हूँ कि एक जैसे वीडियो है तो उसके दो पार्ट कर दूँ, इससे क्या रहेगा कि आप लोगों की परेशानी नहीं होगी, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि आप लोगों को किसी भी तरह की कोई परेशानी हो। तो इसमें हम बात कर ली कि क्या क्या हम इसमें पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इसको रख देता हूँ मैं अलग। तो शुरुआत कर लेते हैं भारत में स्थिति एवं भारत की अवस्थिति या स्थिति एवं विस्तार के बारे में, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ लेते हैं। एक नज़र हम इसमें हल्का सा डाल लेते हैं कि ये मैंने जो मैप बनाया है इसमें क्या किस तरह से हम उसमें पढ़ेंगे। तो हम एक नज़र डालते हैं, जैसे भारत का क्षेत्रफल कितना था इसके बारे में हम इसी में बात करेंगे। भारत का विस्तार, भारत की स्थिति दक्षिण से उत्तर की ओर, भारत की मुख्य वो सॉरी मुख्य भूमिका क्या है इसके बारे में जानेंगे हम। पश्चिम से पूर्व तक के भारत का विस्तार के बारे में हम इसमें जानेंगे। मुख्य भूमि की तटीय सीमा के बारे में हम जानेंगे, ठीक है, और कुछ द्वीपों के बारे में हम इसमें बात करने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ लेते हैं। तो आइए बात कर लेते हैं आकृति, स्थिति एवं विस्तार के बारे में। भारत की अवस्थिति, भारत का विस्तार और भारत की जो आकृति है वो किस पर, ग्लोब के ऊपर हम एक नज़र डाल लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह से समझते हैं जो हम कभी भी न भूलें। शॉर्ट में है लेकिन इतना भी शॉर्ट में नहीं है कि आप लोगों को परेशानी हो, ठीक है। इतना डिटेल में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो एक नज़र पहले डालते हैं हम लोग ग्लोब पर, यानी कि ये है आपका जीरो डिग्री, यानी कि जीरो डिग्री अक्षांश, ठीक है, जिसको हम कह देते हैं विषुवत रेखा। तो विषुवत रेखा के जो उत्तर वाला भाग है उसको हम कहते हैं उत्तरी गोलार्ध, ठीक है, यानी कि जो उत्तर वाला भाग है इसको हम कहते हैं उत्तरी गोलार्ध, और विषुवत रेखा के जो दक्षिण वाला भाग है उसको हम कहते हैं दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है। तो ऐसी लेटी लेटी जो रेखाएं हैं उसको हम कहते हैं अक्षांश। तो उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में जीरो डिग्री देशांतर बांटती है। इसके बाद इस ये समझ में आ गया ना, यानी कि पृथ्वी जो है वो इस तरह से आप मैंने मैंने बताया, यानी कि ये जीरो डिग्री देशांतर जाता है, इसके उत्तर वाला भाग उत्तरी गोलार्ध, इसके दक्षिण वाला भाग दक्षिणी गोलार्ध। इसके बाद ये आपका जीरो डिग्री याम्योत्तर, यानी कि जीरो डिग्री देशांतर जो है वह पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है, यानी कि पृथ्वी का इस ओर वाला भाग, यानी कि इस ओर वाला भाग कहलाता है, यानी कि इस तरह से ये जो भाग है इसको हम कहते हैं पूर्वी गोलार्ध, और इस तरफ का भाग जो है जीरो डिग्री देशांतर वाला वो है पश्चिमी गोलार्ध, ठीक है। समझ में आ गया ना। तो मैंने क्या बताया, इस तरह से आप देख सकते हैं जीरो डिग्री देशांतर जो है जीरो डिग्री देशांतर पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध में बांटती है, और जीरो डिग्री अक्षांश यानी कि विषुवत रेखा उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में बांटती है, ठीक है। तो आपका भारत की जो आकृति है वह चतु-, चतुष्कोणीय, यानी कि भारत की जो आकृति है वह कितने कोण बनाती है, एक दो तीन चार, चार कोण बनाती है, इसलिए क्या बोला जाता है इसको, चतुष्कोणीय है। इसके बाद अक्षांश की दृष्टि से बात यदि की जाए तो भारत उत्तरी गोलार्ध का देश है। कैसे, यानी कि मैंने बताया था जीरो डिग्री अक्षांश जो है इसके उत्तर वाला भाग उत्तरी गोलार्ध, दक्षिण वाला भाग क्या कहलाता है, दक्षिणी गोलार्ध कहलाता है। तो अक्षांश की दृष्टि से भारत उत्तरी गोलार्ध का देश है, और देशांतर की दृष्टि से यदि बात की जाए तो पूर्वी गोलार्ध के मध्य में यहाँ है पूर्वी गोलार्ध का देश है, क्योंकि मैंने बताया था जीरो डिग्री देशांतर जो है वह पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध में बांटती है, और जीरो डिग्री अक्षांश उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में बांटती है, ठीक है। इसका विस्तार की बात की जाए यानी भारत का जो विस्तार है वह आपका आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी गोलार्ध है, यानी कि मैंने बताया था यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी कि ये उत्तरी गोलार्ध छः उत्तर वाला, तो क्या बताएंगे, अक्षांश की बात की जाए तो उत्तरी गोलार्ध में है, और देशांतर की बात की जाए तो पूर्वी गोलार्ध में ये स्थित है। तो अक्षांश की भी बात हो रही है तो क्या बोलेंगे हम, आठ डिग्री, यानी कहाँ से शुरू होता है, यहाँ से, ठीक है, यहाँ से, ठीक, ये होता है यहाँ से आपका आठ डिग्री, ठीक है। तो सॉरी यहाँ से शुरू होता है आठ डिग्री, तो आठ डिग्री चार मिनट से लेकर ऊपर चलते चलेंगे नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह ऐसे करते चले जाएंगे और यहाँ पर पहुँचेंगे, यहाँ पर आ जाएगा आपका थर्टी सेवन पॉइंट सिक्स, यानी कि थर्टी सेवन यानी कि सैंतीस डिग्री चार मिनट उत्तरी गोलार्ध में आपका स्थित है। इसके बाद तो अब अगर देशांतर की बात की जाए तो देशांतर की बात यदि कर लिया है तो ये मैंने बताया था कि ये जीरो डिग्री देशांतर है, तो जीरो डिग्री देशांतर का इस पूर्व वाला भाग पूर्वी गोलार्ध और इस तरफ का भाग पश्चिमी गोलार्ध कहलाता है। तो देशांतर की बात कर लें तो ये तो यहाँ पर इस तरह से आप मान लीजिए, यहाँ पर ये आप इस तरह से यहाँ पर इस तरह से ये वाली चीज मान लीजिए, तो ये वाला जो क्षेत्र है ये कहलाता है अड़सठ अड़सठ डिग्री यानी सिक्सटी एट डिग्री सेवन मिनट, यानी कि सेवन मिनट जो है, ठीक है। इसके बाद यहाँ से चले जाएंगे अड़सठ उनहत्तर सत्तर इकहत्तर बहत्तर तिहत्तर चौहत्तर पचहत्तर, यानी कि चलते चले जाएंगे। यहाँ पर साढ़े बयासी आ जाएगा, फिर आगे बढ़ते चले जाएंगे और यहाँ पर पहुँचेंगे, यहाँ पर आ जाएगा आपका सत्तानवे डिग्री टू फाइव मिनट, यानी कि सत्तानवे, इसको पैसे साधारण भाषा में लोग पॉइंट पढ़ देते हैं तो होता वैसे मिनट है ये, मिनट और सेकंड। तो सत्तानवे डिग्री सत्तानवे डिग्री टू फाइव मिनट इसको बोल सकते हैं। तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर सत्तानवे डिग्री टू फाइव मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है, यानी कि जो देशांतर है वह पूर्वी और पश्चिमी होते हैं और गोला अक्षांश क्या होते हैं, उत्तर और दक्षिणी, यानी कि उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी अक्षांश होंगे और, और देशांतर क्या होंगे, पूर्वी देशांतर और पश्चिमी देशांतर। समझ में आ गया ना? यानी कि अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर पूर्वी, यानी कि अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी से लेकर यहाँ पर चलते चले आएंगे, यहाँ पर हो जाएगा सत्तानवे डिग्री टू फाइव। तो क्या समझ में आएगा, इसका विस्तार क्या माना जाएगा, चौरासी चौरासी तो छोड़ो, एट पॉइंट फोर मिनट से लेकर सैंतीस पॉइंट छः मिनट, यानी कि उत्तरी गोलार्ध, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध में है तो उत्तरी गोलार्ध जो कि अक्षांश वाला क्षेत्र है, ठीक है। इसके बाद देशांतर की बात की जाए तो अड़सठ डिग्री सात से लेकर सत्तानवे डिग्री टू फाइव पूर्वी देशांतर के बीच में स्थित है, यानी कि ये इस तरह से लेकर यहाँ तक, यानी कि लंबा लंबा फैला है तो आपका इस तरह से आपको बोला जाएगा, क्या बोला जाएगा इसको, देशांतर, और नीचे से ऊपर जाता है तो उसको हम कहते हैं अक्षांश, ठीक है। चलिए देश का मानक समय के बारे में हम बात कर लेते हैं हल्का सा। मानक समय क्या होता है, होता क्या है कि जो अलग अलग देश होते हैं उनके कुछ क्षेत्र होते हैं वो अपने आधार पर एक सीमा रेखा बना लेते हैं, यानी कि एक बीच की रेखा चुन लेते हैं जिसके आधार पर देश के जो अन्य क्षेत्र हैं उनका क्या करते हैं, समय निर्धारित करते हैं। क्योंकि यदि ऐसा नहीं करेंगे तो पा, पाकिस्तान मान लीजिए अलग समय हो रहा होगा, या फिर आपका लंदन में कुछ अलग समय हो रहा होगा, यहाँ पर अपने पसंद का समय कर लेंगे तो क्या होगा कि दिक्कत हो जाएगी। पाकिस्तान क्या कहेगा कि हम अपना समय अपने हिसाब से रखेंगे, भारत कहेगा हम अपने हिसाब से रखेंगे। तो ऐसा नहीं, जो जीरो डिग्री देशांतर उसके आधार पर अपने देश का आप समय निर्धारित कर रहे हैं, यानी कि वहाँ उससे लेकर एक रेखा या एक मानक तय करते हैं कि इस पर जो समय होगा वो पूरे देश का या कहें पूरे पाकिस्तान का या पूरे भारत का समय होगा। इससे क्या रहेगा कि जो अन्य देश में है, जैसे मान लीजिए मैं अभी भारत में रहता हूँ, वो सॉरी मैं रहता हूँ अभी लंदन में, तो लंदन में कैसे हमें पता चलेगा कि भारत में समय कितना हो रहा है। तो हमने क्या कर लिया है, एक साधारण सी रेखा मान ली, यानी कि एक माध्य या कहें एक मानक समय रेखा मान ली है। इसके आधार पर जो भारत देश है उसका क्या होगा, समय का निर्धारण होगा, और अन्य जो क्षेत्र है उसका भी क्या होगा, निर्धारण होगा। इसी के आधार पर देश का जो मानक समय रेखा है वह साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर माना गया है, जो कि पहले आपके इलाहाबाद से नैनी से गुजरती थी, लेकिन वर्तमान में यह मिर्जापुर, मिर्जापुर जो कि उत्तर प्रदेश में है, मिर्जापुर से गुजरती है। यह ग्रीनविच समय, यह ग्रीनविच से यानी कि जो जीरो डिग्री देशांतर है उससे साढ़े पाँच घंटे क्या है आगे है। उसको मैं आगे समझाऊंगा कैसे आगे कैसे पीछे होता है। चलिए आगे बात करते हैं। हम्म, तो भारतीय समय जो है, भारतीय समय, भारतीय मानक समय से गुजरने वाले राज्य, यानी कि जो साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर जो है वह भारत देश से जो गुजरती है वह कौन कौन से राज्यों से गुजरती है। आपका यहाँ से जब शुरू हो जाती है तो आपका हो जाता है यहाँ पर आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है, मध्य प्रदेश, इसके बाद छत्तीसगढ़, इसके बाद आपका उड़ीसा वाला क्षेत्र, उसके बाद आंध्र प्रदेश वाला क्षेत्र। इस तरह से आप देख सकते हैं जब जीरो डिग्री देशांतर यहाँ से गुजरता है तो इस तरह से धीमे धीमे चलता चलाता चलता चला जाता चलता चला जाता है और यहाँ पर आ जाता है आपका उत्तर प्रदेश, फिर आता है मध्य प्रदेश, उसके बाद छत्तीसगढ़, उसके बाद उड़ीसा का थोड़ा सा भाग और आपका आंध्र प्रदेश। तो कौन कौन से राज्य आपके? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश भारतीय मानक समय रेखा से गुजरने वाले राज्य हैं। भारतीय मानक समय रेखा कितनी है? साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर, ठीक है। तो भारत का क्षेत्रफल के बारे में बात करते हैं हम लोग। हाँ, भारत का जो क्षेत्रफल है वो है बयासी लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ, यानी कि इसको हम बयासी लाख सतासी हज़ार भी मोटा मोटी बोल सकते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है, यानी कि इससे पहले, यानी कि मतलब इससे पहले छह देश ऐसे हैं जो कि इससे बड़े हैं। जैसे कि सबसे पहला जो है वो है आपका रूस, सबसे बड़ा देश कौन सा है? रूस। उसके बाद आता है आपका कनाडा, उसके बाद चीन, उसके बाद अमेरिका, उसके बाद ब्राज़ील, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो जो भारत का सातवां सबसे बड़ा देश है, इसका जो कुल क्षेत्रफल है वो पृथ्वी का कितना है? 2.43% यानी कि दो दशमलव बयालीस परसेंट, ठीक है। तो इसको हम देख लेते हैं। सबसे पहले सबसे बड़ा राज देश कौन सा है? तो सबसे बड़ा देश जो है वह है आपका रूस, ठीक है। और रूस से फिर हम इधर से धीमे से चलते चले जाएंगे, यहाँ पर पड़ता है आपका United State of America. United State of America के ठीक ऊपर पड़ता है आपका कनाडा। तो रूस के बाद आपका कनाडा, ठीक है। इसके बाद कनाडा के बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो ये है आपका चीन, यानी कि चाइना। तो चाइना पड़ता है तीसरे नंबर पे, यानी कि एक नंबर पे आपका रूस, दूसरे नंबर पे आपका कनाडा, नंबर तीन पर आपका चाइना, नंबर चार पर आपका अमेरिका, यानी कि USA, United State of America. इसके बाद जो आपका पांचवा पांचवा नंबर है वो है आपका ब्राज़ील। यहाँ पर देख सकते हैं इतने लंबे चौड़े भाग में ये ब्राज़ील फैला हुआ है। इसके बाद आपका यहाँ पर एक महाद्वीप पड़ता है जिसको हम कहते हैं ओशिनिया। ओशिनिया में एक देश है जिसको हम कहते हैं ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया कितने नंबर पता है? छठवें नंबर पर, यानी पहले पर है आपका रूस, उसके बाद कनाडा, उसके बाद आपका यहाँ पर है आपका चीन, उसके बाद है अमेरिका, उसके बाद है ब्राज़ील, उसके बाद है आपका ऑस्ट्रेलिया। उसके बाद सातवां जो नंबर है वो आपका आता है भारत देश का। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए भारत देश का विस्तार के बारे में बात करते हैं। भारत का विस्तार यानी कि उत्तर से लेकर दक्षिण तक, यानी कि यह है उत्तर और उत्तर में उत्तर के बाद ये है आपका दक्षिण। तो उत्तर से लेकर नीचे चलते चले आएंगे, यहाँ से लेकर ऐसे धीमे धीमे, यानी कि जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आपका ये आपका कर्नाटक, कर्नाटक के बाद तमिलनाडु, और नीचे दक्षिण में यहाँ पहुँच जाएंगे कन्याकुमारी तक। तो उत्तर से लेकर उत्तर से लेकर दक्षिण दिशा तक जो भारत देश का जो लंबाई है, या भारत देश कितने किलोमीटर में फैला हुआ है, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर में फैला हुआ है। पूर्व से पश्चिम की ओर बात करेंगे तो यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर गुजरात से चलेंगे, गुजरात से लेकर आपका मध्य प्रदेश, राजस्थान, राजस्थान के बाद मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बाद यहाँ पर झारखंड, झारखंड के बाद ये आपका पड़ता है पश्चिम बंगाल, फिर बांग्लादेश और ये मेघालय, इसके बाद असम, असम के बाद ये पड़ता है अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, तो गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक जो पूर्व से लेकर पश्चिम या पश्चिम से लेकर जो पूर्व तक फैला है वह कितने किलोमीटर में फैला है, दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर में फैला हुआ है। यानी कि इसकी लंबाई, यानी कि लंबाई की बात की जाए तो लंबाई अधिक और चौड़ाई कितनी है, कम है। चलिए भारत की स्थल सीमा की यदि बात की जाए तो भारत की स्थल सीमा, स्थल स्थलखंड कौन सा होता है? स्थलखंड वो भाग होता है जो कि किसी देश से लगा हुआ होता है, जिसकी सीमा क्या होती है, पानी से नहीं टकराई होती है, या कहें वो पानी में क्षेत्र नहीं होता है। जैसे समुद्र से ये वाला क्षेत्र है आंध्र प्रदेश, तो ये स्थलखंड वाला क्षेत्र नहीं बोला जाए, क्या है इसकी समुद्री सीमा है। तो मैंने क्या बताया, भारत की स्थल सीमा की लंबाई पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। ठीक है, कैसे पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर, मान लीजिए ये है, यहाँ से तो ये आपका समुद्र पड़ता है, यहाँ से लेकर यहाँ तक इस तरह से, लेकिन स्थलखंड कहाँ से शुरू होता है, यहाँ से, ये है आपका, ये इस तरह से देखेंगे ना, ये यहाँ से, ये, ये बांग्लादेश से स्थलखंड यहाँ से शुरू हो जाता है इस तरह से, ये इस तरह से मिजोरम होता हुआ आपका मणिपुर होता हुआ, नागालैंड होता हुआ, अरुणाचल प्रदेश होता हुआ, ये इस तरह से चलते चले आएंगे। उसके बाद असम भी रास्ते में पड़ेगा, उसके बाद पश्चिम बंगाल पड़ेगा, फिर भूटान आपका क्षेत्र पड़ता ही है, इसके बाद सिक्किम पड़ता है, इसके बाद बिहार, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बाद फिर ऊपर जाएंगे उत्तराखंड, उत्तर उत्तराखंड के बाद ये आपका हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश के बाद ये है आपका जम्मू कश्मीर, फिर चलते चले जाएंगे यहाँ पर, फिर राजस्थान पंजाब आ जाएगा, फिर राजस्थान आ जाएगा और आपका गुजरात। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक यदि बात की जाए, यहाँ से लेकर यहाँ तक की, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी कि मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ, यानी कि यहाँ से लेकर ये इस तरह से यदि जाएंगे तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की यदि लंबाई की बात की जाए तो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर इसकी स्थलखंड की लंबाई है, ठीक है। इसके बाद इसके यानी कि किसके भारत देश की मुख्य भूमि की तटीय सीमा की लंबाई की यदि बात की जाए तो 6100 किलोमीटर। कैसे है, यहाँ पर गुजरात, गुजरात से शुरू होता है, यहाँ से सीमा चलते चले जाते हैं, समुद्र शुरू हो जाता है, यानी कि पानी वाला जो क्षेत्र जिससे सीमा मतलब जो सीमा पानी को टच करती है उसको कहते हैं इस तटीय सीमा, ठीक है। यस, समुद्र से तट लगती है, ठीक है। जैसे इस तरफ हिंद महासागर का भाग अरब सॉरी अंध हिंद महासागर का भाग ही अरब सागर में, और ये है बंगाल की खाड़ी जो कि अरब सागर का ही भाग है, वो सॉरी हिंद महासागर का ही भाग है। तो यहाँ से शुरू होती है आपकी आपका गुजरात वाला क्षेत्र। गुजरात के बाद यहाँ पर चलते चले जाएंगे महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद गोवा, गोवा के बाद फिर आ जाएगा कर्नाटक, कर्नाटक के बाद केरल, केरल के बाद तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद उड़ीसा, उड़ीसा के बाद आपका पश्चिम बंगाल। तो पश्चिम बंगाल से लेकर गुजरात तक की जो तटीय सीमा है जो कि मुख्य भूमि से जुड़ी हुई है, यानी कि इनमें हम आपका ये द्वीप समूह है इनको शामिल नहीं करेंगे। तो इसकी कुल जो लंबाई है वो है 6100 किलोमीटर, यानी कि इसकी मुख्य भूमि की, ठीक है। इसके बाद देश की कुल तटीय सीमा की यदि बात की जाए, यानी कि जो द्वीप समूह है उनकी भी यदि तटीय सीमा की भी बात कर ली जाए तो इसमें कुल जो सीमा होगी यानी कुल जो लंबाई है अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप को मिलाकर तो वो हो जाएगी सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर, ठीक है, द्वीपों सहित, यानी कि वैसे इस मुख्य भूखंड की 6100 और द्वीपों सहित सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर। तो इस प्रकार भारत की कुल सीमा कितनी हो जाएगी, यानी पंद्रह हज़ार दो सौ मुख्य भूमि की यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसके बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक इस तरह से मुख्य भूखंड की यदि बात की जाए तो मुख्य भूखंड की आपकी इतनी हो जाएगी, ठीक है, और इनको भी मिलाकर कितनी हो रही है सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर, ठीक है। तो पाँच पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर प्लस सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर कुल बनेगा बाईस हज़ार सात सौ सोलह। तो बाईस हज़ार सात सौ सोलह किलोमीटर मुख्य वो सॉरी भारत देश की क्या है सीमा है, यानी कि स्थलीय और तटीय दोनों को मिलाकर। भारत में गांव की संख्या की यदि बात की जाए तो छः लाख इकतालीस हज़ार दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में कुल गांव हैं। चलिए आपको कर्क रेखा के बारे में हल्की सी बता देते हैं। होता तो कर्क रेखा भारत के लगभग बीचों बीच से होकर गुजरती है। तो होता क्या है इसको हम हल्का समझ लेते हैं। जो जीरो डिग्री दिशा, जीरो डिग्री जो अक्षांश है उसको हम कहते हैं विषुवत रेखा, या इसको हम भूमध्य रेखा भी कहते हैं। तो विषुवत रेखा के ठीक उत्तर में चलेंगे, यानी कि धीमे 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 यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसे करते चले जाएंगे और पहुँचेंगे साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े डिग्री साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पहुंचेंगे, तो इसको हम कहते हैं कर्क रेखा। और विषुवत रेखा के दक्षिण में जाएंगे साढ़े तेईस पहुंचेंगे तो कहेंगे इसको हम मकर रेखा। तो साढ़े तेईस उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा और साढ़े तेईस दक्षिणी अक्षांश को हम कहते हैं मकर रेखा। तो कर्क रेखा जो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश है वह भारत के बीचों बीच से होकर गुजरती है। तो कितने राज्यों से भारत से होकर गुजरती है? तो आपका है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, यानी कि आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है भारत से, ठीक है, समझ में आ गया ना। चलिए आगे बात करते हैं।
एक हल्की सी जो अक्सर एग्जाम में पूछ ली जाती है, मैंने वैसे लिखना तो नहीं चाह रहा था मैं, यहाँ पर यह अक्सर पूछा जाता है, क्या सिक्किम से गुजरने वाली अक्षांश रेखा, सिक्किम से गुजरने वाली अक्षांश रेखा क्या आपकी राजस्थान से गुजरेगी? हाँ बिल्कुल गुजरेगी। क्या उत्तर प्रदेश से गुजरेगी? हाँ बिल्कुल गुजरेगी। इस तरह से पूछ लिया जाता है। मैंने आपको एक चीज़ नहीं बताई, वो आपको मैं हल्के से बता देता हूँ। वो ये है कि जो भारत है उसका जो साढ़े बयासी प्रधान याम्योत्तर माना गया है, यानी कि साढ़े बयासी जो मानक समय रेखा मानी गई है, वो क्यों मानी गई है? वो इसलिए मानी गई कि यहाँ से अड़सठ से लेकर जब यहाँ से चलेंगे साढ़े बयासी तक तो ये आधा पड़ेगा, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक जो यहाँ तक पूरा जो फैला हुआ है उस उन दोनों के बीच का जो भाग है, यानी कि इन दोनों को आधा कर देंगे तो साढ़े बयासी देशांतर पड़ेगा। साढ़े बयासी आपका मिर्जापुर से गुजरता है, जो कि कितना आपका ग्रीनविच से कितनी दूर है, साढ़े पाँच घंटे के दूरी पर है। कैसे दूरी पर है? तो जैसे मान लीजिए ये है आपका जीरो डिग्री देशांतर, ठीक है, जिसको हम कहते हैं ग्रीनविच। तो लंदन में मान लीजिए इस मान लीजिए बारह बज रहे हैं, ठीक है, तो लंदन में जब बारह बज रहे हैं तो जब भारत में कितने बजेंगे, यानी कि साढ़े बयासी है, साढ़े बयासी जो है साढ़े बयासी, बयासी पॉइंट फाइव, तो भारत में कितने बज रहे हैं, साढ़े पाँच, यानी कि साढ़े पाँच घंटे कैसे आ गए हैं? मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि चार डिग्री, जो चार, एक डिग्री बढ़ने में कितना मिनट का समय लगता है, चार मिनट का समय लगता है। तो दस में कितना लगेगा, चालीस मिनट, जाहिर सी बात है, ठीक है। तो फिर साढ़े बयासी पहुंचने में कितना लगेगा, साढ़े बयासी में गुणा कर दो चार का, ये हो जाएगा यानी कि चार दूनी आठ, ठीक है, और चार अट्ठे कितना हो जाएगा, बत्तीस, ठीक है, तो तीन सौ अट्ठाईस, ठीक। इसके बाद चार का गुणा कर दो जो इसका पॉइंट टू है यानी कि फाइव, कितना हो जाएगा, चार पंजे बीस, यानी कि पॉइंट है ना, पॉइंट, तो ये बीस यानी कि दो, ठीक है, दो मिनट। ये हो गया तीन सौ तीस मिनट, यानी कि साढ़े बयासी जो डिग्री है उसको पार करने में तीन सौ तीस मिनट का समय लगा। तीन सौ तीस मिनट का हम सात साठ में भाग दे देंगे तो निकल के आएगा पाँच घंटे तीस मिनट, समझ आ गया ना। यानी कि एक डिग्री पार करने में कितना समय लगा, एक डिग्री पार करने में चार मिनट लगा, दस को पार करने में चालीस मिनट लगा, और बयासी पार करने में कितना लगा, तीन सौ अट्ठाईस, और आधा डिग्री पार करने में कितना लगा, दो मिनट का समय लगा, समझ आ गया ना। तो इस तरह से ये पूर्वी और पश्चिमी की तरफ जाएंगे। यदि इसी तरह से हम यदि साढ़े बयासी पश्चिमी देशांतर की ओर यदि चले जाएं तो साढ़े साढ़े पाँच घंटे क्या होगा, समय पीछे होगा, यानी कि साढ़े बारह में से पाँच साढ़े पाँच घंटे घटा दो तो कितना हो जाएगा, साढ़े बारह में से यदि साढ़े पाँच घटा दें कितना बचेगा वो बता देना, मैं इतनी मैथ नहीं आती है मुझे। चलो आगे बढ़ते हैं। चलिए भारत के पड़ोसी देशों के बारे में बात कर लेते हैं। पड़ोसी देशों के साथ सीमा विस्तार, length of borders neighbouring countries, ठीक है। तो भारत के पड़ोसी देश और सीमा विस्तार किलोमीटर में मैंने यहाँ लिखा है। भारत और बांग्लादेश के बीच, यानी कि ये है आपका भारत, ठीक है, ये है, ये इस तरह से यहाँ पर चाहेंगे, इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से ये सबसे पहले क्या जाता है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल के बाद हल्का सा भाग जाता है आपका असम, असम के बाद यहाँ पर जाता है मेघालय, मेघालय के बाद असम दो तरफ से सीमा बनाए, ऊपर से भी नीचे से भी, फिर असम आ जाता है, फिर आ जाता है ये त्रिपुरा और इस यहाँ तक, ठीक है। मिजोरम आपका सीमा नहीं बनाता है, ठीक है। तो आपका भारत और बांग्लादेश से की भी सीमा कितनी है, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर, ठीक है। इसके बाद भारत और चीन के बीच की यदि बात की जाए तो तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर है। आगे मैं समझाऊंगा कौन कौन से राज्य सीमा बनाते हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच बात की जाए तो तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस किलोमीटर है। भारत और नेपाल के बीच यदि बात की जाए तो एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर है। भारत और म्यांमार की बात की जाए तो सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर है। भारत और भूटान की बात की जाए तो छः सौ निन्यानवे किलोमीटर है। भारत और अफगानिस्तान की बात की जाए तो एक सौ छः किलोमीटर सीमा क्या करता है, साझा करता है। चलिए बात कर लेते हैं पड़ोसी देशों की सीमा पर अवस्थित भारतीय राज्यों के बारे में भी, ठीक है। तो होता क्या है कि सबसे पहले बात करेंगे हम चीन के बारे में। तो चीन से जो कौन कौन से राज्य जो हैं सीमा लगाते हैं, सबसे पहले बात होगी जम्मू कश्मीर की। यहाँ से इस तरह से शुरू होता है जम्मू कश्मीर, ठीक है। इस तरह से ये चीन से सीमा बना रहा है, इस तरह से यहाँ और यहाँ पर चलता चलाता है यहाँ तक, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की। हिमाचल प्रदेश, उसके बाद हिमाचल प्रदेश सीमा लगाता है, ठीक है। उसके बाद फिर बात करेंगे उत्तराखंड की, सॉरी उत्तराखंड के बारे में। ये आगे बढ़ेंगे तो उत्तराखंड सीमा बना रहा है। उसके बाद फिर नेपाल आ जाता है, तो नेपाल से हमें कोई लेना देना भी है नहीं। उसके बाद फिर क्या किससे सीमा लगी है, सिक्किम से। फिर भूटान आ जाता है, फिर हमें कोई लेना देना नहीं है। फिर ये आपका आ जाता है अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर, कितने राज्य सीमा बना रहे हैं, पांच राज्य सीमा बना रहे हैं। इसके बाद नेपाल की बात की जाए तो नेपाल भी पांच राज्यों से सीमा बनाते हैं। कौन कौन से हैं, सबसे पहले यहाँ पर आ जाता है उत्तर प्रदेश, ठीक है। उत्तर प्रदेश क्या, सबसे पहले यहाँ पर है, ये है आपका उत्तराखंड, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो आ जाएगा आपका उत्तर प्रदेश, फिर आगे बढ़ेंगे तो आ जाएगा बिहार, फिर आगे बढ़ेंगे तो हल्का सा टच करता है यहाँ पर, जिसको हम कहते हैं, यहाँ पर जूम करके आप देख सकते हैं, यहाँ पर हल्का सा ये करता है आपका पश्चिम बंगाल, किससे, नेपाल से। उसके बाद यहाँ पर है जगह एक जिसको हम कहते हैं सिक्किम राज्य, ठीक है। तो सिक्किम का जो राज्य है वो किससे सीमा बना रहा है, यहाँ पर आपका नेपाल से। तो सिक्किम, पश्चिम बंगाल, बिहार और उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड, ठीक है। इसके बाद तीसरे की बात की जाए तो वह बांग्लादेश। बांग्लादेश से कौन कौन से राज्य सीमा बनाते हैं, तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे पश्चिम बंगाल से, ठीक है। तो है सबसे पहले पश्चिम बंगाल, यहाँ पर पश्चिम बंगाल, ठीक।
इसके बाद यहाँ पर आ जाता है ये असम, यहाँ से शुरू होता है। सबसे पहले ऐसे करके देख लो, यहाँ से इस तरह से सीमा सबसे ज़्यादा शायद पश्चिम बंगाल की है, यहाँ पर इस तरह से। उसके बाद असम आ जाता है, फिर आ जाता है मेघालय, उसके बाद धीरे धीमे से आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर चलते चले जाएंगे इस तरह से, फिर हल्का सा असम आ जाता है, फिर आपका आ जाता है त्रिपुरा, और फिर आ जाता है यहाँ पर मिजोरम, ठीक है। यहाँ पर ये ध्यान रखें, ये आपका ये यहाँ पर मणिपुर वाला जो क्षेत्र है वो आपका मणिपुर, नागालैंड, ये आपके अरुणाचल प्रदेश, ये बांग्लादेश से सीमा नहीं बनाते। इसका बात की जाए पा, पाकिस्तान के बारे में, ठीक है, पाकिस्तान जो कि किससे सीमा बनाती है, गुजरात, राजस्थान, पंजाब और जम्मू कश्मीर। चलिए समझते हैं हम इसको, एक खास बात भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर शुरुआत हो जाती है पाकिस्तान की सीमा, ठीक है, यहाँ से ये इस तरह से यहाँ से शुरू होती है पाकिस्तान की सीमा, ये इस तरह से आता है गुजरात, फिर आगे बढ़ेंगे आ जाता है बहुत लंबा चौड़ा हिस्सा आ जाता है, ये है आपका राजस्थान। उसके बाद ध्यान रखना बहुत लंबी चौड़ी सीमा बन रही है राजस्थान से, उसके बाद पंजाब, उसके बाद है आपका ये इतना हिस्सा क्या है आपका, समझ रहे हैं ना, ये क्या पड़ गया जम्मू कश्मीर। अब इसमें आपने सीमा देख ली, अब सीमा में के बाद सबसे ज़्यादा आपका राजस्थान, उसके गुजरात से भी सीमा है और यहाँ पर पंजाब से भी सीमा है। अब बात जो यहाँ पर खास बात आती है वो है आपकी जम्मू कश्मीर। तो आप नोट करेंगे कि ये देखो इतनी यहाँ से भी सीमा बन रही, यहाँ से भी बन रही, यहाँ से भी बन रही, जबकि आतंकवादी किधर से घुसते हैं, ये एरिया से, ये ये इस तरह से। तो इसका मतलब क्या हुआ, इन क्षेत्र में ये जो टच कर रहा है यहाँ पर, ये जम्मू कश्मीर वाला क्षेत्र, आतंकवादियों के सपोर्टर कहाँ रहते हैं, यहाँ जम्मू कश्मीर राज्य में, समझ रहे हैं ना, आतंकवादियों के सपोर्टर कहाँ रहते हैं, जम्मू कश्मीर नामक राज्य में। कुछ यहाँ पर क्षेत्र जो है, इसमें से क्यों नहीं घुसते, इसमें से क्यों नहीं घुसते, इसमें से क्यों नहीं घुसते, समझ में आ गया। चलिए आगे बात करते हैं म्यांमार के बारे में बात कर लेते हैं। म्यांमार अरुणाचल प्रदेश, यहाँ से शुरू होता है ये अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, ये इस तरह से ये शुरू होता है यहाँ पर, तो इतने हिस्से की अरुणाचल प्रदेश सीमा बनी। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे तो आपका आ जाएगा नागालैंड, उसके बाद और बढ़ेंगे तो आपका आ जाएगा मणिपुर, और हल्का सा बढ़ेंगे तो आ जाएगा आपका मिजोरम। तो किस किस से सीमा बढ़ा बना रहा है आपका अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम से। चलिए आगे बात करते हैं भूटान के बारे में। भूटान भी चार राज्यों से सीमा बनाता है, कौन कौन सी, सिक्किम, सबसे पहले सिक्किम, उसके बाद पश्चिम बंगाल, उसके बाद असम और अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अफगानिस्तान के बारे में यदि बात की जाए तो अफगानिस्तान केवल एक राज्य से सीमा बनाता है, वो भी पाक अधिकृत कश्मीर से, यानी कि प्रत्यक्ष रूप से सीमा अफगानिस्तान नहीं बनाता, बल्कि अप्रत्यक्ष रूप से, यानी कि पहले पाक अधिकृत कश्मीर आता है, उसके बाद अफगानिस्तान आता है। कितनी सीमा करता है, 106 किलोमीटर की सीमा बनाता है। चलिए आगे बात करते हैं भारत के अंतिम सीमा बिंदु के बारे में, यानी कि जो आखिरी पॉइंट है, last border point of India के बारे में। तो अंतिम बिंदु हम देखते हैं, सबसे दक्षिणतम बिंदु की यदि बात की जाए तो इंदिरा पॉइंट कहाँ पर स्थित है, ग्रेट निकोबार द्वीप पर। यहाँ पर ये मुख्य भूमि का नहीं है, ग्रेट निकोबार कहाँ पर है, ग्रेट निकोबार ये।
यहाँ पर पड़ता है इंदिरा पॉइंट, यहाँ पर ये रहा इंदिरा पॉइंट, ठीक है। तो इंदिरा पॉइंट कहाँ पर है? ग्रेट निकोबार पर, यानी कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह का जो सबसे नीचे वाला हिस्सा है इस पर। इसके बाद उत्तरतम बिंदु यानी सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है? तो वो है इंदिरा कॉल, जम्मू कश्मीर में। ध्यान रहे ये इंदिरा गांधी से संबंधित ना होकर क्या है, माँ लक्ष्मी जो होती हैं उनका एक रूप होता है जिसको हम इंदिरा भी कहते थे, यानी कि इंदिरा लक्ष्मी का ही रूप होता है, ठीक है, या लक्ष्मी का ही को ही हम इंदिरा कहते हैं, तो उनके नाम पर ये इंदिरा कॉल है। पश्चिमी बिंदु की बात की जाए, यहाँ पर ये है पूर्व और ये है पश्चिम, तो पश्चिमी बिंदु की बात की जाए तो यहाँ पर पड़ता है आपका गुजरात। गुजरात में एक जगह पड़ती है जिसको हम कहते हैं गौर माता। गौर माता कहाँ पर है? गुजरात में, या मोता भी कह देते हैं इसे। पूर्वी बिंदु की बात की जाए जो कि है आपका अरुणाचल प्रदेश वाला क्षेत्र, अरुणाचल प्रदेश में एक जगह पड़ती है जिसको हम कहते हैं किबिथू। किबिथू गांव है एक, वहाँ पर कहाँ पर है आपका अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में। मुख्य भूमि की दक्षिणतम बिंदु की यदि बात की जाए तो कन्याकुमारी पर लगता है, यानी कि ये मुख्य भूमि का नहीं था, यानी कि दक्षिणतम बिंदु पूछा गया था। अगर मुख्य भूमि का पूछा जाता है तो क्या है, यानी कि जो ये मुख्यमंत्री मैंने बताया था ये वाला द्वीपों सहित जो बताई थी कि समुद्री सीमा और मुख्य भूमि की कितनी थी 6100, लेकिन समुद्री सीमा द्वीपों को साथ मिलाकर बढ़ जाती है, ठीक है। इसी तरह से मुख्य भूमि की दक्षिणतम बिंदु कौन सा है आपका कन्याकुमारी यहाँ पर है, जो कि है आपका तमिलनाडु वाले क्षेत्र में। चलिए आगे बात करते हैं। शीर्ष पांच क्षेत्रफल वाले राज्य, यानी सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाले पांच राज्यों के बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं। कभी कभी पूछ लिया जाता है कि भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, ठीक है। तो सबसे बड़ा राज्य की यदि बात की जाए तो है आपका राजस्थान। यहाँ पर आप देख सकते हैं लंबा चौड़ा हिस्सा है, यानी कि चौंतीस हज़ार सॉरी तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस, तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस, ठीक, किसका है? राजस्थान का। दूसरा सबसे बड़ा राज्य की बात की जाए तो मध्य प्रदेश, यानी कि इसको हम एमपी भी कहते हैं, तीन लाख तीन लाख आठ हज़ार दो सौ बयासी, यानी तीन लाख काफ़ी है, ये साढ़े तीन लाख कह सकते हैं राजस्थान का। महाराष्ट्र तीसरे नंबर पर है, तीन लाख सात हज़ार, ठीक है, सात सौ तेरह। सबसे पहले आपका राजस्थान, उसके बाद मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, ठीक है, सबसे ज़्यादा और कोई ज़्यादा खास अंतर नहीं है इसमें क्षेत्र में, फिर भी आपका एमपी वाला जो क्षेत्र है, एमपी समझ में आ गया ना, एमपी वाला क्षेत्र क्या है, बड़ा है, और महाराष्ट्र तीसरे नंबर पर आता है। इसके बाद उत्तर प्रदेश की बात की जाए दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, ठीक है, इसको भी ढाई लाख पढ़ सकते हैं, उत्तर प्रदेश वाला चौथे नंबर पर। जम्मू कश्मीर पाँचवें नंबर पर है। चलिए आगे बात करते हैं।
यहाँ पर सबसे बड़े जिलों की बात कर ली जाती है जो अक्सर पूछ लिए जाते हैं, शीर्ष पाँच क्षेत्रफल वाले जिले, ठीक है। सबसे बड़ा जिला की यदि बात की जाए तो यह है कच्छ, जो कि है गुजरात वाले क्षेत्र में, पैंतालीस हज़ार छः सौ बावन किलोमीटर, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये ये है आपका गुजरात, गुजरात में यहाँ पर वह पड़ता है कच्छ वाला क्षेत्र, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं लेह। तो लेह पर, लेह यहाँ पर है आपका जम्मू कश्मीर वाला क्षेत्र, यहाँ पर है लेह। तो सबसे नंबर वन पर है आपका कच्छ, दूसरे नंबर पर है लेह और तीसरे नंबर पर है राजस्थान का जैसलमेर, ठीक है। तीसरे नंबर पर राजस्थान का जैसलमेर, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है जैसलमेर, जो कि बिल्कुल पाकिस्तान के करीब लगा हुआ है, ठीक है। इसके बाद चौथे नंबर पर है आपका बीकानेर, पाँचवें नंबर पर है, ठीक है, पाँचवें नंबर पर है बाड़मेर। यानी तीन जो जिले हैं आपके किसके हैं, आपके राजस्थान के। यानी कि यहाँ पर देख सकते हैं सबसे बड़ा आपका कच्छ, उसके बाद लेह, उसके बाद जैसलमेर, इसके बाद बीकानेर और बाड़मेर, ठीक है, समझ आ गया। कच्छ, लेह, जैसलमेर, बीकानेर और बाड़मेर। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए तटरेखा की बात कर लेते हैं। पांच शीर्ष तटरेखा वाले राज्य, यानी कि वो राज्य जो तटरेखा से लगे हुए हैं उनकी, उनमें से भी सबसे ज़्यादा तटरेखा साझा करने वाले देशों के बारे में, वो सॉरी राज्यों के बारे में बात कर लेते हैं। तो चलिए सबसे ज़्यादा तटरेखा वाला राज्य देख लेते हैं। सबसे ज़्यादा तटरेखा वाला राज्य जो है वो है गुजरात। उसके बाद नंबर दो पर है आंध्र प्रदेश, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये राज्य आंध्र प्रदेश सीमा तटरेखा है। इसके बाद तीसरे नंबर पर है तो आपका तमिलनाडु, ठीक है यहाँ पर। और चौथे नंबर पर है आपका महाराष्ट्र, यानी कि नंबर एक पर गुजरात, दूसरे नंबर पर आपका आंध्र प्रदेश, तीसरे नंबर पर तमिलनाडु, चौथे नंबर पर महाराष्ट्र। लेकिन यदि केंद्र शासित प्रदेशों की भी यदि बात की जाए एक साथ, तो सबसे ज़्यादा तटरेखा जो है वह है आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह की। दूसरे नंबर पर फिर कौन सा आएगा, गुजरात। तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र, सॉरी आंध्र प्रदेश, तीसरे पर, चौथे पर आपका तमिलनाडु और पांचवें पर आपका आ जाएगा महाराष्ट्र। चलिए सीमा रेखा की बात यदि की जाए तो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखाओं के बारे में बात कर लेते हैं। मेजर इंटरनेशनल, ठीक है, इंटरनेशनल बॉर्डर लाइंस, ठीक। भारत और चीन के बीच जो रेखा बोली जाती है उसको हम कहते हैं मैकमोहन रेखा। 22 अप्रैल 1914 को यह निर्धारित की गई थी। वैसे तो अरुणाचल प्रदेश और भारत के बीच की जो रेखा है उसको हम मैकमोहन रेखा कह देते हैं, ठीक है, मैकमोहन रेखा। लेकिन भारत और चीन के बीच में इसको माना जाता है। 27 अप्रैल 1914 में यह निर्धारित की गई थी। भारत और पाकिस्तान के बीच की यदि बात की जाए सीमा रेखा की, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये इस तरह से, इस तरह से, ये इस तरह से जाती है, ये इस तरह से, ये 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 इस तरह से, ये तो है आपका, सॉरी पाकिस्तान तो यहीं तक है ना, ये इस तरह से, ये इस तरह से। तो ये वाला जो क्षेत्र है इसको हम कहते हैं मैक वो सॉरी रेड क्लिफ लाइन 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इसका निर्धारित किया गया था। भारत और अफगानिस्तान के बीच यदि बात की जाए तो उसको हम कहते हैं डूरंड रेखा, जो कि सर डूरंड के द्वारा निर्धारित की गई थी। ठीक है, विभाजन से पहले होता क्या है कि जब विभाजन नहीं हुआ था तो इस समय ये भारत जो था, आपका नक्शा जो भारत का बना करता था इस तरह से बनता था, इस तरह से, यानी कि आपका भूटान तो अलग था, सिक्किम भी अलग था, नेपाल भी अलग था, और इस तरह से ये इस तरह से यहाँ इस तरह से पूरा बना करता था। पाकिस्तान भी इसमें शामिल था और ये बांग्लादेश भी इसी में शामिल था। ठीक है, तो हुआ क्या कि जब भारत और अफगानिस्तान के बीच में एक रेखा खींची गई जिसको डूरंड रेखा कहा गया, लेकिन जब भारत का विभाजन हो जाता है और पाकिस्तान बन जाता है तो भारत और पाकिस्तान के बीच में रेखा बन जाती है, वो बन जाती है रेड क्लिफ लाइन। और भारत और अफगानिस्तान के में समय उस समय मानी जाती है, लेकिन वर्तमान में अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच की जो रेखा है वह डूरंड रेखा कही जाती है, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से भारत भी लगा हुआ है अफगानिस्तान से, तो इसलिए हम डूरंड रेखा भारत से भी जुड़ी हुई मानते हैं। चलिए, प्रमुख चैनल जल डमरू मध्य या जल संधियों के बारे में भी हम इसमें हल्की सी बात कर लेते हैं। जल संधि के बारे में देख लेते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं लघु अंडमान। चलिए बात कर लेते हैं प्रमुख चैनल और जल चैनल या जल डमरू मध्य या जल संधि के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं दस डिग्री चैनल, ठीक है, दस डिग्री चैनल लघु अंडमान और कार निकोबार के बीच। लघु अंडमान कौन सा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर यह है लघु अंडमान, यानी कि यहाँ पर लघु अंडमान और कार निकोबार, कार मतलब यहाँ पर ये बड़ा वाला, लघु अंडमान और कार निकोबार के मध्य ये है लिटिल, यहाँ पर इसको हम कहते हैं लघु, और ये है आपका कार निकोबार, ये ठीक है, ये ये वाला, ठीक है। तो 10 डिग्री चैनल यहाँ पर आप देख सकते हैं, 10 डिग्री चैनल लिटिल अंडमान या लघु अंडमान और कार निकोबार के बीच। उसके बाद बात की जाए 9 डिग्री चैनल, तो मिनिकॉय और लक्षद्वीप के मध्य में स्थित है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है मिनिकॉय और ये है लक्षद्वीप। तो मिनिकॉय और लक्षद्वीप के बीच में ये है आपका 9 डिग्री चैनल। यहाँ पर मैं लाइन खींच दे रहा हूँ, इससे आपको आसानी रहेगी। यहाँ पर ये है आपका ये और ये है 8 डिग्री चैनल, ठीक है। तो एक मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में आपका है 10 डिग्री चैनल, 9 डिग्री चैनल है आपका लक्षद्वीप और मिनिकॉय के बीच, ठीक है। इसके बाद आठ डिग्री चैनल मालदीव और मिनिकॉय, यानी कि यह है मालदीव, यहाँ पर है मालदीव और इसके ऊपर है आपका मिनिकॉय, तो मिनिकॉय के बीच में स्थित है आठ डिग्री चैनल, ठीक है। मन्नार की खाड़ी तथा पाक जल संधि के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर ये है आपका पाक जल संधि, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला क्षेत्र, ये आपका श्रीलंका और ये है भारत। तो भारत और श्रीलंका के बीच में इसको हम कहते हैं पाक जल संधि, ठीक है। तो भारत और श्रीलंका के बीच यह जल संधि है। इसके बाद बात करें ग्रेट चैनल के बारे में, तो ग्रेट चैनल जो है इंदिरा पॉइंट से इंडोनेशिया को अलग करता है, यानी कि यहाँ पर देख सकते हैं आपको, यहाँ पर है आपका इंडोनेशिया, ठीक है। ये वाला पूरा क्षेत्र जो है इंडोनेशिया तक फैला हुआ है। और यहाँ पर है इंदिरा पॉइंट जो कि यहाँ पर, ये यहाँ पर जो कि है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ ये है, ये यहाँ पर इंदिरा पॉइंट, ये स्थित है इंदिरा पॉइंट। तो इंदिरा पॉइंट तथा इंडोनेशिया के बीच में एक चैनल है जिसको हम कहते हैं ग्रेट चैनल। चलिए आगे बात करते हैं। कर्क रेखा भारत से किन किन राज्यों से होकर गुजरती है, ये पूछा जाता है, इसलिए मैंने अलग से लिख दिया है। कर्क रेखा भारत के मध्य से गुजरती है, आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें सबसे पहले आता है गुजरात, उसके बाद राजस्थान, उसके बाद मध्य प्रदेश, उसके बाद यहाँ पर है आपका झारखंड, इसके बाद वो सॉरी छत्तीसगढ़, उसके बाद झारखंड, उसके बाद पश्चिम बंगाल, उसके बाद त्रिपुरा, और ये है आपका यहाँ पर मिजोरम। तो किन किन राज्यों से जाती है? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम, आठ राज्यों से होकर गुजरती है। चलिए बात करते हैं भारत की समुद्री सीमा के बारे में, जिसमें प्रमुख जो क्षेत्र होते हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। तो, तो सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे अंक्लोज के बारे में, United Nation Convention of the law of the sea, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र की समुद्री कानूनी संधि या समुद्री कानून संधि, ठीक है, इसको हम बोलते हैं law of the sea convention. इसको उन्नीस सौ बयासी में बनाया गया था, सोलह नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे में इसे लागू किया गया। होता क्या है कि जो आपका ये कानून था, समुद्री जो कानून था वह उन्नीस सौ बयासी में बन के तैयार तो हो जाता, सभी लोग बैठ के इकट्ठे हो जाते हैं, बैठक बैठक होती है, लेकिन उसमें कुछ शर्त रखी गई थी कि ऐसे ऐसे करके ये कुछ देश जो हैं, मतलब एक सीमा बना दी गई थी कि इतने देश जो हैं जब इसमें हस्ताक्षर कर देंगे या साइन कर देंगे तो ये एक कानून लागू हो जाएगा। तो होता क्या है कि उन्नीस सौ बयासी में जब ये बन जाता है तो होते होते करीब दस से बारह साल लग जाती हैं इस कानून पर जो मेन मेन देश थे वो हस्ताक्षर करते हैं। उसके बाद जैसे ही कुछ देश होते हैं इसमें हस्ताक्षर कर देते हैं, यह सोलह नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे में लागू हो जाता है। वर्तमान में दो हज़ार उन्नीस में इसमें एक सौ सत्तावन देशों ने क्या कर दिए थे, हस्ताक्षर कर दिए हैं। इसके तहत कुछ समुद्री सीमाएं बनाई गई या तीन समुद्री सीमाएं बनाई गई, जिसमें है क्षेत्रीय जलीय, जिसमें बारह समुद्री मील तक संपूर्ण अधिकार होता है किसी भी देश को, आगे हम बताएंगे। निकटवर्ती अविच्छिन्न या संलग्न क्षेत्र, इसको आधार रेखा से चौबीस समुद्री मील तक माना गया है। इसके अंतर्गत चार प्रकार के अधिकार दिए गए हैं, सीमा शुल्क, प्रदूषण, साफ सफाई करना, ठीक है, कर वसूली का अधिकार और अप्रवासन का अधिकार, ठीक है। इसके बाद तीसरा जो है आरक्षित, वो आर, आरक्षित आर्थिक क्षेत्र, ठीक है, इसमें आधार रेखा से 200 समुद्री मील तक संसाधनों का दोहन कर सकता है, वैज्ञानिक अन्वेषण या कहें शोध कर सकता है, ठीक है। तो चलिए आगे बात करते हैं, हम समझते हैं इसको डिटेल में। भारत हिंद महासागर में सबसे लंबी तटरेखा साझा करने वाला देश है। दुनिया में सभी देशों को समुद्रों में अधिकार देने के लिए, यानी समान अधिकार देने के लिए, या कहें उनकी समुद्री सीमाएं निर्धारित करने के लिए 1982 में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देशों के बीच एक समझौता हुआ, जिसे अनक्लोज, अनक्लोज कहा गया, यानी कि United Nation Convention of the Law of the Sea, ठीक है, लॉ ऑफ सी, ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, अनक्लोज कहा जाता है। अनक्लोज के आधार पर भारत की समुद्री सीमाएं तीन प्रकार की हैं। सबसे पहले प्रादेशिक समुद्री सीमा, अविच्छिन्न मंडल या विच्छिन्न मंडल समुद्री सीमा और अनन्य आर्थिक क्षेत्र, ठीक है। कैसे कैसे इनको निर्धारित किया गया उनको हम आगे देखते हैं। चलिए प्रादेशिक समुद्री सीमा के बारे में बात कर लेते हैं। आधार रेखा से, आधार रेखा पहले बता देता हूँ। आधार रेखा वह रेखा होती है जो का भारत किसी भी देश के कटे फटे समुद्रों को क्या करती हो, मिलाती हो। मान लीजिए कोई देश है तो उसका इस तरह से ये मान लीजिए सीमा में है, लेकिन इस जो ये मान लीजिए ये लाइन तो खिंच गई, लेकिन इसमें क्या होती है कभी कभी कटा फटा समुद्र है, टेढ़ा मेढ़ा होता है, तो उन सभी टेढ़ी मेढ़ी लाइनों को मिलाने वाली रेखा को आधार रेखा कहते हैं। तो आधार रेखा से बारह समुद्री मील तक प्रादेशिक सीमा होती है। समुद्र में प्रादेशिक समुद्री सीमा तक भारत का संपूर्ण अधिकार होता है, यानी कि बारह नॉटिकल मील या बारह नॉटिकल मील या बारह समुद्री मील या इक्कीस दशमलव नौ किलोमीटर या इसको हम कह सकते हैं मोटा मोटी बाईस किलोमीटर तक भारत को, यानी कि आधार रेखा से बाईस किलोमीटर तक भारत को वो सभी अधिकार प्राप्त हैं जो भारत की मुख्य भूमि पर क्या प्राप्त होते हैं, मुख्य भूमि पर जो अधिकार प्राप्त होते हैं, ठीक है। उसी तरह से बारह समुद्री मील तक अधिकार प्राप्त होते हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक आप देख सकते हैं, ये इस तरह से यहाँ से लेकर यहाँ तक इस तरह से बारह समुद्री मील तक क्या है, बारह समुद्री मील तक भारत को संपूर्ण अधिकार प्राप्त हैं जो भारत की मुख्य भूमि पर प्राप्त होते हैं। यानी कि इसमें यानी कि बारह समुद्री मील तक कोई भी देश भारत की बिना इजाज़त से प्रवेश नहीं कर सकता। चलिए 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 बात करते हैं अविच्छिन्न मंडल या संलग्न क्षेत्र, ठीक है। होता क्या है कि आपका मैंने अभी थोड़ी देर पहले आधार रेखा से चौबीस समुद्री मील तक, यानी चौबीस नॉटिकल मील तक या कहें चवालीस किलोमीटर तक, आधार रेखा से चवालीस किलोमीटर तक आपका अविच्छिन्न मंडल या संलग्न क्षेत्र कहलाता है। यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो क्षेत्र है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो क्षेत्र, उसको हम चौबीस नॉटिकल मील मान लेते हैं, तो ये कहलाएगा अविच्छिन्न मंडल या संलग्न क्षेत्र, ठीक है। समझ में आ गया ना। यहाँ से यानी कि आधार रेखा से बारह समुद्री मील तक प्रादेशिक समुद्री सीमा और बारह से लेकर चौबीस तक, यानी कि बारह से लेकर चौबीस तक अविच्छिन्न मंडल कहलाता है, ठीक है। अविच्छिन्न मंडल में भारत को तीन प्रकार के अधिकार दिए जाते हैं, सफाई, साफ सफाई करने का अधिकार, सीमा शुल्क वसूली का अधिकार और वित्तीय अधिकार, जैसे जो भी जिस भी तरह के जिससे कमाई होती है उस तरह के अधिकार दिए जाते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। तो मैंने आप लोगों को क्या बताया, मैंने बताया कि आधार रेखा से बारह समुद्री मील तक प्रादेशिक समुद्री सीमा, आधार रेखा से चौबीस समुद्री मील तक अविच्छिन्न अविच्छिन्न मंडल या संलग्न क्षेत्र, आधार रेखा से 200 समुद्री मील तक अनन्य आर्थिक क्षेत्र कहलाता है। ठीक है, अनन्य आर्थिक क्षेत्र कहलाता है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं भारत में विदेशी क्षेत्रों का समावेश के बारे में। तो बहुत समावेश मतलब विदेशी क्षेत्र मतलब भारत देश जब आज़ाद हो गया उसके बाद भी कुछ क्षेत्र ऐसे थे जिन पर विदेशियों का कब्जा था, जैसे पुर्तगाल का, अंग्रेज़ों का और आपका फ्रांसीसियों का। तो जब वो अंग्रेज या पुर्तगालियों से या फ्रांसीसियों से जो वो क्षेत्र वापस लिया गया था और उसका विलय कर लिया गया था, उनके बारे में बात करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्रता के बाद फ्रांस एवं पुर्तगालियों के अधीन कुछ ऐसे क्षेत्र थे जिनका भारत में विलय कर लिया गया था, तो उनको देख लेते। सबसे पहले बात करते हैं पुर्तगाल के अधीन क्षेत्र, दादर नगर हवेली, दमन और दीव और गोवा। ठीक है, तो आइए देखते हैं। सबसे यहाँ पर है आपका दादर नगर हवेली जो कि पुर्तगाल के अंडर में था। यहाँ पर है आपका गुजरात में जो दमन और दीव। ठीक है, यहाँ पर है आपका गोवा जो किसके अंडर में था, आपका पुर्तगालियों के अंडर में था। ठीक है, किस, चलिए आगे बात करते हैं। फ्रांसीसियों के अधीन जो क्षेत्र था उसको भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं चंद्रनगर, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर पड़ता है चंद्रनगर, इसमें होना चाहिए, यहाँ पर चंद्रनगर पड़ता है यहाँ वाले क्षेत्र में। ठीक है, तो यहाँ पर था एक जगह, इसको बोलते हैं चंद्रनगर। इसके बाद है आपका पौंडीचेरी, यहाँ पर आप देख सकते हैं पौंडीचेरी। इसके बाद है कराईकल, इसके बाद यहीं पर है यनम फ्रांस के अंडर में। इसके बाद यहाँ पर पड़ता है आपका एक जगह पड़ती है जिसको हम बोलते हैं माहे। ठीक है, तो चंद्रनगर यहीं वाले क्षेत्र में पड़ता था। उसके बाद पौंडीचेरी, कराईकल, माहे और यनम। ठीक है, इनको फ्रांसीसियों से छीन लिया गया था। चलिए आगे बात करते हैं। कुछ प्रमुख या कहें मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स जो आए दिन कहीं ना कहीं पूछ लिए जाते हैं, तो उनको हल्का सा अलग कर दिया है मैंने। तो भारत का वह राज्य जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, तो वह है आपका त्रिपुरा। कैसे तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है आपका त्रिपुरा। त्रिपुरा का ये वाला भाग किससे लगा हुआ है, आपका असम से। उसके बाद इसके त्रिपुरा का उत्तर वाला भाग बांग्लादेश, इधर पूर्व पश्चिम वाला भाग आपका बांग्लादेश और दक्षिण वाला भाग बांग्लादेश से घिरा हुआ है। यानी तीन ओर से किससे घिरा हुआ है, आपका बांग्लादेश से घिरा हुआ है। कौन सा, त्रिपुरा। त्रिपुरा और बांग्लादेश की सीमा क्या कहलाती है, शून्य रेखा कहलाती है। यानी कि जी जीरो डिग्री, वो सॉरी जीरो लाइन किस किसके बीच है, नेपाल, वो सॉरी त्रिपुरा और बांग्लादेश की सीमा बनाता है। पाकिस्तान से लगे भारत के किस राज्य की सीमा सबसे लंबी है, तो जम्मू कश्मीर की सबसे लंबी है, 1225 किलोमीटर। इसके बाद भारतीय उपमहाद्वीप में शामिल देश कौन कौन से हैं, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, मालदीव, श्रीलंका, नेपाल और भूटान। यानी कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कौन कौन से बताए, भारत, यहाँ पर देख सकते हैं पाकिस्तान, ठीक, यानी सबसे पहले तो भारत आ जाता है किसमें, जब बोला जाता है कि भारतीय उपमहाद्वीप, तो उपमहाद्वीप मैंने पहले ये अपना ही क्षेत्र हुआ करता था, लेकिन जो कुछ डरपोक टाइप की प्रजातियाँ थीं, जो कायर लोग थे, जब विदेशी लोग आक्रमण करने आते थे तो वो उनके सामने दम दबा लेते थे और इस कारण से हमारा जो जो क्षेत्र था वो विदेशी लोग छीनते गए और उसके टुकड़े होते गए। जैसे कि आप ये पाकिस्तानी देख सकते हैं, ये पाकिस्तान कहीं बाहर से नहीं आया, इसमें कायर लोग रहते हैं। क्यों? ये भारतीय ही लोग थे जब भारत में ही रहते थे, लेकिन जब वहाँ से बाबर आया और जो मुस्लिम जो लोग थे वह यहाँ पर आए, गर्दन काटने के डर से इन लोगों ने धर्म परिवर्तन कर लिया और ये हिंदू से मुसलमान बन जाते हैं। फिर ये कायर लोग ही थे, ये असली मुसलमान तो नहीं थे। असली मुसलमान जो अरब वाला क्षेत्र है वहाँ के लोग असली मुसलमान कहलाते हैं। ये पाकिस्तान वाले असली मुसलमान नहीं है, नकली मुसलमान हैं, इसलिए ये ज़्यादा चिल्लाते हैं। चलिए कोई बात नहीं, इसीलिए पापा से बहुत नफरत करते हैं। पापा मतलब भारत देश, क्योंकि ये नाजायज़ है ना, मतलब कायर लोग हैं, इसलिए ये सोचते हैं कि पापा जैसे बन जाए, लेकिन पापा पापा ही होता है, कभी भी पापा जैसे बन नहीं पाते हैं। चलिए छोड़िए, बात की बात है। तो मैंने क्या बताया, उपमहाद्वीप में क्या क्या शामिल किया जाता है आपका भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ठीक है, मालदीव, यहाँ पर आप देख सकते हैं मालदीव, इसके बाद ये श्रीलंका, इसके बाद नेपाल और ये भूटान। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, छः सात जो क्षेत्र हैं इनको किसमें शामिल किया जाता है, आपके भारतीय उपमहाद्वीप में शामिल किया जाता है। भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा मैंने बताया था आप लोगों को, साढ़े आठ डिग्री चार मिनट, वो कहाँ पर पड़ता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इंदिरा पॉइंट, जो कि कहाँ पर स्थित है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर। चलिए पड़ोसी देशों की सीमाओं से जुड़े भारतीय राज्यों की यदि बात की जाए तो सत्रह राज्य सीमा बनाते हैं पड़ोसी राज्यों से। कौन कौन से हैं, एक नज़र डाल लेते हैं। सबसे पहले आता है नंबर वन, एक दो तीन चार, ठीक है, समझ आ गया ना, पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक, तेरह चौदह पंद्रह सोलह और ये रहा सत्रह, ठीक है, समझ में आ गया ना। फिर से मैं बोल दे रहा हूँ आपका सबसे पहले कौन कौन से जो है सत्रह राज्य कौन कौन से आ गए, फिर से मैं बोल दे रहा हूँ इनको दो एक बार और रिपीट करूंगा मैं। आपका आ गया यहाँ पर ये है आपका त्रिपुरा, ये नंबर एक, मिजोरम नंबर दो, मणिपुर नंबर तीन, नागालैंड नंबर चार, क्योंकि ये पड़ोसी देश है ना, किससे सीमा बना रहा है, म्यांमार से, ठीक है, मणिपुर, नागालैंड, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, बिहार, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, ठीक है। एक बार मैं गिनती कर देता हूँ, एक दो, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह और ये सत्रह, ठीक है, समझ आ गया ना किस तरह से भारतीय राज्यों की संख्या जो है सत्रह हो गई, जो कि पड़ोसी मुल्क से सीमा साझा करते हैं। चलिए भारत का अक्षांशीय एवं देशांतरीय विस्तार मैंने आप लोगों को बताया था कितना है, उनतीस डिग्री दो मिनट से उनतीस डिग्री अठारह मिनट तक, ठीक है। नहीं समझ आया इसको कैसे, मैंने अभी बताया अक्षांशीय विस्तार कितना है, उनतीस डिग्री दो मिनट। अक्षांशीय विस्तार कैसे, अक्षांशीय विस्तार मैंने बताया था कि यहाँ पर है आपका विषुवत रेखा, जीरो डिग्री अक्षांश को क्या कहते हैं, विषुवत रेखा। और विषुवत रेखा के उत्तर में जाते हैं तो बोल बोलता है उत्तरी गोलार्ध, दक्षिण में जाते हैं तो दक्षिणी गोलार्ध। समझ आ गया। तो मैंने क्या बताया, यहाँ पर है आठ डिग्री चार मिनट, तो आठ डिग्री चार मिनट से आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह ऐसे ऊपर से चलते चले जाते हैं, कितना हो जाता है सैंतीस डिग्री छः मिनट तक आ जाते हैं। तो इसकी कुल कितनी देशांतर, कितने इसमें अक्षांश हो गए, इसमें उनतीस दशमलव उनतीस अक्षांश हो गए, ठीक है। अब बात करते हैं देशांतर की बात। तो देशांतर कैसे होते हैं, खड़े खड़े होते हैं, ठीक है, पूर्वी और पश्चिमी बटे होते हैं। तो यहाँ से मान लीजिए कितना देशांतर शुरू होता है, यहाँ से जो देशांतर शुरू होता है वो होता है अड़सठ देशांतर, अड़सठ डिग्री सात मिनट देशांतर, ठीक है। अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पचहत्तर, छिहत्तर, ऐसे करते करते चलते चले जाएंगे और यहाँ पर पहुँचेंगे ऐसे करके लास्ट में यहाँ पर आ जाएंगे सत्तानवे डिग्री टू फाइव मिनट्स, ठीक है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना फैला हुआ है, उनतीस डिग्री अठारह मिनट तक फैला हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। पौंडीचेरी या पुदुच्चेरी केंद्र शासित क्षेत्र में, केंद्र शासित क्षेत्र में शामिल कौन कौन से क्षेत्र हैं आपके, माहे जो कि केरल वाले क्षेत्र में है, उसके बाद कराईकल जो कि कराईकल पौंडीचेरी तमिलनाडु वाले क्षेत्र में, और यनम आंध्र प्रदेश। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, मैंने अभी बताया कि पौंडीचेरी या कहें पुदुच्चेरी केंद्र शासित प्रदेश में शामिल क्षेत्र कौन कौन से हैं। सबसे पहले यहाँ पर है माहे, माहे कहाँ पर है, केरल में। उसके बाद है पुदुच्चेरी और कराईकल कहाँ पर है, तमिलनाडु में। उसके बाद ऊपर चलते चलेंगे, यहाँ पर है यनम, यनम कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में स्थित है। इसके बाद मरकट द्वीप या एमराल्ड आइसलैंड के नाम से जाना जाने वाला क्षेत्र कौन सा है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। मरकट द्वीप किसे कहते हैं, अंडमान निकोबार द्वीप को। एमराल्ड आइसलैंड किसे कहते हैं, अंडमान निकोबार द्वीप समूह को। भारत के उत्तरोत्तर राज्य जिनकी सीमाएं बांग्लादेश से नहीं मिलती, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश। ये कई बार पूछा जाता है कि वो क्षेत्र जिनकी सीमाएं आपकी बांग्लादेश से नहीं लगती, तो इसमें किस किस की सीमाएं लगती हैं, मिजोरम की लगती हैं, त्रिपुरा की लगती हैं, असम की लगती हैं। असम की दो बार सीमा लगती हैं, इधर से और फिर इधर से, और मेघालय की तो एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच राज्य, पाँच राज्य हो गए। इसका किस किस से नहीं लगती, अरुणाचल प्रदेश की नहीं लगती है, ठीक है, असम की तो लगती है, अरुणाचल प्रदेश की नहीं लगती है, नागालैंड की लगती है और मणिपुर की, एक दो तीन, तीन की नहीं लगती है। समझ में आ गया, क्योंकि ये वाला क्षेत्र क्या कहलाता है, सेवन सिस्टर्स राज्य कहलाता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। मैकमोहन रेखा चीन व भारतीय राज्यों के बीच है, चीन व भारतीय राज्य के बीच है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि जो भारत की पाकिस्तान, भारत की चीन से जो सीमा साझा की जाती है वह पूरी की पूरी मैकमोहन रेखा नहीं कहलाती है, बल्कि अरुणाचल प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश और चीन के बीच की जो रेखा है उसको मैकमोहन रेखा कहा जाता है।
चलिए चलिए इंदिरा पॉइंट की विषुवत रेखा से दूरी कितनी है? 876 किलोमीटर। यानी कि जो विषुवत रेखा है यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह है विषुवत रेखा। विषुवत रेखा से इंदिरा पॉइंट है, यानी कि यहाँ पर इंदिरा पॉइंट है जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह के सबसे दक्षिणी वाले क्षेत्र में, यानी कि यहाँ पर इंदिरा पॉइंट स्थित है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक कितनी दूरी बताई है? 876 किलोमीटर। भारत के शीर्ष 5 तटरेखा वाले राज्य कौन कौन से हैं उनको मैं बता देता हूँ। सबसे ज़्यादा किसकी तटरेखा है? आपकी गुजरात की, उसके बाद आंध्र प्रदेश की, उसके बाद तमिलनाडु की, उसके बाद महाराष्ट्र की और उसके बाद केरल की। यानी कि नंबर एक, नंबर दो, नम, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार और नंबर पाँच। ठीक है, नेपाल, भूटान और चीन की सीमाओं से मिलने वाला भारतीय राज्य कौन सा है? सिक्किम है। यानी कि सॉरी, यहाँ पर मैं आप लोगों को जूम कर देता हूँ। क्या मैंने अभी पूछा कि सिक्किम जो है भूटान, नेपाल और चीन से अपनी सीमा क्या करता है? साझा करता है। भारत का वह राज्य जिसकी अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है तो वह है अरुणाचल प्रदेश। यानी कि अरुणाचल प्रदेश की सीमा सबसे अधिक किससे करती है? म्यांमार से साझा होती है। भारत के किस पड़ोसी देश की सबसे लंबी स्थलीय सीमा है? तो बांग्लादेश की। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था चार हज़ार छियानवे किलोमीटर सीमा जो है बांग्लादेश से भारत साझा करता है। वह देश जिसे डूरंड लाइन भारत की सीमा निर्धारित करती है अफगानिस्तान, जिसे मैंने बताया था पाक अधिकृत कश्मीर के द्वारा भारत से यह जुड़ा हुआ है। भारत श्रीलंका से अलग होता है पाक जल डमरू मध्य से या पाक जल संधि के द्वारा। तो ये हो गया आपका भारत की अवस्थिति एवं विस्तार के बारे में जो प्रमुख जानकारी थी। ठीक है, क्या हो गया? भारत के विस्तार एवं अवस्थिति। ठीक है, चलिए साथियों बात करते हैं भारत में पाई जाने वाली चट्टानों के बारे में। कितने प्रकार की भारत में चट्टानें पाई जाती हैं, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं उन्हीं के बारे में मैं बताऊंगा, बाकी का तो आप लोग बुक्स वगैरह में पढ़ सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं। चट्टानों का निर्माण भी कैसे हुआ उसको भी हल्का हल्का समझ लेते हैं। होता क्या है कि जब पृथ्वी आग का गोला थी, यानी कि जब ब्रह्मांड का निर्माण हुआ, ब्रह्मांड का निर्माण के बाद सौरमंडल का निर्माण हुआ, सौरमंडल के बाद आप सब लोग जानते हैं हमारी पृथ्वी का भी निर्माण हुआ। जब पृथ्वी का निर्माण हो रहा था तो पृथ्वी जब एक आग का बताते हैं धधकता गोला था, यानी कि एक पृथ्वी जब आग का गोला थी तो इसमें कई सालों बाद, यानी कि जब पृथ्वी आग का गोला थी उसके बाद कई सालों बाद, यानी कि दो चार साल बाद नहीं, हज़ारों लाखों सालों बाद वह जब ठंडी होती है, ठंडी होने के बाद उसके क्रम में कुछ चट्टानें बनती हैं, यानी कि उसके ठंडी होने के आधार पर एक दो तीन चार पाँच तरह की जो चट्टानें बनती हैं उन्हीं के आधार पर हम इसको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं आर्कियन क्रम की चट्टानों के बारे में। तो जब पृथ्वी आग का गोला थी और उसके कई सालों बाद जब पृथ्वी ठंडी होती है तो सबसे पहले आर्कियन क्रम की चट्टानों का निर्माण होता है। ये चट्टानें ये चट्टानें पृथ्वी की सबसे पुरानी चट्टानें मानी जाती हैं। कौन सी? आर्कियन क्रम की चट्टानें। इन चट्टानों में जीवाश्म की कमी पाई जाती है, इतना काफ़ी है। चलिए आगे बात करते हैं।
चलिए धारवाड़ क्रम की चट्टानों के बारे में बात कर लेते हैं। तो इन चट्टानों का, किन चट्टानों का, धारवाड़ क्रम की चट्टानों का जो नामकरण है या कहीं इनको धारवाड़ चट्टान क्यों कहते हैं, तो होता क्या है कि एक जिला है आपका कर्नाटक में जिसको हम कहते हैं धारवाड़, तो इन चट्टानों का नाम कर्नाटक के धारवाड़ जिले के नाम पर पड़ता है। ये चट्टानें खासकर कर्नाटक के धारवाड़ तथा बेलारी जिले में अरावली वाला क्षेत्र, यानी कि कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, कर्नाटक में, कर्नाटक में धारवाड़ जिला, बेलारी जिला, अरावली वाला क्षेत्र और यहाँ पर जो छोटा नागपुर वाला क्षेत्र है, छोटा नागपुर वाले क्षेत्र में कहीं कहीं ये वाली चट्टानें पाई जाती हैं। कौन सी चट्टानें? धारवाड़ क्रम की चट्टानें। ये चट्टानें कौन सी? धारवाड़ क्रम की चट्टानें खनिज संपदा का भंडार होती हैं, यानी कि इन चट्टानों में सभी प्रकार की धातुएं पाई जाती हैं, जैसे कि आपका लोहा हो जाता है, तांबा हो जाता है, मैग्नीज होता है हो जाता है, अभ्रक हो जाता है, डोलोमाइट हो जाता है, सोना हो जाता है, चांदी हो जाता है, अन्य जो प्रमुख धातुएं होती हैं धारवाड़ क्रम की चट्टानों से ही निकाली जाती हैं। ठीक है, चलिए यही एक कारण है कि धारवाड़ क्रम की चट्टानें सबसे अधिक आर्थिक रूप से समृद्ध चट्टानें मानी जाती हैं, यानी कि सबसे पैसे वाली चट्टान कौन सी मानी जाती हैं? धारवाड़ क्रम की चट्टानें मानी जाती हैं। ये आप कोलार और ये हट्टी देख सकते हैं, कोलार की खान और हट्टी की खान आपकी कहाँ पर है? धारवाड़ क्रम की चट्टानों पर ही मौजूद है। इन दोनों चट्टानों में यानी कोलार की खान और हट्टी की खान किस लिए प्रसिद्ध है, ये आप कमेंट करके बताएं। कुडप्पा क्रम की चट्टानों के बारे में बात कर लेते हैं। कुडप्पा क्रम की चट्टानें, इन चट्टानों का नाम आंध्र प्रदेश के कुडप्पा नामक जिले पर रखा गया है। इतना काफ़ी है। कहाँ पर पाई जाती हैं खासकर? ये आंध्र प्रदेश वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर कुडप्पा क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। इसके बाद विंध्यन क्रम की चट्टानों की खासियत भी जान लेते हैं। विंध्यन क्रम की चट्टानें, इन चट्टानों का नामकरण विंध्य पर्वत के नाम पर हुआ है, यानी कि जो विंध्य पर्वत श्रेणी है उसके आसपास ये चट्टानें पाई जाती हैं। इन चट्टानों का महत्व भवन निर्माण सामग्री के लिए बहुत अधिक है। भवन निर्माण सामग्री कौन कौन सी होती है, जैसे चूना है, सीमेंट है वगैरह वगैरह, तो ये इन्हीं चट्टानों से बनाया जाता है। ठीक है, तो इन चट्टानों का महत्व भवन निर्माण सामग्री के लिए बहुत अधिक है, क्योंकि इनसे चूने का पत्थर, बलुआ पत्थर, चीनी मिट्टी जैसे पदार्थ मिलते हैं। ठीक है, बलुआ पत्थर से आपका दिल्ली का लाल किला और आगरे का किला बलुआ पत्थर से ही बनाया गया। दिल्ली का लाल किला, आगरे का किला, सांची का स्तूप का निर्माण किससे किया गया है? आपका बलुआ पत्थर के द्वारा ही किया गया है। पन्ना और गोलकुंडा की हीरे की खान इन्हीं चट्टानों में स्थित है, यानी कि जो पन्ना है, पन्ना यानी कि आपका महाराष्ट्र मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र है, वहाँ पर पन्ना की खान है, और गोलकुंडा जो कि आपकी आंध्र प्रदेश वाले क्षेत्र में पाई जाती है, यानी कि पन्ना मध्य प्रदेश और गोलकुंडा कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है। पन्ना और गोलकुंडा में क्या निकाला जाता है? हीरे निकाले जाते हैं। ये चट्टानें राजस्थान के चित्तौड़ से लेकर बिहार के सासाराम तक फैली हुई हैं, यानी कि यहाँ पर है राजस्थान का जिला चित्तौड़गढ़, और चित्तौड़गढ़ से लेकर कहाँ तक फैली हैं? सासाराम तक। सासाराम कहाँ पड़ता है? आपका बिहार में। चलिए आगे बात करते हैं क्रम की चट्टानें। इन चट्टानों में भारत का 98% कोयला मिलता है, जो कि द्वितीय द्वितीय प्रकार का को, कोयला होता है द्वितीय कोटि का कोयला होता है, यानी बिटुमिनस प्रकार का कोयला होता है। क्योंकि कोयला कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के कोयला होते हैं। सबसे पहला जो होता है आपका होता है एंथ्रेसाइट, यानी कि टॉप लेवल का कोयला होता है, उसके नंबर दो पर आता है बिटुमिनस प्रकार का कोयला, उसके तीसरे नंबर पर आता है लिग्नाइट कोयला, उसके चौथे नंबर पर आता, आता है पीट कोयला, यानी कि जितना निम्न कोटि का कोयला होगा उसमें कार्बन की मात्रा उतनी ही कम होगी। कार्बन मतलब कार्बन की मात्रा जितनी कम होगी उतना ही उतना ही वो धुआं देगा। जैसे कि आपका एंथ्रेसाइट कोयला है तो उसमें कार्बन की मात्रा अधिक होती है, इस कारण जब वो जलता है तो धुआं और राख दोनों चीज़ें क्या करता है, ये कम करता है। बिटुमिनस प्रकार का जब कोयला होगा तो क्या होगा, उसे जलाएंगे तो और ज़्यादा निकलेगा। इसके बाद लिग्नाइट कोयला जो होगा उसको जलाएंगे तो और अधिक धुआं और और अधिक क्या करेगा, प्रदूषण करेगा और राख देगा। इसके बाद पीट कोयला यदि आप जलाते हैं तो और अधिक राख और और अधिक क्या करेगा, ये प्रदूषण करेगा। समझ में आ गया ना। चलिए, भारत में एंथ्रेसाइट कोयला की यदि बात की जाए तो जम्मू कश्मीर वाला जो क्षेत्र है, जम्मू कश्मीर में एक जगह पड़ती है जिसको हम कहते हैं कारगिल। तो जम्मू कश्मीर के कारगिल वाले क्षेत्र में आपका एंथ्रेसाइट नामक कोयला पाया जाता है। वैसे भारत में कौन सा कोयला सबसे अधिक पाया जाता है? बिटुमिनस प्रकार का कोयला पाया जाता है, जो कि कितने परसेंट, 98% कोयला बिटुमिनस प्रकार का पाया जाता है। यही एक कारण है कि विदेशों से जब मतलब हमें आयात कराना पड़ता है, यानी कि बाहर से एंथ्रेसाइट प्रकार का जो कोयला होता है वह विदेशों से क्या होता है, आयात होता है। ठीक है, ये चट्टानें दामोदर नदी घाटी तथा महानदी घाटी में पाई जाती हैं, यानी कि जो नदी घाटियां हैं उनमें इन इन यानी कि जो नदी घाटियां होती हैं, जैसे कि गोदावरी नदी घाटी, महानदी घाटी, ये दामोदर नदी घाटी, यानी कि जो नदी घाटियां हैं इनमें खासकर गोंडवाना क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बात करते हैं दक्कन दक्कन ट्रैप के बारे में। ठीक है, चलिए एक नज़र साधारण भाषा में हम इसको समझ लेते हैं दक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ कैसे था। होता क्या है कि आपका जो दक्षिण अफ्रीका है, यहाँ पर ये दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप देख रहे हैं, इससे आपका जो भारत था वह जुड़ा हुआ था, यानी कि इस तरह से इसके यहाँ पर जो किनारे हैं दक्षिण अफ्रीका के, यहाँ पर जुड़ा हुआ था। तो होता क्या है कि यहाँ से दक्षिण अफ्रीका से भारत जो है टूट कर उत्तर पूर्व की ओर, यानी कि यह है उत्तर और यह है पूर्व, यानी कि उत्तर पूर्व। तो ये वाली जो बीच की रेखा है ये क्या कहलाएगी, उत्तर पूर्व। तो हिमा जो आपका दक्षिण अफ्रीका से भारत जो था टूटकर उत्तर पूर्व की ओर, यानी कि टूटकर उत्तर पूर्व की ओर प्रभावित यानी कि बढ़ने लगा। इससे क्या होता है कि ये जो इधर वाला जो क्षेत्र था, यानी कि पश्चिमी घाट वाला जो क्षेत्र था, यहाँ पर क्या हो जाता है, दरारी, दरार जब पड़ जाती है, दरार पड़ती है तो एकदम ज्वालामुखी का क्या होता है, विस्फोट होता है। जब विस्फोट होता है तो उसमें अंदर ज्वालामुखी जब फटता है तो उसके अंदर माल भरा होता है। माल मतलब मलबा, लावा, मेघमा, जो चीज़ जो भी चीज़ें होती है वो सब भरी होती हैं। और वो क्या था कि यहाँ पर आपके दक्कन जो आपका ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर ये माल जो ज्वालामुखी क्रिया से निकला वो सारा का सारा कहाँ पर, यहाँ वाले जो क्षेत्र में बिछ जाता है। जब यहाँ पर बिछ जाता है, बिछकर जब ठंडा होता है तो जो ज्वालामुखी क्रिया से जो चट्टानें बनती हैं उनको बेसाल्ट लावा से बनी हुई चट्टानें कहा जाता है, यानी कि बेसाल्ट लावा से। तो होता क्या है कि जब एक के बाद एक, एक के बाद एक परत जमती गई तो एक ट्रैप की तरह बन गई, यानी कि उसमें एक के बाद एक एक परत जमती चली गई। तो जब परत जमती चली गई तो इसके कारण, परत के जमने के कारण क्या होता है, हम इसको दक्कन ट्रैप कह देते हैं। तो ये साधारणता हो गया, बाद में जब कभी डिटेल से देखेंगे तो इस कारण से क्या होता है, बेसाल्ट लावा से यानी कि ज्वालामुखी के अंदर से जो माल निकला था उससे ये चट्टानों का निर्माण हुआ, यानी कि ये बेसाल्ट लावा से बनी हुई चट्टानें थी। जब बेसाल्ट लावा की चट्टानें जो होती हैं, बेसाल्ट लावा की जब चट्टानें हवा द्वारा, पानी द्वारा या फिर वर्षा के द्वारा जब वो टूटती फूटती हैं, यानी कि बेसाल्ट लावा का या बेसाल्ट चट्टानों का जब अपरदन होता है तो उससे जो मिट्टी बनती है, वो मिट्टी का जो निर्माण होता है उसको हम काली मिट्टी कहते हैं। काली मिट्टी का निर्माण होता है। काली मिट्टी को कपास की, काली मिट्टी में कपास बहुत अच्छे से उगती है, इसलिए इसको कपास की मिट्टी, रेगुर मिट्टी भी कह देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो साथियों ये हो गई आपकी भारत में पाई जाने वाली चट्टानों के बारे में जो जानकारी थी। चलिए आगे बात करते हैं। बात करते हैं भारत के भौतिक प्रदेश। भौतिक प्रदेश जैसे कि आपके पहाड़, पर्वत, रेगिस्तान, पठार, प्रायद्वीपीय पठार, मैदानी क्षेत्र, घाटियाँ, इस तरह की चीज़ें ये आपकी भौतिक प्रदेश में आ जाती हैं। किताबी बातें हम सबसे पहले हम बताते हैं। भारत की भूमि बहुत अधिक भौतिक विभिन्नताओं को दर्शाती है, जहाँ की भूगर्भिक संरचना की विविधता ने देश के उच्चावच तथा भौतिक लक्षणों की विविधता को जन्म दिया है। कहीं पर पहाड़ तो कहीं पर पर्वत, कहीं पर पठार तो कहीं पर प्रायद्वीपीय और कहीं मैदान तो कहीं पर रेगिस्तान जैसी चीज़ें या कहें जैसी आकृतियाँ पाई जाती हैं। तो आइए हम इनको एक नज़र डाल के समझते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एक नज़र डालते हैं, फिर हम इसको एक एक करके समझते हैं। भारत का भौतिक विभाजन, यानी कि भारत का भौतिक विभाजन हम हल्के से समझ लेते हैं, फिर हम इसको एक एक करके समझेंगे। सबसे पहले बहुत समझते हैं इसको। ये इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं नंबर एक, इसको मैं कलर चेंज कर दूँ जो थोड़ा आसानी से आपको समझ में आए। आप यहाँ पर नंबर डाल सकते हैं, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पाँच और नंबर छः, ठीक है। यानी कि भारत में भौतिक विभाजन के अगर आधार पर बात की जाए तो छह भागों में बांटा जा सकता है। इसमें सबसे पहले बात करेंगे हम, जो बात करने वाले हैं वो होगा आपका उत्तरी पर्वत, यानी कि उत्तरी पर्वत, यानी या हम कह सकते हैं उत्तर के पर्वत, जिसमें आपके हो जाएंगे हिमालय। हिमालय में क्या क्या शामिल किया जाता है, हिमाद्री, हिमाचल और शिवालिक, ठीक है। इसके बाद ट्रांस हिमालय में क्या क्या शामिल किया जाएगा, जास्कर, लद्दाख, काराकोरम। पूर्वांचल हिमालय की बात की जाए यानी कि उसको भी हम पढ़ेंगे, मिसमी, गारो, पटकाई भूम और मिजो, ठीक है। इसके बाद उत्तरी मैदान में यदि हम बात करेंगे तो उत्तरी मैदान के नंबर दो में हम पढ़ेंगे, उसमें होगा सिंधु का मैदान, गंगा का मैदान, ब्रह्मपुत्र नदी का मैदान, ठीक है। इसके बाद हम इसमें बात करेंगे प्रायद्वीपीय पठार के बारे में। प्रायद्वीप पठार के बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में जानेंगे, जिसमें होगा मध्य उच्च भूमि, जिसमें होगा मालवा का पठार, छोटा नागपुर का पठार। उसके बाद इसी में हम पढ़ेंगे दक्कन का पठार, ठीक है। इसमें हम पढ़ेंगे पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के बारे में। इसके बाद रेगिस्तान तो आप सभी लोग जानते हैं, राजस्थान वाले क्षेत्र में पाया जाता है, जो कि थार के नाम से जाना जाता है। तो हम इसमें ज़्यादा कुछ डिटेल में या डीप में नहीं जाएंगे। तटीय मैदान के बारे में यदि हम बात करेंगे तो तटीय मैदान को भी हम थोड़ा समझेंगे, जिसमें होगा पूर्वी तटी तट और पश्चिमी तट, ठीक है। इसमें हम बात जो करेंगे पूर्वी तट में हम बात करेंगे महानदी, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी। पश्चिमी तट की बात करेंगे तो उसमें होगा नर्मदा और तापी के बारे में, ठीक है। इसके बाद द्वीप समूह के बारे में बात करेंगे तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप के बारे में बात करेंगे। और हम कुछ प्रमुख द्वीप होंगे जैसे कि पूर्वी तट पे जो द्वीप पाए जाते हैं, पश्चिमी तट पे जो द्वीप पाए जाते हैं, बंगाली खाड़ी में द्वीप पाए जाते हैं, अरब सागर में द्वीप पाए जाते हैं और छोटे मोटे द्वीप, उन सब के बारे में भी बात करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो भारत के उच्चावच, यानी कि अभी थोड़ी देर पहले बताया था मैंने भारत के जो ऊंच नीच थे, कहीं पहाड़ कहीं पर्वत, तो भारत के उच्चावच और भू आकृतियां आकृतिक लक्षणों में बहुत अधिक क्या पाई जाती है, विविधता या कहीं भिन्नता पाई जाती है। यहाँ पर कहीं पर ऊंचे ऊंचे पर्वत पाए जाते हैं तो कहीं पर सपाट मैदान पाए जाते हैं। साथ ही भारत देश में प्राचीन चट्टानों वाले पठार को भी शामिल किया जाता है, या कहें प्राचीन चट्टानों वाले पठार भी मौजूद हैं। कहाँ पर? भारत देश में। भारत के भारत देश की अगर संपूर्ण क्षेत्रफल की बात की जाए तो क्या क्या शामिल किया जाता है। भारत में पर्वतीय क्षेत्र की अगर बात की जाए तो 10% पर्वतीय क्षेत्र है, यानी कि 10.7% पर्वतीय क्षेत्र हैं, जिनमें पर्वतीय क्षेत्र की बात की जाए तो 2135 मीटर या इससे अधिक ऊंचे भी हैं। अठारह पर अठारह दशमलव छः या एटीन पॉइंट सिक्स परसेंट की बात की जाए तो पहाड़ियाँ पाई जाती हैं। पहाड़ियाँ जो होती हैं छोटे स्तर की होती हैं, यानी कि कम ऊंची होती हैं, जिनकी ऊंचाई की यदि बात की जाए तो पैंतीस सौ वो तीन सौ पाँच से लेकर तीन सौ पाँच मीटर से लेकर इक्कीस सौ पैंतीस मीटर ऊंचे तक ये पहाड़ियाँ पाई जाती हैं। इसके पठारों की बात की जाए, पठारी क्षेत्र की बात की जाए तो पठारी क्षेत्र जो फैला हुआ है सत्ताईस दशमलव सात परसेंट में पठारी क्षेत्र फैला हुआ है, जिसमें आपको पठारी क्षेत्र जो है वो आपका 305 मीटर से लेकर 914 मीटर ऊंचे तक पठारी क्षेत्र हैं। शेष जो क्षेत्र है वह क्या है, मैदानी क्षेत्र है। कितना, 43% क्षेत्र मैदानी क्षेत्र में आता है। सबसे पहले बात करते हैं भारत की भौगोलिक आकृतियों को छह भागों में बांटा जाता है। सबसे पहला जो है उत्तर भारत का, उत्तर भारत का पर्वत या उत्तर का हिमालय पर्वत श्रृंखला या हिमालयी पर्वत श्रृंखला, ठीक है। नंबर दो प्रायद्वीपीय पठार, नंबर तीन तटवर्ती मैदान, नंबर चार उत्तर भारत का मैदान, नंबर पाँच द्वीप समूह, उसके बाद भारतीय मरुस्थल नंबर छः में शामिल किया जाता है, ठीक है। इसके बारे में हम इसी में बात करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है आपका नंबर एक वाला जो क्षेत्र, सॉरी नंबर एक वाला जो क्षेत्र आप देख रहे हैं, यानी कि चॉकलेट कलर में जो है उसको हम कहते हैं उत्तर भारत के पर्वत या उत्तर का हिमालय पर्वत, ठीक है, इसको हम अभी डिटेल में पढ़ेंगे। इसके बाद जो नंबर दो पे आ रहा है ग्रीन वाला जो क्षेत्र है उसको नॉर्थन यानी कि उत्तर भारत का मैदान। उसके बाद ये वाला जो क्षेत्र आ जाता है, ये वाला जो क्षेत्र है ये यहाँ से लेकर इस तरह से, ये इस तरह से, ये इस तरह से यहाँ तक, तो इसको हम कहते हैं पेनिसुलर प्लेट्यू यानी कि प्रायद्वीपीय पठार, ठीक है। इसके ऊपर वाला जो क्षेत्र है ये वाला, इसके ऊपर का जो क्षेत्र है इतना वाला, इसको हम कहते हैं थार रेगिस्तान यानी कि भारतीय मरुस्थल। इसके बाद यहाँ पर आप यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नंबर पाँच वाला जो क्षेत्र है ये है आपका कोस्टल प्लेन्स यानी कि इसको हम कह देते हैं तटीय मैदान, ठीक है। इसके बाद नंबर छः में जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं आइसलैंड यानी कि द्वीप समूह, ये और ये और कुछ आसपास के क्षेत्रों में भी क्या पाए जाते हैं आपके द्वीप समूह पाए जाते हैं। चलिए आगे बात करते हैं उत्तर भारत की हिमालय पर्वत श्रृंखला यानी कि हिमालय पर्वत के बारे में हम देखते हैं। तो आइए बढ़ते हैं आगे। तो हिमालय पर्वत को जानने से पहले एक नज़र में आप लोगों को समझा देता हूँ कि भारत में भौगोलिक आकृति को छह भागों में बांटा जा सकता है, यानी कि मैंने बताया तो उत्तर में हिमालय, उसके ठीक नीचे यदि आप आते हैं तो उत्तर भारत का मैदान, उसके ठीक नीचे आते हैं तो प्रायद्वीपीय पठार के बारे में बात करेंगे, उसके ठीक पश्चिम की ओर जाएंगे तो आपका थार आ जाएगा। इसके बाद आप तटीय मैदानों की तरफ चले जाएंगे, यानी कि तटीय मैदान कहाँ पर हैं, ये तटीय मैदान हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद आइसलैंड यानी कि द्वीप समूह के बारे में इसी में बात करेंगे। तो यहाँ क्या छः भागों में बांटा जाता है। तो हिमालय, आइए समझते हैं सबसे पहले हिमालय पर्वत के बारे में। तो हिमालय पर्वत भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित है। हिमालय की यदि लंबाई की बात कर ली जाए तो हिमालय पश्चिम से लेकर पूर्व की तरफ यदि जाता है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ऐसे करके यह पूरा जाता है, तो आपका हिमालय की जो लंबाई है वह 2400 किलोमीटर है। इसकी चौड़ाई की यदि बात कर ली जाए तो पश्चिम में इसकी चौड़ाई आपकी पश्चिम वाला क्षेत्र यानी कि ये पूर्व और ये पश्चिम, तो हिमालय की पश्चिम में चौड़ाई यदि बात की जाए तो 500 किलोमीटर है। जबकि पूर्व में आते हैं यानी कि ये पूर्व में आते हैं तो हिमालय क्या होता है, संकरा होता चला जाता है यानी पतला होता चला जाता है, और पूर्व में इसकी जो चौड़ाई है वह 200 किलोमीटर ही रह जाती है। हिमालय पर्वत की उत्पत्ति टेथिस सागर पर प्लेट टेक्टोनिक प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत के आधार पर होती है। होता क्या है, मैं इसको हल्का सा मैं समझा दे रहा हूँ आपको कि कोई वैज्ञानिक थे जिसको मैं आगे बताऊंगा। एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था, जहाँ तक अंदाजा कोबर थे, जो भी है बाद में समझा दूंगा मैं, अभी हल्का सा समझ लें कि वैज्ञानिक थे, उनका एक मानना था कि यहाँ पर पहले एक सागर हुआ करता था जिससे ऊपर से नदियां बहा बहा कर माल लेकर आती थी, माल मतलब अवसाद, मलबा वगैरह लेकर आती थी, और उस टेथिस सागर में क्या कर लिया था, भर दिया था, भर दिया था। तो मलबा जब भर गया था तो होता क्या है कि किसी कारण से प्लेट में क्या होता है, प्लेट ऊपर की ओर खिसकने लगी। जब प्लेट ऊपर की ओर खिसकती है, यानी कि ये जो उपमहाद्वीप वाली जो प्लेट थी ऊपर की ओर खिसकती है, तो इसमें जो मलबा था यानी कि जो टेथिस सागर में जो माल था उसमें क्या हो जाता है, बलन पड़ जाता है। और जब बलन पड़ता है तो इस बलन के कारण एक पर्वत का निर्माण होता है जिसको हिमालय पर्वत कहा जाता है, जिसको मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। तो भारत की उत्तरी सीमा पर अवस्थित हिमालय पर्वत श्रृंखला विश्व में सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। चलिए आगे बात करते हैं। तो हिमालय पर्वत सिंधु नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक फैला हुआ है, यानी कि हिमालय पर्वत शुरू होता है आपका यहाँ पर, ये है आपकी सिंधु नदी, यहाँ पर ये देख सकते हैं ऐसे सिंधु नदी, सिंधु नदी से लेकर ऐसे चलते चले जाएंगे, चलते चले जाएंगे, चलते चले जाएंगे और इस तरह से यहाँ पर आ जाएंगे। तो हिमालय जो पर्वत है वह सिंधु नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक फैली विश्व की सबसे नई पर्वत श्रृंखला है, श्रृंखला है या कहें नवीन पर्वत श्रृंखला है। प्लेट विवर्तन की सिद्धांत या प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के अनुसार इंडियन प्लेट यानी कि जो इंडियन प्लेट थी, यानी कि ये वाली इंडियन प्लेट थी, वो यूरेशियाई प्लेट यानी कि ऊपर वाला जो क्षेत्र है वह यूरेशियाई प्लेट यानी कि यूरोप वाली, यूरोप और एशिया वाली जो प्लेट है, इंडियन प्लेट का यूरेशियाई प्लेट में टकराव के कारण हिमालय का निर्माण हुआ था। मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था कोबर, उनके अनुसार क्या होता है कि ये जो पहले भाग हुआ करता था, यहाँ पर हिमालय से नदियाँ, हिमालय नहीं था, नहीं था उससे पहले वहाँ पर नदियाँ हिमालय से पहले ही बहती आ रही थी, तो वो यहाँ पर टेथिस सागर में क्या लाती थी, मलबा लाती थी। मलबा मतलब माल आप कह सकते हैं, जो भी वहाँ से पहाड़ काट कूट के लेकर आती थी। तो उस टेथिस सागर को भर लिया था। जब इतना माल हो जाता है उसमें और आखिर में जब बलन पड़ता है यानी कि प्लेट यूरेशियाई प्लेट के तरफ आपकी इंडियन प्लेट जब खिसकती है तो उस मलबे में यानी कि क्या हो जाता है, बलन पड़ जाता है। बलन पड़ने के कारण एक नवीन बलित यानी कि बलित पर्वत यानी कि जो बलन के कारण जो पर्वत बनता है उसको बलत बलित पर्वत या मोड़दार पर्वत कहते हैं। तो नवीन वलित पर्वत का निर्माण होता है जिसको हम क्या कहते हैं, हिमालय के नाम से जानते हैं। इंडियन प्लेट अभी भी यानी कि वर्तमान में इंडियन प्लेट प्रतिवर्ष पाँच सेंटीमीटर की दर से यूरेशियाई प्लेट से टकरा रही है। इसके कारण इस पर्वत की ऊंचाई प्रतिवर्ष पाँच सेंटीमीटर की दर से बढ़ रही है, यानी कि आज भी जो हिमालय है उसका निर्माण हो रहा है आज भी, यानी कि ऐसे मान लीजिए एक पेड़ लगा हुआ है वो आज भी ऊपर की ओर खिसक रहा है। इसी तरह से आप ये समझ सकते हैं कि हिमालय है उसका निर्माण आज भी जा रहा जा, जारी है, हिमालय आज भी ऊपर उठ रहा है। एक समय ऐसा आएगा कि हिमालय की जो ऊंची की जो जब बर्दाश्त से बाहर हो जाएगी तो टूट कर गिर जाएगी, हो सकता है ऐसा, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, इंडियन प्लेट जो है यूरेशियाई प्लेट की तरफ पाँच सेंटीमीटर प्रति वर्ष की दर से अभी भी खिसक रही है। इसका मतलब साफ साफ है कि हिमालय का निर्माण अभी भी जारी है, अभी भी बलन पड़ रहा है, उसके अंदर जो माल है, है अभी भी उसमें गड़बड़ झाला अंदर हो रहा है। यही एक कारण है कि जो हिमालय क्षेत्र है ये बहुत अधिक भूकंप प्रभावित क्षेत्र है, यानी कि इन क्षेत्रों में बहुत अधिक भूकंप आने के संभावना बनी रहती है। आए ना आए दिन किसी न किसी प्राकृतिक आपदा से ये वाला क्षेत्र ग्रसित बना रहता है। चलिए आगे बात करते हैं।
चलिए सबसे पहले बात करते हैं हिमालय की पर्वत श्रेणियों के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे ट्रांस हिमालय के बारे में, उसके बाद बृहद हिमालय के बारे में, उसके बाद लघु हिमालय के बारे में, और उसके बाद आपका नंबर लास्ट में आएगा शिवालिक हिमालय। शिवालिक, लघु और बृहद ये आपकी हिमालय के भाग हैं। ट्रांस हिमालय आपका हिमालय का भाग नहीं है, बिल्कुल भी दिमाग से निकाल कर ऐसे फेंक दीजिए। जिस तरह से यदि किसी ने हैरी पॉटर देखी होती है उसमें ये होते हैं जो डम्बलडोर होते हैं वो अपने दिमाग से जो जो चीज़ें गलत होती हैं उनको इस तरह से घुमाकर छड़ी से और निकाल के बाहर फेंक देते थे, उसी तरह से आप उसको निकाल कर बाहर फेंक दीजिए। यानी ट्रांस हिमालय जो है हिमालय का भाग नहीं है, मतलब ये ट्रांस मतलब पार, समझ रहे हैं। जैसे एक मूवी थी नदिया के पार, यानी कि नदिया के पार की बात हो रही है। नदिया के पार वाला जो क्षेत्र है वो नदिया का भाग नहीं है भैया। इसका मतलब ये है कि हमारा जो सजना है यानी कि नदिया के पार, नदिया के ऐसे कुछ गाना भी बने, नदिया के पार ले चलो, ऐसे कुछ है ना। तो नदिया के पार की यदि बात की जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि नदिया के पार नदिया का ही भाग है, नदिया शब्द आ गया है। ट्रांस हिमालय यानी कि हिमालय के पार हिमालय शब्द आ गया, इसका मतलब नहीं हिमालय का भाग है। समझ में आ गया ये बात। तो ट्रांस हिमालय हिमालय का भाग नहीं है बल्कि हिमालय के ऊपर का भाग है, यानी कि ट्रांस हिमालय का निर्माण हिमालय से बहुत पहले ही हो चुका था। चलिए, तो ट्रांस हिमालय महान महान हिमालय के यानी कि बृहद हिमालय के उत्तर में तिब्बत में, तिब्बत वाले क्षेत्र में स्थित है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रांस हिमालय में दक्षिण से उत्तर में क्रमशः आपकी कैलाश, जास्कर, लद्दाख एवं काराकोरम श्रेणियां पाई जाती हैं। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ मैंने क्या बताया। ट्रांस हिमालय में दक्षिण से उत्तर यानी कि ये आपका चार दिशाएं होती हैं ऐसे करके, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, दक्षिण है, दक्षिण से उत्तर की ओर जब जाएंगे तो तीन से चार जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं वो प्रमुख रूप से हैं। मैंने क्या बताया, सबसे ऊपर कौन सी पर्वत श्रृंखला है, सबसे ऊपर है आपकी काराकोरम, उसके ठीक नीचे है लद्दाख, उसके ठीक नीचे आपका जास्कर, उसके ठीक नीचे है कैलाश पर्वत श्रृंखला। एक फिर से आप ध्यान रखें, कैलाश, जास्कर, लद्दाख, काराकोरम। समझ आ गया। तो भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू या कहें गॉडविन ऑस्टिन कैला कै वो सॉरी ट्रांस हिमालय यानी कि पार हिमालय पर ही स्थित है, जो कि जो कि काराकोरम श्रेणी पर स्थित है। यानी कि भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू, जिसको गॉडविन ऑस्टिन भी कह देते हैं, जिसकी ऊंचाई छब्बीस सौ ग्यारह वो छियासी सौ यानी कि आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर, जो कि काराकोरम श्रेणी पर स्थित है। ठीक है, यह भारत की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। वर्तमान में आपकी के के टू यानी कि इसको हम कह सकते हैं गॉडविन ऑस्टिन पी ओ के में स्थित है। ठीक है, कहाँ पर स्थित है, पी ओ के वाले भाग में, पाक अधिकृत कश्मीर वाले क्षेत्र में आपका काराकोरम का कुछ भाग और यहाँ पर के टू आपकी यहीं पड़ती है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं राकापोसी लद्दाख श्रृंखला का सबसे ऊंचा चोटी है। या कहें राकापोसी शिखर जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं लद्दाख वाला क्षेत्र, लद्दाख में ही सबसे ऊंची चोटी है। क्या नाम है उसका? राकापोसी। विश्व की सबसे बड़ी ढाल वाली चोटी है, यानी कि सबसे बड़ी खड़ी ढाल वाली, यानी कि इतनी खड़ी है कि इस पे आप आसानी से नहीं चढ़ सकते। यदि आप गलती से गिरते हैं तो डायरेक्ट आप खाई में ही गिर जाएंगे, ठीक है, समझ में आएंगे ना। राकापोसी लद्दाख पर्वत श्रृंखला की क्या है? सबसे ऊंची चोटी है। यह विश्व की सबसे बड़ी खड़ी ढाल वाली चोटी है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए ट्रांस हिमालय में हिमालय ही चल रहा है। सिंधु नदी लद्दाख एवं जास्कर पर्वत श्रेणी के मध्य से होकर गुजरती है, यानी मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया ना, सबसे पहले आपका कैलाश पर्वत, कैलाश के बाद आपका पड़ता है जास्कर, उसके बाद लद्दाख और उसके बाद काराकोरम। तो मैंने क्या बताया था, यहाँ पर पड़ता है जास्कर और इसके ठीक ऊपर है आपका लद्दाख। तो लद्दाख और कार लद्दाख और जास्कर श्रेणी के बीच से ही आपकी सिंधु नदी गुजरती है। किसके श्रेणी से? लद्दाख और जास्कर श्रेणी से क्या निकलती है? सिंधु नदी निकलती है, यानी कि बीच से होकर निकलती है, मतलब वहाँ से निकलती नहीं है, मतलब उद्गम स्थान नहीं है, सिर्फ बीच से होकर निकलती है, ठीक है। इसके बाद स्वेन हेडेन ने काराकोरम श्रेणी को उच्च एशिया की रीढ़ यानी कि बैकबोन ऑफ हाई एशिया कहा था। यानी कि स्वेन हेडेन करके एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने काराकोरम काराकोरम श्रेणी को उच्च एशिया का क्या कहा था? मेरुदंड या रीढ़ की हड्डी कहा था। हिंज लाइन या सचर जोन, सचर जोन जिसे कहते हैं, यह बृहद हिमालय को ट्रांस हिमालय से क्या करता है? अलग करता है। या हम इसको ऐसे कर सकते हैं कि ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय के बीच में जो गैप है उसको हम क्या कह देते हैं? हिंज लाइन या सचर जोन कह देते हैं। मान लीजिए ये ट्रांस हिमालय है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रांस हिमालय और इसके बीच नीचे जो है वो है आपका बृहद हिमालय। तो ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय के बीच का जो गैप है उसको हम सचर जोन या हिंज लाइन कहते हैं। काराकोरम पश्चिम में पामीर की गांठ से मिल जाता है, यानी काराकोरम जो पर्वत श्रेणी है वह आपका पश्चिम में चला जाता है और पामीर की गांठ से जाकर मिल जाता है। ट्रांस हिमालय के कुछ प्रमुख हिमनद या कहें ग्लेशियर्स के बारे में बात कर लेते हैं, इसको मैं अलग से ही पढ़ाऊंगा, लेकिन यहाँ पर भी देख लेते हैं हल्के से कि ट्रांस हिमालय वाले में क्षेत्र में कौन कौन सी हिमनद पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये खासकर आपके काराकोरम वाले क्षेत्र में ही पाई जाती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं सियाचिन। यहाँ पर है आपका सियाचिन, आ, इसको जूम कर देता हूँ। यहाँ पर मैं आपको नाम बता दे रहा हूँ, सियाचिन, वालतोरो, व्याफो, हिस्पर और बातूरा, ठीक है। तो सियाचिन की जो न, न, जिस जहाँ क्षेत्र से निकलती है और जहाँ पर ये हिमनद है वहीं पर एक जगह पड़ती है, उसको हम कहते हैं नुब्रा घाटी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर है आपका हिस्पर, ठीक है, और ये है आपका बातुरा। हिस्पर और बातुरा की जो हिमनद की जो घाटियाँ हैं, क्षेत्र की जो घाटियाँ हैं, उसको हम क्या कह देते हैं?
हुजा घाटी, ठीक है। इसके बाद ब्याफो की यदि बात की जाए तो ब्याफो की जो घाटी कहलाती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्याफो, इसकी घाटी कहलाती है सिगार घाटी, ठीक है। वालतोरो की बात यदि की जाए तो यहाँ पर है आपको वालतोरो, वालतोरो की जो घाटी है उसको हम कह देते हैं सिगार घाटी। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए वृहद हिमालय के बारे में बात कर लेते हैं। तो वृहद हिमालय मध्य हिमालय से, यानी कि जो बृहद हिमालय है वह मध्य हिमालय यानी कि नीचे वाला या लघु हिमालय, बृहद हिमालय लघु हिमालय से मेन सेंट्रल थ्रस्ट के द्वारा क्या होता है, अलग होता है। यानी कि यहाँ पर है आपका, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर है आपका ये है बृहद हिमालय, ठीक है, और ये है आपका लघु, ऐसे मान सकते हैं आप। यहाँ पर मान लीजिए बृहद हिमालय है, ठीक है, और ये है आपका लघु हिमालय। तो बीच का जो गैप है यानी कि बृहद हिमालय लघु हिमालय से किसके द्वारा अलग होता है, मेन सेंट्रल सेंट्रल थ्रस्ट के द्वारा अलग होता है। यह हिमालय की श्रेणी यानी कि बृहद हिमालय हिमालय की सबसे ऊंची तथा सबसे उत्तरी श्रेणी, यानी कि हिमालय की तीन श्रेणियां हैं, बृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक, यानी कि ये सबसे उत्तरी और सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है हिमालय पर्वत श्रृंखला में से, ठीक है। बृहद हिमालय या हिमाद्री हिमालय चाप के आकार में, यानी चाप कैसा होता है, इस तरह से, ये इस तरह से, ठीक है। तो चाप के आकार में पश्चिम में, पश्चिम कौन सा है, ये पूर्व, ये पश्चिम, तो चाप के आकार में पश्चिम से लेकर, यानी कि चाप कैसा बनता है, इस तरह से, ये आपका चाप बन गया, ठीक है, यहाँ पर इस तरह से ये चाप बन गया आपका। तो पश्चिम में नामचा बरवा, वो सॉरी, पश्चिम में नंगा पर्वत से लेकर, यानी कि यहाँ पर है पश्चिम, पश्चिम में नंगा पर्वत से लेकर इस तरह से पूर्व की ओर चलता चला जाता है, चलता चला जाता है। और यहाँ पर एक जगह पड़ती है, इसको हम कहते हैं नामचा बरुआ। तो पश्चिम में नंगा पर्वत से लेकर पूर्व में नामचा बरुआ तक ढाई सौ ढाई हजार किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ है, यानी 2500 किलोमीटर की लंबाई में पश्चिम से पूरे पूर्व से पश्चिम फैला हुआ है। पूर्व में जहाँ से शुरुआत होती है उसको हम नामचा बरवा कहते हैं और पश्चिम में जो शुरुआत होती है उसे हम नंगा पर्वत कहते हैं, ठीक है। आपके बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई की यदि बात की जाए, बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई आपकी 6100 मीटर है, यानी कि 6.1 किलोमीटर औसत ऊंचाई है। लेकिन आपका बृहद हिमालय पर कई ऐसी चोटियां हैं जिसकी ऊंचाई 8000 मीटर से भी अधिक है। आपका जो बृहद हिमालय है इसमें कई सारी हिमानियाँ पाई जाती हैं, यानी कि हिम नदियाँ पाई जाती हैं या कहें ग्लेशियर्स पाए जाते हैं, जिनमें कुछ प्रमुख हैं जैसे कि आपकी गंगोत्री, मिलाम, कुमायूं हिमालय में जो पाया जाता है, जेमू हिमनद जो कि आपकी सिक्किम वाले क्षेत्र में पाया जाता है, ये सिक्किम वाला क्षेत्र यहाँ पर जेमू हिमनद पाया जाता है जो कि आगे पढ़ेंगे। इसकी औसत चौड़ाई, इसकी औसत चौड़ाई किसकी, आपकी बृहद हिमालय की 25 किलोमीटर है, 25 किलोमीटर है। चलिए बात करते हैं आगे बृहद हिमालय के बारे में। तो भारत से जो तिब्बत का मार्ग जाता है, नहीं भारत है, यहाँ पर शिमला है, शिमला से लेकर तिब्बत में, तिब्बत में यहाँ पर तिब्बत में प्रवेश कर जाता है, तिब्बत के बाद यहाँ पर पहुँचते हैं गंगटोक, ठीक है। तो भारत मार्ग, भारत से तिब्बत जाने वाला रास्ता या कहें शिमला से गंगटोक तक जाने वाला रास्ता आपका सिपकिला दर्रे से होकर जाता है। सिपकिला दर्रा कहाँ पड़ता है, ये है आपका सिपकिला दर्रा जो कि हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी के पास में, यानी कि जहाँ सतलज नदी की घाटी है वहीं पर एक जगह पड़ती है, यानी कि एक गैप है, यहाँ कहीं एक दर्रा है जिसको हम कहते हैं सिपकिला दर्रा। तो सिपकिला दर्रे से ही शिमला से लेकर आपका गंगटोक तक का जाने वाला रास्ता क्या है, निकलता है, ठीक है। इसके बाद बात करें जेलेपला दर्रा जो है, जो कि आपका सिक्किम में है। जेलेपला दर्रा यहाँ पर आप देख सकते हैं सिक्किम में। जेलेपला दर्रा से होकर पश्चिम बंगाल की एक जगह है, पश्चिम बंगाल से प्रवेश करते हैं आपके सिक्किम में जेलेपला दर्रे से, और पश्चिम बंगाल में चुंबा घाटी में प्रवेश कर जाते हैं, चुंबा घाटी से निकलते हैं और तिब्बत में प्रवेश कर जाते हैं ल्हासा तक, ठीक है। यानी कि पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल से सिक्किम, सिक्किम से आपका तिब्बत, तिब्बत यानी कि तिब्बत से पश्चिम बंगाल से लेकर तिब्बत तक का जो सड़क मार्ग है वो किस किस दर्रे से होकर जाता है, जेलेपला दर्रे से होकर जाता है। इसके बाद बात करते हैं जोजिला दर्रा, ठीक है। जोजिला दर्रे का निर्माण सिंधु नदी द्वारा, सिपकिला दर्रा का निर्माण सतलज नदी द्वारा तथा जेलेपला दर्रा का निर्माण तीस्ता नदी द्वारा किया गया है। यानी कि मैं फिर से मैं एक बार बता देता हूँ, जोजिला दर्रा जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं जोजिला दर्रा, जोजिला दर्रा यहाँ पर देख सकते हैं, जोजिला दर्रा का निर्माण आपकी सिंधु नदी के द्वारा किया गया है। सिपकिला दर्रे का निर्माण सतलज नदी के द्वारा किया गया है। जेलेपला दर्रे का निर्माण तीस्ता नदी के द्वारा किया गया है। तीस्ता नदी आपकी सिक्किम में बहती हुई आपकी यहाँ पर प्रवेश कर जाती है, ठीक है। इसके बाद बुर्जिल ला की बात करें, बुर्जिल ला या बुर्जिल दर्रा की बात करें तो श्रीनगर से गिलगित को तथा सिपकिला दर्रा शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। यानी कि बुर्जिल दर्रा श्रीनगर को गिलगित से, श्रीनगर कहाँ पर पड़ता है, यहाँ पर है आपका श्रीनगर, श्रीनगर से गिलगित को यहाँ पर देख सकते हैं, श्रीनगर से गिलगित तक जाने का रास्ता आपका बुर्जिल ला से है, यानी कि बुर्जिल दर्रा से। और सिपकिला दर्रा जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने बताया था थोड़ी देर पहले यहाँ पर सिपकिला दर्रा, तो सिपकिला दर्रे से आपका शिमला से तिब्बत जाने का रास्ता निकला हुआ है, ठीक है। फिर से मैं एक बार बता दे रहा हूँ, जेलेपला से सिक्किम से और पश्चिम बंगाल से तिब्बत में प्रवेश कर सकते हैं, सिपकिला दर्रे से हिमाचल प्रदेश या शिमला से पश्चिम तिब्बत में प्रवेश कर सकते हैं, और जो जेलेपला है यानी कि जो बुर्जिल्ला है उसके द्वारा आप श्रीनगर से गिलगित को जा सकते हैं। समझ में आ गया। हिमालय की सबसे ऊंची चोटी महान हिमालय पर ही स्थित है। माउंट एवरेस्ट विश्व की सबसे ऊंची चोटी है। इसे तिब्बती भाषा में चे चोमोलुंगमा यानी कि पर्वतों की रानी कहा जाता है। किसको? माउंट एवरेस्ट को तिब्बती भाषा में चोमो चोमोलुंगमा या पर्वतों की रानी कहा जाता है। आपका जो नेपाल वाला क्षेत्र है, नेपाल वाले क्षेत्र में आपकी माउंट एवरेस्ट को सागर माथा कहा जाता है। चलिए आगे बात करते हैं।
महान हिमालय के दर्रों के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं कश्मीर के, कश्मीर राज्य के दर्रे, ठीक है। तो कश्मीर में जो दर्रे हैं वो है आपका बुर्जिला और जोजिला, ठीक है। हिमाचल प्रदेश की बात की जाए तो आपका बारालाचाला, यहाँ पर आप देख सकते हैं बारालाचाला हिमाचल प्रदेश में है, और सिपिकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में ही पाया जाता है। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड की बात की जाए तो थांगला, नीतिला और लिपिलो, लिपू लेक आपके उत्तराखंड में ही स्थित है। यानी कि मैंने कौन कौन से बताए थे? लिपू लेक, नीतिला और थांगला आपका कहाँ पर पड़ते हैं? उत्तराखंड में पड़ते हैं। अरुणाचल प्रदेश की बात की जाए तो बॉमडिला और बॉमला, यानी कि बमला और बमगिरा, ठीक है, यानी कि बॉमडिला और बुमला आपके अरुणाचल प्रदेश के क्षेत्र में दो दर्रे हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद बात करते हैं सिक्किम की। तो सिक्किम में दो दर्रे हैं प्रमुख रूप से, एक है नाथुला और दूसरा है जेलेपला, ठीक है, जेलेपला, ठीक। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं, हिमालय के प्रमुख ऊंचे शिखर के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। शिखर या फिर हम इनको चोटियां भी कह सकते हैं। तो एक नज़र में यहाँ पर मैं आप लोगों को पहले बोल देता हूँ, उसके बाद फिर मैं मैप में दिखाऊंगा। देखिए सबसे ऊंची चोटी किसकी, हिमालय के बारे में बात की जा रही है, सभी हिमालय के बारे में, ठीक है। तो माउंट एवरेस्ट कहाँ पर स्थित है? नेपाल में। एक साथ दिखाता भी जाऊँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं माउंट एवरेस्ट कहाँ पर स्थित है? नेपाल में। ऊंचाई कितनी है? 8850, ठीक, दिग्यानंद नेपाल में। चलिए कंचनजंगा के बारे में बात करते हैं। कंचनजंगा भारत में स्थित सबसे ऊंची चोटी है, किस पर? हिमालय पर। यानी कि वैसे तो हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? एवरेस्ट। लेकिन यदि ये पूछा जाता है कि हिमालय की सबसे ऊंची चोटी जो कि भारत में स्थित है तो वो कौन सी है? कंचनजंगा है। कितनी ऊंचाई है इसकी? 8598 मीटर। दिखाना, देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। यहाँ पर स्थित है सिक्किम। सिक्किम बिल्कुल ठीक यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पर स्थित है कंचनजंगा। कहाँ पर स्थित है ये? सिक्किम में, सिक्किम में कंचनजंगा, ठीक है। इसके बाद तीसरे नंबर पर बात करते हैं हम मकालू। कहाँ पर स्थित है? नेपाल में। यहाँ पर आप देख सकते हैं मकालू, ठीक है, ये मकालू। इसके बाद इसकी ऊंचाई के बारे में नहीं जरूरत है। इसके बाद धौलागिरी, धौलागिरी कहाँ पर स्थित है? नेपाल में। ये आपको यहाँ पर मैं दिखा सकता हूँ, ये है आपकी धौलागिरी, ठीक, धौलागिरी, ठीक है। चलिए इसके बाद बात करते हैं नंगा पर्वत के बारे में। तो नंगा पर्वत यहाँ पर स्थित है, ये है आपका नंगा पर्वत, ठीक। कहाँ पर स्थित है नंगा पर्वत? में इस मैप में भी यहाँ पर आपको दिखा सकता हूँ। ये है हिमालय, यहाँ हिमालय की भारत से शुरुआत यहीं से होती है, नंगा पर्वत से। यहाँ पर आप नंगा पर्वत देख सकते हैं। यहाँ पर है नामचा बरवा, ठीक है। इसके बाद यह है अन्नपूर्णा। अन्नपूर्णा आपकी कहाँ पर स्थित है? नेपाल में। तो मैं आपको अन्नपूर्णा दिखा देता हूँ, अन्नपूर्णा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अन्नपूर्णा नेपाल में स्थित है, 8078 मीटर इसकी ऊंचाई है। इसके बाद नंदा देवी की यदि बात की जाए तो भारत में स्थित है, सत्रह मीटर कहाँ पर स्थित है? आपकी भारत में। भारत में कहाँ पर स्थित है? ये है आपका नंदा देवी धौलागिरी मा, मानासलू। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर नंदा देवी स्थित है। इसके बाद नामचा बरुआ भारत में सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर है इसकी ऊंचाई। ये है आपका नामचा बरुआ, ठीक है। तो हिमालय की दस सबसे ऊंची चोटियों के बारे में एक नज़र फिर से डाल देते हैं। नंबर एक पर माउंट एवरेस्ट, नंबर दो पर कंचनजंगा, नंबर तीन पर लियोसे कहाँ पर स्थित है? नेपाल में। मकालू नंबर चार पर नेपाल में। चोयू नंबर पाँच पर चीन में स्थित है। धौलागिरी नंबर छः पर नेपाल में। मानासलू नेपाल में। आठवें नंबर पर नंगा पर्वत भारत में। अन्नपूर्णा नेपाल में। सीसायांगमा चीन में, ठीक है। यानी कि ये दस हैं जो टॉप टेन में आती हैं हिमालय पर स्थित प्रमुख चोटियां, ठीक है। अब एक बार लास्ट बार मैं रिपीट कर देता हूं। सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट, ठीक है। माउंट एवरेस्ट हिमालय पर स्थित सबसे ऊंची चोटी है। और हिमालय की सबसे ऊंची चोटी जो कि भारत में स्थित है वह है आपकी कंचनजंगा। और भारत की सबसे ऊंची चोटी की यदि बात की जाए तो वो हो जाएगी आपकी केटू। केटू कहाँ पर स्थित है? काराकोरम में, जो कि ट्रांस हिमालय पर है। समझ में आ गया? चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं मध्य हिमालय, लघु हिमालय या मिडिल हिमालय भी हम इसको कह देते हैं। तो आइए समझते हैं। मध्य हिमालय महान हिमालय के दक्षिण में, यानी कि सबसे ऊपर कौन सा था? मैंने बताया था पार हिमालय, जो कि हिमालय का भाग नहीं है। उसके बाद आता है मध्य बृहद हिमालय, ठीक है। इसके नीचे आता है आपका मध्य हिमालय, ठीक है, या लघु हिमालय, और इसके नीचे आता है शिवालिक, ठीक है। समझ में आ गया। तो सबसे ऊंचा जो हिमालय का भाग है वह है बृहत हिमालय। बृहत हिमालय के दक्षिण में, हल्का से नीचे आएंगे, दक्षिण मतलब नीचे आएंगे, तो एक पर्वत श्रृंखला है जिसको क्या कहते हैं? मध्य हिमालय, ठीक है। तो मध्य हिमालय महान हिमालय के दक्षिण में स्थित है। इसकी चौड़ाई साठ से अस्सी किलोमीटर है, ठीक है। किसकी? मध्य हिमालय की चौड़ाई साठ से अस्सी किलोमीटर है। इसकी ऊंचाई की यदि बात की जाए, यानी मध्य हिमालय की ऊंचाई की बात की जाए तो पैंतीस सौ से चार हज़ार पाँच सौ मीटर के बीच में है। इसकी प्रमुख श्रृंखलाओं में से पीर पंजाल सबसे लंबी व सबसे प्रमुख श्रृंखला है, यानी कि लघु हिमालय में कई सारी श्रेणियों में बांट रखा है, उनमें सबसे प्रमुख कौन सी है? आपकी पीर पंजाल, ठीक है। इसके बाद आप बात करते हैं मध्य हिमालय, यानी कि यह है आपका मध्य हिमालय, और मध्य हिमालय के ठीक ऊपर है आपका बृहद हिमालय। तो मध्य हिमालय और बृहद हिमालय के बीच में कुछ घाटियां पाई जाती हैं, जिसमें सबसे प्रमुख घाटी है उसको हम कहते हैं कश्मीर घाटी। तो कश्मीर घाटी कहाँ पर है? मध्य हिमालय और लघु हिमालय के बीच में कश्मीर घाटी पाई जाती है। इस श्रेणी में यानी कि आपकी लघु हिमालय में कुछ प्रमुख पर्वतीय नगर या कहें कुछ प्रमुख पर्यटक स्थल हैं, जिसमें सबसे प्रमुख है आपका डलहौजी, ठीक है, उसके बाद है धर्मशाला, इसके बाद है शिमला, इसके बाद है मसूरी, इसके बाद है रानीखेत, नैनीताल, अल्मोड़ा और दार्जिलिंग। एक नज़र मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ कहाँ कौन से नगर स्थित हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ डलहौजी, जो कि आपका हिमाचल प्रदेश में है। इसके बाद है उसके ठीक नीचे धर्मशाला, ठीक है, जो कि एक पर्यटक स्थल है और बहुत अच्छा एरिया पर है। इसके बाद कुल्लू मनाली भी है, लेकिन यहाँ पर फिर भी आप जाना चाहें तो कुल्लू भी है, मनाली भी है, आपका शिमला भी इसी में ही है, यानी कि लघु हिमालय में ही आपका शिमला है। इसके बाद मसूरी भी इसी में ही है, रानीखेत भी इसी में ही है, अल्मोड़ा भी इसी में ही है, नैनीताल भी इसी में ही है और पिथौरागढ़ भी इसी में ही पाया जाता है, यानी कि मध्य हिमालय में ये एक प्रमुख पर्यटक स्थल है। इसके बाद दार्जिलिंग, जो कि आपका कहाँ पर स्थित है? दार्जिलिंग आपका स्थित है पश्चिमी बंगाल राज्य में, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। मध्य हिमालय में यानी कि लघु हिमालय में पीर पंजाल, पीर पंजाल एवं बनिहाल दो प्रमुख दर्रे हैं, यानी कि किसमें? लघु हिमालय में पीर पंजाल दर्रा और आपका उसके ठीक यहाँ पर देख सकते हैं बनिहाल दर्रा, किसमें है? आपके लघु हिमालय में। पीर पंजाल कितनी ऊंचाई पर है? तीन हजार चार सौ चौरानवे मीटर पर, और बनिहाल दर्रा जो है 2832 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। बनिहाल दर्रे की यदि बात की जाए, ये है आपका बनिहाल दर्रा, तो बनिहाल दर्रे से होकर जम्मू कश्मीर से श्रीनगर मार्ग हो जाता है, यानी कि जम्मू कश्मीर से यदि श्रीनगर जाना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है आपका श्रीनगर, श्रीनगर से आपका यहाँ पर होना चाहिए जम्मू कश्मीर, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर से यदि वो सॉरी श्रीनगर से यदि जम्मू जाना है तो आपको बनिहाल दर्रे से होकर गुजरना होगा। यहाँ पर आपको मैं फिर से दिखा देता हूँ, बनिहाल दर्रा ये है, यदि यहाँ से आपको जाना है, उस ओर जाना है तो इस बनिहाल दर्रे से होकर जाना होगा। इसके बाद जवाहर सुरंग इसी दर्रे से, यानी कि बनिहाल दर्रे से ही जवाहर सुरंग गुजरती है, यानी कि ये आपकी जवाहर सुरंग कहाँ से जाती है? आपकी बनिहाल दर्रे से जवाहर सुरंग जाती है। शिमला आपका धौलाधर श्रेणी पर स्थित है। मैंने भी थोड़ी देर पहले बताया था कि आपका लघु हिमालय पर कुछ प्रमुख छोटी छोटी श्रेणियां हैं, जिसमें प्रमुख है आपकी पीर पंजाल और आपकी मैंने क्या बताया था, पीर पंजाल और धौलाधर, ठीक है। तो धौलाधर जो श्रेणी है, जो धौलाधर पर्वत श्रेणी है जो कि लघु हिमालय का भाग है, धौलाधर श्रेणी पर ही शिमला नामक एक नगर बसा हुआ है जो कि हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये है हिमाचल प्रदेश, हिमालय हिमाचल प्रदेश के ये है आपका शिमला, ठीक है। कहाँ पर स्थित है? धौलाधर श्रेणी पर, पीर पंजाल और पीर पंजाल के ठीक नीचे पड़ती है ये है धौलाधर श्रेणी, समझ में आ गया? पीर पंजाल, ठीक, इसके ठीक नीचे आपकी धौलाधर श्रेणी किसका भाग है? ये लघु हिमालय का भाग है, ठीक है। लघु हिमालय के ढालों पर पाए जाने वाले छोटे छोटे घास के मैदानों को कश्मीर में मर्म कहा जाता है। जैसे आप लोग जगह जगह पढ़ते होंगे, जैसे गुलमर्ग, सोनमर्ग, ये क्षेत्रों के वहाँ के नाम है। तो मैंने क्या बताया, हिमालय के ढालों पर यानी लघु हिमालय के ढालों पर पाए जाने वाले छोटे छोटे घास के मैदानों को कश्मीर में मर्म कहा, मर्ग कहा जाता है, जैसे कि गुलमर्ग और सोनमर्ग। उत्तराखंड में इन्हीं घास के मैदानों को बुग्याल तथा पयार कहा जाता है, यानी जम्मू कश्मीर में क्या कहा जाता है? मर्ग।
और उत्तराखंड में इन्हें बुग्याल तथा पयार कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद नेपाल घाटी, कांगड़ा घाटी, कुल्लू घाटी मध्य हिमालय में ही पाई जाती हैं। फिर से मैं बता देता हूं, नेपाल घाटी, कांगड़ा घाटी और कुल्लू घाटी मध्य हिमालय में ही पाई जाती हैं। समझ आ गया? चलिए आगे बात करते हैं। ठीक है, लघु हिमालय की कुछ प्रमुख श्रेणियां मैंने बताया था कि लघु हिमालय को अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नामों से जाना जाता है, तो आइए उन क्षेत्रों को एक नज़र डाल लेते हैं। ठीक है, लघु हिमालय या इसको हम मध्य हिमालय भी कह देते हैं। तो मैंने पीर पंजाल आप लोगों को बता दी, लेकिन फिर से मैं आप लोगों को जूम करके दिखा देता हूँ। सबसे ऊपर आती है आपकी पीर पंजाल, मैं आपको यहाँ से फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पर इसको मैं कर देता हूँ कलर इसका चेंज, ठीक है, और इसको करता हूँ मैं येलो, और आपको मैं लगा दूँ आपका, इसको मैं कर देता हूँ आई, ठीक है। तो मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर है ये पीर पंजाल, इसको मैं अभी जूम कर दूंगा। इसके बाद है धौलाधर श्रेणी, ठीक है, यहाँ पर तो आप देख सकते हैं लघु हिमालय के कुछ प्रमुख श्रेणियां हैं अलग अलग क्षेत्रों में। तो ये है आपका पीर पंजाल वाला क्षेत्र, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। इसके बाद यहाँ पर चलेंगे तो उसके ठीक नीचे है धौलाधर पर्वत श्रेणी, ठीक है। इसके बाद तो पीर पंजाल किस क्षेत्र में है आपका, जम्मू कश्मीर राज्य में पीर पंजाल कहते हैं लघु हिमालय को। उसके ठीक नीचे बढ़ेंगे, आगे जाएंगे तो धौलाधर श्रेणी, जो कि आपका हिमाचल प्रदेश में, इसको धौलाधर श्रेणी के नाम से जाना जाता है। इसके बाद मध्य हिमालय, मध्य हिमालय या कहें लघु हिमालय की तरफ और आगे बढ़ेंगे, नेपाल की तरफ जाएंगे तो महाभारत श्रेणी और नाग डिब्बा श्रेणी के नाम से जाना जाता है। नाग डिब्बा या नाग टिब्बा या नाग तिब्बा के नाम से, यानी कि अलग अलग लोगों का अलग अलग तरीके से पढ़ने का, यानी कि बुक में किसी भी तरह से आपको मिल जाए, बस समझ जाना कि वही फीलिंग आ गई, ठीक है। तो आप डिब्बा पढ़ लो, टिब्बा पढ़ लो, या फिर जो समझ में आए आपको, ठीक है। तो मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, लघु हिमालय को अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। जम्मू कश्मीर में आकर पीर पंजाल, हिमाचल प्रदेश में धौलाधर, नेपाल में इसको महाभारत श्रेणी, यहाँ पर आप देख सकते हैं महाभारत श्रेणी और नाग टिब्बा श्रेणी के नाम से जाना जाता है। महाभारत ये देख सकते हैं आप हिमालय वाले क्षेत्र में, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए बात करते हैं शिवालिक श्रेणी या शिवालिक हिमालय के बारे में। इसको हम उप हिमालय या बाहरी हिमालय, क्योंकि क्या बाहरी हिमालय हम कैसे कहते हैं, एक सेकंड में इसको थोड़ा चेंज कर देता हूँ। आजा बेटा, कहाँ पर है, आजा। हाँ, मैंने क्या बताया था बाहरी हिमालय इसको क्यों कहते हैं। देखिए बाहरी हिमालय क्या होता है कि मान लीजिए कोई गोला है, ठीक है, और गोला में ये होता है केंद्र, तो ये हो गया आपका बृहद हिमालय। अब क्या हो रहा है, हम बृहद हिमालय हो गया, अब ये लघु हिमालय हो गया, और ये हो गया आपका मान लीजिए शिवालिक श्रेणी। तो आप केंद्र में है, केंद्र में यानी कि अंदर की ओर है, और जब आगे की ओर जा रहे हैं क्या है, आंतरिक यानी कि वो बाहरी, तो बाहर की तरफ चल रहा है ना, इसलिए ये क्या हो गया, बाहर से अंदर की ओर जब आ रहे हैं तो सबसे लास्ट में कौन सा पड़ रहा है? शिवालिक, उसके बाद लघु और केंद्र में कौन सा मान लीजिए आपका बृहद हिमालय। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं? उप हिमालय या बाहरी हिमालय, ठीक है। चलिए समझते हैं इसको। तो हिमालय की चौड़ाई यानी कि शिवालिक श्रेणी की जो चौड़ाई है वह पचास पंद्रह से लेकर पचास किलोमीटर के बीच ही रह जाती है। और इसकी ऊंचाई की यदि बात की जाए तो 900 से 900 मीटर से लेकर 1200 मीटर के बीच ही रह जाती है। होता क्या है कि जो आपकी तीनों श्रेणियां थी, मान लीजिए मैंने भी थोड़ी देर पहले बताया था कि आपकी तीन श्रेणियों में बांटा गया है हिमालय को, बृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक श्रेणी के बीच में, ठीक है। तो सबसे जो चौड़ी है वो है आपकी बृहद हिमालय, उससे कम चौड़ी है आपकी लघु हिमालय, और सबसे कम चौड़ी जो है वह है शिवालिक श्रेणी। शिवालिक श्रेणी मैंने बताया था कि जो जो आपकी हिमालय है वो पश्चिम की ओर चौड़ी है और पूर्व की ओर जब बढ़ते हैं तो इसकी चौड़ाई जो है वह कम होती जाती है, यानी कि 200 किलोमीटर के बीच में ही सिमट कर रह जाती है, क्योंकि ऊपर की ओर क्या है, दबाव बहुत ज़्यादा है, यानी कि कहीं कहीं तो ऐसा लगता है कि यहाँ पर श्रेणियाँ मालूम ही नहीं पड़ती, एक दूसरे में जाकर मिल गई हैं, यानी कि बिल्कुल बीच तो गैप तो बीच में है ही नहीं। कहाँ पर? इस ओर, यानी कि इस ओर जैसे बढ़ेंगे, मान लीजिए ऐसे करके चलते हैं तो ये हो गया बृहद हिमालय, ठीक है। फिर बृहद हिमालय के बाद हो रहा है लघु हिमालय। लघु हिमालय में थोड़ा सा गैप आप देख सकते हैं, ऐसे करके ऐसे करके कुछ गैप कम हो जाता है इस तरह से, ठीक है। उसके बाद जब शिवालिक श्रेणी आती है तो इस तरह से टुकड़े टुकड़े इसके बेचारी के हैं और कहीं कहीं तो ये पूरी गायब हो जाती है और आखिर में ये इनमें सट जाती है और फिर बाद में एक दो इसके टुकड़े ऐसे करके निकल आते हैं, यानी कि ये बाद में जाके पूर्व की ओर जब बढ़ते हैं तो ऐसे चिपक सी जाती है, यानी कि मान लीजिए ये इस तरह से खुली हुई है लेकिन जब पूर्व की ओर जाएंगे तो इस तरह से ये चिपक जाएगी, इस तरह से ये स्थिति आ रही है ना, इस तरह से, यानी कि एक दूसरे के ऊपर चढ़ गई तो मालूम नहीं पड़ती हिमालय का बृहद हिमालय की कौन सी है, लघु हिमालय की कौन सी है, कहाँ पूर्व की ओर। समझ में आ गया ना? तो समझ में आ गया। चलिए इसका विस्तार किसका? शिवालिक श्रेणी का विस्तार पंजाब के पोटबार से लेकर, कहीं पोटबार लिखा होगा तो कहीं पोतबार लिखा होगा, ध्यान रखना, कंफ्यूज आपको नहीं होना है, आप फीलिंग को समझेंगे कि मैंने क्या बोला। हिंदी की जब आप अलग अलग बुक पढ़ेंगे तो उसमें अलग अलग तरीके से लिखा हो सकता है, लेकिन चीज़ वही होगी। मतलब आप किसी पहाड़ का नाम है, मान लीजिए कंचनजंगा है तो कहीं कंचनजुंगा मिलेगा, कहीं कंचनजंगा मिलेगा, कहीं कंचन, अलग अलग तरह से, ठीक है। तो कंचनजुंगा, कंचनजंगा, तो इस तरह से। लेकिन आपको समझना है कि पर्वत वही है जो इंग्लिश में या हिंदी में आप अपने अपने तरीके से, आपको मैप पे ध्यान देना है कहाँ पर स्थित है। नाम अलग अलग के लिखें, आप किसी पर केस नहीं करेंगे भाई साहब आपने नाम गलत लिख दिया। तो मैंने बोला पोटदार, पोटबार या पोतबार भी कहीं कहीं लिखा होगा। चलिए, तो मैंने क्या बताया कि जो आपकी शिवालिक श्रेणी है पंजाब के पोटबार बेसिन से लेकर कोसी नदी तक फैला हुआ है, यहाँ पर खत्म हो जाती है आपकी कोसी नदी, ठीक है। कोसी नदी तीन नदियों के संगम से मिलकर बनती है, जिसको हम आगे बात करेंगे, अभी नदियों के बारे में चर्चा नहीं करेंगे, ठीक है। शिवालिक को जम्मू कश्मीर में जम्मू पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। मैंने आपको थोड़ी देर से थोड़ी देर पहले बताया था कि किस तरह से जो पहाड़ियाँ हैं वो अलग अलग क्षेत्रों में जाकर जब टूट फूट जाती हैं, यानी कि एक समान वो मतलब एक लाइन में नहीं होकर छोटे छोटे टुकड़ों टुकड़ों में है, तो अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नामों से उन्हें जाना जाता है। तो जैसे जम्मू कश्मीर की तरफ, एक सेकंड में इसको कलर थोड़ा अलग कर देता हूँ, अच्छा लगे। यहाँ पर है आपका जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर वाले क्षेत्र में आपको शिवालिक श्रेणियों को कहते हैं जम्मू पहाड़ियाँ, यानी शिवालिक पहाड़ियों को जम्मू पहाड़ियों के नाम से जानते हैं। फिर और ऊपर चलते चले जाएंगे, चलते चले जाएंगे और यहाँ पर समाप्त हो जाएंगी। फिर बाद में पहाड़ियाँ, छोटी छोटी पहाड़ियाँ निकल आएंगी। सबसे पहले आएगी आपकी डाफला, उसके बाद आएगी मिरी, उसके बाद आएगी अबोर, उसके बाद आएगी मिसमी। मैं आपको यहाँ से मैप में दिखा देता हूँ, फिर से मैं एक बार बोल देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले मैंने क्या बताया था, सबसे पहले आएगी आपकी डाफला, उसके बाद आएगी मिरी, इसके बाद आएगी अबोर, उसके बाद आएगी आपकी मिसमी पहाड़ियाँ। ठीक है, बात करते हैं आगे। लघु हिमालय तथा शिवालिक श्रेणी के बीच कई घाटियां पाई जाती हैं, जिन्हें पूर्व में क्या कहते हैं, द्वार कहते हैं, तथा पश्चिम की ओर जब बढ़ेंगे तो उन्हें हम क्या कहते हैं, दून कहते हैं। तो जैसे कि देहरादून हो गया, द्वार की बात की जाए तो कोटा द्वार, हरिद्वार, तो ऐसे नाम हैं। चलिए चलिए हिमालय क्षेत्र के भ्रंशों के बारे में बात कर लेते हैं। मैंने थोड़ी देर पहले जब बताया था कि किस तरह से जब दो श्रेणियां थीं आपकी, जैसे लघु हिमालय हैं और मध्य हिमालय हैं, तो उसके बीच में किस तरह से आपका, मैंने बताया था कि मेन सेंट्रल थ्रस्ट यानी एम सी टी जोन पाया जाता है। चलिए उसको समझते हैं। तो हिमालय में जब बलन पड़ रहे थे, यानी कि जब मैंने बताया था कि एक जैसे हिमालय श्रेणी का जब विकास हुआ तो एक बलन हुआ, फिर मतलब मैंने बताया ना बलन किस तरह से पड़ता है, इस बलन इस तरह से पड़ता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए ये आपकी कोई चीज़ है, यानी कि सीधी चीज़ है, ठीक है, और एक बल बल इधर से लग रहा है, मैंने धक्का मैं मार रहा हूँ मान लीजिए, और दूसरी तरफ से मैं भी इधर से धक्का मार रहा हूँ, वो आप मार रहे हैं, अरे ऐसे नहीं समझ में आ रहा तो ऐसे मान लीजिए जैसे एवेंजर मूवी चल रही है, ठीक है, ये आपका इधर एक विलेन हो गया, जैसे मान लीजिए थैनोस आ गया, और इधर से एवेंजर सारे मिलके क्या मार रहे हैं, धक्का मार रहे हैं। जब धक्का मार रहे हैं तो दोनों में ताकत तो बराबर बराबर है, तो हुआ क्या, जब ताकत बराबर है तो बहुत ताकत जब ज़्यादा लग गई तो क्या हुआ, इसमें बलन पड़ने लगे। किस तरह से बलन पड़ने लगे, ऐसे सीधी चीज़ थी, ये एक बार ऊपर उठ गई, ठीक है, और फिर ये सीधी चली गई, ठीक है, ऐसे ऊपर उठ गई। फिर क्या था, फिर थोड़ी सी ताकत और लगी, थोड़ी बहुत देर में जब ज़्यादा ताकत लग गई, यानी कि थोड़ी बहुत देर नहीं, मान लीजिए दस बीस पचास हज़ार साल बाद क्या हुआ, ऐसे करके एक एक ऐसे पड़ा, ठीक है, फिर इसके बाद वो पहली वाली पड़ी तो वो तो ये है ही, ठीक है, और इससे हो गया, तो हुआ क्या, आपका बृहद हिमालय का निर्माण हो गया, और ये हो गया आपका लघु हिमालय का। ये दस से पचास हज़ार साल और ये आपस में धक्का मुक्की कर रहे थे, यानी कि मान लीजिए ये कर्ण बल है और ये अर्जुन, यानी कर्ण और अर्जुन में दोनों में हो रहा है झगड़ा। तो दोनों में जब झगड़ा हो रहा है तो कैसे चल रहा है, एकदम ये कभी कर्ण पलट मार रहा है, कभी अर्जुन मार रहा है, कभी कर्ण कभी अर्जुन, तो ये अदला बदली एक दूसरे की पलटा पलटी चल रही है। तो उसी तरह से फिर क्या हुआ, कुछ हज़ार साल बाद फिर क्या हुआ, इस तरह से एक घटना फिर घटी और एक छोटी सी हल्की सी एक श्रेणी बन गई। तो तीसरी श्रेणी बन गई, दो पहली बन गई थी यानी कि लघु हिमालय, और ये आपका बृहद हिमालय का निर्माण हो चुका था, यानी कि बृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक श्रेणी, समझ गया? तो इस तरह से तो ये जो बलन पड़ा ना इन दोनों के बीच, तो बलन पड़ने के बीच कारण इन दोनों के बीच में कुछ गैप रह गया, इस तरह से इन दोनों के बीच में कुछ गैप रह गया, यानी कि कुछ समय बाद का अंतर लगा ना। तो हिमालय के बलन के कारण अलग अलग श्रेणियों के बीच में भ्रंश घाटियां पाई जाती हैं, जो कि दो श्रेणियों को क्या करती हैं, अलग करती हैं, जैसे लघु हिमालय और मध्य हिमालय, मध्य हिमालय तथा शिवालिक, ठीक है, समझ में आ गया ना। चलिए, तो हो, होता क्या है कि आपका जो शिवालिक, आपका जो काराकोरम वाली जो श्रेणी है यानी कि पार हिमालय है, पार हिमालय और बृहद हिमालय के बीच में, जिसको पार हिमालय को हम कह देते हैं तिब्बत हिमालय, तो तिब्बत हिमालय तथा बृहद हिमालय के बीच में जो गैप पाया जाता है उसको हम कहते हैं इंडस टी सांग सांगपो सचर जोन, या हम कह सकते हैं, कह सकते हैं Indus Tsangpo zone, I T C वो I T S Z, ठीक है, इंडस सांगपो सचर जोन, ठीक है, किस किस के बीच में, आपका ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय के बीच में, ठीक है। इसके बाद बृहद हिमालय व मध्य हिमालय, यानी कि बृहद हिमालय है ये और ये है मध्य हिमालय, ठीक है, और ये आपका है ही तिब्बत हिमालय। बृहद हिमालय और मध्य हिमालय के बीच में जो गैप है उसको हम कहते हैं main central thrust zone, M C T, ठीक है। इसके बाद मध्य हिमालय व शिवालिक के बीच में जो गैप है, यानी कि मध्य हिमालय और शिवालिक के बीच में जो गैप है, जो खाली जगह है, उसको हम कहते हैं main boundary fault, M B F, ठीक है। इसके बाद शिवालिक, यानी कि शिवालिक जो सबसे नीचे वाली है शिवालिक, और उत्तर भारत का जो मैदान है, यानी कि उत्तर भारत का जो मैदान है उसके बीच में जो खाली जगह है उसको हम कहते हैं Himalayan front fault, H F F, ठीक है, हिमालयन फ्रंटल फॉल्ट, ठीक है, समझ में आ गया ना। चलिए आगे बात करते हैं, नदी घाटी के आधार पर हिमालय का वर्गीकरण देख लेते हैं। चलिए देखते हैं। तो एक वैज्ञानिक थे जो कि आपके रहने वाले थे सिडनी के, मैं इसका कलर भी चेंज कर देता हूँ, थोड़ा अच्छा लगेगा, क्लियर लगेगा। तो सिडनी के रहने वाले था, थे जिनका नाम था गेराल्ड बुराड। तो गेराल्ड बुराड सिडनी के वैज्ञानिक थे जिन्होंने हिमालय का प्रादेशिक विभाजन किया था, किसके आधार पर, नदी घाटियों के आधार पर, ठीक है। तो सिडनी के बुराड नामक भूवैज्ञानिक ने हिमालय को चार भागों में बांटा था। यह विभाजन नदी घाटियों के आधार पर किया गया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हिमालय का भाग, नदी का विस्तार कौन कौन सी नदी के बीच में है, लंबाई की वैसे जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर मैं आपको हल्का सा बता दूंगा। पर्वत श्रेणियों और चोटियों के बारे में हम हल्की सी डिटेल दे देंगे, फिर हम जब इसको डिटेल में और पढ़ेंगे नीचे एक एक, एक, एक भाग को, तो उसमें और अच्छे से जानेंगे। सबसे पहले बात करते हैं पंजाब हिमालय के बारे में। तो ये है आपकी सिंधु नदी, यहाँ से निकलती है, इस तरह से ये यहाँ पर कराची तक पहुँच जाती है। और यहाँ पर एक और नदी निकलती है जिसको हम कहते हैं जिसको हम कहते हैं ये है आपकी सिंधु और ये है आपकी सतलज नदी। तो सिंधु नदी और सतलज नदी के बीच वाले भाग को हम कहते हैं कश्मीर हिमालय, ठीक है। इसका बहुत अधिक भाग पंजाब वाले क्षेत्र में, इसलिए हम इसको पंजाब हिमालय भी कह देते हैं। तो पंजाब हिमालय या कश्मीर हिमालय एक ही बात हो गई नदी घाटी के आधार पर, ठीक है। इस सिंधु नदी और सतलज नदी के बीच वाले भाग में पाया जाता है। इसकी श्रेणियों की बात की जाए तो जास्कर, लद्दाख और पीर पंजाल है, यानी कि सबसे पहले आपकी पीर पंजाल, उसके बाद लद्दाख, उसके बाद जास्कर, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं कुमायूं हिमालय। ये आपकी सतलज नदी, सतलज नदी और इसके यहाँ पर है काली नदी। सतलज नदी और काली नदी और सतलज नदी के बीच वाले भाग को हम कुमायूं हिमालय के नाम से जानते हैं। इसमें कुछ चोटियां हैं, उनको मैं हल्के से बता देता हूँ, बाद में जानेंगे। बद्रीनाथ, त्रिशूल, गंगोत्री हिमनदी यहीं से निकलती है, गंगा नंदा देवी और कामेत। नंदा देवी कुमायूं हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है। नेपाल हिमालय की बात की जाए तो ये है आपकी काली नदी और यहाँ पर बहती है एक नदी जिसको कहते हैं तीस्ता नदी। तो काली नदी और तीस्ता नदी के बीच वाले भाग को हम कहते हैं नेपाल हिमालय। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका जो ज़्यादातर विस्तार है वो नेपाल में है, इसलिए इसको नेपाल हिमालय भी कहा जाता है। इसकी कुछ चोटियों के बारे में बात करी जाए तो अन्नपूर्णा, धौलागिरी, गोसाईनाथ, कंचनजंगा, मकालू तथा एवरेस्ट। ठीक है, एवरेस्ट विश्व की सबसे ऊंची चोटी है और कंचनजंगा भी, कंचनजंगा भारत में स्थित हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है। ये पूछी जाती है कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है जो भारत में स्थित है, तो कंचनजंगा कहाँ पर स्थित है? सिंह की सिक्किम वाले क्षेत्र में। ठीक है, असम हिमालय की बात की जाए तो तीस्ता नदी से लेकर दिहांग नदी के बीच का भाग असम हिमालय के नाम से जाना जाता है। तो ये जो नदी है आपकी ब्रह्मपुत्र यानी कि सांगपो नदी यहाँ से तिब्बत से निकलती है और इस तरह से दिहांग नदी के नाम से यहाँ पर प्रवेश कर जाती है और यहाँ बांग्लादेश में अपना जल गिराती है। किससे, किस में मिल, किसके साथ मिल जाती है? ये आपकी गंगा नदी से मिल जाती है और ब्रह्म गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा का निर्माण करती है। ठीक है, तो तीस्ता नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के बीच वाले भाग को असम हिमालय कहते हैं। इसकी कुछ चोटियां और पर्वत श्रेणियां देख लेते हैं। नामचा बरुआ सबसे ऊंची चोटी है यहाँ की। इसके बाद जुमलाहारी, सांगला और कुला कांगड़ी जांग। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं इसको एक एक टॉपिक हम देख लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे पंजाब हिमालय के बारे में, अलग अलग समझ लेते हैं। चलिए देख लेते हैं। तो मैंने बताया था कि ये है आपकी सिंधु नदी, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये सिंधु नदी निकलती है और इसी के ठीक यहाँ पर बहती है एक सतलज नदी। तो ये जो येलो कलर में है कश्मीर हिमालय कहा जाता है इसको। ठीक है, कश्मीर हिमालय येलो कलर वाला। तो पंजाब हिमालय, पंजाब में ज़्यादा भाग होने के कारण इसको पंजाब हिमालय भी कहते हैं। तो सिंधु तथा सतलज नदी के बीच वाले पर्वतीय भाग को पंजाब हिमालय कहते हैं। इसका ज़्यादा से ज़्यादा भाग जो है जम्मू कश्मीर तथा हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है, इसलिए इसे कश्मीर हिमालय भी कहते हैं। ठीक है, इसकी लंबाई 560 किलोमीटर है, यानी कि इसकी जो लंबाई है वो 560 किलोमीटर है। इस भाग की कुछ पर्वत श्रेणियां हैं जिसमें काराकोरम भी आती है, लद्दाख भी आती है, पीर पंजाल को भी शामिल किया जाता है, धौलाधर को भी किया जाता है और जास्कर श्रेणी को भी इसमें शामिल किया जाता है। मैं फिर से बता दे रहा हूँ, यहाँ पर है आपका, ये है आपका, ये है आपका पीर पंजाल, धौलाधर, ये है जास्कर, लद्दाख और ये काराकोरम को शामिल किया जाता है। किस किस को? काराकोरम सबसे ऊपर, उसके बाद लद्दाख, उसके बाद पीर पंजाल, धौलाधर और जास्कर। समझ में आ गया? चलिए, यहाँ पर जोजिला दर्रा जिसकी ऊंचाई है 3444 मीटर, कहाँ पर स्थित है? इसी श्रेणी में, यानी कि पंजाब हिमालय या कश्मीर हिमालय, ठीक है, ठीक है, समझ आ गया ना। पंजाब हिमालय, कश्मीर हिमालय में कौन सा प्रमुख दर्रा है, उसको हम कह देते हैं जोजिला, ठीक है, जोजिला। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जोजिला, ठीक है, जोजिला भी वैसे है और बाला लाचाला भी इसी श्रेणी में है और पीर पंजाल भी इसी में है और आपका बनियाल भी इसी में पड़ता है। लेकिन यहाँ पर अभी बात की मैंने जोजिला के बारे में। यहाँ पर सबसे ऊंची चोटी जो है वह है नंगा पर्वत। कहाँ पर स्थित है? नंगा पर्वत। किस क्षेत्र में पड़ती है? आपकी कश्मीर हिमालय या पंजाब हिमालय में। इसकी ऊंचाई कितनी है? 8126 मीटर। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए कुमायूं हिमालय के बारे में बात कर लेते हैं। तो कुमायूं हिमालय क्या है कि आपका जो ये है सतलज नदी, यहाँ पर ये निकलती है काली नदी। तो सतलज नदी तथा काली नदी के बीच का जो भाग है इसको हम कह देते हैं कुमायूं हिमालय। इसकी जो लंबाई की यदि बात की जाए तो 320 किलोमीटर यह लंबा क्षेत्र है, ठीक है। चलिए इसका जो पश्चिमी भाग है यानी कि ये पूर्व और ये है पश्चिम, तो इसका पश्चिमी भाग यानी कुमायूं हिमालय का पश्चिमी भाग गढ़वाल हिमालय के नाम से जाना जाता है और पूर्वी भाग जो है वह कुमायूं हिमालय के नाम से जाना जाता है। इसकी जो कुमायूं हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है वह है नंदा देवी, 7817 मीटर ऊंची है यह। अन्य चोटियां भी इसकी देख लेते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों को मैप में दिखा देता हूँ। यहाँ पर है कामेत, ठीक है, नंदा देवी मैंने आपको बताई थी। यहाँ पर है आपकी बंदरपूंछ, यहाँ पर है दूनगिरी, यहाँ पर है त्रिशूल और ये है आपकी, यहाँ पर है नंदाकोट, ठीक है, समझ आ गया, नंदाकोट, दूनगिरी, बद्रीनाथ, त्रिशूल और कमेत, ठीक है। यमुना और गंगा जैसी जो महान नदियां हैं वो भी आपकी कुमायूं हिमालय से ही निकलती हैं। जैसे गंगा आपकी गंगोत्री से निकलती है और यमुना आपकी यमुनोत्री यमुना नदी से निकलती है। उम्मीद करता हूँ यहाँ पर होनी चाहिए। यहाँ पर मैं आपको कोशिश करता हूँ दिखाने की। यहाँ पर आजा बेटा, हो जा, सही से हो जा। हाँ, ये है आपका गंगोत्री यमुना और यहीं पर पड़ती है एक जगह, उसको कहते हैं यमुनोत्री, ठीक है। गंगोत्री यहाँ पर है, यमुनोत्री यहाँ है, ठीक है। चलिए, तो गंगा तथा यमुना जैसी महान नदियाँ आपकी कुमायूं हिमालय से निकलती हैं। इस क्षेत्र में आपकी कुछ प्रमुख झीलें हैं, जैसे कि आपका यहाँ पर कुमायूं हिमालय में एक जगह पड़ती है जिसको हम कहते हैं नैनीताल। तो नैनीताल के पास ही जैसे कि आपकी नैनीताल झील, भीमताल झील, सात ताल प्रमुख जैसी प्रमुख झीलें यहाँ पर हैं। किसमें? कुमायूं हिमालय में। चलिए आगे बात करते हैं, नेपाल हिमालय के बारे में बात कर लेते हैं। नेपाल हिमालय यानी कि यह है आपकी काली नदी और यहाँ पर बहती है यह है आपकी तिस्ता नदी, ठीक है। तो नेपाल हिमालय और वो सॉरी काली नदी तथा तिस्ता नदी के बीच वाले भाग को हम नेपाल हिमालय कहते हैं। यानी कि यहाँ पर ये मैंने बनाया है आपकी काली नदी और यहाँ पर बह निकलती है तीस्ता नदी, ठीक है। तो तीस्ता नदी तथा काली नदी के बीच का जो भाग है वह नेपाल हिमालय कहा जाता है, क्योंकि यह नेपाल में अधिक विस्तार है इसलिए इसको नेपाल हिमालय कहते हैं। इसकी लंबाई की यदि बात की जाए तो 800 किलोमीटर इसकी लंबाई है। इसका अधिक भाग नेपाल में स्थित है, इसलिए नेपाल हिमालय इसको कहते हैं। हिमालय का यह भाग सबसे ऊंचा है। हिमालय के इस भाग में विश्व की सबसे ऊंची चोटी जैसे कि एवरेस्ट स्थित है। यह चोटी नेपाल तथा तिब्बत की सीमा पर स्थित है। कौन सी? एवरेस्ट, ठीक है। अन्य चोटियों की यदि बात की जाए तो धौलागिरी अठारह सौ सड़सठ, वो, आठ हज़ार एक सौ सड़सठ, वैसे ऊंचाई की जरूरत नहीं है, मैं कई बार बोल चुका हूँ। अन्नपूर्णा, कंचनजंगा, मकालू जैसी। काठमांडू यहाँ की सबसे ऊंची प्रसिद्ध घाटी है। मैं आपको यहाँ पर चोटियाँ एक बार फिर से दिखा देता हूँ। नेपाल में स्थित कुछ चोटियाँ यहाँ पर है कंचनजंगा, जो कि नेपाल और बिल्कुल कंचनजंगा के बॉर्डर पर लगती है। आपकी माउंट एवरेस्ट, मकालू यहाँ पर देख सकते हैं, गौरीशंकर, चोयू, और यहाँ पर है काठमांडू घाटी, जो कि यहाँ की सबसे ऊंची घाटी है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए असम हिमालय के बारे में बात कर लेते हैं। तीस्ता नदी से लेकर, यानी कि ये है आपकी तीस्ता नदी और ये है आपकी ब्रह्मपुत्र, तो तीस्ता नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक 750 किलोमीटर लंबा भाग असम हिमालय कहलाता है, ठीक है। यहाँ पर तीस्ता नदी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक नदी निकलती है तीस्ता नदी, ये जा रही है जो कि ब्रह्मपुत्र नदी में जाकर मिल जाती है। तो तीस्ता नदी ये है और यहाँ से ऐसे नदी निकलती है और इस तरह से यहाँ पर मिल जाती है और ये आ जाती है, इसमें भारत देश में प्रवेश कर जाती है और बांग्लादेश में जाकर घुस जाती है, ठीक है। तो तीस्ता नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। इसके बीच का जो भाग है इसको हम कहते हैं असम हिमालय, ठीक है। असम में इसका अधिक भाग होने के कारण इसको असम हिमालय कहा जाता है, ठीक है। यह सिक्किम, असम तथा अरुणाचल प्रदेश में फैला हुआ है। कहाँ कहाँ? सिक्किम, असम और अरुणाचल प्रदेश में फैला हुआ है। यह नेपाल हिमालय से कम ऊंचा है, यानी कि नेपाल हिमालय सबसे ऊंचा है, लेकिन नेपाल हिमालय से थोड़ा सा ये कम ऊंचा है। असम हिमालय की सबसे महत्वपूर्ण चोटियों की यदि बात की जाए तो सबसे प्रमुख आती है, उसमें आती है नामचा बरुआ। नामचा बरुआ भी कहीं मिल जाता है, नामचा बरुआ भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, नामचा बरुआ, ठीक है, सबसे ऊंची चोटी है। अन्य चोटियों की यदि बात की जाए तो नामचा बरुआ के बाद आपकी आती है कुला कांगड़ी और जोमो जोमो लहरी, ठीक है। कौन कौन सी? आपकी कुला कांगड़ी और जोमो लहरी अन्य इसकी चोटियां हैं, किसकी? असम हिमालय की। चलिए ये हो गया आपका हिमालय का प्रादेशिक विभाजन के बारे में। चलिए चलिए हिमालय के प्रमुख हिमनदों के बारे में बात कर लेते हैं। वैसे तो भारत के प्रमुख हिमनद के बारे में बात करनी चाहिए, लेकिन हिमालय के क्यों करेंगे कि ज़्यादातर जो हिमनद हैं वह कहाँ पर पाई जाती हैं? हिमालय वाले क्षेत्र में, इसलिए हम इसको हिमालय के प्रमुख हिमनद कहकर पुकार सकते हैं। तो शुरुआत करूंगा एक भसड़ वाला। भसड़ जानते हैं ना, जब दो चार लोग कहते हैं कि सियाचिन बड़ी है, कुछ कहते हैं ससाइनी बड़ी है, कोई कहते हैं हमें नहीं पता, कोई कहता है हमें पता है, कोई कहता है हम ज्ञानी। तो ये दो चार लोग उधर उधर बातें करें तो भसड़ हो जाती है, उसको हम समझ नहीं पाते हैं, तब भसड़ बनती है। तो भसड़ को दूर करेंगे सबसे पहले, उसके बाद हम बढ़ेंगे हिमनद की ओर। तो यहाँ पर प्रश्न बनता है सबसे पहला, जो सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन पैदा करता है कि भाई साहब ससाइनी बड़ी है कि सियाचिन? तो ससाइनी बड़ी या सियाचिन, इसको हम यहाँ पर करेंगे सबसे पहले कंफ्यूजन को दूर। तो हुआ क्या है, सियाचिन और जब कभी एग्जाम में ससाइनी आ जाता है तो हम घबराहट हो जाती है, इतनी घबराहट हो जाती है कि समझ में नहीं आता सियाचिन लगाएं या ससाइनी, क्योंकि हमने कभी किसी बुक में नहीं पढ़ा। अब आने लगी हैं एक दो बुक जिसमें देने लगे हैं। कभी जब ऑनलाइन सर्च करते हैं तो मैप पे नाम और निशान नहीं आता है ससाइनी का, गूगल अर्थ पे नहीं आता है, गूगल मैप पे नहीं आता है और इंटरनेट पे कहीं पर भी नहीं आता है। जो फर्जी वाले ब्लॉग वगैरह लिख देते हैं उनमें ज़रूर कहीं पर ही ससाइनी दे देते हैं, लेकिन किसी ऑफिशियल मैंने नहीं देखा है जिस पर ससाइनी लिखा हो। चलिए तो इसको हम करते हैं दूर। उसके बाद ससाइनी सियाचिन मिल जाता है हर जगह। तो हुआ क्या, जब भसड़ पैदा हो गई, दो चार लोगों ने इधर का एग्जाम में हम ससाइनी लगाए लगा के आए, कुछ लोग कुछ लोग सियाचिन लगा के आए। जब किसी के ससाइनी के आधार पर नंबर दे दिए, किसी को सियाचिन के आधार पर दे दिए, तो वहाँ पर केस लेके पहुँच गए, भाई साहब ऐसे ऐसे हमें हमारा बहुत बड़ा दर्द है, हमारा इस दर्द को कर किया जाए समाप्त। तो कोर्ट में जब हुआ तो दो चार लोगों ने अपने अपने तर्क दिए और उस तर्क को पूरा करने के लिए ये आदेश दिया गया कि जो सियाचिन है वो सबसे बड़ी नहीं है, बल्कि ससाइनी सबसे बड़ी या कहें लार्जेस्ट हिमनद है या लार्जेस्ट ग्लेशियर है। ऐसा क्यों हुआ, कौन से कारणों पे और किन किन के बेस पर दे दिया गया? तो कई सारे लोग जो बड़े बड़े ज्ञानी थे वो अपनी अपनी बुक लेके गए कि सर हमने प्रूव किया है अपनी पुस्तक में कि ससाइनी नहीं, वो सॉरी सियाचिन हिमनद बड़ी नहीं है बल्कि ससाइनी हिमनद बड़ी है। तो कैसे कौन कौन से महापुरुष थे, वैसे तो वो शामिल नहीं हो पाए थे, उनके चेले चपाटे गए थे, मतलब उनकी तरफ से गया था कोई। तो एक बुक थी जिसका नाम था भौतिक भूगोल का स्वरूप, जिसे किसने लिखा था, सविद्र सिंह। इसमें ससाइनी की जो लंबाई दी गई थी या ससाइनी जो बताई गई थी 150 किलोमीटर, ठीक है। इसका ज्योग्राफी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक लिखी थी, यानी भारत का भूगोल बी एस चौहान ने लिखी थी। इसको ससाइनी को एक सौ सत्तावन किलोमीटर माना गया था, ठीक। इसका फिजिकल ज्योग्राफी के बारे में एक वो सॉरी फिजिकल ज्योग्राफी के बारे में एक पुस्तक लिखी थी जिनका नाम था, राइटर का नाम के भारद्वाज। सियाचिन को बहत्तर किलोमीटर माना, ठीक है। भारत का भूगोल प्रोफेसर रामचंद्र तिवारी ने लिखी, जिसमें सियाचिन बहत्तर किलोमीटर और ससाइनी अठहत्तर यानी कि सिक्सटी एट यानी कि अड़सठ किलोमीटर माना, ठीक है। तो इस तरह से ये प्रूव हो जाता है कि ससाइनी जो है वह सबसे बड़ी, और भी कई सारे राइटर थे उन्होंने ससाइनी को ही बड़ा माना। तो इस तरह से ये प्रूव हो जाता है कि ससाइनी सबसे बड़ी है। सियाचिन और ससाइनी के बीच में कभी विवाद होता है तो ससाइनी मार के आएंगे, वैसे कम पूछते हैं लेकिन यूपी वाले अक्सर दे देते हैं ससाइनी। चलिए आगे बात करते हैं। हम लोग बात कर रहे थे वो था ग्लेशियर्स यानी कि हिमनद के बारे में। तो आइए आगे बात करते हैं हिमनद के बारे में। तो हिमालय के प्रमुख हिमनद के बारे में बात कर रहे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें सियाचिन के बारे में, ठीक है। सियाचिन सियाचिन हिमनद कहाँ पर है? काराकोरम श्रेणी पर बहत्तर किलोमीटर है। यहाँ पर है आपका सियाचिन, ठीक है। जूम करके मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, एक बार मैं बोल दे रहा हूँ, फिर आप इस वाले मैप में देखना, यानी इस वाले मैप में देखना। यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। ये है आपका सियाचिन, यहाँ पर है आपका बालतोरो, यहाँ पर है आपका ब्याफो यहाँ पर है हिस्पर और बालतोरो वगैरह वगैरह, ठीक है। तो हिस्पर आपकी यहीं पर है काराकोरम श्रेणी पर, कितनी है? साठ किलोमीटर। ब्याफो है आपको काराकोरम पर साठ किलोमीटर, वालतोरो है काराकोरम पर अट्ठावन किलोमीटर, बातुरा है काराकोरम पर अट्ठावन किलोमीटर, खुर्दोपिन है काराकोरम पर इकतालीस किलोमीटर, जैमू हिमनद नेपाल और सिक्किम सीमा पर है आपका छब्बीस किलोमीटर। मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पर है जैमू हिमनद, ये है आपका सिक्किम वाला राज्य, सिक्किम में यहाँ पर आप देख सकते हैं जैमू हिमनद। इसके बाद है आपका गंगोत्री जो कुमायूं हिमालय पर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह मैंने रखा है, यहाँ पर भी आपने मैंने बना दिया है, ठीक है, गंगोत्री हिमनद। इसके बाद मिलाम कुमायूं हिमालय पर उन्नीस किलोमीटर, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख हिमनद हो गए। चलिए आगे बात करते हैं घाटियों के बारे में भी हल्का सा बात करते हैं और हिमनद समाप्त हो जाएंगे। चलिए, बेताब घाटी, मरखा घाटी, नुब्रा घाटी कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर वाले क्षेत्र में, यानी जम्मू कश्मीर वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर ये घाटियाँ पाई जाती हैं। इसके बाद भागीरथी घाटी, दरमा घाटी, पिंडर घाटी, टोंस घाटी उत्तराखंड वाले क्षेत्र में। उत्तराखंड कहाँ पर है? ये आपका उत्तराखंड वाला क्षेत्र, ठीक है। इसके बाद बराक और न्योरा घाटी कहाँ पर है? आपका असम वाले क्षेत्र में, ये आपका असम वाला क्षेत्र, ठीक है। इसके बाद चंबा और स्पीति घाटी जो है हिमाचल प्रदेश में, ये आपका हिमाचल प्रदेश। चुंबा घाटी कहाँ पर है? चुंबा, ये चंबा है हिमाचल प्रदेश में, चुंबा की बात हो रही है। चुंबा कहाँ है? आपकी तिब्बत वाले क्षेत्र में। दुजुक घाटी आपकी नागालैंड वाले क्षेत्र में, नागालैंड कहाँ पड़ता है? ये है आपका नागालैंड वाला क्षेत्र। युमथेंग, युमथेंग घाटी कहाँ पर पड़ती है? आपकी सिक्किम वाले क्षेत्र में। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बात करते हैं हिमालय के प्रमुख दर्रों के बारे में, ठीक है। हिमालय के दर्रे, दर्रों को हम पास कहते हैं और पास के साथ हम इसको ला भी कह देते हैं, ला मतलब दर्रा, ठीक है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि हिमालय विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है और इससे पार करना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन इसको पार करने के लिए कुछ प्रमुख दर्रे हैं, यानी कि उसमें प्राकृतिक रूप से और इंसान के द्वारा बनाए गए कुछ दर्रे हैं जिनके द्वारा इस श्रेणी को, इस पर्वत श्रेणियों को क्या किया जा सकता है, पार किया जा सकता है, यानी कि इस ओर से उस ओर जाया जा सकता है, क्योंकि बहुत ऊंची है। अब भैया उस तरफ से उस तरफ छलांग तो लगा, लगा नहीं सकते, और क्योंकि बहुत मुश्किल पड़ता है उसको ऊपर चढ़ाई करना, और जब चढ़ जाते हैं तो आप जानते हैं वर्ल्ड रिकॉर्ड बन जाता है, तो भैया हर कोई वर्ल्ड रिकॉर्ड थोड़ी ना बना पाएगा, कहानी खत्म हो जाएगी, इतनी ऊंचाई हो जाती है ना। तो इसको पार करने के लिए कुछ प्राकृतिक और कुछ मानव निर्मित क्या है, दर्रे हैं, यानी कि कुछ पास है काट दिया गया है, कट गया है किसी गार्ड से, तो उसमें से आ, आपका क्या होता है, आना जाना बना रहता है, ठीक है। तो इसमें कुछ क्षेत्रों के हम देखेंगे दर्रे। तो जम्मू कश्मीर राज्य के प्रमुख दर्रों के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग काराकोरम श्रेणी के बारे में। तो काराकोरम श्रेणी कौन सी है? यहाँ पर यह है आपकी काराकोरम श्रेणी, ठीक है। तो काराकोरम श्रेणी के कुछ दर्रे देख लेते हैं। तो काराकोरम श्रेणी के कुछ दर्रे हैं, जैसे कि काराकोरम दर्रा, ठीक है, यहाँ पर ये आप देख सकते हैं काराकोरम दर्रा, खारदुंगला दर्रा, खारदुंगला दर्रा, बुर्जिला दर्रा, यहाँ पर बुर्जिला दर्रा, ठीक है, जोजिला दर्रा, ठीक है, समझ में आ गया ना। जोजिला जो दर्रा है उससे एन एच बंडी मार्ग गुजरता है, यानी कि जो राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच बंडी है जोजिला दर्रे से होकर जाता है। समझ में आ गया। इसके बाद पीर पंजाल की तरफ आ जाते हैं। पीर पंजाल श्रेणी में कुछ प्रमुख दर्रे हैं। यहाँ पर ये है आपका पीर पंजाल वाला क्षेत्र। तो पीर पंजाल में कुछ दर्रे हैं जिनमें सबसे पहला है बनिहाल दर्रा, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं बनिहाल दर्रा। उसके बाद है पीर पंजाल दर्रा, बनिहाल और पीर पंजाल दर्रा, जिसमें पीर पंजाल दर्रे से एन एच वन ए राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश के दर्रों की यदि बात की जाए तो बारह लाचाला दर्रा, सिपकिला दर्रा और रोहतांग दर्रा, ठीक है। हिमाचल प्रदेश के कौन कौन से दर्रे हैं? सिपकिला दर्रा, बारह लाचाला दर्रा और रोहतांग दर्रा इसमें प्रमुख दर्रे हैं। कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में। उत्तराखंड के दर्रों के बारे में बात की जाए तो उत्तराखंड में कुछ प्रमुख दर्रे हैं, जैसे कि है मुलिंगला दर्रा, ठीक है, मानाला, नीतिला, ठीक है, और लिपुलेख। किसमें है ये स्थित? आपके उत्तराखंड वाले क्षेत्र में। यह उत्तराखंड वाला क्षेत्र कौन कौन से हैं? मुलिंगला, मानाला, नीतिला और लिपुलेख। इसके बाद बात करते हैं सिक्किम राज्य के प्रमुख दर्रे। सिक्किम राज्य के दो दर्रे प्रमुख हैं, जिसमें है आपके नाथुला और जेलेपला, ठीक है। इसके बाद नाथुला और जेलेपला। चलिए बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश के दर्रों के बारे में। तो बोमला, बोमडिला यानी कि बोमला और बोमडिला, कांगरी कारपोलो, यांगयाप दर्रा, दीफू दर्रा, यांगसान दर्रा, पांच सौ या पाँच सौ दर्रा, ठीक है, लिखा पानी दर्रा, ये अरुणाचल प्रदेश के प्रमुख दर्रे हैं। ये आपका तुजू दर्रा जो है मणिपुर वाले क्षेत्र में पड़ता है, ठीक है। चलिए एक नज़र फिर से देख लेते हैं, बोमला और बोमडिला, यांगयाप, कांगरी करपोलो, यांगसान दर्रा, लिखा पानी दर्रा, ये जो म्यांमार वाले क्षेत्र को पार करने के लिए यहाँ पर है, यानी कि बाहर से म्यांमार जाने के लिए यांगसाप, यांगसान और लिखा पानी दर्रा, ठीक है। चलिए तो आगे बात करते हैं, ये हो गए आपके प्रमुख दर्रों के बारे में। चलिए चलिए दर्रों को डिटेल में देख लेते हैं अब एक एक करके। सबसे पहले बात करते हैं काराकोरम दर्रा के बारे में। एक सेकंड, इसका मैं कलर चेंज कर देता हूँ, ब्लैक पे येलो बिल्कुल साफ दिखता है। चलिए तो काराकोरम दर्रा के बारे में बात करें तो यह दर्रा जो है यानी काराकोरम दर्रा जो है काराकोरम श्रेणी के, यानी कि यहाँ पर एक जगह पड़ती है, इसको हम कहते हैं सबसे ऊंची चोटी, इसको हम कहते हैं के टू। तो के टू के उत्तर में एक दर्रा है, इसको हम कहते हैं काराकोरम दर्रा। तो काराकोरम दर्रा भारत को चीन से मिलाता है, यानी कि लद्दाख को चीन के सिंकियांग प्रांत से मिलाता है, यानी कि सिंकियांग नामक प्रांत जो है वह चीन में स्थित है और भारत के लद्दाख से सिंकियांग प्रांत को मिलाता है। कौन सा? काराकोरम दर्रा। इसके बाद बनिहाल दर्रे की बात की जाए, ये है बनिहाल दर्रा, कहाँ पर है बेटा? आजा।
ये है आपका बनिहाल दर्रा, ठीक है, बनिहाल दर्रा। बनिहाल दर्रा यह पीर पंजाल में स्थित है, यानी पीर पंजाल जो श्रेणी है इसमें स्थित है। जो पीर पंजाल किसका है? लघु हिमालय का भाग है। तो पीर पंजाल श्रेणी से, सॉरी, बनिहाल दर्रे से जवाहर सुरंग निकलती है। समझ में आ गया किससे जवाहर सुरंग निकलती है? पी बनिहाल दर्रे से। इसके बाद बात करते हैं बारालाचाला, ये आपका बारालाचाला, ठीक है। तो बारालाचाला इससे होकर मनाली लेह सड़क मार्ग हो, होकर जाता है, यानी कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ मनाली लेह, यहाँ पर है, ये है आपका मनाली, ठीक है, ये तो मैं इसको यहाँ पर दिखा देता हूँ मैप से। इस तरह से मनाली इस तरह से चलते चले जाते हैं, चलते चले जाते हैं, और यहाँ पर पड़ता है, ये है आपका लेह, ठीक है। तो यहाँ से एक दर्रा है जिसको हम कहते हैं बारालाचाला। तो बारालाचा ला से होकर मनाली लेह सड़क मार्ग जाता है, सर्दियों में बंद कर दिया जाता है। चांगला यह तिब्बत को लद्दाख से मिलाता है। चांगला कहाँ पर है? तिब्बत को लद्दाख से मिलाता है, ठीक है। कौन सा? चांगला। मैं आपको दिखा देता हूँ चांगला कहाँ पर स्थित है, ये आप देख सकते हैं ना चांगला, ठीक है, समझ में आ गया ना, चांगला यहाँ पर है, इस तरह से पार कराता, करता है ये चांगला। चलिए आगे बात करते हैं, समझ में आ गया ना, चांगला तिब्बत को लद्दाख से मिलाता है, कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है चांगला। पश्चिमी हिमालय के प्रमुख दर्रों के बारे में बात चल रही है। पीर पंजाल दर्रा, यह दर्रा यानी कि जो पीर पंजाल दर्रा है, यह दर्रा पीर पंजाल पर्वत श्रेणी पर है। इसमें जम्मू कश्मीर से श्रीनगर जाने का रास्ता है, लेकिन विभाजन के बाद यह बंद कर दिया गया था। यानी कि जम्मू कश्मीर से श्रीनगर जाने का मार्ग था, लेकिन विभाजन के बाद यह बंद कर दिया गया, ठीक है। इसके खारदुंगला के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर है खारदुंगला दर्रा, ठीक। खारदुंगला यह जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर है यहाँ पर, ठीक। जम्मू कश्मीर से काराकोरम पर्वत में, काराकोरम पर्वत श्रेणी है, काराकोरम पर्वत में 6000 मीटर से अधिक ऊंचाई पर स्थित है, यानी कि बहुत ऊंचा ये आपका खारदुंगला दर्रा है। यह इस दर्रे से भारत की सबसे ऊंची सड़क गुजरती है। समझ में आ गया, भारत की सबसे ऊंची सड़क किससे गुजरती है? खारदुंगला दर्रे से। कितनी ऊंचाई है? 6000 मीटर से भी अधिक। चलिए बात करते हैं थांगला के बारे में। इस दर्रे से भारत की दूसरी सबसे ऊंची सड़क गुजरती है। सबसे ऊंची सड़क कौन सी, किस दर्रे से है? खारदुंगला से। कहाँ पर स्थित है? काराकोरम पर्वत पर। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए जोजिला दर्रे के बारे में बात करते हैं। यह दर्रा श्रीनगर तथा कारगिल व लेह के बीच में संपर्क साधने का कार्य करता है। इसके सामरिक महत्व को देखते हुए जोजिला सड़क को राष्ट्रीय राजमार्ग घोषित कर दिया गया है। जोजिला राजमार्ग, सॉरी, जोजिला से जो सड़क जाती है उसको राष्ट्रीय राजमार्ग घोषित कर दिया है। क्या नाम रखा गया है उसका? एन एच बंडी। जोजिला कहाँ पर है? यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है आपका जोजिला, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कहाँ से कहाँ तक जाती है। यहाँ से क्या जाता है आपका सड़क मार्ग जाता है। कौन सा? श्रीनगर से कारगिल और कारगिल से लेह, ठीक है। चलिए बात करते हैं रोहतांग दर्रा के बारे में। यह हिमाचल प्रदेश की लाहौल एवं स्पीति घाटियों के बीच संपर्क स्थापित करने का एकमात्र साधन है, ठीक है। कहाँ पर है रोहतांग दर्रा? ये आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश वाला क्षेत्र, यहाँ पर है रोहतांग दर्रा। चलिए सिपिकिला दर्रे के बारे में बात करें तो सिपिकिला ये यहाँ यहाँ से निकलती है एक नदी जिसको कहते हैं सतलज नदी। सतलज नदी के पास में एक दर्रा है जिसको हम कहते हैं सिपिकिला दर्रा। सतलज नदी इसी दर्रे के उत्तर से, यानी कि जो दर्रा है सिपकिला दर्रा, सिपकिला दर्रे के उत्तर से सतलज नदी भारत में प्रवेश करती है। कहाँ पर सबसे पहले प्रवेश करती है? हिमाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। लिपुलेख दर्रा के बारे में बात कर लेते हैं। लिपुलेख दर्रा कहाँ पर है? आपका उत्तराखंड वाले क्षेत्र में, यानी उत्तराखंड में लिपुलेख दर्रा है। लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। इसी दर्रे से मानसरोवर की यात्रा की जाती है। यह दर्रा तिब्बत से उत्तराखंड को जोड़ता है। मैं आपको पिथौरागढ़ जिला दिखा देता हूँ। यह उत्तराखंड, उत्तराखंड के पास यहाँ पर एक जगह पड़ती है, इसको हम कहते हैं पिथौरागढ़। तो पिथौरागढ़ के पास, सॉरी, पिथौरा, पिथौरागढ़ में ये दर्रा है। इससे मानसरोवर की यात्रा की जाती है और यह भारत से तिब्बत या उत्तराखंड से तिब्बत जाने का मार्ग है। मानाला, मानाला कहाँ पर है आप देख सकते हैं, उत्तराखंड में ही है। तो मानाला यह बद्रीनाथ मंदिर के पास स्थित है। यह भी उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है, ठीक है। बद्रीनाथ मंदिर के पास है, उत्तराखंड को कहाँ किससे जोड़ता है? तिब्बत से जोड़ता है। इसके बाद आता है नीतिला, ये ये भी उत्तराखंड राज्य में है। नीतिला यह उत्तराखंड व तिब्बत को जोड़ता है। यह नवंबर से लेकर मई तक बंद रहता है, ठीक है, नवंबर से लेकर मई तक। इस समय ये वर्तमान में खुला होगा, ठीक है। इसका मुलिंगला की बात यदि की जाए तो मुलिंगला भी आपका कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड वाले क्षेत्र में। यह भी उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। इसके बाद बात करते हैं पूर्वी, यानी कि ये पश्चिमी घाट, पश्चिमी हिमालय के दर्रे हो गए। अब हम पूर्वी हिमालय के दर्रों के बारे में बात करते हैं। ये पूर्वी हिमालय, चलिए सबसे पहले नाथुला के बारे में बात कर लेते हैं। नाथुला ये आपका है सिक्किम वाला क्षेत्र, सिक्किम में पड़ता है आपका नाथुला दर्रा, ठीक है। तो यह भारत और चीन, यह भारत और चीन सीमा पर लगभग 4310 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह प्राचीन सिल्क मार्ग जो है, यानी कि सिल्क रूट जो हुआ करता था उसका भाग था, यानी कि जो सिल्क रूट है उसका भाग हुआ करता था। कौन सा? नाथुला दर्रा। इस दर्रे से भारत और चीन के बीच में जो व्यापार होता है इसी दर्रे के माध्यम से होता है। किस दर्रे के माध्यम से? नाथुला के माध्यम से, ठीक है। चलिए, यह चीन यानी कि जो आपका नाथुला था, यह चीन तथा भारत में जो युद्ध होता है, चीन तथा इंडो चाइना वार, यानी कि भारत और चीन के बीच में जब युद्ध होता है उन्नीस सौ बासठ में, तब इसे बंद कर दिया गया था और 2006 तक इसे बंद रखा गया था। इसके बाद 2006 में इसे फिर से खोल दिया गया और फिर से चीन ने हमारे भारत देश में लूट मचा दी है। एम आई और ये फलाना ढिमका तरह तरह के फ़ोन दे देकर मन ललचाते हैं सस्ते वाले, और फिर बाद में ये हमें लूटते हैं। इसके बाद बात करते हैं जेलेपला के बारे में। जेलेपला भी आपका सिक्किम में ही पड़ता है। जेलेपला जो दर्रा है वो भी आपका सिक्किम में ही है। यह भूटान, यह सिक्किम तथा भूटान की सीमा पर है, यानी कि यह है आपका भूटान। सिक्किम तथा भूटान की सीमा पर स्थित कौन सा है? जेलेपला। ठीक है, कौन सा है? जेलेपला। तो जेलेपला सिक्किम तथा भूटान सीमा पर स्थित है। यहीं पर चुंबी घाटी से सिक्किम का तिब्बत के लिहाजा से संपर्क स्थापित होता है। किस दर्रे से? जेलेपला दर्रे से सिक्किम से, सिक्किम से तिब्बत के लिए, तिब्बत के लिहाजा से संपर्क स्थापित किया जाता है। किस दर्रे से? आपका जेलेपला से। चलिए बॉमडिला की बात की जाए तो बॉमडिला आपका कहाँ पर स्थित है? बॉमडिला आपका अरुणाचल प्रदेश का ये दर्रा है। यह भूटान के पूर्व में, यानी कि यहाँ पर है भूटान, ये है आपका भूटान, तो भूटान का यह है पूर्व और ये पश्चिम। तो यह दर्रा भूटान के पूर्व में तथा भारत चीन सीमा के थोड़े से दक्षिण में है, यानी भारत और चीन सीमा है उसके थोड़े से दक्षिण में बृहद हिमालय में स्थित है। कौन सा? आपका बुमला। ठीक है, यह अरुणाचल प्रदेश का तिब्बत से संपर्क स्थापित करता है, यानी कि अरुणाचल प्रदेश से तिब्बत का संपर्क स्थापित करता है। कौन सा? बुम, बुमडिला। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं बम बुमला, या इसको हम बमला भी कह देते हैं। बुमला या बमला यह भारत तथा तिब्बत के बीच, भारत तथा तिब्बत के बीच का एक दर्रा है। चलिए दिहांग दर्रा के बारे में बात कर लेते हैं। यह अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग में है। यह म्यांमार के मांडले से जुड़ता है, यानी कि मांडले एक म्यांमार का शहर है, उससे आपका अरुणाचल प्रदेश या कहें भारत का म्यांमार से संपर्क स्थापित करता है। इसके बाद दीफू दर्रा है, यहाँ पर ही आप देख सकते हैं दीफू दर्रा, यह भी यानी कि दीफू दर्रा यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ, ठीक है। तो दीफू दर्रा जो है यह अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग में यह भी दर्रा स्थित है। यह म्यांमार के मांडले से संपर्क स्थापित करता है, वर्ष भर खुला रहता है। इसके बाद यांगसान दर्रा जो है ये आप देख सकते हैं, यांगसान दर्रा यह भी अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग में है, यह भी म्यांमार के मांडले से संपर्क स्थापित कराता है, यानी म्यांमार का एक शहर है मांडले, ठीक है। तो ये हो गए आपके प्रमुख दर्रे। चलिए साथियों उत्तर भारत के मैदान के बारे में बात कर लेते हैं। मैंने बताया था आप लोगों को कि छह तरह के उच्चावच पाए जाते हैं। आपका उत्तर भारत का मैदान, आपका हिमालय पर्वत श्रेणी और आपका प्रायद्वीपीय पठार, तटीय मैदान, रेगिस्तान और आपका आइसलैंड यानी कि द्वीप, ठीक है। इस तरह से पाँच से छः भागों में बांटा जाता है। तो इसको हम लोग उत्तर भारत की जो श्रेणी थी यानी कि हिमालय पर्वत के बारे में हम लोग अध्ययन कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं उत्तर भारत का मैदान के बारे में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें समझते हैं किस तरह से कहाँ पर कैसे काम करता है ये। चलिए देखते हैं। तो यह मैदान यानी कि उत्तर भारत का जो मैदान है उस उसके उत्तर में यानी कि उत्तर भारत का ये मैदान आप देख रहे हैं यहाँ पर, एक सेकंड में इसको, हाँ, उत्तर भारत का ये आप मैदान देख रहे हैं। उत्तर भारत के मैदान के उत्तर में हिमालय पर्वत और दक्षिण में क्या स्थित है? प्रायद्वीपीय पठार स्थित है। यानी कि प्रायद्वीपीय पठार और उत्तर भारत, प्रायद्वीपीय पठार तथा हिमालय पर्वत श्रेणी के बीच में आपका सात लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में आपका उत्तर भारत का मैदान फैला हुआ है। इस मैदान का निर्माण सिंधु नदी, गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदियां तथा उसकी सहायक नदियों के द्वारा लाए गए जलोढ़ निक्षेपों से हुआ है। यानी कि जो गंगा नदी है उसकी सहायक नदियों के द्वारा, हिमालय से या पहाड़ी क्षेत्रों से जो मलबा काट कर लाती हैं, जो जलोढ़ निक्षेप काट कर लाती हैं, उसको जो क्षेत्रों में बिछा दिया है उसके आधार उनके द्वारा इनका निर्माण हुआ है। गंगा नदी की, सिंधु नदी की, ब्रह्मपुत्र नदियों के द्वारा जो मलबा काट कर लेकर आती हैं उसके द्वारा ऊपर से नदियों, ऊपर से पहाड़ी क्षेत्र से काटती हैं, काट कर लेके आती हैं। यानी कि मान लीजिए हिमालय पर्वत है तो हिमालय पर्वत से ऊंचे जब जो नदियाँ बहकर आती हैं, जब मैदानी क्षेत्र पर आती हैं तो वहाँ पर अपना जो मलबा होता है, जलोढ़ निक्षेप होता है, वहाँ पर बिछा देती हैं और इस जलोढ़ निक्षेप के बिछा देने से ये उत्तर भारत के मैदान का निर्माण हुआ है। किन किन नदियों से? गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदी के द्वारा किया गया है। ठीक है, गंगा से लेकर, गंगा नदी से लेकर यहाँ पर है गंगा नदी का मुहाना, यानी गंगा नदी यहाँ से निकलती है गंगोत्री से और यहाँ से बहती हुई सीधे चलती चली जाती है और बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी से जाकर मिल जाती है और गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा जो कि विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है उसका निर्माण करती है। तो गंगा नदी के मुहाने से लेकर यहाँ से निकलती है एक नदी जिसको कहते हैं सिंधु नदी। सिंधु नदी अपने यहाँ से निकलती है और यहाँ पर पहुँच जाती है, अपना यहाँ पर मुहाना बनाती है। तो यहाँ पर सिंधु नदी का मुहाना और यहाँ पर है गंगा नदी का मुहाना। तो सिंधु नदी के मुहाने से लेकर गंगा नदी के मुहाने तक इसकी जो लंबाई है, यानी कि उत्तर भारत के जो मैदान की लंबाई है वह है तीन हज़ार दो सौ किलोमीटर। ठीक है, लेकिन यदि उत्तर भारत के मैदान की भारत में यदि लंबाई की बात करें तो चौबीस सौ किलोमीटर इसकी लंबाई है। इसकी चौड़ाई की यदि बात की जाए, उत्तर भारत के मैदान की यदि चौड़ाई की बात की जाए तो डेढ़ सौ से लेकर लगभग 500 किलोमीटर के बीच में इसकी चौड़ाई, यानी कि सबसे ज़्यादा इसकी चौड़ाई कहाँ पर है? पश्चिमी क्षेत्र पर, यानी कि ये है पूर्वी और ये है पश्चिमी। तो पश्चिमी क्षेत्र पर आप यहाँ पर देख सकते हैं ये चौड़ाई कितनी है, करीब करीब 500 किलोमीटर। फिर इसके बाद पूर्व की ओर चढ़ेंगे, ऐसे धीमे धीमे चलते चले जाएंगे, चलते चले जाएंगे, चलते चले जाएंगे और यहाँ पर असम की ओर जब बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि इसकी लंबाई पाँच सौ से घटकर मात्र नब्बे से सौ के बीच में ही रह जाती है। ठीक है, क्या समझ में आया? इसकी चौड़ाई कितनी है? पाँच सौ से लेकर सौ, एक सौ पचास से लेकर पाँच सौ किलोमीटर के बीच। इसकी लंबाई कितनी है भारत में? इसकी चौबीस सौ किलोमीटर, लेकिन कुल लंबाई की बात की जाए तो करीब करीब बत्तीस सौ किलोमीटर क्षेत्र में उत्तर भारत का मैदान फैला हुआ है। चलिए आगे बात करते हैं। ये जो मैदान है, यानी कि उत्तर भारत का जो मैदान है, इसको अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे कि आप मान लीजिए कि आपका जो उत्तर भारत का मैदान है उसको जलोढ़ निक्षेप के आधार पर, उसकी प्रकृति के आधार पर, यानी जलोढ़ निक्षेप की जो प्रकृति है उसकी प्र, प्र, प्रवणता है, प्रवणता होती है ढाल, यानी कि जो ढाल होता है ना जिस पे नदी बहती है, मान लीजिए ये इस तरह से ये ढाल कैसा है, ये मंद है या फिर ये तीव्र ढाल है या फिर ये बिल्कुल ना के बराबर ढाल है, तो जो ढाल होता है उसको हम कहते हैं प्रवणता। तो जलोढ़ निक्षेप की प्रकृति, जलोढ़ निक्षेप की प्रवणता, अपवाह तंत्र आदि के आधार पर विशाल मैदान के उत्तर भारत के मैदान को तीन से चार भागों में बांटा गया। चार भाग तो हैं वैसे, जो तीसरा भाग है उसको दो भागों में बांट दिया गया है। ठीक है, तो चार भागों में बांटा गया है। कौन कौन से भाग हैं ये आपको यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले ये आप देख सकते हैं, ये है हिमालय पर्वत, हिमालय का ये है बृहद हिमालय, ये है लघु हिमालय और ये है आपकी शिवालिक। शिवालिक से ठीक नीचे बढ़ते हैं जहाँ पर है गिरिपाद, यानी कि गिरिपाद का मतलब होता है गिरी मतलब पर्वत और पाद मतलब होता है पैर। तो गिरिपाद यानी कि पर्वत के पैरों पर, यानी कि बिल्कुल नीचे आएंगे तो पर्वत के पैर आ जाएंगे, मतलब नीचे बिल्कुल ढाल की तरफ आ जाएंगे। तो यहाँ पर शुरू होती है, ठीक नीचे यहाँ पर एक परत शुरू होती है, यानी कि एक उत्तर भारत के मैदान का ही यह भाग है, इसको हम कहते हैं भाबर प्रदेश, ठीक है। जड़ों निक्षेप के आधार पर उसके बाद है तराई, उसके बाद है बांगड़ तथा उसके बाद है खादर, ठीक। चलिए आगे बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं भाबर प्रदेश के बारे में। तो यह शिवालिक की तलहटी या कहें शिवालिक के गिरिपाद के सहारे सिंधु से सिंधु नदी से लेकर तिस्ता नदी तक स्थित है। यानी कि मैंने क्या बताया, ये है आपका शिवालिक पर्वत श्रेणी। यहाँ से इस तरह से शिवालिक पर्वत श्रेणी जाती है, यहाँ पर इस तरह से, ये इस तरह से तीस्ता नदी तक मैंने बताया था, फिर इस छोटे छोटे भागों में बैठ जाता है। तो मैंने क्या बताया, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी कि उत्तर भारत का जो मैदान है, सिंधु नदी से लेकर आपका तिस्ता नदी के बीच का जो भाग है, इसको हम कहते हैं भाबर प्रदेश, यानी कि ठीक नीचे गिरिपाद। जैसे मान लीजिए मैंने अभी बताया कि सबसे पहले आपका बृहद हिमालय, उसके बाद आपका लघु हिमालय और उसके बाद आता है आपका शिवालिक श्रेणी। शिवालिक श्रेणी से जैसी नदियाँ नीचे उतरती हैं तो क्या होता है, ढाल क्या होता है, बिल्कुल जब पहाड़ खत्म हो जाता है तो जाहिर सी बात है ढाल बिल्कुल खत्म हो जाएगा, ढाल खत्म हो जाएगा तो अपने पैरों पर यानी कि गिरी के पाद यानी कि पर्वत के पैरों पर क्या करेंगे, अपना जो माल है, अपनी जो मिट्टी है, अपना जो मलबा है, उसको क्या करते हैं, ये नदियां अपने पैरों पर डाल लेती हैं। होता क्या है कि जो पहाड़ों से जब नदी बहकर आती है तो पर्वतों को काटती है भयंकर भयंकर, और ये बड़े बड़े पहाड़ पर्वत के टुकड़े होते हैं, यानी कि पहाड़ पत्थर के टुकड़े होते हैं, करीब करीब मान लीजिए एक ट्रक जितने बड़े बड़े, तो वो नदियाँ बहा कर लाती हैं और अपने जैसी गिरिपाद पर आती हैं, क्योंकि ऊपर से तो आती हैं बहुत ढाल के आधार पर। ऐसे मान लीजिए वहाँ से नदी चली इतने ऊपर से तो बहुत भयंकर ढाल है, लेकिन जब वो मैदानी क्षेत्र में आती हैं तो क्या हो जाता है, नदियों का जो ढाल होता है वह बहुत कम हो जाता है। इसके कारण जो माल ऊपर से लेकर आई हैं वो आगे तक नहीं ले जा पाती, और यही एक कारण है कि ऊपर से जो माल, जो पत्थर लेकर आई, जो मलबा लेकर आई, वो अपनी जो घाटियाँ होती हैं उसी में ही बिछा लेती हैं। तो ऊपर से क्या लेकर आती हैं, ये बड़े बड़े पहाड़ियों काट कर लाती हैं। इसलिए जो सबसे पहले जो परत होती है जिसको हम भावर कहते हैं, वहाँ पर बड़े बड़े ट्रक जितने बड़े बड़े पत्थरों को अपने घाटी में क्या कर लेते हैं, या अपनी जो नदियाँ होती हैं अपने गिरिपाद पर क्या करती हैं, इकट्ठा कर लेती हैं। और यहाँ पर नदी क्या होती है, नदी अंडरग्राउंड हो जाती है, क्योंकि बड़े बड़े पत्थर होते हैं। मान लीजिए ऐसे बहुत सारे पत्थर लगा दिए ऐसे करके, एक के पास एक के पास एक, तो बड़े बड़े पत्थर है ना, तो इसके बीच में क्या होता है, गैप होता है। जब गैप होता है तो नदियाँ इन पत्थरों के बीच में यानी कि इन के अंदर प्रवेश कर जाती हैं, यानी कि भाबर प्रदेश में क्या होता है, नदियाँ भूमिगत हो जाती हैं। तो चलिए इसको समझते हैं। तो मैंने क्या बताया, शिवालिक तलहटी के या कहें गिरिपाद के सारे सिंधु नदी से लेकर तिस्ता नदी के बीच में सिंध नदी से लेकर, यानी कि सिंध नदी के यहाँ से लेकर यहाँ पर चलते चले जाएंगे और तिस्ता नदी यहाँ तक है, तो सिंध नदी से लेकर तिस्ता नदी तक यह भाग फैला हुआ है, यानी भाबर प्रदेश कहलाता है। इसकी चौड़ाई की यदि बात कर ली जाए, यानी कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, ये आपका बृहद हिमालय, ये आपका लघु हिमालय और ये है आपका शिवालिक। शिवालिक से ठीक आगे बढ़ेंगे तो इसकी चौड़ाई जो मैंने बताई है, चौड़ाई यहाँ से लेकर इतनी चौड़ाई है इसकी आठ किलोमीटर से लेकर छब्बीस किलोमीटर यह चौड़ी पट्टी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है आपका भाबर प्रदेश, ठीक है, ठीक है, भाबर प्रदेश, यानी कि जो रेड वाली जो लाइन है इसको हम कह सकते हैं भाबर प्रदेश। कितनी चौड़ाई मैंने बताई, आठ से लेकर छब्बीस किलोमीटर या छब्बीस या पच्चीस किलोमीटर के चौड़ी है पट्टी है, ठीक है। गिरिपाद पर स्थित होने के कारण इस क्षेत्र में नदियां बड़ी मात्रा में भारी भारी कंकड़, बड़े बड़े पत्थर, बजरी, बालू लाकर क्या कर लेते हैं, जमा कर लेती हैं, जिससे जो ये चट्टानें होती हैं क्या होती हैं, पारगम्य हो जाती हैं, या कहें इनके अंदर पारगम्य मतलब इनके अंदर जो नदी का जल होता है वह प्रवेश कर जाता है, और जब नदी का जल प्रवेश करता है तो नदियाँ जो होती हैं वह क्या होती हैं, दिखती नहीं है हमें, सतह पर भूमिगत हो जाती हैं। तो किस क्षेत्र में भूमिगत हो जाती हैं नदियाँ, भाबर प्रदेश में नदियाँ हिमालय क्षेत्र से आकर भूमिगत हो जाती हैं। इसी कारण कई नदियां इसी क्षेत्र में भूमिगत होकर गायब हो जाती हैं। यह कृषि के लिए उपयोगी नहीं है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं पत्थर पर तो खेती की नहीं जा सकती। तो ये जो भाबर प्रदेश है यह कृषि के लिए क्या नहीं है, उपयोगी नहीं है। समझ आ गया, कृषि के लिए उपयोगी नहीं है। चलिए आगे बात करते हैं तराई के बाद बारे में, ठीक है। तो मैंने बताया सबसे पहले आपका बृहद हिमालय, बृहद हिमालय के बाद लघु हिमालय, लघु हिमालय के बाद शिवालिक, शिवालिक के नीचे बढ़ेंगे तो आपका गिरिपाद मतलब पर्वत के पैर यानी कि तलहटी वाला क्षेत्र जो है, यहाँ पर सबसे पहली जो भाग है वह कहलाता है आपका भाबर प्रदेश। ठीक उससे आगे बढ़ेंगे, यानी कि उससे आगे बढ़ेंगे तो आ जाएगा आपका तराई वाला प्रदेश, ठीक है। तो ये है आपका भाबर, उसके ठीक आगे बढ़े तो ये आ जाएगा, यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ये जो रेड वाला हिस्सा है इसको हम कहेंगे भाबर, इसके ठीक यहाँ पर आएंगे ये कहलाएगा आपका यहाँ पर ये इस तरह से। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। तो भाबर के दक्षिण में दलदली पट्टी होती है, यानी कि जो मैंने बताया था बड़े बड़े पत्थर होते हैं, बड़े बड़े पत्थर पत्थर जब ऊपर से काट लाती हैं तो अपने क्षेत्र में वो जमा कर लेती हैं, लेकिन उस पत्थर को भी हल्के हल्के काटा जाता है, यानी कि नदियाँ क्या करती हैं हमेशा काटने का काम करती हैं, तो उन पत्थरों को भी घिसती रहती हैं, उनका अपरदन करती रहती हैं, चट्टानें तो होती हैं ना, तो उनको अपरदन कर करके दूसरे क्षेत्र में वो मिट्टी वगैरह गाद वगैरह ले आती हैं। तो तराई भाबर के ठीक दक्षिण में एक और पट्टी बन जाती है, यानी छोटी छोटी कंकड़, छोटी छोटी बालू नुमा, दलदली नुमा एक पट्टी बन जाती है, ठीक है। तो चलिए आइए इस यह यानी कि तराई जो प्रदेश है भाबर के दक्षिण में एक दलदली पट्टी है। भाबर के दक्षिण का मैदान जिसे भाबर की नदियां फिर से सतह पर आ जाती है, मैंने बताया था भाबर प्रदेश में नदियां क्या होती हैं, भूमिगत हो जाती हैं, लेकिन भाबर प्रदेश से ठीक नीचे दक्षिण में आते हैं तो नदियां फिर से भूमिगत से क्या हो जाती हैं, सतह पर आ जाती हैं, लेकिन इतनी सतह पर भी नहीं आती हैं जाती हैं। होता क्या है, ये क्षेत्र बहुत दलदली हो जाता है, क्योंकि यहाँ से अभी बहुत मात्रा में क्या आ रहा है माल, यहाँ कहें जो।
कंकड़ पत्थर कट के ला रहे हैं, अभी जस्ट निकली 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 है ये नदी, ठीक है। तो भाबर का दक्षिणी का मैदान जिसे भाबर की नदियां फिर से सतह पर आ जाती हैं, यह क्या कहलाता है? तराई प्रदेश कहलाता है। यानी भाबर में नदियां क्या होती हैं? भूमिगत हो जाती हैं, लेकिन तराई प्रदेश में नदियां फिर से सतह पर आ जाती हैं। समझ में आ गया। इसकी चौड़ाई की यदि बात की जाए तो बीस किलोमीटर से लेकर तीस किलोमीटर तक इसकी चौड़ाई है। यानी कि ये जो तराई वाला क्षेत्र है, यहाँ पर ये तराई वाला जो क्षेत्र आप देख रहे हैं ये है, इसकी चौड़ाई कितनी है? बीस से लेकर तीस किलोमीटर, या ज़्यादातर दलदली भाग के रूप में फैला हुआ है। यहाँ ज़्यादा नमी होने के कारण घने वन तथा तरह तरह के प्राणी पाए जाते हैं। यहाँ पर ऐसे मान लीजिए बीमारी वाला एक तरह से क्षेत्र हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर दलदली वाला क्षेत्र हो जाता है तो ज़्यादा लोग चल फिर सकते नहीं, रह सकते नहीं हैं और खेती कर नहीं सकते ज़्यादा। वैसे सफाई की जा रही है खेती वगैरह के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, घने घने जंगल पाए, जंगल तो नहीं इतने बड़े बड़े होते हैं, तो दलदली क्षेत्र होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो कीड़े मकोड़े होते हैं, जानवर होते हैं, सांप होते हैं, बिच्छू होते हैं, मच्छर होते हैं, इस तरह के जो कीड़े मकोड़े तरह तरह के प्राणी होते हैं यहाँ पर पाए जाते हैं। ये बीमारियों या कहें संक्रमण टाइप की जो बीमारियाँ होती हैं उनका गढ़ होता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा साफ सफाई हो नहीं पाती है क्योंकि दलदली क्षेत्र है। इसकी रचना क्या है, किसकी रचना? तराई प्रदेश की जो रचना है वह बाहरी कंकड़ पत्थर, रेत तथा चिकनी मिट्टी से हुई है। समझ में आ गया किसके से होती है? मैंने बताया था कि ऊपरी जो भाबर वाले प्रदेश में है वह जो बड़े बड़े चट्टानें आती हैं उनको भी काट काट कर रिस रिस कर मिट्टी जो होती है वह धीरे धीरे नीचे की ओर आती जाती है और वहाँ पर इकट्ठी हो जाती है। जब इकट्ठी हो जाती है तो वहाँ पर एक दलदली क्षेत्र बन जाता है। इसका निर्माण किसके बताया मैंने? कंकड़ से, पत्थर से, रेत से, चिकनी मिट्टी से हुआ माना जाता है। हुआ माना क्या जाता है? हुआ है, ठीक है। तो वैसे तो ये जो आपका तराई प्रदेश है यह कृषि के योग्य नहीं है, लेकिन फिर भी कई ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर तराई प्रदेश को कृषि के योग्य बनाया जा रहा है, यानी कि उसमें कटाई छटाई की जा रही है, उसका जो दलदल है उसको साफ किया जा रहा है और उसमें मिट्टी वगैरह जो भी जिस तरह की जो प्रक्रिया होती है वो की जा रही है और कृषि योग्य बनाया जा रहा है। लेकिन मैंने फिर से एक बार बता देता हूँ, भाबर प्रदेश में नदियां भूमिगत हो जाती हैं और तराई प्रदेश में फिर से नदियां निकल आती हैं और आपका जो भाबर प्रदेश है वह कृषि के योग्य बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन तराई प्रदेश भी कृषि के योग्य नहीं है क्योंकि ये दलदली क्षेत्र है। उसके बावजूद क्या हो रहा है, जो तराई प्रदेश है उसको साफ किया जा रहा है कृषि के योग्य। जो आपका तराई प्रदेश है वह बीमारियों का गढ़ भी कहलाता है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बांगर प्रदेश के बारे में बात कर लेते हैं। बांगर प्रदेश होता क्या है कि ये जो बांगर और खादर प्रदेश हैं ये दो न होकर वैसे तो एक ही प्रदेश है और लेकिन इसके गुण जो हैं उसके कारण इनको दो अलग अलग भागों में बांट दिया जाता है, यानी दो नाम दे दिए जाते हैं। यह वह क्षेत्र होता है, यानी कि बांगर प्रदेश वह क्षेत्र होता है जहाँ पर नदियों की बाढ़ का पानी नहीं पहुँचता। यह पुरानी जलोढ़ कांप का, जलोढ़ या कांप का बना हुआ होता है। इसमें कैल्शियम कार्बोनेट की क्या पाई जाती हैं, कंकड़ या ग्रंथियां पाई जाती हैं, ठीक है, कंकड़ की ग्रंथियां पाई जाती हैं। यह बहुत बड़ी मात्रा में इसमें होती हैं। पंजाब में इन्हें धाया कहते हैं। पंजाब तथा हरियाणा के शुष्क भागों में जब ये जो बांगर की प्रदेश की जो या कहें नदियों का जहाँ पर बाढ़ का पानी नहीं पहुँचता वहाँ पर कुछ मिट्टी जो होती है उस पे क्या होता है, एक परत जम जाती है सफ़ेद रंग की, यानी कि नमक की परत जम जाती है। इस परत को क्या कहते हैं, रेह या कल्लर कहते हैं। परत वाली बांगरों को क्या कहते हैं, रेह या कल्लर कहते हैं। उत्तर प्रदेश में कहीं कहीं बालू के ढेर पाए जाते हैं जिन्हें भूड़ कहते हैं। तो आइए समझ लेते हैं मैंने क्या बताया था कि मान लीजिए कोई नदी बह रही है, ये मान लीजिए नदी बह रही है और इसके दोनों तरफ क्या है, ये इसका तट है, ठीक है। ये जब नदी बह रही है तो ये तट है। एक हुआ क्या कि जब नदी उफान मारती है, जब नदी उफान मारती है तो नदी उफान मारने के कारण नदी का पानी जो होता है वो तट के ऊपर से बहने लगता है और उसमें जो माल होता है वो अपने तलहटी पर क्या कर लेती है, तट के दाएं बाएं क्या कर लेती है, यह बिछा देती है। यानी कि जो जलोढ़ निक्षेप होती है वो तट के दूर दूर तक, यानी कि करीब किलो किलोमीटर दूर तक क्या करती है, वो बिछा देती है, ठीक है। तो जो जलोढ़ निक्षेप पहुंचता है, मान लीजिए ये तट है तो तट के पास में जो जलोढ़ निक्षेप पहुँच जाता है उस क्षेत्र को यानी कि नई मिट्टी फिर से आ जाती है, यानी कि पहले से हर साल ये होता रहता है, तो यहाँ पर नई मिट्टी बिछी जाती है। इस नई मिट्टी को हम कहते हैं, नई मिट्टी को हम कहते हैं खादर, ठीक है। नई मिट्टी को हम खादर कहते हैं। लेकिन जिन क्षेत्रों में बाढ़ का पानी नहीं पहुंच पाता है उन क्षेत्रों को हम कहते हैं बांगर, यानी कि बांगर मतलब पुराना और खादर मतलब नया, ठीक है। खादर हम इस तरह से समझ समझ सकते हैं, इससे खादर तो खान, खान किसको मैं लेके चलूँ, खान मतलब नया कैसे मानेंगे, खान ऐसे नया मानेंगे कि जो सलमान खान है वो हर साल एक नई मूवी लेकर आते हैं ईद पर, तो खान मतलब नया। इस तरह से आप जानेंगे तो खादर जो है वह नई मिट्टी होती है, यानी कि ज, नया जलोढ़ निक्षेप होता है, और वह क्षेत्र जहाँ पर बाढ़ का पानी नहीं पहुँच पाता उसको बांगर कहते हैं। समझ में आ गया? तो इसको फिर से मैं एक बार बता देता हूँ कि नदियों की बाढ़ का पानी जहाँ पर नहीं पहुँच पाता है उसको खाद बांगर प्रदेश कहते हैं, और जहाँ पर नदियों द्वारा नई मिट्टी बिछा दी जाती है हर साल उसको खा खादर कहते हैं, ठीक है। इसमें यानी कि बांगर प्रदेश में क्या होता है कि जो नदियाँ होती हैं, नदियाँ कंकड़ बहाकर ले आया करती थी, तो वहाँ पर जब खोदेंगे तो आप थोड़ा सा क्षेत्र देखेंगे तो वहाँ पर कुछ अजीब सी जैसे कि अदरक होती है उस तरह की गांठ टाइप की क्या होंगी, कंकड़ होंगी। वो कंकड़ न होकर कंकड़ की ग्रंथियां होती हैं, यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट की ग्रंथियां होती हैं, बहुत मजबूत होती हैं। एक बार मेरी बहन ने मार दी थी, उसमें छोटे छोटे वो होते हैं, जिस तरह से वो होती है ना, क्या बोलते हैं, अदरक होती है, उस तरह से गांठ होती है, वो नुकीली टाइप की होती है। तो मेरी बहन ने जब मेरे मारी तो मेरी तुरंत फूट गई, मैंने छूते ही फूट गई, उसमें नुकीले कील से होती हैं। तो कैल्शियम कार्बोनेट की कंकड़ की, कैल्शियम कार्बोनेट या कंकड़ की वो ग्रंथियाँ होती हैं। पंजाब में इन्हें धाया कहते हैं और पंजाब तथा हरियाणा के शुष्क भागों में इसको क्या कहा जाता है, रेह या कल्लर कहते हैं। उत्तर प्रदेश में इसे क्या कहते हैं, भूड़ कहते हैं।
चलिए आगे बात करते हैं। खादर मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि वह निचला भाग, यानी कि वह निचला भाग जहाँ नदियों की बाढ़ का पानी हर साल पहुंच जाता है उसको खादर कहते हैं। यानी कि मान लीजिए मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि ये नदी होती है, बहती जा रही है, इसके दोनों तरफ क्या हो रहा है, तट बने हुए हैं। तो तट का जब नदी जो होती है जैसे उफान मारती है तो इसका जो निचला भाग होता है उसमें तुरंत पानी पहुँच जाता है। फिर उसके बाद फिर फिर ऊँचा क्षेत्र आता है, वहाँ पर नदी का पानी नहीं पहुँच पाता है, तो वहाँ पर नई मिट्टी नहीं बिछ पाती है। तो जिस क्षेत्रों में नई मिट्टी नहीं बिछ पाती है उसको बांगर कहते हैं, और जिन क्षेत्रों में नई मिट्टी बिछ जाती है उनको हम खादर प्रदेश कहते हैं। ठीक है, यानी कि नदियों की बाढ़ का पानी नई मिट्टी लाकर इन क्षेत्रों में बिछा देता है। हर वर्ष नई मिट्टी जमा होने के कारण यह कृषि के लिए बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र माना जाता है। कौन सा? खादर प्रदेश में जो खेती होती है वह बहुत ही अच्छी होती है, यानी कि खादर प्रदेश जो होता है कृषि के लिए कैसा माना जाता है, बहुत ही उपजाऊ माना जाता है। खादर प्रदेश बालू तथा कंकड़ से युक्त होती है, इसलिए यह भूमिगत जल का अच्छा संग्राहक होता है, यानी कि यह जो पानी होता है बहुत अच्छे से सोख लेती है। होता क्या है कि मान लीजिए जैसे अब इसको कैसे समझाएंगे कि कंकड़ तथा पत्थर, वो कंकड़ तथा बालू का, कंकड़ पत्थर ये जो होते तो हैं लेकिन बिल्कुल महीन महीन होते हैं, ये नहीं कि इसमें पानी मतलब हम उठा सकें किसी के मार दें, इतने नहीं, मतलब महीन महीन होगी। जैसे नदियाँ जो होती हैं अपना ऊपर से बहाकर ले, लेकर आती हैं, पहाड़ी और पर्वत को काट कर लाती हैं, तो जब पहाड़ी पर्वत को काट कर लाती हैं तो पर्वती होते हैं वो भी चट्टान के भागी होते हैं, और जब वो पिस जाते हैं तो क्या बन जाती है, बालू और कंकड़ बन जाती है बिल्कुल महीन। तो जहाँ पर ये कंकड़ और बालू पाई जाती है वहाँ पर ये भूमिगत जल का अच्छा संग्राहक होता है। कैसे मैं आप लोगों को बता रहा था, होता क्या है कि जब आप बरसात हो जाती है, अभी बरसात का भी टाइम चल रहा है, तो अगर किसी ने बचपन में देखा हो, अभी तो मौका नहीं मिल पाता है मिट्टी से खेलने का, मैं तो बहुत खेलता था, आज भी कभी कभी मन कर जाता है। तो होता क्या है कि जैसे कभी बरसात हो जाती है तो आप कभी मिट्टी देखना और वहाँ पर आपको पिलपिली सी महसूस होगी, जहाँ पर देखें कि बालू टाइप है, तो उसमें ऐसे करके हाथ मारना, पानी बरसा हो तो आप जब ऐसे करके हाथ मारेंगे, ऐसे करके उस मिट्टी के ऊपर ऐसे करके, ये मान लीजिए मिट्टी है, ऐसे करके मारना, तो वो जब मिट्टी पे आप मारेंगे ना तो पिलपिली हो जाएगी वो मिट्टी, पानी यानी उसमें कुछ भी नहीं है, बस गीली है, तो उसमें ऐसे जब मारेंगे तो पिलपिली हो जाएगी। तो वो क्या होता है, उसके अंदर पानी चला गया, जब हम उसको हिलाया डुलाया बहुत अच्छे से मारा तो उसमें पानी जो था ऊपर आ गया। तो मैंने क्या बताया, यह क्षेत्र क्या होता है, जल का अच्छा संग्राहक होता है। ठीक है, समझ में आ गया, खादर नया और बांगर पुरानी। चलिए अब हम बात कर लेते हैं जो उत्तर भारत का मैदान है उसका प्रादेशिक विभाजन। तो आइए विशाल मैदान का प्रादेशिक विभाजन के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम जो बात करते हैं ये है राजस्थान वाला क्षेत्र। ठीक है, तो राजस्थान ये उत्तर भारत का मैदान ही है, यानी कि जो क्षेत्र यहाँ से जो कलर मैंने कर दिए हैं ये उत्तर भारत का मैदान वाले क्षेत्र हैं। ठीक है, लेकिन इन्हें अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। सबसे पहले बात करेंगे राजस्थान का मैदान। राजस्थान का मैदान, इसको हम सिंध का मैदान भी कह देते हैं। इसका विस्तार यानी कि जो उत्तर भारत का जो मैदान है उसका राजस्थान में जो फैला हुआ क्षेत्र है उसको हम राजस्थान का मैदान कहते हैं। तो इसका विस्तार राजस्थान की अरावली पर्वत श्रेणियों से पाक यानी कि भारत पाक सीमा तक माना जाता है। यानी कि यहाँ से शुरू होती हैं अरावली पर्वत श्रेणियाँ और इसको हम यहाँ पर चले जाते हैं तो भारत और पाक सीमा तक इसका विस्तार माना जाता है। इस मैदान को दो भागों में बांटा जाता है, मरुस्थलीय तथा बांगर क्षेत्र। यानी कि यहाँ पर आप ये भी जानते हैं कि यहाँ पर थार का रेगिस्तान है, यानी कि थार डेजर्ट है, यानी कि थार मरुस्थल है। तो इन इसको दो भागों में बांटा जाता है, किस किन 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 भागों में, मरुस्थली तथा बांगर क्षेत्र, ठीक है। मैंने बांगर बताया था जहाँ पर नदियों का पानी नहीं पहुँच पाता। चलिए आगे बात करते हैं। पंजाब तथा हरियाणा का मैदान, ठीक है, पंजाब तथा हरियाणा का मैदान को हम हल्के से देख लेते हैं। पंजाब तथा हरियाणा वाले क्षेत्र में जो उत्तर भारत का मैदान फैला हुआ है उसको पंजाब तथा हरियाणा का मैदान कहते हैं। तो यह मैदान दोआब से बना हुआ है, दोआब, ठीक है। तो दो नदियों के क्षेत्र को क्या कहते हैं, दोआब कहते हैं। दोआब समझ में गया ना, दो नदियों के बीच के भाग को दोआब कहते हैं। जैसे मान लीजिए ये सिंधु नदी है और ये फिर आपकी आपकी झेलम नदी है, तो इन दोनों के बीच का जो भाग होगा वो दोआब कहलाएगा, क्योंकि दो आप, समझ में आ गया। तो इस मैदान में, इस मैदान में यानी कि आपका जो पंजाब हरियाणा का मैदान है, इसमें पांच में दोआब पाए जाते हैं। कौन कौन से दोआब हैं, ब्यास तथा ये है आपकी ब्यास, ये आप देख रहे हैं ना ब्यास नदी, ये यहाँ पर ऐसे देख सकते हैं ब्यास नदी। ब्यास तथा सतलज नदी के बीच के भाग को, ब्यास तथा सतलज नदी के बीच के भाग को क्या कहते हैं, बिस्त दोआब कहते हैं, ठीक है। इसके बाद ब्यास नदी यहाँ से यहाँ तक जा रही है, ये इस तरह से, इस तरह से ब्यास नदी, और इसके ठीक ऊपर बह रही है आपकी रावी नदी। ब्यास तथा रावी नदी के बीच के भाग को हम कहते हैं बारी दोआब, ठीक है। तो ये इसके ठीक ऊपर बढ़ेंगे तो ये है आपकी रावी नदी। रावी नदी के ठीक ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर पड़ती है एक नदी जिसको हम कहते हैं चेनाब नदी। तो रावी नदी तथा चेनाब नदी के बीच के भाग को, यानी कि रावी नदी तथा चेनाब नदी के बीच के भाग को क्या कहते हैं, रेचना दोआब कहते हैं। इसके बाद चेन, चेनाब नदी के ठीक ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पर पड़ती है झेलम नदी। झेलम नदी तथा झेलम नदी तथा चिनाब नदी के बीच के भाग को चाज दोआब कहते हैं। झेलम नदी और सिंधु नदी के बीच के भाग को, सॉरी झेलम नदी, झेलम, चिनाब तथा सिंधु नदी के बीच के भाग को सिंध सागर दोआब कहते हैं। यानी झेलम नदी, ठीक है, चिनाब नदी और सिंधु नदी के बीच के भाग को क्या कहते हैं, सिंधु सागर दोआब कहते हैं। फिर से बता दे रहा हूँ, ब्यास तथा सतलज के बीच का बिस्त दोआब, ब्यास तथा रावी के बीच का बारी दोआब, रावी तथा चिनाब के बीच का रेचना दोआब, चिनाब तथा झेलम नदी के बीच का भाग चाज दोआब, झेलम चिनाब तथा सिंधु के बीच का भाग सिंध सागर दोआब कहलाता है। चलिए आगे बात करते हैं गंगा का मैदान, ठीक है, गंगा का मैदान, गंगा का मैदान ये यहाँ से लेकर यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये इस तरह से ये पूरा जिस क्षेत्र से गंगा नदी निकलती है उसको गंगा का मैदान कहते हैं, जो कि सबसे बड़े क्षेत्र में फैला हुआ है। इसको तीन भागों में बांट देते हैं, उत्तरी ऊपरी गंगा का मैदान, मध्य गंगा का मैदान और निम्न गंगा का मैदान, ठीक है। यानी कि गंगा जहाँ से निकलती है इसको ऊपरी गंगा का मैदान, फिर बीच में जब बहती है उसको मध्य गंगा का मैदान, और जब निम्न क्षेत्र में यानी कि जब नीचे की ओर बहती है यानी कि बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है, जहाँ पर ये ब्रह्मपुत्र नदी से मिल जाती है। यहाँ वाले क्षेत्र को हम कहते हैं निम्न गंगा का मैदान। तो चलिए इसको देखते हैं। यह मैदान हिमालय से निकलने वाली गंगा तथा उसकी सहायक नदियों के निक्षेप से बना है, यानी जलोढ़ निक्षेप, यानी कि जो नदियां हैं ऊपर से आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो क्षेत्र आप देख रहे हैं ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र है, ये इस तरह से पूरा का पूरा क्षेत्र, इस तरह से ये पूरा का पूरा क्षेत्र क्या कहलाता है, गंगा का मैदान कहलाता है। इसको तीन भागों में बांट दिया जाता है, मैंने अभी बताया कौन कौन से, वो हम आगे देखेंगे। यह मैदान यानी कि आपका गंगा का मैदान 1400 किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा जो क्षेत्र है वह 1400 किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ है। कौन सा क्षेत्र? गंगा का मैदान, ठीक है, जो कि आपका उत्तर प्रदेश में, ठीक है, यानी कि उत्तर प्रदेश में, वैसे तो उत्तराखंड में नहीं होगा क्योंकि पहाड़ी क्षेत्र है, उत्तर प्रदेश में, बिहार में और पश्चिमी बंगाल में फैला हुआ है। उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिमी बंगाल में फैला हुआ है। इसका डेल्टाई भाग पश्चिमी बंगाल तथा बांग्लादेश में फैला हुआ है, यानी कि जो निम्न गंगा का मैदान है या कहें डेल्टाई जो भाग है कहाँ पर फैला हुआ है, पश्चिमी बंगाल तथा बांग्लादेश में फैला हुआ है। ये पश्चिमी बंगाल तथा बांग्लादेश वाला क्षेत्र है, समझा गया ना, पश्चिमी बंगाल तथा बांग्लादेश वाला क्षेत्र, ठीक है। गंगा नदी का डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, जो कि गंगा तथा ब्रह्मपुत्र नदी के संगम से मिलकर बनता है। यह तीन भागों में बांट दिया गया है, कौन कौन से मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, ठीक है, कौन कौन से भाग थे इसको हम लोग देख लेते हैं। इसका जो सबसे पहला भाग है वह उत्तरी, वो सॉरी, ऊपरी गंगा का मैदान, ऊपरी गंगा का मैदान यानी कि जिस क्षेत्र से गंगा नदी निकलती है, ठीक है, ऊपरी गंगा का मैदान इसको कहते हैं। इसका दो तिहाई भाग उत्तर प्रदेश में फैला हुआ है। यह मैदान गंगा की सहायक नदियां जैसे कि यमुना नदी, रामगंगा नदी, गोमती नदी व घाघरा नदी से मिलकर बनी है। इसको भी तीन भागों में बांटा जाता है, जिसकी हमें जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी हम हल्का सा जान लेते हैं। गंगा यमुना दोआब यानी गंगा तथा यमुना नदी के बीच का भाग, रोहिलखंड का मैदान और अवध का मैदान, सॉरी, ठीक है। फिर से मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पर वैसे मैं आप लोगों को दिखा दूं, इसको तीन भागों में बांटा जाता है। रोहिलखंड का मैदान जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, और आपका यहाँ पर है रोहिलखंड, ये इस तरह से आप देख सकते हैं, ये रोहिलखंड का मैदान, ये अवध का मैदान, ठीक है, और ये है आपका गंगा यमुना दोआब, ठीक है, रोहिलखंड का मैदान, अवध का मैदान और गंगा यमुना दोआब, तीन भागों में बांट दिया जाता है। चलिए आगे बात करते हैं। उसके बाद नंबर दो पे आता है मध्य गंगा का मैदान, यानी गंगा ऊपरी क्षेत्र से निकल कर आती है और अवध का मैदान जो है इसके आगे का जो क्षेत्र है वह कहलाता है उच्च मध्य गंगा का मैदान, ठीक है। उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग में, यानी कि ये उत्तर प्रदेश का पश्चिमी भाग और ये है पूर्वी भाग, तो उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग तथा बिहार वाले क्षेत्र में यह मैदान स्थित है। कौन सा? मध्य गंगा का मैदान। यह मैदान घाघरा नदी, यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, यहाँ पर ये नदी है घाघरा नदी, इसके बाद है यहाँ पर गंडक नदी, इसके बाद है यहाँ पर कोसी नदी और इसके बाद है यहाँ पर सोन नदी। तो गंगा नदी, सोन नदी, घाघरा नदी तथा गंडक नदी के द्वारा लाए गए निक्षेपों से बना है। मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ, ये है आपकी, मैं इसको अंडरलाइन कर देता हूँ, घाघरा नदी, गंडक नदी, कोसी नदी यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है आपकी कोसी नदी और यहाँ पर है ये सोन नदी। तो इसके द्वारा लाए गए जलोढ़ निक्षेप के द्वारा इस नदी का क्या, वो इस मैदान का निर्माण हुआ है। किसका? मध्य गंगा के मैदान का, ठीक है। इसको भी तीन भागों में बांटा गया है। किसको? मध्य गंगा के मैदान को, तो वही नदी के आधार पर रख दो, गंगा तथा घाघरा नदी के, गंगा तथा घाघरा नदी का दो आप, ठीक है, गंगा तथा गंडक नदी का दो आप, ठीक है, गंडक तथा कोसी नदी का दो आप। चलिए आगे बात करते हैं। इसके बाद है तीसरा, और जिसको हम कहते हैं निम्न गंगा का मैदान। इसमें डेल्टाई क्षेत्र को शामिल किया गया है, यानी कि गंगा यमुना, गंगा ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टा है इसको डेल्टाई क्षेत्र को शामिल किया गया है इसमें। वैसे मैं आपको डेल्टाई क्षेत्र दिखा देता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है डेल्टाई क्षेत्र, तो इसमें डेल्टाई क्षेत्र शामिल किया गया है। चलिए आगे बात करते हैं। ब्रह्मपुत्र नदी का मैदान, गंगा नदी का मैदान देख लिया, गंगा नदी तंत्र का मैदान देख लिया। अब हम बात करते हैं ब्रह्मपुत्र का मैदान, ठीक है। तो ब्रह्मपुत्र मैदान वैसे तो ये जो आपकी जो असम वाला क्षेत्र है, यहाँ से लेकर ये जो येलो कलर में मैंने दिखाया है, ये असम वाला क्षेत्र है। असम ये इस तरह से जो ब्रह्मपुत्र नदी बहती हुई आ रही है, ये असम घाटी कहते हैं इसको, ठीक है। यहाँ पर इस तरह से आप देख सकते हैं, ये इस तरह से, ये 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 इस तरह से ये, तो असम घाटी वाला जो क्षेत्र है इसको हम कहते हैं ब्रह्मपुत्र का मैदान, ठीक है। तो असम घाटी वाले क्षेत्र को इसमें शामिल किया जाता है। इसका निर्माण ब्रह्मपुत्र तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा लाए गए जलोढ़ निक्षेप से हुआ है। किसका निर्माण? ब्रह्मपुत्र का मैदान का निर्माण ब्रह्मपुत्र नदी नदी तथा उसकी सहायक नदियों के द्वारा लाए गए जलोढ़ निक्षेप के द्वारा इसका निर्माण हुआ है। इसमें कई नदी द्वीप भी पाए जाते हैं, जिसमें माजुली द्वीप दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, जिसका नौ सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। यहाँ पर आपको मैं दिखा सकता हूँ, ये आपका ब्रह्मपुत्र नदी घाटी, जिसको यहाँ पर इस वाले क्षेत्र को हम कहते हैं असम घाटी का क्षेत्र, ठीक है। यहाँ पर सीधे चलते चले जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते होंगे, यहाँ पर है माजुली द्वीप। तो माजुली द्वीप ब्रह्मपुत्र नदी घाटी या कहें असम के ब्रह्मपुत्र के मैदान में ही मौजूद है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ठीक है। तो ये हो गया ब्रह्मपुत्र का मैदान, समझ में आ गया, ब्रह्मपुत्र का मैदान। चलिए साथियों, ये हो गया उत्तर भारत का मैदान, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए साथियों, प्रायद्वीपीय पठार के बारे में बात कर लेते हैं। प्रायद्वीपीय पठार, पेनिसुलर प्लेट्यू के बारे में, इसको किस तरह से पढ़ेंगे और किन किन भागों में इन्हें बांटा गया है। तो पहले किताबी हल्का सा ज्ञान ले लेते हैं। प्रायद्वीपीय पठार जो कि आपका किसका भाग है, एक सेकेंड, हाँ, प्रायद्वीपीय पठार गोंडवाना लैंड का भाग है। इसकी आकृति किस तरह की है आपकी त्रिभुजाकार आकृति, यानी कि ट्रायंगुलर, ठीक है। यह राजस्थान से कन्याकुमारी तक, यानी कि राजस्थान वाला जो क्षेत्र है यहाँ से नीचे दक्षिण तक चले जाएंगे, कन्याकुमारी तक जाएंगे, तो राजस्थान से लेकर कन्याकुमारी तक सत्रह सौ किलोमीटर लंबा है।
ठीक है। और इसके बाद चौड़ाई की बात की जाए तो गुजरात से लेकर आपका पश्चिम बंगाल तक इसकी जो चौड़ाई है वह 1400 किलोमीटर है। तो इसका यदि पूरा निकालें तो आपका लंबाई और चौड़ाई के आधार पर अगर हम इसका क्षेत्रफल निकालते हैं तो 16 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल आपका प्रायद्वीपीय पठार फैला हुआ है। प्रायद्वीपीय पठार को दो भागों में बांटा जा सकता है। वैसे नर्मदा घाटी का जो भ्रंश है, यानी कि नर्मदा घाटी जिस क्षेत्र से बहती है उस वो एक भ्रंश घाटी में बहती है, तो नर्मदा घाटी का जो भ्रंश है वह प्रायद्वीपीय पठार को दो भागों में बांटता है, ऊपर वाला भाग अलग और नीचे वाला भाग अलग। तो आइए देखते हैं हम इसको किस तरह से पढ़ेंगे प्रायद्वीपीय पठार को। तो इसको हम लोग पहले तो उच्च भूमियाँ, उच्च भूमियाँ जैसे कि पर्वत तथा पहाड़ियाँ हम इसको रख सकते हैं, पर्वत तथा पहाड़ियों के रूप में हम इसको रख सकते हैं। तो उच्च भूमियों में हम क्या क्या देखेंगे? अरावली पर्वत श्रेणी, सतपुड़ा श्रेणी, महानदी बेसिन, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, ठीक है, उड़ीसा उच्च भूमि और विंध्याचल पर्वत। पठार की यदि बात की जाए तो मालवा का पठार, बुंदेलखंड उच्च भूमियाँ, विंध्याचल बघेलखंड का पठार, छोटा नागपुर का नागपुर का पठार, मेघालय का पठार, महाराष्ट्र का पठार, दंडकारण्य का पठार, तेलंगाना आंध्र पठार, कर्नाटक का पठार, तमिलनाडु का पठार, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको पढ़ेंगे। तो आइए सबसे पहले हम देख लेते हैं उच्च भूमियाँ, ठीक है। तो उड़ीसा उच्च भूमि, महानदी बेसिन, विंध्याचल पर्वत, अरावली श्रेणी, सतपुड़ा श्रेणी, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, कहाँ कहाँ है इसको हम एक नज़र डाल देते हैं। उड़ीसा वाला क्षेत्र जो उड़ीसा उच्च भूमि है, ठीक है, उड़ीसा उच्च भूमि, ये महानदी यहाँ से निकलती है, इसको हम कहते हैं यहाँ पे, यहाँ वाले क्षेत्र में महानदी निकलती है, तो महानदी का बेसन पढ़ेंगे इसमें। विंध्याचल ये पर्वत श्रेणी है, इसको हम पढ़ेंगे, ठीक है। अरावली श्रेणी जो है इसको हम पढ़ेंगे। सतपुड़ा श्रेणी जो है आपकी ये नीचे है, इसको जानेंगे। पश्चिमी घाट आपका ये पश्चिमी घाट हो गया और ये पूर्वी घाट, इस तरह से हम इसमें जानेंगे। चलिए इसके बाद देख लेते हैं। आइए सबसे पहले बात करते हैं अरावली पर्वत श्रेणी के बारे में। यहाँ ये अरावली और इसमें भी अरावली क्षेत्र ये फैला हुआ है। अरावली ये इस तरह से यहाँ से आप इस तरह से देख सकते हैं, यानी कि ये इस तरह से ये आकृति बनेगी अरावली श्रेणी के, ठीक है। तो ये है अरावली पर्वत। तो अरावली पहाड़ी मालवा पठार के उत्तरी पश्चिमी भाग में, यानी कि जो मालवा पठार है इसका उत्तरी भाग ये है, और ऐसे आप देख सकते हैं दिशाओं का ज्ञान तो होगा, ये उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, तो इसमें ये है आपका बीच का भाग, ये उत्तर और पश्चिम, तो ये जो बीच का भाग है क्या कहलाएगा, उत्तर पश्चिम, समझ में आ गया। तो आपका मालवा का पठार कहाँ पर स्थित है, ये तो मालवा का उत्तर और ये है पश्चिम। तो मालवा के उत्तर पश्चिमी भाग में आपका अरावली पर्वत श्रेणी स्थित है। इसकी मुख्य पहाड़ियाँ कौन कौन सी हैं? इसकी मुख्य पहाड़ियाँ जो हैं आपकी राजस्थान में स्थित हैं, यानी कि जो प्रमुख रूप से जो अरावली पर्वत है वह कहाँ पर स्थित है, आपका राजस्थान वाले क्षेत्र में है। ये कठोर क्वार्टजाइट क्वार्टजाइट नीस तथा सिल्ट चट्टानों से बनी हुई पर्वत श्रेणी है। ये बहुत पुराना बलित पर्वत है, यानी कि जब ये कभी अपने ज़माने में जब हिमालय जितना उम्र का होगा तब ये बहुत जवान अपने ज़माने पर ये बहुत ऊंचा हुआ करता होगा, लेकिन किन्हीं कारणों से इसका अपरदन हो गया है। तो अपरदन के बाद यानी कि किसी पहाड़ का जब अपरदन हो जाता है, वो घिस जाता है ऐसे रगड़ा रगड़ी करके, चाहे वो बरसात से, चाहे पानी से, चाहे हवा से, चाहे किसी भी तरह से, तो जब रगड़ा रगड़ी करके जब उसका अपरदन हो जाता है तो अपरदन करने के बाद जो पर्वत का बचा हुआ भाग रह जाता है उसको हम कहते हैं अवशिष्ट पर्वत, यानी कि अवशिष्ट होता है बचा हुआ भाग। तो अप, अपरदन के लंबे समय के अपरदन के बाद वह एक अवशिष्ट पर्वत के रूप में रह गया है। कौन सा? अरावली पर्वत श्रेणी, ठीक है। अरावली श्रेणी पालनपुर, यानी कि यहाँ पर है आपका गुजरात में, यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं गुजरात वाला क्षेत्र। तो गुजरात के पालनपुर से, यानी कि गुजरात के पालनपुर से राजस्थान से होते हुए लगभग 800 किलोमीटर लंबाई में फैली हुई है। यानी कि अरावली पर्वत श्रेणी कहाँ से है? यहाँ पर इस तरह एक जगह है जिसको हम कहते हैं गुजरात में पालनपुर। गुजरात में ठीक है ऊपर बढ़ेंगे यानी कि राजस्थान की तरफ और बहते चलते चले जाएंगे, चलते चले जाएंगे, यहाँ पर आप चलते चले जाएंगे और ये सीधा पहुँचेंगे दिल्ली की तरफ, यानी कि गुजरात के पालनपुर से लेकर आपका दिल्ली तक अरावली पर्वत श्रेणी 800 किलोमीटर की लंबाई में फैली हुई है। इसका सबसे ऊंची चोटी यानी कि अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी जो है वह 1722 मीटर ऊंची है, जो कि अराव आबू पहाड़ियों पर स्थित है। यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है अरावली पर्वत श्रेणी और अरावली पर यहाँ पर स्थित है आबू पर्वत, वो आबू पहाड़ियाँ, आबू पहाड़ियों पर एक चोटी है जिसको कहते हैं गुरु शिखर, जो कि 1722 मीटर ऊंची है, जो कि आपकी अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। इस इन, इन्हें किसे आपकी अरावली पर्वत श्रेणी को उदयपुर के, यानी कि यहाँ पर पड़ता है आपका उदयपुर, ये आप देख सकते हैं ना उदयपुर, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, ये उत्तर और ये पश्चिम। तो उदयपुर के उत्तर पश्चिम में, यानी कि उदयपुर के उत्तर पश्चिम में जरगा पहाड़ियों के नाम से इसे जाना जाता है, किसे? अरावली पर्वत को। इसके बाद टोडगढ़ के पास मारवाड़ की पहाड़ियाँ कहा जाता है, इसके टोडगढ़ के पास इसे मारवाड़ की पहाड़ियाँ। इसके बाद अलवर के पास इसे हर्षनाथ पहाड़ियाँ कहा जाता है और उत्तर में से यानी कि यहाँ पर दिल्ली वाले क्षेत्र में इसे रिज कहा जाता है। फिर से मैं एक बार बोल देता हूँ, उदयपुर के उत्तर पश्चिमी जो पहाड़ियाँ हैं यानी कि अरावली का जो भाग है उन्हें जरगा पहाड़ियाँ कहते हैं। टोडगढ़ के पास मारवाड़ की पहाड़ियाँ कहते हैं। अलवर के पास इसे हर्षनाथ की पहाड़ियाँ तथा उत्तर में जब ऊपर बढ़ जाता है दिल्ली वाले क्षेत्र में इनको रिज कहा जाता है। चलिए आगे बात करते हैं। नंबर दो पर है विंध्याचल पर्वत श्रेणी, ठीक है। ये है आपका विंध्याचल, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से, यह है आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक इस तरह से ये विंध्याचल पर्वत, ठीक है। तो यह पर्वत कौन सी पर, कौन सा पर्वत? विंध्याचल पर्वतमाला नर्मदा नदी के उत्तर में, यानी कि यहाँ पर एक नदी बहती है इस तरह से। मैं आपको जूम कर दूं तो ज़्यादा सही रहेगा। ये जो रेड कलर की जो लाइन जा रही है ये है आपकी नर्मदा नदी, समझा गया। तो नर्मदा नदी के ठीक उत्तर में एक पहाड़ी है जिसको हम कहते हैं विंध्याचल पर्वत श्रेणी। तो नर्मदा नदी के उत्तर में नदी के समानांतर, समानांतर मतलब किसी के लगातार साथ साथ चलना है बराबर में, तो जैसे ये लाइन है इसके ठीक ठीक इसके बराबर में एक सीधी लाइन खींची जाए तो उसको कहेंगे समानांतर, यानी कि इसके ठीक है बराबर चल रही है इसके, ठीक है। तो मैंने बताया पर्वत, यह पर्वतमाला यानी विंध्याचल पर्वतमाला नर्मदा नदी के उत्तर में उत्तर में नदी के समानांतर पश्चिम से, यानी कि ये पश्चिम है, पश्चिम से पूर्व की ओर फैली हुई है। आगे चलकर यानी पश्चिम से जब पूर्व की ओर बढ़ेंगे तो उत्तर पूर्व दिशा में यह मुड़ जाती है, उत्तर पूर्व दिशा में यह मुड़ जाती है। यहाँ पर इसे भांडेर पहाड़ियाँ या भारनेड, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी कि विंध्याचल पर्वत जब इधर जाती हैं तो उत्तर में, उत्तर पूर्व की ओर जब मुड़ती है तो इसे भारनेड पर्वत श्रेणी या फिर भांडेर पर्वत श्रेणी के नाम से जाना जाता है। इसके ठीक ऊपर जाएंगे तो इन्हीं पर्वत श्रेणियों को हम कैमूर पहाड़ियाँ कहते हैं, ठीक है। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, ये आपकी विंध्याचल पर्वत श्रेणी का उत्तर पूर्व में जो विस्तार है उसको भारनेर पहाड़ियाँ तथा कैमूर पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। इसकी लंबाई यानी कि विंध्याचल पर्वत श्रेणी की जो लंबाई है वह कुल 1200 किलोमीटर है। यह पर्वतमाला एक जल विभाजक का कार्य करती है, यानी कि इसके यानी कि विंध्याचल पर्वत के उत्तर वाली नदियाँ इस ओर जाती हैं और इसके दक्षिण वाली नदियां इस ओर जाती हैं, यानी कि इन दोनों का मिलन नहीं होता है, ठीक है। तो यह पर्वतमाला एक जल विभाजक का कार्य करती है जो कि गंगा नदी के क्रम को दक्षिण भारत की नदियों के क्रम से अलग करती है, यानी दक्षिण भारत की जो नदियां हैं वो ऊपर वाली नदियों में हस्तक्षेप नहीं करती हैं और वहाँ की जो नदियाँ हैं इधर हस्तक्षेप नहीं करती हैं। विंध्य श्रेणी के दक्षिण में, यानी कि ये है विंध्य पर्वत श्रेणी और इसके दक्षिण में एक जगह नदी है जिसको कहते हैं नर्मदा नदी। तो विंध्य श्रेणी के दक्षिण में नर्मदा की संकीर्ण घाटी है या नर्मदा भ्रंश है जिसका निर्माण अधोभ्रंशन द्वारा हुआ है, ठीक है। मैंने फिर से बता रहा हूँ, ये है आपकी विंध्य पर्वत श्रेणी। विंध्य पर्वत के ठीक दक्षिण में एक नदी बहती है, इसको हम कहते हैं नर्मदा नदी। नर्मदा नदी जिस घाटी में बहती है उसको नर्मदा भ्रंश घाटी कहते हैं। चलिए आगे बात करते हैं, सतपुड़ा श्रेणी के बारे में बात कर लेते हैं। यह नर्मदा तथा तापी नदियों की घाटियों के मध्य में स्थित है, यानी कि ये नर्मदा नदी बहती है और ये आपकी तापी नदी बहती है। इसके बीच में जो पर्वत श्रेणी है इसको हम सतपुड़ा पर्वत श्रेणी कहते हैं। यानी कि सतपुड़ा पर्वत श्रेणी किस किस के बीच में है, यानी कि उत्तर में आपकी सतपुड़ा के उत्तर में आपका नर्मदा नदी और दक्षिण में आपकी तापी नदी बहती है, ठीक है। मैं फिर से आपको दिखा दे रहा हूँ, ये है आपकी नर्मदा नदी यहाँ पर बहती जा रही है और इसके ठीक दक्षिण में सतपुड़ा के दक्षिण में ये है आपकी तापी नदी, ठीक है। समझ में आ गया, ये है आपकी सतपुड़ा पर्वत श्रेणी। चलिए इस श्रेणी में इस श्रेणी में राजपीपला पहाड़ियाँ, महादेव पहाड़ियाँ तथा मैकाल पहाड़ियों को शामिल किया जाता है। यानी कि ये है आपका पूर्व वाला क्षेत्र और ये है पश्चिम। तो पश्चिम से पूर्व की ओर जब हम बढ़ते हैं तो इनको अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। यानी कि इस वाले क्षेत्र में इन सतपुड़ा की पहाड़ियों को राजपीपला के नाम से जाना जाता है। फिर और बढ़ेंगे तो यहाँ पर महादेव पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है और आगे बढ़ेंगे तो इनको मैकाल पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है।
चलिए आगे सतपुड़ा श्रेणी के बारे में ही बात कर रहे हैं, तो आइए देखते हैं। तो यह न, यह पर्वत श्रेणी यानी सतपुड़ा पर्वत श्रेणी जो है ये इसके उत्तर में है आपका नर्मदा नदी और दक्षिण में इसकी तापी नदी, ठीक है। तो नर्मदा तथा तापी नदियों के बीच में, बीच में पश्चिम में यानी कि पश्चिम वाला क्षेत्र है, ये पूर्व वाला क्षेत्र, तो पश्चिम में इसको राजपीपला की पहाड़ियों से शुरुआत मानी जाती है, यानी पश्चिम में राजपीपला के नाम से ये शुरू होती है और फिर पूर्व की ओर जब बढ़ती है तो पूर्व में इसे महादेव पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है, महादेव पहाड़ियों के नाम से। इसके बाद उत्तर पूर्व में फिर ये बढ़ जाती है, ये उत्तर पूर्व में इसे मैकाल पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। इसकी लंबाई की बात यदि की जाए तो लंबाई इसकी 900 किलोमीटर है। सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी की यदि बात की जाए तो पंचमढ़ी पहाड़ियों के पास, पंचमढ़ी के पास यहाँ पर आप देख सकते हैं महादेव पर, ठीक है, महादेव पहाड़ियों पंचमढ़ी के पास धूपगढ़ है, यानी कि इसकी धूपगढ़ चोटी है, सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई की बात की जाए तो 1350 मीटर इस, मीटर इसकी ऊंचाई है। यह महादेव पर्वत पर स्थित है। इसकी दूसरी सबसे ऊंची चोटी की यदि बात की जाए तो अमरकंटक जो कि मैकाल पर्वत श्रेणी पर है, यहीं पर नर्मदा नदी का उद्गम स्थान है। नर्मदा नदी इस तरह से पश्चिम की ओर बहने के लिए निकल जाती है, किसमें, आपकी भ्रंश घाटी में, और इधर ही से एक नदी निकलती है सोन नदी, ठीक है। सतपुड़ा पर्वत क्षेत्र में नदियों ने कई जलप्रपात बनाए हैं, जिसमें जबलपुर के पास नर्मदा नदी पर धुआंधार जलप्रपात सबसे प्रसिद्ध है, यानी कि नर्मदा नदी पर जबलपुर के पास नर्मदा नदी पर ही धुआंधार जलप्रपात का निर्माण हुआ है। चलिए तो आइए गड़जात पहाड़ियों के बारे में बात कर लेते हैं। तो गड़जात पहाड़ियों को साधारण भाषा में हम उड़ीसा उच्च भूमि के नाम से भी जानते हैं। गड़जात पहाड़ियाँ अगर ना समझ में आए तो उड़ीसा उच्च भूमि इसको हम कह देते हैं। तो गड़जात पहाड़ियाँ जिन्हें उड़ीसा उच्च भूमि भी कहा जाता है, लगभग 382 किलोमीटर की लंबाई में उत्कल तट के सहारे उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की दिशा में फैली हुई है, यानी कि उत्तर पूर्व से लेकर दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर फैली हुई हैं, ठीक है। इन पहाड़ियों को कोयले के भंडार पाए, इन पहाड़ियों में कोयले के भंडार पाए जाते हैं, जिनमें कुछ प्रमुख कोयला खनन खनन क्षेत्र हैं या कोयला क्षेत्र हैं, जिनमें है आपका तलचर कोयला क्षेत्र, बराकर कोयला क्षेत्र, प्रमुख रूप से यहाँ से कोयला निकाला जाता है। इसकी सबसे ऊंची चोटी की बात की जाए तो महेंद्रगिरी इसकी सबसे ऊंची चोटी है, किसकी, आपकी उड़ीसा उच्च भूमि की, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं महेंद्रगिरी, ठीक है। चलिए पश्चिमी घाट पर्वत के बारे में बात कर लेते हैं। पश्चिमी घाट यानी कि दो है, ये पहले पूर्वी घाट उसके बाद पश्चिमी घाट। तो पश्चिमी घाट के बारे में पहले बात करेंगे, तो आइए समझते हैं पश्चिमी घाट को। तो तापी नदी कहाँ पर है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये है आपकी तापी नदी, ये है नर्मदा और ये है आपकी तापी नदी, ठीक है। तो तापी नदी यहाँ पर गिरती है आपकी खंबात की खाड़ी में। तो तापी नदी के मुहाने से लेकर, यानी तापी नदी के मुहाने से लेकर सीधे नीचे चलते चले जाते हैं दक्षिण की ओर, चलते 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 यहाँ पर पड़ता है केप कैमोरिन या कैमोरिन अंतर्द्वीप, इसको हम कन्याकुमारी भी कहते हैं। तो तापी नदी के कै तापी नदी से लेकर पश्चिमी तट के समानांतर, यानी कि पश्चिमी तट ही है, पश्चिमी तट के समानांतर करीब करीब 1600 किलोमीटर लंबे क्षेत्र में फैला हुआ है पश्चिमी घाट। कहाँ से लेकर? तापी नदी के मुहाने से लेकर कन्याकुमारी तक, ठीक है। इसके बाद ये एक अवरोधी पर्वत या ब्लॉक पर्वत या ब्लॉक माउंटेन है। ये क्या होता है हम आगे इसको अभी जानेंगे। तो इसका निर्माण यानी कि जो पश्चिमी घाट है इसका निर्माण कैसे हुआ है, यानी कि ये वास्तविक पर्वत न होकर क्या है, एक झूठा पर्वत है, यानी कि इसने पर्वत का रूप ले लिया, ये पर्वत नहीं है कोई, समझ में आ गया। तो इसका निर्माण भारत का जो मुख्य भूखंड था उसका एक भाग अरब सागर में गिरने से ये पर्वतनुमा आकृति बन जाती है, यानी कि जो मुख्य स्थलखंड था उसका अरब सागर में भाग गिरने के कारण ये क्या बन जाता है, एक पर्वतनुमा आकृति ले लेता है, यानी कि इसका निर्माण भारत के स्थलखंड के अरब सागर में गिरने से हुआ है। इसका पूर्वी ढाल मंद और सीढ़ीनुमा है, इसका पश्चिमी ढाल तीव्र तथा खड़ा है। तो इसको हम हल्के समझते हैं। मैंने क्या बताया कि ये एक अवरोधी पर्वत है, यानी कि वास्तविक पर्वत नहीं है, झूठा पर्वत है। कि मैंने क्या बताया कि ये मान लीजिए कोई, मान लीजिए ये एक मुख्य भूखंड था, तो इसका आधा भाग जो है इसमें गिर जाता है, किसमें गिर जाता है, अरब सागर में गिर जाता है। जब अरब सागर में गिर जाता है तो ये क्या हो जाता है, अब जब आप मान लीजिए यहाँ पर खड़े हुए हैं तो जब एक भाग गिर जाएगा तो हमें कुछ दिखेगा ही नहीं। तो ये वाला जो हिस्सा है हरे हरे कलर में जो हमें दिख रहा है ये क्या है, यानी कि तट कहाँ से आ गया। तो तट जो है नदियों के द्वारा मलबा लाया गया, उससे ये तट का निर्माण हुआ, यानी कि तटीय मैदान का निर्माण हुआ। तो पश्चिमी घाट पर्वत का निर्माण मुख्य भूखंड काय में गिरने से हुआ है, अरब सागर में गिरने से हुआ है, ठीक है। तो ये कोई वास्तविक पर्वत नहीं बल्कि क्या है, पर्वत की आकृति ले लेता है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, पूर्वी ढाल यानी कि जो पश्चिमी घाट है ये है आपका पूर्व और ये है पश्चिम। तो पश्चिमी घाट का जो पूर्वी ढाल है वह मंद है, मतलब हल्का ढाल है इस तरह से, और जो मंद ढाल है और सीढ़ी नुमा भी है, तो यानी कि इस तरह से हल्का से टेढ़े मेढ़े इस तरह से आप आसानी से इस पे चढ़ाई कर सकते हैं। तो मंद और सीढ़ी नुमा है। जबकि पश्चिमी ढाल यानी कि ये जो पश्चिमी घाट का पश्चिमी ढाल जो है वह तीव्र और खड़ा है, यानी कि तीव्र और खड़ा कैसे होता है, इस तरह से, यानी कि आप आसानी से इस पर नहीं चढ़ सकते। यानी कि जब पश्चिमी घाट से जब कोई नदियाँ निकलती हैं पश्चिम की ओर बहने वाली, तो वो इतनी तेज़ी से निकलती हैं कि वो एक टुकड़ा भी मलबा नहीं इकट्ठा होने देती। ये इसी यही कारण है कि जो पश्चिमी घाट से पश्चिम की ओर नदियाँ बहती हैं वो ज्वारनद मुख मनाती हैं, यानी कि वो डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं, ठीक है, समझा गया। पश्चिमी घाट प्रायद्वीप के वास्तविक जल विभाजक का कार्य करती है, यानी कि मैंने भी बताया कि पश्चिमी घाट है उसका पूर्वी ढाल कैसा है, पूर्वी ढाल मंद मंद और सीढ़ीनुमा है। तो पूर्वी ढाल से जो नदियाँ निकलती हैं वो पूर्व की ओर बहती हैं, और जो पश्चिमी ढाल से जो नदियाँ निकलती हैं तो वो पश्चिम की ओर बहती हैं। यानी कि ये नहीं कि यहाँ पर पूर्वी ढाल से, पश्चिमी घाट के पूर्वी ढाल से नदियाँ निकली और वो चढ़ाई करके ऊपर, कभी भी नल जल जो है ऊपर की तरफ नहीं जाता बल्कि नीचे ढाल की ओर बहता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। तो ये है आपका पश्चिमी घाट पर्वत, इसको हम सह्याद्री पर्वत भी कहते हैं। तो उत्तरी सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी यानी कि ये उत्तर वाला जो क्षेत्र है इसकी सबसे ऊंची चोटी जो है वह है कालसुबई। तो कालसुबई हम देख सकते हैं यहाँ पर, ये है आपकी पश्चिमी घाट की उत्तरी भाग की सबसे ऊंची चोटी कालसुबाई, कितनी इसकी ऊंचाई है? 1686 मीटर, ठीक है। इसके बाद दूसरी सबसे ऊंची चोटी यानी कि उत्तरी सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी है महाबलेश्वर, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 1438 मीटर। यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं, यह है आपकी 1438 महाबलेश्वर चोटी, ठीक है। महाबलेश्वर का उच्चतम बिंदु है विल्सन पॉइंट, यानी कि विल्सन पॉइंट यहाँ आप यहाँ पर देख सकते हैं विल्सन पॉइंट। इसके बाद आर्थर सीट पॉइंट और नीडल होल, जिसको हम एलिफेंट पॉइंट भी कह देते हैं, यानी कि नीडल होल ये है आपका नीडल होल पॉइंट जिसको हम एलिफेंट पॉइंट भी कहते हैं, और आर्थर सीट पॉइंट भी आपका पश्चिमी घाट पर्वत पर ही है, यानी कि महाबलेश्वर में ही है, ठीक है। यहाँ से पांच नदियाँ निकलती हैं, जिसमें आपकी कृष्णा नदी, सावित्री नदी, बेन्ना नदी, गायत्री नदी, कोयना नदी, ठीक है। यानी कि ये पश्चिमी घाट के पूर्वी ढाल से निकलती हैं। कौन कौन सी नदी बताई मैंने आपकी? कृष्णा नदी, जिसको अलग से हम लोग जानेंगे, ठीक है। इसके बाद फिर पश्चिमी घाट पर्वत में दक्षिण की ओर हल्का से चलते हैं, यहाँ पर है बाबा बुदन की पहाड़ियाँ। तो बाबा बुदन की पहाड़ियों में एक चोटी है जिसको हम कहते हैं कुंद्रेमुख। तो कुंद्रेमुख जो चोटी है वह लौह अयस्क के खनन के लिए प्रसिद्ध है यहाँ पर, ठीक है। कहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, बाबा बुदन की पहाड़ियों में यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर है कुंद्रेमुख, इसकी ऊंचाई कितनी है? अठारह सौ बानवे मीटर। यहाँ पर लौह अयस्क खनन क्षेत्र है ये, यानी कि लोहे के खनन के लिए यहाँ पर ये प्रसिद्ध है। कौन सी? बाबा बुदन की पहाड़ियों की कुंद्रेमुख चोटी। यहाँ पर यानी कि बाबा बुदन की, बाबा बुदन पहाड़ियों पर कुंद्रेमुख चोटी है। यहाँ पर एक सरकारी सार्वजनिक सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम ही है, यानी कि सरकारी एक एजेंट कंपनी भी है जिसको हम कहते हैं Kudremukh iron ore company limited, ठीक है, के आई ओ सी एल, ठीक है। कहाँ पर है? बाबा बुदन की पहाड़ियों पर। चलिए आगे बात करते हैं। इसके बाद बाबा बुदन की पहाड़ियों के और नीचे आते हैं यहाँ पर, यानी कि बाबा बुदन के पहाड़ियों के और नीचे आते हैं। पहले मैं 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 आपको एक नज़र बता देता हूँ, तो मैं जब बोलूँगा तो आपको नज़र दौड़ेगी एकदम। यहाँ पर आप देख सकते हैं नीलगिरी, ठीक है, पर्वत, ये यहाँ पर दोदा बेटी, दोदा बेटा चोटी, ठीक, इसके ठीक नीचे जाएंगे यहाँ पर पड़ता है पालघाट, ठीक है। और यहाँ पर ये है आपका पालघाट दर्रा, आप देख भी सकते हैं। यहाँ पर है ये अन्नामलई पहाड़ियाँ, ये है अन्ना अनाईमुदी, ठीक है। यहाँ पर है पलनी की पहाड़ियाँ, ये है इलायची की पहाड़ियाँ, यहाँ पर है आपका कार्डमम पहाड़ियाँ, यानी कि यहाँ से शुरू होती हैं इलायची की पहाड़ियाँ, ये कार्डमम पहाड़ियाँ, ठीक है। ये है सिरुमलाई, ठीक है, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर अगस्त्यमलाई चोटी देख सकते हैं यहाँ पर, और नागरकोइल यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं जो बोलूँगा आपकी निगाह जाएगी पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट, यानी कि ये है आपका पूर्वी घाट और ये है आपका पश्चिमी घाट। तो पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट जिस क्षेत्र में मिलते हैं उसको कहते हैं नीलगिरी पर्वतीय घाट, यानी कि पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट जिस क्षेत्र में मिल जाते हैं उसमें एक पर्वतीय घाट का निर्माण हुआ है जिसको नीलगिरी पर्वत कहते हैं, जिसकी सबसे ऊंची चोटी यानी नीलगिरी पर एक चोटी है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है, इसको हम दोदाबेटा कहते हैं, जो कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई की बात की जाए तो छत्तीस सौ छब्बीस सौ छत्तीस मीटर या सैंतीस अड़तीस कितना भी लिखा हो सकता है, एक दो आगे पीछे हो सकता है। तो मैंने क्या बताया, पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट जिस क्षेत्र में मिलते हैं उसे नीलगिरी पर्वतीय घाट कहते हैं, जिसकी सबसे ऊंची चोटी चोटी दोद्दाबेटा है। यह दक्षिण भारत का दूसरा सबसे ऊंचा शिखर है। यह चोटी यानी कि जो दोदाबेटा है, इसी के ठीक उत्तर में एक पर्यटक स्थल है जिसको ऊटी या उदक मंडलम भी कह देते हैं, जो कि किस पर स्थित है, आपका नीलगिरी पर्वत पर स्थित है। नीलगिरी के दक्षिण में की ओर बढ़ेंगे, यानी कि ठीक नीलगिरी है ये आपका नीलगिरी, नीलगिरी के थोड़ा थोड़ा सा दक्षिण में बढ़ेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको हम कहते हैं अनामलई की पहाड़ियाँ, यानी कि जूम कर देता हूँ, अनामलई की पहाड़ियाँ, यानी कि ये नीलगिरी के दक्षिण में यहाँ पर है अनामलई की पहाड़ियाँ। अनामलई की पहाड़ियों पर एक चोटी है जिसको हम कहते हैं अनाई मुदी, यानी कि अनामल अन्नामलई या अनामलई पहाड़ियों पर आपकी एक चोटी है जिसको हम कहते हैं अनाई मुदी, ठीक है, अनाई मुदी चोटी है। यह दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई की बात की जाए तो छब्बीस सौ पचानवे मीटर इसकी ऊंची है। दक्षिण भारत का सबसे ऊंचा शिखर है यह, ठीक है। यह पालघाट दर्रे के द्वारा नीलगिरी से अलग होता है, यानी कि आपका ये नीलगिरी उत्तर में, उसके ठीक नीचे बढ़ेंगे जो गैप पाया जाता है, यानी कि नीलगिरी और अनामलई पहाड़ियों के बीच में जो गैप पाया जाता है इसको हम कहते हैं पालघाट दर्रा, ठीक है, यानी कि पूर्वी घाट को पश्चिमी घाट को पार करने का ये एक प्रमुख दर्रा है, ठीक है। अन्नामलई की एक शाखा जो है, यानी कि अन्नामलई जो है तीन पहाड़ियों का केंद्र है, यानी कि एक उत्तर वाली क्षेत्र, एक उत्तर पूर्व वाली क्षेत्र, ठीक है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, अनामलई की एक शाखा उत्तर पूर्व में, यानी कि ये वाली जो शाखा उत्तर पूर्व में पलनी की पहाड़ियाँ तथा दक्षिण में कार्डमम पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। मैं फिर से बता दे रहा हूँ कि जो अनामलई की पहाड़ियाँ हैं उसकी एक शाखा कहाँ चली जाती है, उत्तर पूर्व की ओर चली जाती है, जिसे क्या कहते हैं, पलनी की पहाड़ियाँ कहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप मैप अगर रखेंगे तो आप बहुत खुशी होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं पलनी की पहाड़ियाँ कहाँ पर, उत्तर पूर्व में। किसका भाग है ये, अनामलई पहाड़ियों का ही है। इसके दक्षिण में ठीक जो इसी पहाड़ी का विस्तार जाता है, इसको हम दक्षिण में इस क्षेत्र में हम इसको कहते हैं कार्डमम पहाड़ियाँ या इलायची पहाड़ियाँ, ठीक है, समझा गया। तो इन पहाड़ियों में बहुत अधिक मात्रा में इलायची होने के कारण इस क्षेत्र, इन पहाड़ियों का नाम क्या रख दिया गया है, इलायची या कार्डमम पहाड़ियाँ। तो कार्डमम पहाड़ियों के दक्षिण में एक पहाड़ी है जिसको हम कह देते हैं नागरकोइल पहाड़ियाँ। तो कहाँ पर स्थित है, दक्षिण भारत का सबसे दक्षिणतम पहाड़ी है नागरकोइल, ठीक है। यहाँ पर अगस्तमलई एक चोटी भी है, ठीक है। तो कोडाई कनाल पलनी की पहाड़ियों में ही स्थित है। कोडाई कनाल में आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका पलनी की पहाड़ियाँ, यहीं पर एक जगह है, इसको हम कहते हैं कोडाई कनाल, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं।
चलिए बात करते हैं पश्चिमी घाट के कुछ प्रमुख दर्रों के बारे में। यानी कि दर्रे क्या होते हैं, ये गैप होते हैं, बीच में खाली जगह होती है, इनको हम दर्रे कहते थे। यानी कि एक क्षेत्र पहाड़ी को दूसरी तरफ जाने के लिए दर्रों का प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहला जो पश्चिमी घाट के प्रमुख दर्रों में देखते हैं, उत्तर से दक्षिण देखें, यानी उत्तर से दक्षिण की ओर हम इनका देखेंगे। नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर दे रखा है। सबसे पहला जो है आपका थाल घाट दर्रा, ठीक है, थाल घाट दर्रा तो नंबर एक पर है। कहाँ पर स्थित है? यहाँ पर। और इसको मैप में यदि हम देखें तो मैप में यहाँ पर है स्थित, ठीक है, मैप में इस जगह स्थित है, मुंबई के ठीक पास में। तो थाल घाट दर्रे से मुंबई से नागपुर, उसके बाद नागपुर से कोलकाता रेल बस सड़क मार्ग गुजरते हैं। यानी कि मुंबई से यदि आपको पुणे नागपुर जाना है, नागपुर से आपको यदि मुंबई से कोलकाता जाना है तो आपको थाल घाट दर्रे से होकर जाना होगा। इसको मैं जूम करके दिखा देता हूँ, मैंने यहाँ पर एक लाइन खींची है, इस जगह पर स्थित है आपका थाल घाट दर्रा। तो थाल घाट से आपका यहाँ से निकलेंगे नागपुर, नागपुर के पास से निकलेंगे, फिर हम यहाँ पर पहुँचेंगे आपका यहाँ पर नासिक, नासिक से फिर ऐसे ही ये पहुँच गया नागपुर के पास, फिर यहाँ से इस तरह से होते होते ये कोलकाता पहुँचा। तो थालघाट दर्रे से मुंबई से कोलकाता जाने का रेल मार्ग जाता है या सड़क मार्ग गुजरता है। नंबर दो बात करते हैं भोरघाट दर्रे के बारे में। भोरघाट दर्रा, तो भोरघाट दर्रा जो है मुंबई पुणे बेलगांव चेन्नई रेल मार्ग गुजरता है। सड़क मार्ग भी इसी क्षेत्र से जाता है। यानी कि आप मुंबई से दक्षिण की तरफ जाएंगे, यानी कि आपको चेन्नई जाना है तो आपको थाल आपका जो मैंने क्या बताया भोरघाट दर्रे से होकर जाना होगा। यहाँ पर नंबर दो पे देख सकते हैं, यहाँ पर भोरघाट है, तो भोरघाट का जो लोकेशन है यहाँ पर है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, भोरघाट से आपको यहाँ पर मुंबई से यदि पुणे, पुणे के बाद सतारा, सतारा से बेलगांव, बेलगांव होते हुए ये इस तरह से जाएंगे तिरुपति और ये आप पहुंच जाएंगे चेन्नई, ठीक है। तो फिर से मैं बोल दे रहा हूँ, भोरघाट दर्रे से मुंबई पुणे बेलगांव और चेन्नई रेल मार्ग जाता है। यानी कि मुंबई से पुणे, पुणे से बेलगांव, बेलगांव से चेन्नई के लिए रेल मार्ग गुजरता है और सड़क मार्ग भी इसी क्षेत्र से, ठीक है। नंबर तीन की बात यदि की जाए तो पालघाट दर्रा जो है कालीकट से थिरसूर है ये, ठीक है। थिरसूर से कोयम्बटूर, कोयम्बटूर से कोची रेल मार्ग बस सड़क मार्ग गुजरते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। नंबर तीन मैंने बताया आपका ये है आपका पालघाट दर्रा जो कि नीलगिरी और अनामलई के बीच में। मैंने क्या बताया था, कोयम्बटूर से यदि थिरसूर जाना है, थिरसूर से यदि आपको कोची जाना है, कोची से या फिर आपको कोयम्बटूर से यदि आपको कोझिकोड या कहें कालीकट जाना है तो आपको नंबर तीन यानी कि पालघाट दर्रे से होकर जाना होगा। नंबर चार की बात करें तो सेनकोटा दर्रा यह तिरुवनंतपुरम से मदुरै को जोड़ता है, यानी कि आपका यहाँ पर स्थित है सेनकोटा, सेनकोटा दर्रा। तो यदि आपको त्रिवेंद्रपुरम यानी कि केरल की राजधानी से यदि आपको मदुरै जाना है, या फिर आपको केरल की राजधानी से या कि तूतीकोरिन जाना है या तिरुनेलवेली जाना है, तो आपको सबसे नीचे यानी कि सेनकोटा दर्रे से होकर जाना होगा। तो चलिए आगे बात करते हैं।
आप समझते हैं हम पूर्वी घाट के बारे में, पश्चिमी घाट हो गया, अब हम बात करते हैं पूर्वी घाट। तो ये जो मैं इसको शुरुआत में करूंगा कि जिस तरह से यानी कि जो आपकी पश्चिमी घाट पर्वत था वो एक समानांतर श्रेणी के रूप में फैला हुआ था, यानी कि यहाँ से तापी नदी के मुहाने से लेकर कन्याकुमारी तक समानांतर, यानी कि पश्चिमी तट के समानांतर, यानी कि उसके बराबर में चलता जाता था और लास्ट में करीब करीब चौदह से पंद्रह सौ किलोमीटर की दूरी में फैला हुआ है। लेकिन यदि पूर्वी घाट की बात की जाए तो यह समानांतर न होकर टुकड़े के रूप में, यानी यहाँ पर थोड़ा सा पूर्वी घाट पर्वत का भाग है, यहाँ पर है कुछ, यहाँ कुछ, यहाँ कुछ, यहाँ, यानी कि छोटी छोटी पहाड़ियों के रूप में फैला हुआ है। ठीक है, तो पूर्वी घाट दक्कन पठार की पूर्वी सीमा का निर्माण करता है, यानी पूर्वी घाट जो है दक्कन पठार जो है इसकी पूर्वी सीमा का निर्माण करता है, यानी पश्चिमी सीमा वेस्टर्न घाट और ये पूर्वी सीमा आपकी ईस्टर्न घाट, यानी कि पूर्वी घाट। ठीक है, तो पूर्वी घाट दक्कन पठार की पूर्वी सीमा का निर्माण करता है। इसकी औसत ऊंचाई की यदि बात की जाए तो 1100 मीटर औसत ऊंचाई है। यह श्रृंखला लगातार नहीं है, बल्कि इस श्रृंखला को नदियों ने जगह जगह से काट दिया है, जैसे कि आपकी महानदी हो गई, आपकी कृष्णा हो गई, कावेरी हो गई, गोदावरी हो गई, और जो छोटी छोटी नदियां हैं उन्होंने इस जो पूर्वी घाट है उसको जगह जगह से काट दिया। यानी कि मैंने अभी बताया था कि जिस तरह से आपकी पश्चिमी घाट पर्वत एक सीध में यानी कि लगातार है, उस प्रकार से आपका पूर्वी घाट पर्वत लगातार नहीं है, बल्कि छोटी-छोटी पहाड़ियों के रूप में फैला हुआ है। ठीक है, फैल कैसे गया, यानी कि क्या, क्या कारण हो गया था, मैंने बताया नदियों ने इनको काट दिया है जगह जगह से। तो महानदी तथा गोदावरी के बीच की पर्वत श्रृंखला के अलावा कहीं पर भी पर्वतीय लक्षण महसूस नहीं होते। यानी कि मैंने क्या बताया, महानदी तथा गोदावरी, यानी कि यह महानदी, यहाँ पर है महानदी और यह है आपकी गोदावरी। तो ये एक सीध में आपको देख सकते हैं, एक थोड़ी सी लंबी पर्वत श्रृंखला है, इसके अलावा कहीं पर भी इतनी लंबी पर्वत श्रृंखला नहीं है। यानी कि कुछ हद तक यहाँ पर महसूस होता है कि पूर्वी घाट शुरू हो गया, लेकिन आगे बढ़ेंगे तो फिर छोटी सी पहाड़ी, फिर छोटी सी पहाड़ी, फिर छोटी, फिर छोटी, छोटी छोटी, ऐसे छोटी छोटी पहाड़ियों में बिखरा हुआ है आपका पूर्वी घाट पर्वत। चलिए आगे बात करते हैं। तो जो पूर्वी घाट पर्वत है इसको अलग अलग क्षेत्रों में, अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। जैसे कि आपकी नल्लामलई पहाड़ियाँ, बेलीकोंडा, पालकोंडा, जवादी, सेवाराय प्रमुख हैं। जैसे यहाँ पर मैं आपको दिखा सकता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं ये है नल्लामलई पहाड़ियाँ, यहाँ पर है वेलीकोंडा पहाड़ी, यहाँ पर है पालकोंडा पहाड़ी, यहाँ पर है शेषाचलम, यहाँ पर है मेलागिरी पर्वत, यहाँ पर है जवादी, यहाँ पर है सेवारा, यहाँ पर है सिरुमलाई पहाड़ियाँ। तो इस तरह से आपकी जो कुछ पहाड़ियाँ हैं वो एक सीध में न होकर छोटे छोटे टुकड़ों में फैली हुई हैं। ठीक है, तो नीलगिरी के पास दोनों पर्वत यानी कि पूर्वी घाट पर्वत और पश्चिमी घाट पर्वत क्या होते हैं, आकर मिल जाते हैं, ठीक है। यानी नीलगिरी के पास दोनों पर्वत श्रेणियां पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट का मिलन होता है, ठीक है। तो कावेरी तथा पेन्नार नदी के बीच के भाग में मेलगिरी पर्वत श्रेणी है जो कि चंदन वनों के लिए प्रसिद्ध है। फिर से मैं बोल दे रहा हूँ, यहाँ पर एक नदी बहती है, इसको हम कहते हैं कृष्णा। कृष्णा से ठीक नीचे चलते चले जाएंगे तो यहाँ पर है एक कावेरी नदी, ठीक है। तो कावेरी नदी तथा यहाँ पर इसके ठीक ऊपर एक नदी दिख, दिख जाएगी आपको, इसको हम कहते हैं पेन्नार नदी। यहाँ पर है, उम्मीद है यहाँ पर होनी चाहिए, जाएगी कहीं नहीं, हाँ यहाँ पर स्थित है, यह है पेन्नार नदी। तो कावेरी नदी तथा पेन्नार नदी के बीच में एक पहाड़ी पड़ती है, इसको हम कहते हैं मेलगिरी पर्व पहाड़ियाँ, ठीक है, या पर्वत श्रेणी, मेलगिरी पर्वत श्रेणी। यह चंदन के वनों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। किसके वनों के लिए? मेलगिरी पर्वत किसके लिए प्रसिद्ध है? चंदन के वनों के लिए, यानी चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध है। चलिए हम समझते हैं इसकी प्रमुख पहाड़ियों को जो कि अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से जिनको हम जाना जानते हैं। तो पूर्वी घाट पर्वत की कुछ पहाड़ियाँ, उत्तरी सरकार, ठीक है, उत्तरी सरकार जो तट है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पहाड़ी के रूप में भी फैला हुआ है। ये आपका उड़ीसा और आंध्र प्रदेश क्षेत्र में, यानी कि उड़ीसा यहाँ से शुरू होता है और यहाँ इसके ठीक नीचे आ जाता है आपका आंध्र प्रदेश। तो उत्तरी सरकार कहाँ पर है? उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में, ठीक है। नल्लामलई पहाड़ियों की बात की जाए तो मैं आपको लोकेशन दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है नल्लामलई पहाड़ियाँ। उम्मीद है आप लोग मैप रखे जरूर बैठे होंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं नल्लामलई पहाड़ियाँ जो कि आपका आंध्र प्रदेश का भाग है। किस किस क्षेत्र में नल्लामलई पहाड़ियाँ? आंध्र प्रदेश में फैली हुई हैं। इसके बाद बात करते हैं पालकोंडा पहाड़ियों की, तो पालकोंडा भी आंध्र प्रदेश में, पालकोंडा भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर नल्लामलई के ठीक नीचे यहाँ पर देख सकते हैं पालकोंडा, ठीक है, पालकोंडा ये है आपकी बेलीकोंडा। तो पालकोंडा के बारे में बात कर रहे हैं, बेलीकोंडा भी आपकी आंध्र प्रदेश वाले क्षेत्र में ही है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। जवादी पहाड़ियों की यदि बात की जाए तो तमिलनाडु में है, सेवाराय पहाड़ियों की बात की जाए तो तमिलनाडु में, और सिरुमलाई पहाड़ियों की बात की जाए तो आपकी तमिलनाडु राज्य में है। तो फिर से मैं बता दे रहा हूँ, मैंने अभी क्या बताया था, आ, मैंने बताया था कि आपको जवादी पहाड़ियाँ अगर देखनी है तो जवादी पहाड़ियाँ आपकी तमिलनाडु में, सेवाराय पहाड़ियाँ आपकी तमिलनाडु में, पंचमलई पहाड़ियाँ आपकी तमिलनाडु में, सिरुमलई पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं? आपकी तमिलनाडु वाले क्षेत्र में हैं, जो कि पूछ ली जाती हैं। तो ये हो गया आपका प्रायद्वीपीय पठार की मुख्य यानी कि उच्च भूमियों के बारे में। अब हम बात करते हैं पठार के बारे में। इससे पहले हमने बात कर ली थी किसके बारे में, उच्च भूमियों के बारे में या पहाड़ियों के बारे में, जिसमें पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, आपका अरावली पर्वत श्रेणी, आपकी सतपुड़ा और विंध्याचल और इस तरह की जो भी पहाड़ियाँ थी उनके बारे में। अब हम बात करते हैं पठार के बारे में। पठार कौन कौन से देखेंगे हम? विंध्याचल बघेलखंड का पठार, बुंदेलखंड का बुंदेलखंड उच्च भूमियाँ, छोटा नागपुर का पठार, मालवा का पठार, मेघालय का पठार, महाराष्ट्र का पठार, तेलंगाना का पठार, दंडकारण्य का पठार, तमिलनाडु का पठार और कर्नाटक का पठार के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, इसमें आती है बात मालवा के पठार के बारे में। तो यह कौन सा मालवा का जो पठार आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये वाला क्षेत्र, तो मालवा का पठार मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। ये आप देख सकते हैं मालवा क्षेत्र है। तो मालवा का पठार मध्य प्रदेश राज्य में यह ज्वालामुखी चट्टानों का बना हुआ है, यानी कि बेसाल्ट लावा से ज्वाला बेसाल्ट लावा से किसका निर्माण हुआ है? आपकी मालवा के पठार का। इसकी सीमा का यदि निर्धारण की बात की जाए तो इसका सीमा का निर्धारण कौन कौन करती है? सीमा का निर्धारण उत्तर में आपके, यानी मालवा के पठार में उत्तर में क्या है? अरावली पर्वत, ठीक है। इसके दक्षिण में क्या है? विंध्याचल पर्वत, समझ आ रहा ना। मालवा के पठार के दक्षिण में क्या है? विंध्याचल पर्वत, उत्तर में अरावली, ठीक है। पूर्व की ओर यदि हम जाएं तो पूर्व में आपका पड़ता है ये यहाँ पर बुंदेलखंड आप देख सकते हैं। इसके बाद बुंदेलखंड के द्वारा इसमें सीमा निर्धारित होती है, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर में आपका अरावली, पूर्व में बुंदेलखंड और दक्षिण में विंध्याचल पर्वत श्रेणी इसकी सीमा बनाती है। आपकी मालवा के पठार से कुछ प्रमुख नदियाँ भी निकलती हैं जिसको हम कहते हैं चंबल, काली सिंध, बेतवा, केन नदियाँ, ठीक है। तो मैं इसको जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ। मालवा के पठार से कौन कौन सी मैंने नदियाँ बताई। आपकी सिपरा यहाँ पर देख ही सकते हैं, सिपरा जिसको हम छिपरा भी कह देते हैं, तो छिपरा, काली सिंध, चंबल, ठीक है, यहाँ की प्रमुख नदियां हैं जो कि मालवा के पठार से निकलती हैं। ये बात ही आप सब लोग जानते हैं कि जो मालवा का पठार है उसको चंबल जो नदी है उसने काट काट कर क्या कर दिया है, बेहड़ कर दिया है, यानी कि उसमें बड़े बड़े उत्कात भूमि पाई जाती है। किसमें? आपके मालवा के पठार में, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। इस पठार में बहने वाली नदियां उत्तर पूर्व दिशा में बहते हुए यमुना नदी से जाकर मिलती हैं। इन्हीं नदियों के प्रभाव के कारण यह पठार अनेक स्थानों पर ऊबड़ खाबड़ बन गया है और बड़े बड़े बीहड़ खड्ड पाए जाते हैं इस पठार में, ठीक है। इस पठार के उत्तर में चंबल नदी अवनालिका अपरदन करती है, यानी कि भारत में सबसे अधिक अपरदित जो पठार है या अपरदित क्षेत्र है वह आपका मालवा का पठार ही है। और किसके द्वारा किया गया है? यह चंबल नदी के द्वारा किया गया है, ठीक है। समझ में आ गया ना। तो मैं एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, मैंने बताया कि इस पठार में बहने वाली जो नदियाँ हैं वह उत्तर पूर्व की ओर बहती हैं। कैसे उत्तर पूर्व की ओर बहती हैं मैंने अभी बताया था। ये है आपका उत्तर, ये उत्तर, ये दक्षिण, इसके बाद ये है पूर्व और ये पश्चिम। तो ये बीच वाली दिशा कौन सी हो जाएगी? उत्तर पूर्व। तो यहाँ से मालवा के पठार से निकलती हैं और इस तरह से यमुना में जाकर मिल जाती हैं। कौन कौन सी नदियाँ मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताई, जैसे कि आपकी यहाँ पर चंबल है, बेतवा है, कैन है, इस तरह की जो नदियाँ हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं बुंदेलखंड तथा बघेलखंड का पठार के बारे में। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं बुंदेलखंड और ये है बघेलखंड, ठीक है। तो मालवा के पठार के उत्तर वाला भाग कहलाता है बुंदेलखंड और मालवा के पठार का पूर्व वाला जो क्षेत्र है उसको हम कहते हैं बघेलखंड, ठीक है। तो मालवा के पठार के उत्तरी भाग को बुंदेलखंड तथा पूर्वी भाग को बघेलखंड कहा जाता है। यह भूभाग यानी कि जो बुंदेलखंड और बघेलखंड का जो क्षेत्र है, यानी कि ये पठार का जो क्षेत्र है, यह भूभाग गंगा के मैदान और नर्मदा सोनगर्त के बीच में स्थित बलुआ पत्थर यानी कि बिंद बलुआ पत्थर के कगार या ढाल पर पाई जाती है। इसको मैं समझा देता हूँ सेंटेंस क्या है इसका। ये कहना है, मैंने क्या बताया कि जो गंगा नदी का जो क्षेत्र है, गंगा का मैदान वाला क्षेत्र, ये उत्तर वाला क्षेत्र है, ठीक है। और इसके ठीक नीचे है, यहाँ पर है एक चोटी जिसको हम कहते हैं मैकाल पर्वत पर एक चोटी है, इसको हम कहते हैं अमरकंटक। इससे दो नदियाँ निकलती हैं, ये है आपकी नर्मदा नदी और इधर पूर्व की, उत्तर पूर्व की ओर चली जाती है, उसको हम कहते हैं सोन नदी, ठीक है। तो नर्मदा सोन नदी और गंगा के मैदान के बीच में जो क्षेत्र है उसको हम कहते हैं बुंदेलखंड का पठार, जो कि कहाँ पर कहाँ पर पाया जाता है, जो कि बिंद बलुआ पत्थर के कगार या ढाल पर पाई जाती है यह क्षेत्र। कैसे ढाल पर कैसे, यानी कि यहाँ पर विंध्य पर्वत कहाँ से आ गया, मैंने आपको बताया था कि जब विंध्य पर्वत बताया था तब मैंने बताया था कि विंध्याचल पर्वत पश्चिम से पूर्व की ओर फैला हुआ है, तो यहाँ पर जब हम पीछे पूर्व की ओर बढ़ेंगे, उत्तर पूर्व की ओर, तो भारनेर पर्वत आएगा, और फिर और पीछे बढ़ेंगे तो यहाँ पर कैमूर की पहाड़ियाँ, ये आपकी विंध्य पर्वत श्रेणी का ही भाग है, ठीक है। तो विंध्य पर्वत के ढाल पर जो आकृति है इसको हम क्या कह देते हैं, ढाल के पास की जो आकृति है उसको हम बघेलखंड का पठार और बुंदेलखंड का पठार कहते हैं। समझ में आ गया ना। चलिए, तो यहाँ के कटकों पर सुअर कटक या सूकर कटक या हॉग बैक की संरचना मिलती है। ये हॉग बैक या सुअर कटक या सूकर कटक क्या होता है, ये मैंने बताया था कि जब इस तरह की जो आकृति होती है, यानी कि जो सुअर होता है उसकी पीठ इस तरह की होती है, यानी कि वो इस तरह की पीठ होती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सुअर की पीठ की तरह, तो इसको हम कहते हैं हॉग बैक माउंटेन। जो सुअर की पीठ की आकृति होती है उसको हॉगमैन हॉग बैक माउंटेन कहते हैं या सुअर कटक, ठीक है। बुंदेलखंड पठार की जो चट्टानें हैं वह नीस चट्टानों से बनी हुई हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं छोटा नागपुर का पठार के बारे में। तो छोटा नागपुर का पठार एक नज़र डाल देते हैं, ये है आपका छोटा नगर नागपुर वाला क्षेत्र। तो छोटा नागपुर का पठार, छोटा नागपुर का पठार मुख्य रूप से झारखंड प्रदेश में पाया जाता है, यानी कि झारखंड राज्य में पाया जाता है, लेकिन इसका कुछ भाग बिहार में भी है, यानी कि उत्तर वाले क्षेत्र में भी है, उड़ीसा में भी इसका भाग फैला हुआ है, यानी कि उड़ीसा में भी है, कुछ भाग इसका पश्चिमी बंगाल में भी है, यहाँ पश्चिमी बंगाल स्थित है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, छोटा नागपुर का पठार जो है मुख्य रूप से झारखंड में, लेकिन इसका कुछ भाग बिहार, उड़ीसा और पश्चिमी बंगाल में भी स्थित है, ठीक है। इसके उत्तर में यानी कि ये आपका जो छोटा नागपुर का पठार है, इसके उत्तर में आपकी सोन नदी बहती है जो कि गंगा से जाकर मिल जाती है। दामोदर नदी इसी पठार की मुख्य भूमि, मुख्य नदी है। कौन सी? दामोदर नदी छोटा नागपुर पठार में बहने वाली एक प्रमुख नदी है जो कि भ्रंश घाटी में होकर बहती है। भ्रंश घाटी में कितनी नदियाँ बहती हैं भारत देश में? तीन नदियाँ बहती हैं, दामोदर नदी, तापी नदी और नर्मदा नदी, ठीक है। तो दामोदर नदी घाटी, दामोदर नदी घाटी एक भ्रंश के रूप में जिसमें दामोदर नदी बहती है। कहाँ पर बहती है? यहाँ से छोटा नागपुर में बहती हुई इस तरह से प्रवेश करती है। यहाँ पर हुगली नदी आती है, हुगली नदी में यह दामोदर नदी जाकर मिल जाती है। इसने वो सॉरी जो छोटा नागपुर का पठार है इसमें ग्रेफाइट एवं नीस की चट्टानों की प्रधानता पाई जाती है, यानी कि जो आपका छोटा नागपुर का पठार है वह ग्रेफाइट तथा नीस नीस चट्टानों से बना हुआ है। यहाँ पर पाए जाने वाले खनिजों में आपका लोहा, कोयला, अभ्रक, तांबा, यूरेनियम एवं टंगस्टन प्रमुख है। कौन कौन से धातु यहाँ पर पाए जाते हैं आपके छोटा नागपुर के पठार में? लोहा, कोयला, अभ्रक, तांबा, यूरेनियम और टंगस्टन। चलिए आगे बात करते हैं।
ठीक है, तो छोटा नागपुर की जो पठार है, जो राजमहल की जो पहाड़ियाँ हैं, राजमहल की जो पहाड़ियाँ हैं इसकी उत्तरी सीमा बनाती हैं। यानी कि छोटा नागपुर का पठार, ये जो मैंने येलो कलर में डाला है ये छोटा नागपुर का पठार है, लेकिन इसका जो उत्तरी सीमा है कौन बनाता है? आपकी राजमहल की पहाड़ियाँ। यानी उत्तरी सीमा पर कौन स्थित है? आपकी राजमहल की पहाड़ियाँ। यहाँ पर कौन सा? छोटा नागपुर पठार पर गोंडवाना काल का कोयला पा कोयला का भंडार है, इसलिए इस पठार को भारत का रूर कहते हैं कि रूर मतलब कोयले वाला क्षेत्र। ठीक है, समझ में आ गया। रूर कहाँ पर है? जर्मनी में, जहाँ तक अंदाजा है मुझे जर्मनी में एक क्षेत्र है जिसमें हम क्या कहते हैं, रूर कहते हैं, जहाँ पर कोयला बहुत अधिक मात्रा में मिलता है। ठीक है, तो मैंने क्या बताया कि छोटा नागपुर के पठार में, छोटा नागपुर का जो पठार है वह उसमें गोंडवाना क्रम की चट्टानों की प्रधानता है। यही एक कारण है कि छोटा नागपुर के पठार में कोयला का भंडार है, इसलिए इस पठार को भारत का रूर प्रदेश भी कहते हैं। ठीक है, तो भारत का लगभग तीन चौथाई कोयला यहीं से ही निकाला जाता है। यह यह पठार यानी कि छोटा नागपुर का जो पठार है कई छोटे छोटे पठारों में बटा हुआ है। जैसे उत्तर में, उत्तर के भाग को हम इसको कहते हैं हजारीबाग पठार। ठीक है, इसके ठीक है, क्या कहते हैं उत्तर में इसको हजारीबाग पठार, हजारीबाग पठार। दक्षिण में इसको हम कहते हैं रांची का पठार। ठीक है, और कोडरमा का पठार। मैं जूम कर देता हूँ। मैंने क्या बताया, छोटा नागपुर के पठार को अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। उत्तर वाले भाग को हम कहते हैं हजारीबाग का पठार, इससे दक्षिण में आएंगे तो रांची का पठार, और यहाँ पर ही जगह है इसको हम कहते हैं कोडरमा का पठार। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बात करते हैं मेघालय पठार के बारे में। तो मेघालय पठार के बारे में शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मेघालय पठार कहाँ पर, एक सेकंड में इसका कलर चेंज कर देता हूँ आप लोगों के लिए जो थोड़ा साफ दिखेगा। तो जो प्रायद्वीपीय पठार जो है यानी कि पेनिनसुलर प्लेट्यू जिसको हम बोलते हैं, उसका आकृति यदि हम बात करें तो इस तरह की हुआ करती थी, इस तरह की आकृति हुआ करती थी। लेकिन ये जो बीच का गैप था यानी कि बीच में ये जो भाग था इसको नदियों ने क्या कर दिया, तहस नहस कर दिया, यानी कि इसको बहा कर ले जाती हैं, यानी कि ये वाला जो क्षेत्र था इसको बहा कर ले जाती हैं और यहाँ पर गैप हो जाता है। ठीक है, तो ये क्या समझ में आया, यानी कि आपका जो प्रायद्वीप पठार का ही उत्तर पूर्व में क्या है, विस्तार है। इसको किस नाम से जाना जाता है, मेघालय के पठार के नाम से जाना जाता है। तो यह प्रायद्वीपीय पठार का उत्तर पूर्व की ओर विस्तार है। यह भ्रंश के कारण, यानी कि जो बीच में गैप बन जाता है भ्रंश के कारण भारतीय प्रायद्वीप से क्या होता है, अलग होता है। किसके द्वारा द्वारा अलग होता है, मालदा गैप के द्वारा अलग होता है। यानी कि इस गैप को गारो राजमहल गैप भी कहा जाता है। ठीक है, समझ में आ गया मैंने क्या बताया कि प्रायद्वीपीय पठार जो था उस तरह, इस तरह की आकृति थी, जो कि ये वाला जो क्षेत्र था उससे हम कहते थे मेघालय का पठार, लेकिन इसका बीच वाला जो हिस्सा था वह नदियों ने काट दिया। इस जो नदियों ने गैप बनाया है इसको हम कहते हैं मालदा गैप या गारा गारो राजमहल गैप। ठीक है, इस पठार के पश्चिमी भाग में पांच पहाड़ियाँ पाई जाती हैं जिनको एक नज़र देख लेते हैं। सॉरी, इस मेघालय पठार पर पांच पहाड़ियाँ पाई जाती हैं, जिसमें पश्चिमी वाले भाग की पहाड़ियों को हम गारो, खासी, जयंतिया कहते हैं और पूर्व की जो पहाड़ियाँ उसको मिकिर और रेगमा कहते हैं। इसको मैं जूम करके दिखा देता हूँ। मैंने क्या बताया, मेघालय पठार पर पांच पहाड़ियाँ पाई जाती हैं, गारो, खासी, जयंतिया और रेगमा और मिकिर। समझ में आ गया। चलिए, शिलांग जो आपका पठार है इस पर इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है, या कहें यहाँ पर एक चोटी पाई जाती है, इसका नाम है शिलांग चोटी, ठीक है। इसकी ऊंचाई की बात कर ली जाए तो 1961 मीटर इसकी ऊंचाई है। यह शिलांग पठार की सबसे ऊंची चोटी है। इसके बाद बात करते हैं खासी पहाड़ियों के बारे में। तो ये खासी पहाड़ियाँ हैं, खासी पहाड़ी जो है इस तरह से मेज के आकार की बनी हुई है। इस पर ही आपका एक शहर बसा हुआ है जिसका नाम है शिलांग शहर या कहें शिलोंग। शिलोंग जो कि आपकी मेघालय राज्य की राजधानी है, ठीक है। मेघालय राज्य की राजधानी किस पहाड़ी पर स्थित है? आपकी शिलांग पहाड़ी पर स्थित है, ठीक है। समझ में आ गया। चलिए आगे बात करते हैं। मैंने बता दिया इस पठार के तहत पांच पहाड़ियां स्थित हैं। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए दंडकारण्य के पठार के बारे में बात कर लेते हैं। दंडकारण्य का पठार, ठीक। तो आपका ये जो क्षेत्र देख रहे हैं इसे हम कहते हैं दंडकारण्य का पठार। इसमें यह जो दंडकारण्य का पठार है यह उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ में, तेलंगाना में और आंध्र प्रदेश में लगभग नवासी हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ क्षेत्र आपका दंडकारण्य का पठार कहलाता है। आपका इसके तहत यानी दंडकारण्य के पठार के तहत अबूझमाड़ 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 पहाड़ियों में बैलाडिला रेंज के पास उच्च कोटि का लौह अयस्क का जमा पाया जाता है, या फिर या कहें लौह अयस्क का यहाँ पर क्या है, भंडार है। कहाँ पर? अबूझ अबूझमाड़ पहाड़ियों पर बैलाडिला रेंज में। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है आपका दंडकारण्य का पठार। यहाँ पर दक्षिण में चलेंगे आपके हल्के से, यहाँ पर आपको दिख जाएगा, यह है बैलाडिला चोटी। यहीं पर क्या है आपकी एक उच्च कोटि का यहाँ पर क्या मिलता है, लौह अयस्क। यहाँ कहें यहाँ पर लौह अयस्क का भंडार है, ठीक है। इसके इस क्षेत्र की यानी दंडकारण्य के पठार की कुछ प्रमुख नदियां हैं, जैसे इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं इंद्रावती, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर एक और नदी पड़ती है, यह है तेल। इसके बाद है उदांती, यहाँ पर आप देख सकते हैं उदांती। इसके बाद है यहाँ पर सबरी, यहाँ पर है सिलेरू। तो सबरी, उदांतु, इंद्रावती, तेल जैसी नदियाँ आपके दंडकारण्य के पठार से ही निकलती हैं, आगे इस क्षेत्र में बहती हैं, ठीक है। चलिए दंडकारण्य के पठार के दक्षिण पश्चिमी, दक्षिण कौन सा होता है ये, और पश्चिमी कौन सा होगा ये। तो दक्षिणी पश्चिमी भाग में एक पठार पाया जाता है, यानी कि दंडकारण्य का ही हिस्सा है वो, उसको हम कहते हैं मकान वो सॉरी मलकानगिरी। मलकानगिरी का पठार कहाँ पर है? दंडकारण्य के दक्षिण पूर्व। दक्षिण पूर्व कैसे हो जाएगा? ये हो गया आपका, ये हो गई आपकी दिशाएं, ये हो गई उत्तर, ये हो गई दक्षिण, ये हो गई पूर्व, ये हो गई पश्चिम। तो दक्षिण पूर्व कैसे हो गई? दक्षिण, सॉरी क्या मैंने बताया था, दक्षिण पश्चिम। तो ये हो गई पश्चिम और ये हो गई दक्षिण। तो ये जो दिशा है इसको हम कहेंगे दक्षिण पश्चिम, ठीक है। तो दक्षिण पश्चिम क्षेत्र में आपकी मलकान मलकानगिरी पठार स्थित है, ठीक है। किसके तहत? दंडकारण्य के पठार के तहत। इसके तहत बस्तर का पठार भी इसी में ही शामिल किया जाता है, यानी कि दंडकारण्य के दंडकारण्य पठार के अंतर्गत ही आपका बस्तर का पठार आता है। आइए दक्कन का पठार या दक्षिण का मुख्य पठार के बारे में बात कर लेते हैं। तो आइए समझते हैं इसको भी। मुख्य पठार इसलिए कहते हैं, ये प्रमुख पठार है, यही एक इस यहाँ क्षेत्र का सबसे बड़ा पठार है। तो आइए देखते हैं इस पठार, कौन सा पठार, दक्कन का पठार जो है तापी नदी के दक्षिण में, यानी कि यहाँ सतपुड़ा श्रेणी है, इसके दक्षिण में एक नदी निकलती है, इसको हम कहते हैं तापी नदी। तो यह पठार तापी नदी के दक्षिण में त्रिभुजाकार रूप में फैला हुआ है, यानी कि यहाँ आप देख सकते हैं एक त्रिभुजाकार आकृति, यानी कि ट्रायंगल, इस तरह से आप देख सकते हैं त्रिभुज, जिसको तीन कोण होते हैं इसको हम त्रिभुज कहते हैं, या तीन भुजाएं होती हैं इसको हम त्रिभुज कहते हैं, ठीक है। तो इसके उत्तर में किसके, आपके दक्कन के पठार के उत्तर पश्चिम में आपका सतपुड़ा पर्वत, सतपुड़ा ये आप देख सकते हैं, दक्षिण पश्चिम में आपका सतपुड़ा पर्वत और विंध्याचल पर्वत स्थित है। इसके उत्तर में महादेव, यानी कि दक्कन पठार के उत्तर में यहाँ पर आप देख सकते हैं महादेव, और यहाँ पर है मैकाल पहाड़ी। पूर्व की बात की जाए, ये है आपका पूर्व वाला क्षेत्र, तो पूर्व में है आपका पूर्वी घाट, और पश्चिम की यदि बात की जाए तो पश्चिम में आपके दंडकार, सॉरी दक्कन के पठार के पश्चिम में क्या है आपका पश्चिमी घाट स्थित है, ठीक है। तो एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूँ, आपके दक्कन के पठार की सीमा कौन कौन से क्षेत्र बनाते हैं, यानी कि आपके पूर्वी क्षेत्र में पूर्वी घाट, पश्चिमी क्षेत्र में पश्चिमी घाट, उत्तर में आपका सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, विंध्याचल पर्वत श्रेणी, महादेव पर्वत श्रेणी, मैकाल पर्वत श्रेणी इसकी सीमा बनाते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। तो मैंने क्या बताया, समझ आ गया ना। इस विशाल पठार की ढाल, यानी कि जो आपकी दक्कन का पठार है इसकी ढाल किस ओर है, पूर्व की ओर है, यानी कि पूर्व की तरह इस तरफ है। तो दक्कन के पठार की ढाल किस ओर है, पूर्व की ओर है। यही एक कारण है कि महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी जैसी नदियां पश्चिमी घाट से निकलती हैं और पूर्वी घाट की ओर प्रभावित हो, प्रवाहित होती हैं, यानी कि पश्चिमी घाट से निकलती हैं और पूर्वी घाट में बहती हुई आपके बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती हैं। समझ में आ गया, समझ में आ गया ना। चलिए, तो इन नदियों ने अपनी घाटियों को काफ़ी गहरा कर दिया है और पूरे दक्षिणी भारत का जो मुख्य पठार है उसको कई छोटे-छोटे पठारों में बांट दिया है या कहें उसको काट दिया है। तो एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूँ कि आपका जो नदियाँ निकलती हैं दक्कन के पठार से, उन नदियों ने अपनी घाटियों को गहरा कर लिया। इस घाटियों के गहरा करने के कारण जो दक्कन का पठार है वह कई छोटे-छोटे पठारों में बट गया है, जिनको तीन भागों में हम बांटते हैं, आपका कर्नाटक का पठार, तेलंगाना का पठार और आपका महाराष्ट्र वाला पठार। तो सबसे ऊपर वाला जो क्षेत्र है इसको हम कहते हैं महाराष्ट्र का पठार, यहाँ पर है ये आपका तेलंगाना का पठार और ये है आपका कर्नाटक का पठार। समझ आ गया। चलिए, तो सबसे पहले हम बात करते हैं महाराष्ट्र के पठार के बारे में। है दक्कन के पठार के तीन भाग हैं, महाराष्ट्र पठार, तेलंगाना पठार और कर्नाटक पठार। सबसे पहले बात करते हैं महाराष्ट्र के पठार की, ठीक है। तो कोंकण तट कहाँ है? कोंकण तट मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये है आपका कोंकण तट, ये ये है ना कोंकण, कोंकण तट, ठीक। तो कोंकण तट तथा सह्याद्री को छोड़कर यह पूरे महाराष्ट्र राज्य में फैला हुआ है। यानी कि जो कोंकण तट है उसको छोड़कर और सह्याद्री पर्वत जो है उसको छोड़कर पूरे महाराष्ट्र में आपका ये जो पठार है, यानी कि महाराष्ट्र का पठार है, यह फैला हुआ है। इस पठार के भी पांच छोटे छोटे भाग हैं, वैसे उनकी ज़रूरत नहीं, फिर भी कभी गलती से पूछ लेता है तो उसके लिए मैं, मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि यहाँ पर इस पठार को पांच छोटे छोटे भागों में बांटा गया है। सबसे पहले जो है वो है आपकी अजंता की पहाड़ियाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं अजंता की पहाड़ियाँ। इसके बाद है गोदावरी घाटी, क्योंकि जिस नदी गोदावरी यानी कि घाटी किसे कहते हैं, नदी जिस क्षेत्र से बहती है उस क्षेत्र को क्या कहते हैं, घाटी कहते हैं। नदी जब बहती है उसकी सहायक नदियों को मिला मिलू कर जो होती है उसको क्या कहते हैं, घाटी कहते हैं। तो ये इस तरह से नदी वाला जो क्षेत्र है इसको हम कहते हैं गोदावरी नदी घाटी। ठीक है, तो मैं फिर से बता रहा हूँ कि कोंकण तट तथा सह्याद्री को छोड़कर पूरे महाराष्ट्र पर आपका महाराष्ट्र पठार फैला हुआ है। इस पठार को भी चार वो पांच छोटे छोटे भागों में बांटा गया है, जिनमें सबसे पहला है आपका अजंता की पहाड़ियाँ। ठीक है, गोदावरी घाटी यानी कि ये नदी जाती है गोदावरी, इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं गोदावरी नदी की घाटी। अहमदनगर बालाघाट पठार, इसको भी हम अभी दिखाएंगे। इसके बाद भीमा बेसिन, यहाँ पर है आपकी भीमा नदी, इसी का जो नदी वाला जो क्षेत्र है उसको हम कहते हैं भीमा बेसिन, और महानद महादेव की उच्च भूमि। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने क्या क्या बताया, यहाँ पर अजंता की पहाड़ियाँ, गोदावरी की नदी घाटी जो क्षेत्र है गोदावरी की घाटी, यहाँ पर है बालाघाट और अहमदनगर, यानी कि बालाघाट बाला क्षेत्र यहाँ पर ही अहमदनगर पड़ता है, तो बालाघाट अहमदनगर। इसके बाद यहाँ पर एक नदी निकलती है, इसको हम कहते हैं भीमा नदी। तो ये वाला जो क्षेत्र है ये है भीमा नदी का, तो भीमा नदी की बेसन या भीमा नदी की घाटी। ठीक है, और महादेव उच्च भूमि तो आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। चलिए समझ में आ गया ना, पांच भागों में बांटा गया है। इसके बाद बात करते हैं कर्नाटक का पठार के बारे में। दक्कन के पठार को तीन भागों में बांटा गया, जिसमें से कर्नाटक पठार, महाराष्ट्र पठार। तो अब बात करते हैं कर्नाटक पठार। तो यह पठार यानी कि जो कर्नाटक का पठार है यह केरल तथा कर्नाटक के कुछ भाग पर स्थित है, यानी कर्नाटक तथा केरल के कुछ भाग पर फैला हुआ है। ठीक है, मूल्यानगिरी यानी कि मूल्यानगिरी जिसकी ऊंचाई है 1925 मीटर, बाबा बुदन पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है। यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, ये है बाबा बुदन की पहाड़ी। इसी जगह ये मैंने येलो कलर का एक ट्रायंगल बनाया है, इसको हम कहते हैं मूल्यानगिरी चोटी, जो कि बाबा बुदन पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है, जो कि कर्नाटक पठार का एक हिस्सा है। समझा गया? तो कर्नाटक पठार कौन कौन से क्षेत्र में है? कर्नाटक में ज़्यादा है और केरल में कम। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग तेलंगाना आंध्र पठार के बारे में। तो तेलंगाना वाला क्षेत्र ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना वाले क्षेत्र में फैला हुआ है। ठीक है, तो तेलंगाना में दो, तेलंगाना का पठार या तेलंगाना आंध्र पठार को दो भागों में बांटा जाता है। एक तो तेलंगाना पठार और दूसरा है रायलसीमा उच्च भूमि, जिसको हम तेलंगाना वो रायलसीमा का पठार भी कह देते हैं। ठीक है, तो ये है आपका आंध्र प्रदेश वाले क्षेत्र में, इसको हम क्या कहते हैं, रायलसीमा पठार, ठीक, या रायलसीमा उच्च भूमि, और तेलंगाना पठार दो भागों में हो गया। चलिए, तो ये हो गए प्रमुख पठार के बारे में जानकारी जो भी था।
चलिए साथियों बात करते हैं महानदी बेसिन के बारे में, ठीक है। तो महानदी बेसिन को यानी कि जिस क्षेत्र से महानदी गुजरती है उसको हम कहते हैं महानदी बेसिन, ठीक है। तो इसे छत्तीसगढ़ का मैदान भी कहते हैं, यानी महानदी बेसिन को छत्तीसगढ़ का मैदान भी कहते हैं। इस महानदी बेसिन के पश्चिम में है आपके मैकाल पर्वत श्रेणी, उत्तर में है आपकी रामगढ़ की पहाड़ियाँ और उत्तर पूर्व में है आपकी गढ़जात की पहाड़ियाँ और इसके दक्षिणी सिरे पर आपकी राजहरा की पहाड़ियाँ स्थित हैं, ठीक है। यानी कि ये पहाड़ियाँ इसकी सीमा बनाती हैं। चलिए तो ये हो गया महानदी बेसिन। अब आगे बात करते हैं तटवर्ती मैदानों के बारे में बात कर लेते हैं। तटवर्ती यानी कोस्टल प्लेन्स के बारे में बात करते हैं, तो आइए समझते हैं इनको। चलिए तटवर्ती मैदानों को एक बार समझ लेते हैं। तो भारत की तटरेखा लगभग इकसठ सौ किलोमीटर है, जो कि कच्छ के रण से लेकर यहाँ पर गोवा होती हुई आपके महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक, फिर केरल, यहाँ बीच में यहाँ पर गोवा भी पड़ता है, फिर यहाँ पर तमिलनाडु, यहाँ पर है उस ऊपर पड़ेंगे आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद उड़ीसा, उड़ीसा के बाद यहाँ पर पड़ेगा आपका, यहाँ पर जगह पड़ती है उसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं उसको, पश्चिम बंगाल में गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा तक आपका तटरेखा है, समझा गया। तो प्रायद्वीप पठार की पश्चिमी तथा पूर्वी सीमा तथा भारतीय तटरेखा के बीच के मैदानी भाग को तटीय मैदान कहते हैं। इसको साधारण भाषा में भी समझेंगे। तो पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट कौन सा है, मान लीजिए पश्चिमी घाट है, ठीक। और पश्चिमी घाट के पश्चिमी घाट तथा पश्चिमी तट, और ये है आपका पश्चिमी तट, ठीक। पश्चिमी घाट तथा पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट तथा पश्चिमी तट के बीच के भाग को हम पश्चिमी तटीय मैदान कहते हैं, समझा गया। इसके बाद ये है आपका पूर्वी घाट और ये है आपका पूर्वी तट। तो पूर्वी तट तथा पूर्वी घाट के बीच के भाग को हम पूर्वी तटीय मैदान कहते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए पश्चिमी तटीय मैदान के बारे में बात कर लेते हैं। तो होता क्या है कि आपका ये जो पश्चिमी घाट है, पश्चिमी घाट तथा पश्चिमी तट के बीच के भाग को क्या कहते हैं, जो ग्रीन ग्रीन आप देख रहे हैं इसको कहते हैं पश्चिमी तटीय मैदान। तो इसका ढाल यानी कि पश्चिमी तटीय मैदान का जो ढाल है वह पूर्व की प, वो पश्चिम की ओर यानी कि अरब सागर की ओर है, यानी कि मान लीजिए ये है आपका पश्चिमी घाट और ये पूर्वी घाट। तो पूर्वी घाट के बाद का जो क्षेत्र है उसको हम क्या कहते हैं, तटीय मैदान, पश्चिमी तटीय मैदान। तो इसका जो ढाल किस ओर है, अरब सागर की ओर है। तो जो पश्चिमी तटीय मैदान से जो नदियाँ निकलती हैं वो कहाँ गिरती हैं, अरब सागर में गिरती हैं। यह पश्चिमी घाट के पश्चिमी, यह मतलब यानी कि जो पश्चिमी तटीय मैदान है यह पश्चिमी घाट के, पश्चिमी घाट कौन सा है, ये पश्चिमी घाट के पश्चिम में कच्छ की खाड़ी से लेकर, यानी कच्ची खाड़ी कहाँ है, यहाँ कच्ची खाड़ी से लेकर नीचे चलते चले आए, कच्ची खाड़ी से लेकर कुमारी अंतरीप यानी कि कन्याकुमारी तक लगभग 1400 किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी औसत चौड़ाई की बात की जाए तो चौंसठ किलोमीटर इसकी औसत चौड़ाई है, समझ में आ गया। सबसे ज़्यादा चौड़ाई की यदि बात की जाए तो गंग, नर्मदा और तापी का जो मुहाना है, नर्मदा और तापी कहाँ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये नर्मदा और ये है आपकी तापी। तो नर्मदा तथा तापी के मुहाने पर सबसे ज़्यादा इसकी चौड़ाई लगभग 80 किलोमीटर है, ठीक है। चलिए यहाँ की अधिकतर नदियाँ जो हैं वह ज्वार नद का निर्माण करती हैं। ज्वार नद मुख्य दो तरह के डेल्टा होते हैं आपके, वो सॉरी त्रिभुजाकार डेल्टा, लेकिन ये ज्वार नद मुख का निर्माण करती हैं। क्यों करती हैं?
ज्वार नदमुख का निर्माण क्यों करती हैं? क्योंकि ये जो नदियां हैं बहुत छोटी छोटी हैं, ज़्यादा दूर से नहीं आती हैं, इसलिए ये ज़्यादा माल इकट्ठा नहीं कर पाती हैं अपनी घाटियों में। और सर से, क्योंकि ढाल ज़्यादा है, तीव्र है, इसलिए सर से कहाँ पर निकली और एकदम सर निकली, सर कहाँ पर पहुँच जाती हैं, ये अरब सागर में अपना जल गिरा देती हैं। ये कारण है यहाँ पर डेल्टा न बनकर क्या बनता है, ज्वार नदमुख बनता है। चलिए आगे बात करते हैं। तो पश्चिमी तटीय मैदान के बारे में बात कर रहे हैं। पश्चिमी तटीय मैदान, तो इसके दो प्रमुख भाग हैं, कोंकण तट जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं गोवा से लेकर मंगलोर यानी कि कर्नाटक तक, ये है आपका यहाँ पर कोंकण तट, गोवा से लेकर आपका, गोवा से लेकर कहाँ पर है, गोवा से लेकर मंगलुरु तक यानी कि कर्नाटक तक। मालाबार तट की बात यदि की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है मालाबार तट। मालाबार तट है मंगलौर से लेकर कन्याकुमारी, कहाँ पर है, यहाँ पर है मंगलौर, मंगलौर से नीचे चलते चले जाएंगे यहाँ पर पड़ता है कन्याकुमारी। तो मंगलौर से लेकर कन्याकुमारी तक आपका मालाबार तट, और यहाँ पर गोवा से लेकर मंगलौर तक यानी कर्नाटक तक आपका कोंकण तट कहलाता है। चलिए आगे बात करते हैं। पश्चिमी तटीय मैदान में यह तट काफ़ी कटा-चटा है, यानी कि यहाँ पर इस तरह से काफ़ी इस तरह से यानी कि बिल्कुल ऐसे करके नहीं होकर, क्योंकि हमें अभी ये छोटा मैप है ना, इस कारण जब हम बहुत बड़ा देखेंगे या हम गूगल अर्थ से देखेंगे तो हमें बहुत कटा-छटा महसूस होगा, क्योंकि यहाँ तो नहीं दिखाया जा रहा कटा-छटा। उसके बाद भी आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से ये कटा-छटा यानी कैसी आकृति बन रही है, इस तरह से कहीं ऐसी तो कहीं ऐसी करके तो कहीं ऐसी, कहीं ऐसी करके फिर ऐसी बनती चली जा रही है। तो ये पश्चिमी तट जो है बहुत अधिक कटा-छटा है, इसलिए यहाँ पर अनेक लेगून झीलें मिलती हैं। लेगून झीलों को इस क्षेत्र में कयाल कहते हैं, जैसे कि अष्टमुडी तथा बेम्बानाथ झील यहाँ पर आप देख सकते हैं। केरल वाले क्षेत्र में यानी कि इस क्षेत्र में झीलों को क्या कहते हैं, कयाल कहते हैं, जैसे कि अष्टमुडी कयाल झील, ठीक है, यहाँ पर मिल जाएगा आपका बेम्बानाथ झील, ठीक है, समझ में आ गया। यानी कि केरल वाले क्षेत्र में झीलों को क्या कहते हैं, कयाल झील कहते हैं, लेगून झीलों को। चलिए पूर्वी तटीय मैदान के बारे में बात कर लेते हैं। पूर्वी तटीय मैदान, तो पूर्वी तट मैदान कहाँ से शुरू होता है, तो इसका विस्तार की यदि बात की जाए तो सबसे पहले बात करते हैं, ये है पश्चिम पूर्वी तट, वो सॉरी पूर्वी घाट, ठीक है, पूर्वी घाट है, और ये है पूर्वी तट, ठीक है। तो मैदान की बात हो रही है पूर्वी तटीय मैदान की, तो पूर्वी घाट, पूर्वी घाट तथा पूर्वी तटी तट के बीच का जो भाग है ग्रीन ग्रीन आप देख सकते हैं, यह पूर्वी तटीय मैदान कहलाता है। चलिए आगे बात करते हैं। तो इसका विस्तार उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु के तट के सहारे है। इसके दो प्रमुख भाग हैं, कौन कौन से दो भाग हैं, उत्तरी सरकार तट और कोरोमंडल तट। तो सबसे पहले बात करते हैं उत्तरी सरकार के बारे में। एक सेकंड, कहाँ जा रहा है बेटा, हाँ, तो मैंने क्या बताया, सबसे पहले बात करते हैं यहाँ उत्तरी सरकार की। तो ये है आपकी महानदी और यहाँ पर है आपकी कृष्णा नदी। तो महानदी तथा कृष्णा नदी के डेल्टा के बीच में जो क्षेत्र है उसको हम कहते हैं उत्तरी सरकार तट। चलिए, तो यहाँ पर एक उत्तरी सरकार तट के पास यानी कि यहाँ पर एक झील भी है जिसको हम लेगून झील कहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अंदर पानी घुस गया, इसको हम लेगून झील कहते हैं। यानी चिल्का झील कहाँ पर है? आपके पश्चिमी तटीय मैदान में। किस किस के बीच में? महानदी तथा गोदा महानदी तथा कृष्णा नदी के बीच में। चलिए कोरोमंडल तट के बारे में बात करते हैं, कोरोमंडल तट, ठीक। तो कृष्णा डेल्टा तथा कावेरी डेल्टा के बीच में यह क्षेत्र फैला हुआ है, ठीक है। कोरोमंडल तट, यहाँ पर है कावेरी नदी, वो कृष्णा नदी, और ये है आपकी कावेरी नदी का डेल्टा। तो कावेरी नदी और कृष्णा नदी के बीच के भाग को क्या कहते हैं? कोरो कोरोमंडल तट कहा जाता है। तो साथियों ये हो गए आपके तटीय मैदान, यानी कि पूर्वी तटीय मैदान और पश्चिमी तटीय मैदान के बारे में। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए साथियों द्वीप समूह के बारे में बात कर लेते हैं, या इनको हम आइसलैंड भी कहते हैं अंग्रेजी भाषा में। तो आइए समझते हैं इनको, द्वीप समूह कहाँ पर और किन किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं, तो आइए देख लेते हैं। चलिए शुरुआत कर लेते हैं द्वीप समूह या आइसलैंड के बारे में। तो भारत, पहले शुरुआत करता हूँ मैं ये भारत देश से। ये आप भारत का नक्शा देख रहे हैं, यहाँ पर, यहाँ से शुरू होता है इस तरह से, ये ऐसे करके ऐसे करके यहाँ पर चलता चला जाता है। ये आपका पश्चिम बंगाल होते हुए यहाँ पर इस तरह से ये ये त्रिपुरा, फिर मिजोरम, ऐसे करते हुए पूरा जो क्षेत्र है यहाँ पर, फिर भूटान आ जाता है, इस तरह से ये सिक्किम आ जाता है, यहाँ पर नेपाल, फिर ये ऐसे चलता चला जाएगा और यहाँ पर ये आपका भारत देश का नक्शा बन जाता है, ये कंप्लीट, ठीक है। ये हो गया इस तरह से। चलिए, तो ये है जो मैंने यहाँ पर बना दिया, ये है आपका भारत की मुख्य भूमि, ठीक है। तो भारत में भारत में मुख्य भूमि या कहें भारत के मुख्य स्थल के अलावा हिंद महासागर में बहुत से द्वीप पाए जाते हैं जो कि भारत के ही भाग हैं, ठीक है। तो भारत में वर्तमान में, भारत देश में वर्तमान में लगभग बारह सौ बारह सौ आठ द्वीप हैं निर्जन सहित, यानी कि निर्जन मतलब ऐसे द्वीप जिन पर अभी भी कोई व्यक्ति नहीं रहता है, समझ आ गया। तो भारत में वर्तमान में बारह सौ आठ द्वीप हैं जो कि अरब सागर अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी में स्थित हैं, ठीक है। बंगाल की खाड़ी के द्वीप समूह क्या है? वो बंगाल की खाड़ी के जो द्वीप हैं वो अराकान योमा श्रेणी के भाग हैं। यानी कि कैसे इसको हम समझते हैं, मान लीजिए मैंने बताया था जब आप लोगों को हिमालय पढ़ा था तब मैंने बताया था कि हिमालय की इस तरह से श्रृंखला जाती है और म्यांमार की तरफ यानी कि दक्षिण में इस तरह से मुड़ जाती है, और म्यांमार में जब हिमालय की जो श्रेणी है वो जब म्यांमार में पहुंचती है तो म्यांमार में इसे अराकान योमा कहते हैं। अराकान योमा जो क्षेत्र है उसके जो नीचे जाती है और नीचे चलती चली जाती है और अराकान योमा का विस्तार हो जाता है आपका बंगाल की खाड़ी में। और ये अराकान योमा जो पर्वत श्रृंखला है वो क्या होती है, बंगाल की खाड़ी में डूब जाती है। जब बंगाली खाड़ी में डूब जाती है और नीचे तक चलती चली जाती है, यानी कि बंगाली खाड़ी में डूब जाती है, तो कहीं कहीं क्या है, कहीं कहीं पर छोटे छोटे द्वीप निकल आए, यानी कि बंगाली खाड़ी में जो पहाड़ी है उसका कुछ भाग क्या है ऊपर निकला है पानी में। तो बंगाली खाड़ी में जो द्वीप है वो अराकान योमा के ही भाग हैं। समझ में आ गया? तो चलिए आगे बात करते हैं। तो मैंने क्या बताया, बंगाल की खाड़ी में जो द्वीप हैं वो अराकान योमा के भाग हैं, यानी कि अराकान योमा के ही, अराकान योमा जो पर्वत श्रेणी है उसके डूबे हुए भाग किसमें हैं, बंगाली खाड़ी में। लेकिन दूसरी तरफ यदि बात करें हम अरब सागर के बारे में, अरब सागर में जो द्वीप हैं वो प्रवाल भित्तियों के जमाव से द्वीपों का निर्माण हुआ है। किसमें, अरब सागर में। यानी कि सीधी सी बात समझें, बंगाली खाड़ी में किस कौन से द्वीप हैं, अराकान योमा के डूबे हुए शिखर हैं। किसमें, डूबे हुए भाग हैं किसमें, आपके बंगाली खाड़ी में। लेकिन अरब सागर में क्या है, प्रवाल भित्तियों के द्वारा निर्मित आपके द्वीप समूह है। ठीक है, समझ में आ गया। तो इसके अलावा गंगा के मुहाने पर, मन्नार की खाड़ी में, पूर्वी तथा पश्चिमी तटों के सहारे डेल्टाओं के जमाव से बने द्वीप भी भारत देश में शामिल किए जाते हैं। कहाँ पर, मैंने कहाँ बताया, जैसे गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है, यहाँ पर कुछ द्वीप पाए जाते हैं। इसके बाद मन्नार की खाड़ी में कुछ द्वीप पाए जाते हैं। इसके बाद जो तटीय मैदान है वो तटीय क्षेत्र है, जैसे कि आपका पूर्वी तट है, पश्चिमी तट है, यहाँ पर क्या है, कुछ द्वीप हैं। जैसे कि खासकर द्वीप जो यदि पूर्वी तट की बात की जाए तो खास द्वीप कैसे हैं, जैसे कि गंगा नदी, वो आपकी महानदी का जो मुहाना है, डेल्टा है महानदी का, उसके मुहाने पर द्वीप हैं। कुछ आपके गोदावरी नदी के मुहाने पर द्वीप है, कृष्णा नदी के मुहाने पर द्वीप हैं, और आपका कावेरी नदी के। तो जो नदी है अपने मुहाने पर लाकर क्या जमा करती है, निक्षेप, जलोढ़ निक्षेप लाकर जमा कर देती है, और उन्हीं से क्या होता है, वहाँ पर द्वीपों का निर्माण हो जाता है। समझ में आ गया। चलिए, इसमें कुछ अपतटीय द्वीप भी हैं, जैसे कि आपके अपतटीय द्वीपों की यदि बात की जाए तो बारह सौ वो तेरह सौ बयासी हैं, जिनकी हमें यहाँ पर बात नहीं करनी है, इनकी कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद एक द्वीप की और बात करेंगे जो कि नदी द्वीप है। नदी द्वीप मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ से एक नदी निकलती है तिब्बत से, जिसको हम कहते हैं सांगपो नदी, यानी कि आप ब्रह्मपुत्र नदी न कहकर आप उसको सांगपो नदी कहें, क्योंकि वो सांगपो के नाम से ही निकलती है और काफ़ी दूर तक सांगपो के नाम से ही जानी जाती है। बस अलग अलग क्षेत्रों में उसे अलग अलग नामों से जाना जाता है। जैसे कि गंगा नदी है तो हम जब बांग्लादेश में भी गंगा नदी प्रवेश कर जाती है, भले उसे पद्मा या फिर किसी अन्य नाम से जानते हैं, लेकिन हम उसे गंगा ही कहते हैं कि बंगाल बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। उसी तरह से सांगपो जो नदी है वहाँ से सांगपो के नाम से आती है। समझ आ गया? चलिए इसको डिटेल में बाद में समझेंगे। तो मैंने क्या बताया, सांगपो नदी जिसे हम ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से भी जानते हैं, यहाँ पर आती है और जब असम घाटी में प्रवेश करती है तो यहाँ पर क्या होता है, इसका ढाल जो होता है बहुत मंद हो जाता है। ढाल जब मंद हो जाता है तो जो नदी है वह अपने जान सभी लोग जानते हैं जलोढ़ निक्षेप लेकर चलती हैं नदियाँ, यानी कि माल लेकर चलती हैं, मिट्टी, गारा, और कंकड़ पत्थर तमाम चीज़ें और ये लेके चलती हैं। तो ये क्या होती है, जब ढाल मंद हो जाता है तो जो नदी है, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जो माल ले जा रही है या कहें जो जलोढ़ निक्षेप ले जा रही है, तो इसमें इतनी क्षमता क्षमता नहीं होती है नदी में, बहाव इतनी तेज नहीं होता कि वो अपना माल लेकर दूसरी जगह जा सके। और वो क्या करती है, अपने रास्ते में ही माल को क्या करती है, निक्षेप कर देती है। मान लीजिए नदी जा रही है, नदी जाते जाते क्या हुआ हो गया, उसमें क्षमता नहीं बची, बहुत धीमे से मरे टूटे ऐसे करके रिंग रिंग के चल रही है। तो क्या हुआ कि उस बेचारी में इतनी क्षमता नहीं होती, तो उसने क्या किया, अपने मुहान अपने जो मार्ग है उसी में ही क्या कर लिया, उसने अपना माल डाल दिया, उसने वहीं छोड़ दिया कि भैया हम पे अब नहीं चल रहा, हम तो थक गए, अब हम तो आराम करेंगे। तो जब नदी अपने ही मुहाने, वो अपने ही मार्ग में क्या कर लेती है, जलोढ़ निक्षेप को जमा कर देती है। तो नदी जो होती है, अब भैया पानी है, पानी को तो रोक नहीं सकते, तो पानी को अब मान लीजिए गिलास है, गिलास से ओवर तो भर नहीं सकते, तो वही है नदी जब पानी को तो जगह चाहिए भाई, अब उसने क्या कर दिया, अपना मार्ग रोक दिया, तो उसने दूसरी जगह से अपना ऐसे करके बना लिया। यानी नदी तो जाएगी, यानी कि कभी ब्रह्मपुत्र देखिए कि ब्रह्मपुत्र नदी यहाँ से यहाँ रुक गई हो और भूटान पे चढ़ गई, ऐसे नहीं, उसे ढाल चाहिए और वो अपने ढाल में जाएगी। तो जब अपने जब क्या करती है, ऐसे मैं इसको हल्के समझा देता हूँ कि मान लीजिए यहाँ से नदी ऐसे चली, ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी, तो अपने मुहाने पर इसने क्या कर लिया, जलोढ़ निक्षेप यहाँ पर तैयार कर लिया, यानी डाल लिया। तो नदी ने क्या कर दिया, इस क्षेत्र से मुड़कर हल्का सा मुड़ गई और फिर ऐसे चलते चली गई, फिर आगे एक एक धारा ऐसे चली गई। तो बीच का जो गैप देख रहा है ना ये वाला, तो जो बीच का गैप है ये दी यहाँ पर जलोढ़ निक्षेप जमा हो जाता है, जलोढ़ निक्षेप जमा हो जाता है तो फिर धीमे धीमे वो सूख जाता है, और फिर जब सूख जाता है तो वहाँ पर एक द्वीपनुमा आकृति निकल आती है। तो मान लीजिए जो आपका ब्रह्मपुत्र नदी थी उसमें जलोढ़ निक्षेप अपने रास्ते में ही डाल लिया, और बाद में उसने रास्ता जब बदल लिया नदी ने, तो क्या हुआ, वो जलोढ़ निक्षेप था वह एक किसके रूप में निकल आया, द्वीप के रूप में निकल आया। यही द्वीप आपका कहलाता है माजुली द्वीप, ठीक है, जिसको हम बाद में चर्चा करेंगे। तो मैंने क्या बताया, ब्रह्मपुत्र नदी में विश्व का सबसे बड़ा नदी नदी द्वीप है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, जिसका क्या नाम मैंने बताया, माजुली द्वीप। कहाँ पर है, ब्रह्मपुत्र नदी में। किस ये नदी जिला भी घोषित कर दिया, यानी नदी जिला, नदी द्वीपीय जिला घोषित कर दिया है। किस राज्य में है, आपका असम वाले क्षेत्र में। चलिए आगे बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बंगाल की खाड़ी में कुछ प्रमुख द्वीपों के बारे में। अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि द्वीपों को दो भागों में हम खासकर पढ़ सकते हैं, बंगाल की खाड़ी वाले देश द्वीप और अरब सागर वाले द्वीप। अरब सागर में द्वीप कौन से बने हैं, प्रवाल भित्तियों के द्वारा। बंगाल की खाड़ी में जो द्वीप बने हैं वो किससे बने हैं, आपके अराकान योमा का ही दक्षिण में डूबा हुआ, यानी कि अरब बंगाली खाड़ी में डूबे हुए क्या हैं, छोटे छोटे पर्वत श्रृंखलाएं वो निकलकर बाहर आ गई हैं, यानी कि उनका जो शिखर है वो बाहर निकला है और द्वीप के रूप में वो आकृति बन गई है। ठीक है, सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे, ये है आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह। सबसे पहले क्या है, प्रमुख रूप से आप इसी को ही मान लीजिए कि इसी के ही बारे में बात करेंगे, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बारे में। ठीक है, तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बारे में सबसे पहले तो हम बात करेंगे, ये एक रेखा जाती है, ये है दस डिग्री अक्षांश, दस डिग्री उत्तरी अक्षांश है इसको। तो दस डिग्री उत्तरी अक्षांश को हम कहते हैं दस डिग्री चैनल। तो दस डिग्री जो चैनल है, यानी कि मैंने क्या बताया, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में ये दस डिग्री जो चैनल है वह लिटिल अंडमान को, लिटिल अंडमान को सॉरी दस डिग्री चैनल लिटिल अंडमान को निकोबार से अलग करती है, यानी कि ये है निकोबार द्वीप समूह और ये है आपका अंडमान द्वीप समूह। तो अंडमान द्वीप समूह को निकोबार से 10 डिग्री चैनल अलग करती है। लेकिन अब इसको हम जूम करके देखें तो यहाँ पर दिखेगा आपको लघु अंडमान और ये है आपका कार निकोबार। तो 10 डिग्री चैनल आपको लघु अंडमान तथा कार निकोबार से अलग करता है। किससे? लघु अंडमान को कार निकोबार से अलग करता है। चलिए आगे बात करते हैं। इसके बाद भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु की यदि बात की जाए, यानी कि मुख्य भूमि की बात की जाए तो आपका कन्याकुमारी पर ही दक्षिणतम बिंदु समाप्त हो जाता है। लेकिन दक्षिणतम बिंदु मुख्य भूमि से हटकर यदि द्वीपों सहित अगर बात करें तो मुख्य बिंदु कहाँ पर है, यानी कि दक्षिणतम बिंदु है आपका बृहत निकोबार पर, यानी कि यहाँ पर सबसे नीचे अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे नीचे वाला जो द्वीप है इसको हम कहते हैं बृहत हिमालय, वो सॉरी बृहत या ग्रेट ग्रेट निकोबार या बृहत निकोबार। तो इंदिरा पॉइंट बृहत निकोबार पर स्थित है, ठीक है। तो भारत में दक्षिण दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट या ग्रेट निकोबार पर स्थित है। इसके बाद जो इंदिरा पॉइंट है इसको हम पिगमेलियन पॉइंट भी कह देते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं। ये है आपका लघु अंडमान और ये है आपका दक्षिण अंडमान। तो लघु अंडमान मैंने मैंने क्या बताया, लघु अंडमान तथा दक्षिण अंडमान के बीच में एक जलमार्ग है जिसको हम कहते हैं डंकन जलमार्ग। तो मैंने क्या बताया, मैंने बताया कि डंकन पास छोटा अंडमान ब, ब, बड़ा अंडमान के बीच में स्थित है, यानी कि बड़ा अंडमान मतलब दक्षिण अंडमान तथा लघु अंडमान के बीच में आपका डंकन जलमार्ग है। इसी द्वीप पर आपका यहाँ पर आप देखेंगे अंडमान निकोबार के ठीक उत्तर में चलते चले जाएंगे, फिर यहाँ पर देखेंगे उत्तर पूर्व की ओर, उत्तर पूर्व की ओर एक द्वीप है, इसको हम कहते हैं नारकोंडम द्वीप, जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह का ही भाग है। इस पर एक ज्वालामुखी है जो कि एक सुसुप्त ज्वालामुखी है, यानी कि इसमें अब कभी भी भविष्य में विस्फोट नहीं होगा। इसी पर फिर हम अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पूर्व में जाएंगे तो यहाँ पर एक द्वीप दिखेगा जिसपे हम कहते हैं बैरन द्वीप। बैरन द्वीप एक ज्वालामुखी द्वीप है, ई है एक सक्रिय ज्वालामुखी है, यानी कि इसमें धुआं कभी बाष्प निकलती रहती है और इसमें कभी भी विस्फोट होने के चांस हैं। समझ में आ गया? तो फिर से मैं बता दे रहा हूँ, नारकोंडम द्वीप एक सुसुप्त ज्वालामुखी यानी कि इसमें कभी भी विस्फोट नहीं होगा। लेकिन बैरन द्वीप जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पूर्व में स्थित है, ये एक सक्रिय ज्वालामुखी है। चलिए इसके बाद बात करते हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी के बारे में, तो उसे हम कहते हैं सैडल पीक, जो कि 732 मीटर ऊंची है। सैडल पीक कहाँ पर स्थित है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर, ठीक है। तो अंडमान द्वीप की सबसे ऊंची चोटी है। इसके बाद बात करते हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह के ठीक उत्तर में चले जाएंगे। सब अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे दक्षिणी द्वीप कौन सा है? बृहद निकोबार। तो सबसे उत्तरी कौन सा होना चाहिए? तो उत्तरी यहाँ पर देख रहे हैं लैंडफॉल द्वीप। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे, एक सेकंड इसको हटा देता हूँ, अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे उत्तरी जो द्वीप है उसको हम कहते हैं लैंडफॉल द्वीप।
समझ में आ गया। इसके ठीक उत्तर में बढ़ेंगे यानी कि ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पर दिखेगा एक कोको जलमार्ग, फिर ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पर दिखेगा एक कोको द्वीप समूह। तो कोको द्वीप समूह आपका म्यांमार के अंतर्गत आता है, यानी कि इस पर किसका कब्जा है? म्यांमार का कब्जा है। तो फिर से एक बार मैं बता दे रहा हूं कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह तथा कोको द्वीप समूह के बीच में कौन सा जलमार्ग है? कोको जलमार्ग, या फिर इसको हम ऐसे कह सकते हैं लैंडफॉल द्वीप तथा कोको द्वीप समूह के बीच में कौन सा जलमार्ग है? कोको जलमार्ग स्थित है। समझ में आ गया। चलिए आगे बात करते हैं। निकोबार द्वीप समूह में लगभग लगभग उन्नीस द्वीप हैं, जिसमें जो ग्रेट निकोबार है, यह ग्रेट निकोबार या इसको हम बृहद निकोबार भी कह देते हैं, यह सबसे बड़ा द्वीप है। किसका? निकोबार द्वीप समूह का सबसे बड़ा द्वीप है। इसके ठीक उत्तर में चलेंगे तो यह है आपका अंडमान द्वीप समूह। एक सेकंड इसको हटा देता हूँ। ये अंडमान द्वीप समूह, अंडमान द्वीप समूह की यदि बात करें तो मध्य अंडमान अंडमान द्वीप समूह का सबसे बड़ा द्वीप है, ठीक है, सबसे बड़ा द्वीप है। और पूरे अंडमान निकोबार द्वीप समूह की यदि बात की जाए तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह सबसे बड़ा द्वीप आपका मध्य अंडमान है। चलिए इसके बाद बात करते हैं दक्षिणी अंडमान में इस समूह की, या कहें जो आपका दक्षिणी अंडमान है, दक्षिणी अंडमान कहाँ पर है? ये आपका उत्तरी अंडमान, इसके बाद मध्य अंडमान और यहाँ पर है दक्षिणी अंडमान। तो दक्षिणी अंडमान पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी स्थित है, जिसको हम कहते हैं पोर्ट ब्लेयर। पोर्ट ब्लेयर किसकी राजधानी है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है, जो कि दक्षिणी अंडमान पर स्थित है। समझ आ गया। चलिए आगे बात करते हैं। बंगाल की खाड़ी के द्वीपों के बारे में बात हो रही है। इसके बाद बात करेंगे हम यहाँ पर देखेंगे, ये है आपका बांग्लादेश, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है। क्या है? गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है, जिसको हम सुंदरबन का डेल्टा भी कह देते हैं, जो कि विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। सुंदरबन का डेल्टा क्यों कहते हैं? क्योंकि इस क्षेत्र में यानी कि गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में एक सुंदरी नामक एक वनस्पति पाई जाती है। इस सुंदरी नामक वनस्पति के आधार पर ही गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा को सुंदरबन का डेल्टा भी कहते हैं। यहाँ पर बात हो रही है बंगाल की खाड़ी के द्वीपों के बारे में, तो चलिए उसकी तरफ चलते हैं। तो आइए बात करते हैं गंगा सागर द्वीप हुगली नदी के मुहाने पर तथा न्यूमूर द्वीप गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा पर स्थित है। आइए पहले देखते हैं गंगा सागर द्वीप कहाँ पर स्थित है। यहाँ पर देख सकते हैं ये है आपकी, यहाँ पर देख सकते हैं ये है नदी, इस तरह से ये आ रही है हुगली, हुगली चलती चली जाती है यहाँ पर, और हुगली के ठीक यहाँ पर आप देख सकते हैं एक द्वीप है, इसको हम कहते हैं गंगा सागर द्वीप। मैं इसको ब्रैकेट में कर देता हूँ। अब आप एक बार फिर से देख सकते हैं, मैंने बताया कि हुगली नदी के मुहाने पर एक द्वीप है, इसको हम कहते हैं गंगा सागर द्वीप। और गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा के मुहाने पर है न्यू मूर द्वीप, जो कि न्यू मूर द्वीप किसके अंडर में आता है? भारत के अंडर में आता है। लेकिन भारत और आपका बांग्लादेश पर इसमें विवाद चल रहा है कि बांग्लादेश कहता है ये मेरा है और भारत देश कहता है ये मेरा है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, भारत तथा बांग्लादेश के बीच विवाद चल रहा है, क्योंकि ये अभी जस्ट कुछ समय ही हुआ है, ये कुछ समय पहले ही ये न्यू मूर द्वीप निकलकर सामने आया था, ठीक है। चलिए इसके बाद बात करते हैं आगे। यहाँ पर है आपका चेन्नई, एक नज़र डलवा देता हूँ मैं। यहाँ है चेन्नई, चेन्नई के ठीक उत्तर में आपका पड़ता है नेल्लोर या नेल्लूरू, यहाँ पर लिखा है नेल्लोर पड़ता है। तो नेल्लोर के पास एक, आंध्र प्रदेश में ही नेल्लोर के पास एक द्वीप पड़ता है, इसको हम कहते हैं श्री हरिकोटा द्वीप। तो श्री हरिकोटा द्वीप यहाँ पर आप देख सकते हैं, श्री हरिकोटा द्वीप नेल्लोर के पास है। इस द्वीप समूह पर इसरो का अनुसंधान केंद्र है, इन इसरो का अनुसंधान केंद्र स्थित है कहाँ पर? श्री हरिकोटा द्वीप पर। चलिए आगे बात करते हैं। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो का प्रक्षेपण केंद्र है। यानी सतीश धवन धवन अंतरिक्ष केंद्र किसका है? इसरो का एक लॉन्चिंग पैड है। यह आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में स्थित है। आपका सतीश धवन जो अंतरिक्ष केंद्र था, इसका पहले जो नाम था वह था श्रीहरिकोटा लॉन्चिंग पैड, लॉन्चिंग पैड या फिर श्रीहरिकोटा लॉन्चिंग रेंज इसको कहा जाता था। लेकिन होता क्या है कि 2002 में एक वैज्ञानिक होते हैं जिनका नाम था सतीश धवन, सॉरी 2002 में इसरो के पूर्व प्रबंधक और वैज्ञानिक सतीश धवन की मृत्यु के बाद इनके सम्मान में, यानी सतीश धवन के सम्मान में श्री हरिकोटा द्वीप, वो सॉरी श्री हरिकोटा रेंज या श्री हरिकोटा लॉन्चिंग रेंज का नाम बदलकर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कर दिया था। ये लॉन्चिंग रेंज किसका है? आपका इसरो के अंतर्गत है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बंगाली खाड़ी के द्वीपों के बारे में बात हो रही है तो एक हल्की सी चीज़ थोड़ी सी जान लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे, यानी कि फिर व्हीलर द्वीप के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर जो है मैंने दो चीज़ें लिखी हैं, मिसाइलों का परीक्षण कहाँ से होता है और जीएसएलवी और बीएसएल एसएलवी क्या होता है, एसएलवी क्या होता है। तो जीएसएलवी की जो फुल फॉर्म होती है उसे हम कहते हैं भू स्थिर उपग्रह प्रक्षेपण यान, इस इंग्लिश में क्या कहते थे इसको? जीएसएलवी। इसके बाद है उपग्रह प्रक्षेपण यान, ठीक है, उपग्रह प्रक्षेपण यान, इसको हम इंग्लिश में कहते हैं सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल एसएलवी, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं एक द्वीप समूह की, जिसको हम वो द्वीप की बात करते हैं, इसको हम कहते हैं व्हीलर द्वीप। कहाँ पर स्थित है? यहाँ पर उड़ीसा में, ये भुवनेश्वर के पास, यहाँ पर कटक और भुवनेश्वर के आसपास ही एक द्वीप पड़ता है, इसको हम कहते हैं व्हीलर द्वीप। तो व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अबुल कलाम आजाद, वो सॉरी अब्दुल कलाम आइसलैंड या अब्दुल कलाम द्वीप रख दिया गया है। किसका? व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है, जो कि यहाँ पर उड़ीसा के चांदीपुर में स्थित है। इसको यहाँ से यानी कि जो व्हीलर द्वीप है या कहें अबुल कल अब्दुल कलाम द्वीप है, यहाँ से मिसाइलों का परीक्षण किया जाता है। कहाँ से? अब्दुल कलाम द्वीप या व्हीलर द्वीप थे। चलिए आगे बात करते हैं। अब हम बात करते हैं अरब सागर के द्वीपों के बारे में। मैंने भी थोड़ी देर पहले बताया था कि द्वीप द्वीपों को अलग अलग क्षेत्रों में दो तरह से मैंने बांट दिया था कि मैंने बताया था कि एक था बंगाली खाड़ी के द्वीप और दूसरे थे अरब सागर के। मैंने बताया था बंगाली खाड़ी के द्वीप जो है वो अराकान योमा के डूबे हुए भाग हैं, यानी कि समुद्र में जो डूब गए थे उनका भाग है, जबकि अरब सागर के जो जो द्वीप हैं वो प्रवाल भित्तियों के द्वारा निर्मित हैं। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले हम जो बात करेंगे वो होगा लक्षद्वीप के बारे में। चलिए, तो लक्षद्वीप किसके अंडर में आता है? भारत के अंडर में आता है। तो लक्षद्वीप अरब अरब सागरी यह द्वीप है। ठीक है, तो अरब सागरी द्वीपों में लक्षद्वीप लक्षद्वीप समूह में छत्तीस द्वीप हैं, छत्तीस द्वीप हैं जो प्रवाल द्वीपों के उदाहरण हैं, यानी कि जो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, यहाँ पर ये जो ये छोटे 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 द्वीप यहाँ पर स्थित हैं, इनको हम पूरे समूह को या कहें इन सभी को छोटे छोटे द्वीपों को मिलाकर हम क्या कहते हैं, लक्षद्वीप कहते हैं। इसमें कुल छत्तीस द्वीप हैं। कितने द्वीप हैं? छत्तीस द्वीप हैं। समझ में आ गया? चलिए इसके बाद जो कि किसके किससे निर्मित हुए हैं, प्रवाल के द्वारा निर्मित हुए हैं। इनका क्षेत्रफल यानी कि जो लक्षद्वीप है इसका पूरे का क्षेत्रफल कितना है, एक सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर इसका पूरे का क्षेत्रफल है। इनमें से केवल दस द्वीप ही आबाद हैं, यानी कि छत्तीस द्वीपों में से केवल दस द्वीपों पर ही लोग रहते हैं। मैंने बताया था कि बारह सौ आठ जो द्वीप हैं, निर्जन द्वीपों को मिलाकर कुल बारह सौ आठ द्वीप होते हैं, जिनमें से मैंने अभी बताया लक्षद्वीप में से छत्तीस में से सिर्फ दस ही द्वीपों पर लोग रहते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। इसमें मैं जूम कर देता हूँ, मैं आपको यहाँ एक चीज़ दिखा रहा हूँ, इसको कहते हैं आंध्रो द्वीप, यानी कि लक्षद्वीप द्वीप समूह का यहाँ पर आंध्रो द्वीप आप लोगों को दिख रहा होगा। ये लक्षद्वीप समूह का सबसे बड़ा द्वीप है। कौन सा? एंद्रो द्वीप लक्षद्वीप द्वीप लक्षद्वीप का लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है। चलिए यहाँ पर हम हल्का सा चलते हैं लक्षद्वीप की राजधानी की ओर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कवरत्ती, कावारती भी कहीं लिखा मिलेगा और कावारत्ती भी लिखा मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो लिखा उसी पे संतुष्ट हो जाए आप। तो कावारत लक्षद्वीप की जो राजधानी है वह है कवरत्ती, ठीक है, जो कि कवारत्ती द्वीप पर स्थित है। चलिए आगे बात करते हैं। मिनिकॉय दक्षिणतम द्वीप है, यानी कि जो आपका लक्षद्वीप है उसमें कई सारे द्वीप हैं, उनमें आपका एक द्वीप है उसको हम कहते हैं मिनिकॉय, जो कि लक्षद्वीप का ही भाग है। तो लक्षद्वीप जो है वह वो सॉरी जो मिनिकॉय है वह लक्षद्वीप से नौ डिग्री चैनल से क्या होता है, अलग होता है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया नौ डिग्री उत्तरी अक्षांश को हम नौ डिग्री चैनल कहते हैं। क्या कहते हैं? नौ डिग्री चैनल। तो नौ डिग्री चैनल लक्षद्वीप के अन्य द्वीपों से मिनिकॉय को अलग करता है, यानी कि मिनिकॉय जो है वह लक्षद्वीप का ही भाग है, लेकिन लक्षद्वीप के अन्य जो द्वीप हैं उनसे आपका मिनिकॉय को नौ डिग्री चैनल अलग करता है। चलिए आगे बात करते हैं। इसके बाद यहाँ पर स्थित है आठ डिग्री चैनल। यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ डिग्री चैनल। तो आठ डिग्री चैनल द्वारा मालदीव से लक्षद्वीप अलग होता है, यानी कि ये आपका पूरा लक्षद्वीप वाला क्षेत्र है और यहाँ पर एक देश पड़ता है, इसको हम कहते हैं मालदीव। तो इसको हम जूम कर लेते हैं। तो मालदीप मालदीव तथा लक्षद्वीप के बीच में क्या, कौन, कितने डिग्री चैनल है? नौ, आठ डिग्री चैनल। नौ डिग्री किसके बीच में है? मिनिकॉय तथा लक्षद्वीप के बीच में, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। तो जो लक्षद्वीप है उनमें कई सारे द्वीप हैं, जिनमें सबसे उत्तरी द्वीप की यदि बात की जाए तो अमी दीवी द्वीप है। अमी दीवी यहाँ पर आप देख सकते हैं, अमीन दीवी द्वीप समूह। अमीन दीवी द्वीप समूह द्वीप लक्षद्वीप का ही भाग है, जो कि सबसे उत्तरी भाग है। किसका? लक्षद्वीप का। लक्षद्वीप का सबसे उत्तरी भाग क्या है? अमीन दीवी द्वीप समूह, ठीक है। तो यह द्वीप कौन सा? लक्षद्वीप जो है मछली पकड़ने तथा पर्यटन के लिए विख्यात है, यानी कि यहाँ पर लोग दूर दूर से आते हैं, यानी कि पर्यटक यहाँ पर दूर दूर से आते हैं और मछली पकड़ने और यहाँ सैर सपाटा करने। कौन सा? आपका लक्षद्वीप है। चलिए आगे बात करते हैं। अन्य द्वीपों के बारे में भी हम हल्का से देख, देख लेते हैं। मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि पश्चिमी तट पे भी कुछ द्वीप हैं, वो कुछ पूर्वी तट पे भी द्वीप हैं, कुछ पश्चिमी तट पे, तो उनको अलग अलग देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अन्य द्वीपों में, जो है पश्चिमी तटीय द्वीप। तो पश्चिमी तटीय द्वीपों के बारे में हम सबसे पहले बात करते हैं। काठियावाड़ वाला अच्छे क्षेत्र है, यानी कि ये ऊपर है आपका कच्छ और नीचे यहाँ पर क्षेत्र जो पड़ता है उसको हम कहते हैं काठियावाड़ वाला क्षेत्र। तो काठियावाड़ वाले क्षेत्र में दो द्वीप हैं, एक है पीरम द्वीप और भैंसला द्वीप। यानी काठियावाड़ वाले क्षेत्र में दो द्वीप हैं, कौन कौन से मैंने बताया, एक है आपका पीरम पीरम द्वीप और दूसरा है भैंसला। चलिए आगे बात करते हैं। ये है आपकी एक नदी, इसको हम कहते हैं नर्मदा नदी, जो कि यहाँ की खंभाती खाड़ी में रहती है, और ये है आपकी ताप्ती नदी या तापी नदी। तो तापी तथा नर्मदा नदी के मुहाने पर दो द्वीप हैं प्रमुख हैं, वैसे तो कई सारे, इनमें से सबसे पहला है खाड़िया बेट द्वीप और दूसरा है आलिया बेट द्वीप। एक व्यक्ति कह रहा था कि आलिया बेट द्वीप नहीं है, आलिया भट्ट द्वीप है, तो ये नहीं, ये गलत बता रहे हैं आप, आलिया भट्ट द्वीप नहीं है, आलिया बेट है। दिमाग से निकालो, ज़्यादा मूवी वूवी ना देखा करो। तो आलिया बेट द्वीप है, आलिया भट्ट नहीं, ये ध्यान रखना, गलत मत लिख लेना, समझ में आ गया। तो नर्मदा तथा तापी नदी के मुहाने पर दो द्वीप है, कौन कौन से? खाड़िया बेट द्वीप और आलिया बेट द्वीप। इसके बाद बात करते हैं मुंबई के पास में, यहाँ पर है मुंबई, इसको जूम करके दिखा देता हूँ मैं। यहाँ पर है ये मुंबई, मुंबई के पास दो द्वीप हैं, इनको एक है आपका एलिफेंटा द्वीप, दूसरा है सालसेट द्वीप। सालसेट द्वीप पर ही आपका मुंबई बसा हुआ है। इसके बाद इसी के पास एक और द्वीप है, इसको हम कहते हैं बूचर द्वीप। ये हो गया पश्चिमी तटीय द्वीपों के बारे में। अब हम बात करते हैं पूर्वी तटीय द्वीपों के बारे में, जो प्रमुख हैं उनको हम हल्के से देख लेते हैं। न्यूमूर द्वीप और गंगा सागर द्वीप मैंने बता ही दिया था, गंगा डेल्टा पर, ठीक है, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा पर, जो कि हुगली नदी के मुहाने पर वैसे तो आपका गंगा सागर द्वीप है, लेकिन न्यूमूर द्वीप जो है गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा पर है। इसके बाद पंबन द्वीप की बात की जाए तो मन्नार की खाड़ी में स्थित है। ये है आपके मन्नार की खाड़ी, यहाँ पर है मन्नार की खाड़ी और ये है पाक जल संधि। तो यहीं पर एक द्वीप पड़ता है, इसको हम कहते हैं पंबन द्वीप। चलिए इसके बाद बात करते हैं व्हीलर द्वीप के बारे में। तो महानदी तथा ब्राह्मणी नदी के मुहाने पर व्हीलर द्वीप स्थित है। व्हीलर द्वीप कहाँ पर स्थित है? ये है आपकी, ये महानदी आती है इस तरह से कटक होते हुए और यहाँ पर अपना मुहाना बनाती है। तो महानदी तथा ब्राह्मणी नदी के मुहाने पर व्हीलर द्वीप स्थित है। इसको अबुल कल, अब्दुल कलाम द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ से मिसाइल वगैरह क्या होती हैं, उड़ाई मतलब परीक्षण वगैरह किया जाता है। चलिए आगे बात करते हैं। एक द्वीप है, इसको करने के बाद हम समाप्त कर देंगे इसको। ये प्रमुख है, प्रमुख द्वीप है, इसको हम बोलते हैं कच्चा तीवू द्वीप, कच्चा तीवू द्वीप। चलिए समझते हैं इसको, इसका कुछ पचड़ा है इसलिए मैंने इसको अलग से रखा है। तो आइए इसको हम हल्का समझते हैं। पहले तो कच्चा तीवू द्वीप देखते हैं है कहाँ। ये है आपका भारत देश और ये है आपका श्रीलंका। तो श्रीलंका तथा भारत के बीच में यहाँ पर पड़ती है एक क्षेत्र, इसको हम कहते हैं मन्नार की खाड़ी। तो मन्नार की खाड़ी में कच्चा तीवू द्वीप था। तो मन्नार की खाड़ी में स्थित है द्वीप 1974 में श्रीलंका को दे दिया जाता है भारत की तरफ से। होता क्या है, इसकी हिस्ट्री रही है कुछ लंबी चौड़ी, उसको हम हल्के समझते हैं। होता क्या था कि जब भारत और श्रीलंका अंग्रेजों के गुलाम थे, यानी अंग्रेजों ने भारत देश और श्रीलंका को जब गुलाम बना रखा था, तब जब इस गुलामी की स्थिति के समय इस द्वीप पर यानी कच्चा तीवू द्वीप पर अंग्रेजों का कब्जा था। लेकिन 1947 में जब श्रीलंका आज़ाद हो जाता है, यानी उन्नीस सौ यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है आपका कच्चा तीवू द्वीप, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। चलिए तो मैंने क्या बताया, जब 1947 में आपका भारत देश आज़ाद हो जाता है और 1948 में श्रीलंका आज़ाद हो जाता है, तो दोनों देश इस द्वीप पर यानी कच्चा तीवू द्वीप पर अपना अपना अधिकार जता रहे थे। लेकिन जब ज़्यादा विवाद बढ़ा तो हुआ क्या कि भारत की जो भारत ने क्या किया कि ऐसा सोच विचार करने के बाद थोड़ा सोचा कि यार ऐसा है, पंगा ना करो, ज़्यादा हुअल्ला ना बचाओ, इसमें कोई खास फ़ायदा नहीं है, आप ऐसा करो, हमारे पड़ोसी देश हैं, हमारे संबंध में अच्छे बने रहेंगे, इसलिए हमने क्या किया, श्रीलंका को दे दिया। कब दे दिया? 1974। लेकिन ये बात संसद में, वो सॉरी, ये बात संविधान में लिखी गई है कि यदि किसी देश से कोई वो लेना है, मतलब किसी देश का कोई क्षेत्र ग्रहण करना है या फिर किसी देश को कोई क्षेत्र देना है, यानी कि किसी को एक इंच भी जमीन देनी है, तो आपको संसद से उसका अनुमोदन करवाना होगा, तब माना जाएगा ऑफिशियल कि हाँ ये वाला जो क्षेत्र है वो हमने पाकिस्तान को दे दिया या श्रीलंका को दे दिया। लेकिन मैंने क्या बताया, 1974 में कच्चा तीवू द्वीप श्रीलंका को दे तो दिया, लेकिन केस के तहत दे दिया था, दे श्रीलंका को कार्रवाई आदेश के तहत श्रीलंका को दे दिया यह द्वीप, लेकिन इसका संसद द्वारा अनुमोदन या कहें अप्रूवल नहीं किया गया था। इसलिए इस आधार पर यानी कि अप्रूवल न होने के कारण संसद में इसको जब यानी कि संसद में जब अप्रूवल ही नहीं किया, यानी कि तो मान्य होगा ही नहीं कि आपने किसी को कुछ दिया है, यानी कि आपके पास कोई प्रूफ तो नहीं है, क्योंकि कोई भी लेन देन होगा किसके, संसद के संसद में कानून बनाकर ही कोई किसी को क्षेत्र दिया जा सकता है और किसी से क्षेत्र लिया जा सकता है, ठीक है। जब कोई संसद में अनुमोदन नहीं किया, इसी आधार पर जब अनुमोदन करने के कारण इस आधार पर इस हस्तांतरण की वैधानिकता को क्या था, भारत के उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी गई। मैंने अभी बताया था कि कोई भी यदि कोई चीज़ ली जाती है, कोई चीज़ दी जाती है, तो आपको संसद से क्या करना होगा, अनुमोदन करवाना होगा, यानी कि वहाँ पर आप प्रस्ताव पेश करेंगे और उसका क्या होगा, अप्रूवल होगा, तभी वह चीज़ किसी को दी या ली मानी जा सकती है। लेकिन इस संसद में किसी भी तरह का कोई कानून नहीं बना है, इसलिए इसको उच्चतम न्यायालय में क्या किया गया था, उच्चतम न्यायालय में इसको क्या किया गया है, चुनौती दी गई थी। इतना ये कच्चा तीबू के बारे में काफ़ी है। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, उन्नीस सौ चौहत्तर में भारत को, भारत के द्वारा इसे श्रीलंका में दे, श्रीलंका को दे दिया गया था। इसका इतिहास मैंने बताया था कि ये जब भारत देश और श्रीलंका गुलाम थे तब इस पर कब्जा किसका था, आपका अंग्रेजों का कब्जा था। जब अंग्रेज ने भारत और श्रीलंका को आज़ाद कर दिया तो इस कच्चा तीबू द्वीप पर क्या हुआ, भारत और दोनों का आपस में झगड़ा हुआ, यानी कि वो कह रहा था मेरा है और श्रीलंका कह रहा था मेरा है, भारत कह रहा है मेरा है, तो ज़्यादा विवाद न बढ़े इसलिए क्या कर दिया था, उन्नीस सौ चौहत्तर में ही दे दिया गया था। ये हो गया कच्चा तीबू के बारे में। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए साथियों बात करते हैं अपवाह तंत्र या नदी तंत्र के बारे में, ठीक है। तो आइए समझते हैं ड्रेनिंग सिस्टम के बारे में, अपवाह तंत्र या नदी तंत्र के बारे में। तो भारत जो देश है उसमें दो प्रकार के अपवाह तंत्र हैं, एक तो हिमालयी अपवाह तंत्र और दूसरा है प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। हिमालयी अपवाह तंत्र वो है जो हिमालय से निकलने वाली नदियां हैं, प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र वो है जो दक्षिण भारत की प्रमुख नदियां हैं, यानी पश्चिमी घाट और पूर्वी भारत की जो नदियां हैं उनको प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र कहते हैं, ठीक है। तो हिमालयी अपवाह तंत्र उसको तीन भागों में बांटा जाता है, सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र को। और जबकि प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र को दो भागों में बांटा जाता है, यानी कि अरब सागर में जल गिराने वाली नदियाँ और बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियों के रूप में इन्हें बांटा जाता है, ठीक है। तो अपवाह तंत्र को हम समझते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अपवाह। अपवाह क्या होता है, मान लीजिए कोई नदी है, वह एक निश्चित दिशा में अपने जल का क्या करती है, प्रवाह करती है, यानी कि यहाँ से जल को क्या ले जाती है, अपने मुहाने तक ले जाती है। तो जो अपना यानी कि जो नदी है अपनी वाहिका में, यानी कि निश्चित वाहिका में अपना जल का प्रवाह किसी निश्चित दिशा में करती है, उस जल प्रवाह को क्या कहते हैं, अपवाह कहते हैं। यानी कि मान लीजिए, क्योंकि जाहिर सी बात है नदी है और किसमें बहेगी, वो अपनी घाटी में बहेगी। घाटी होती है नाली नुमा होती है, नाली हम बड़े स्तर की जो नाली बहुत बड़े बड़े कई किलोमीटर दूर की फैली हुई वाहिका कह सकते हैं हम इनको। तो इसको मैं किताबी भाषा में बता रहा हूँ कि निश्चित वाहिकाओं के माध्यम से हो रहे जल प्रवाह को क्या कहते हैं, अपवाह कहते हैं। यानी कि गंगा नदी है, गंगा नदी ऊपर से हिमालयी क्षेत्र से निकलती है और यहाँ से आपके उत्तराखंड, उत्तराखंड के बाद उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बाद यहाँ पर कुछ हिस्सा आपका झारखंड में, बिहार में और पश्चिम बंगाल में जाते जाते आपका बांग्लादेश में क्या कर जाती है, ये प्रवेश कर जाती है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो चलती है नदी, यहाँ से लेकर यहाँ तक जब ये नदी बहती है तो इसको क्या कहते हैं, अपनी निश्चित दिशा में क्या कर रही है, जल का प्रवाह कर रही है। जब जल का प्रवाह कर रही है तो इसको हम क्या कहेंगे, अपवाह कहेंगे। लेकिन अपवाह तंत्र क्या होता है, ये क्या हो गई, ये अकेली नदी तो बह के आ ही रही है, लेकिन जब ये अपवाह तंत्र होता है, अकेला अकेली नदी बह रही है तो उसको अपवाह कहेंगे। लेकिन इस नदी की कुछ सहायक नदियाँ भी होती हैं। एक नदी है जैसे कि यहाँ पर रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, इस तरह से नदियाँ हो गई। यहाँ पर चंबल, बेतवा, कैन, सिंध, ये फलाना ढिमका तमाम नदियाँ हो गई। अब इनकी चेंज यमुना की कुछ सहायक नदियाँ मान लो, यमुना की जैसे चंबल हो गई, चंबल की कुछ सहायक नदियाँ मान लो जैसे बेतवा हो गई, कैन हो गई। तो इस तरह से ये जो नदियाँ हैं, जब नदियों नदियों का एक जाल सा बन जाता है, जब नदियों का जी जाल बन जाता है तो इसको हम कहते हैं अपवाह तंत्र। यानी कि इन वाहिकाओं के, यानी कि एक अकेली नदी बहती है तो एक अकेली नदी जब बहती है तो उसको अपवाह कहते हैं। जब नदियों का एक जाल का निर्माण पूरा हो जाता है तो हम उसको अपवाह तंत्र कहते हैं। यानी कि इन अपवाहों या इन वाहिकाओं के जाल को अपवाह तंत्र कहते हैं। समझ में आ गया? फिर से मैं बता दे रहा हूँ कि कोई नदी होती है जब एक निश्चित दिशा में अपना जल का प्रवाह करती है तो उसको अपवाह कहते हैं। चलिए, तो इस अपवाह तंत्र किसी भी देश के जल संसाधन की मात्रा का तथा सिंचाई क्षमता के साथ साथ जल परिवहन तथा बस्तियों के विकास का भी क्या होता है, निर्धारण होता है। कैसे होता है कि जैसे मान लीजिए गंगा में, भारत देश आप जानते हैं कि गजब गजब की नदियां, यानी कि भारत का जो क्षेत्र है वो कम ऐसा क्षेत्र है जहाँ सूखाग्रस्त है, यानी कि जहाँ पानी की किल्लत है। जैसे कि आपका रेगिस्तानी क्षेत्र जो कि आपका क्या बोलते हैं, राजस्थान वाले क्षेत्र है। वैसे तो आप जानते हैं गंगा गंगा, ब्रह्मपुत्र, चंबल, बेतवा, कैन, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी और दक्षिण में आप इस ओर जाती है जो अरब सागर में गिरती है आपकी कृष्ण, वो नर्मदा, तापी, भादर, ये वो फलाना ढमका, तमाम तरह की नदियाँ। यानी कि भारत में पानी की कमी नहीं है, बस ये है कि थोड़ा सा कहीं ज़्यादा कहीं कम है, ये हल्का सा हो सकता है। तो क्या समझ में आया कि अपवाह तंत्र अगर किसी देश का मजबूत है, यानी कि वहाँ पर अपवाह तंत्र उस देश का कैसा है, यानी कि अपवाह तंत्र अच्छा है, उसमें अच्छे खासा जल जाता है। जैसे कि गंगा नदी है तो अच्छा खासा जब जल जल आता है तो उसमें जब जब साल भर नदी बहती है तो साल भर नदी बहती है तो ऊपर से काट काट कर मलबा लाएंगी, मलबा लेकर यानी कि बढ़िया बढ़िया हिमालय क्षेत्र से मिट्टी लेकर आएंगी, ताज़ा ताज़ा एकदम बनी हुई। जब ताज़ा ताज़ा मिट्टी लाएंगी तो अपनी नदी घाटियों में क्या करेंगी, अपने चारों ओर बिछा देंगी। जब नदी घाटियों को चारों ओर बिछा देंगी तो वो क्या होता है, उससे उपजाऊ मिट्टी, उपजाऊ भूमि का निर्माण होता है। जब उपजाऊ भूमि का निर्माण होता है तो वहाँ पर कृषि बहुत अच्छी होती है। जब कृषि अच्छी होती है तो वहाँ पर अन्न पैदा हो जाता है। अन्न जब पैदा होता है तो वहाँ पर लोगों की जो अन्न का जो समस्या होती है वो कम हो जाती है। जब अन्न की समस्या कम हो जाती है तो लोगों को क्या लगता है, अच्छा लगता है। जब अच्छा लगता है तो उस जो मैदानी क्षेत्र होता है, यानी कि जो नदी घाटी के आसपास का जो क्षेत्र होता है वहाँ पर लोग ज़्यादा रहते हैं। यही एक कारण है कि जो उत्तर भारत का मैदान है, जिसमें आपका गंगा का जो मैदान है, गंगा नदी का जो मैदान है, ठीक है, तो गंगा नदी का मैदान भारत का अन्न भंडार कहलाता है, क्योंकि ये साल भर बहती है, साल भर मिट्टी ऊपर से काट कर लाती है और अपना आसपास के घाटियों में क्या करती है, घाटियों के ऊपरी क्षेत्र में क्या करती है, आसपास के क्षेत्रों में मिट्टी को फैला देती है। इससे एक उपजाऊ मैदान का निर्माण होता है। समझ में आ गया ना, इससे किस तरह से पता चलता है, यानी कि अपवाह तंत्र कैसे कैसे हैं, उसमें पानी की पानी कितना है, उसमें कितने समय तक ये बहती है और उसका बहाव कैसा है, इससे क्या रहता है, वहाँ की सिंचाई क्षमता का पता चलता है, वहाँ की कृषि के बारे में पता चलता है, जल परिवहन के बारे में पता चलता है, बस्तियों के बारे में पता चलता है। इस तरह की चीज़ें आपकी अपवाह तंत्र पर ही निर्धारित होती हैं। जैसे कि आपके मान लीजिए पाकिस्तान में एक प्रमुख नदी है जिसका नाम है सिंधु नदी। सिंधु नदी जाती है आपकी पाकिस्तान में। अगर सिंधु नदी का भारत देश अगर पानी रोक लेता तो पाकिस्तान में क्या होता है, हाहाकार मच जाता है, यानी कि वो भौंकता तो है बहुत भयंकर भयंकर। अगर हम उसका हल्का सा पानी रोक दे, पहली बात तो पानी रोका नहीं जा सकता, हल्का पूरा रोका जा सकता है, किसी नदी का बहाव नहीं रोका चेंज किया जा सकता। ये नहीं कि आप पानी मान लीजिए गंगा नदी ये बह रही है, अब हमें समझ में नहीं आ रही, उत्तर प्रदेश से हमारा झगड़ा हो गया, हमने क्या कर दिया, उत्तर प्रदेश गंगा नदी का बहाव किस ओर कर दिया, हमने हरियाणा की तरफ कर दिया, है तो ऐसा नहीं हो सकता। पानी पानी का एक अपना निश्चित बहाव होता है और वो उसी में ही चलती है। तो चलिए आगे बात करते हैं। ठीक है, अपवाह और अपवादन समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं जल ग्रहण क्षेत्र क्षेत्र या कहें कैचमेंट एरिया और अपवाह द्रोणी। तो जल ग्रहण क्षेत्र या अपवाह द्रोणी क्या होता है, तो एक नदी, मान लीजिए कोई नदी है, एक नदी जब किसी विशिष्ट क्षेत्र से अपना जल बहा कर लाती है तो उसे उस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र कहते हैं। जैसे समझ लीजिए कि गंगा नदी है, ऊपर हिमालय क्षेत्र से निकलती है, सिर्फ गंगा नदी की सहायक नदियों के बारे में बात नहीं करूंगा यहाँ पर, जल ग्रहण क्षेत्र में तो गंगा नदी है और वो यहाँ पर इस तरह से बहती हुई आती है और उत्तर उत्तराखंड के बाद उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बाद यहाँ पर बिहार, बिहार का हल्का सा भाग आपका झारखंड में जाता है, झारखंड के बाद ये पश्चिम बंगाल में, और क्या होता है ये बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। ठीक है, तो जो ऊपर से हिमालय क्षेत्र से जो गंगा नदी निकली है, हिमालय क्षेत्र से आपके मुहाने तक, इसको हम क्या कहेंगे, जल ग्रहण क्षेत्र कहेंगे। क्या कहेंगे, जल ग्रहण क्षेत्र कहेंगे। लेकिन एक नदी तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा अपवाहित क्षेत्र को अपवाह द्रोणी कहेंगे। यानी कि उसकी जो सहायक नदियां हैं, अब अब इसमें क्या करेंगे हम, सहायक नदियां भी जोड़ लेंगे, जैसे यमुना है, चंबल है, बेतवा है, केन है, तमसा है, सोन है, गोमती है, घाघरा है, गंडक है, तीस कोसी है और ये महानंदा है, इस तरह की नदियां हैं। तो एक जाल का जब निर्माण करती है तो इसको हम क्या कहते हैं, अपवाह द्रोणी कहते हैं। यानी कि ये वाला जो क्षेत्र बन गया, क्या बन गया, अपवाह द्रोणी बन गया। यानी जलग्रहण क्षेत्र क्या होता है, एक नदी जब स्वयं अपने किसी क्षेत्र से, विशेष क्षेत्र से बहती है तो वो जितना पानी ले जा सकती है उसको हम कहते हैं जलग्रहण क्षेत्र। लेकिन जब किसी जब किसी क्षेत्र की किसी जब किसी नदी की उसकी सहायक नदियां भी उसमें जुड़ जाती हैं, और सहायक नदियां तो आप जानते हैं ना, जैसे आप गंगा नदी किन क्षेत्रों से जाती है, गंगा नदी केवल आपकी उत्तराखंड, आपका उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल, बिहार, ये चार पांच राज्यों में जाती है। लेकिन यदि जल द्रोणी की अगर बात की जाए तो आपकी यमुना नदी किस किन क्षेत्रों से जाती है, आपके हिमाचल प्रदेश में भी बहती है, हरियाणा में बहती है और दिल्ली में भी जाती है। इस तरह से चंबल की अगर बात करी जाए तो चंबल आपकी मध्य प्रदेश से मध्य प्रदेश में बहती है, आपकी राजस्थान में भी बहती है। तो इस तरह से इसका जो जल ग्रहण अपवाह द्रोणी की यदि बात की जाए तो बहुत बड़े क्षेत्र में फैल जाती है। चलिए <coughs> तो जल विभाजक क्या होता है समझते हैं इसको। एक अपवाह द्रोणी को दूसरे से अलग करने वाली सीमा को क्या कहते हैं, जल विभाजक कहते हैं। जैसे मान लीजिए ये गंगा नदी है, गंगा नदी का क्षेत्र ये इस तरह से यहाँ से लेकर इतना इसका अपवाह द्रोणी है, क्योंकि इसकी सहायक नदियाँ इस क्षेत्र में फैली हुई हैं, तो ये गंगा नदी का क्षेत्र हो गया। इसके बाद बात करें ये वाला क्षेत्र, तो ये यहाँ पर आपका ब्रह्मपुत्र नदी वाला हो गया। तो ब्रह्मपुत्र नदी और गंगा नदी के बीच में जो जल जो दोनों नदियों के अपवाह द्रोणी को जो अलग करता है भाग, उसको जल विभाजक कहते हैं। यानी कि जो प्रायद्वीपीय नदियां, यानी कि अगर बात करें उत्तर भारत की नदियों और दक्षिण भारत की नदियों के बारे में, तो ये वाला जो क्षेत्र है, इस तरह से मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला जो क्षेत्र है वह उत्तर भारत की नदियां तथा दक्षिण भारत की नदियों के लिए जल विभाजक का कार्य करता है। ठीक है, तो बड़ी नदियों के जलग्रहण क्षेत्र को नदी द्रोणी कहते हैं, यानी कि जैसे गंगा है, ब्रह्मपुत्र है, सिंधु है, तो इनके इन नदियों के जलग्रहण क्षेत्र को नदी द्रोणी कहा जाता है, यानी कि रिवर बेसिन कहा जाता है। जबकि छोटी छोटी नदियां जैसे कि आपकी चंबल हो गई, काली सिंध हो गई, और छोटी छोटी नदियों के क्षेत्र को हम क्या कहते हैं, छोटी छोटी नदियों या नालों के क्षेत्र को हम जल संभर कहते हैं। ठीक है, बड़ी द्रोणी और तथा जल संभर में हल्का सा समझ लेते हैं। बड़ी नदियों के जल ग्रहण क्षेत्र को नदी द्रोणी कहा जाता है, जबकि छोटी नदियों तथा नालों के द्वारा अपवाहित क्षेत्र को जल संभर कहा जाता है। चलिए बात करते हैं भारत की नदियों के बारे में, भारतीय अपवाह तंत्र के बारे में, या फिर भारतीय जो भारत में नदियां बहती हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे, वैसे मैं एक बार फिर से बता देते हैं भारत की नदियां किस तरह से हम पढ़ेंगे, इन्हें अपवाह तंत्र के बारे में बांट के पढ़ेंगे। जैसे हिमालयी अपवाह तंत्र, हिमालयी अपवाह तंत्र में तीन नदियों को शामिल किया जाता है, गंगा, ब्रह्मपुत्र और आपका सिंधु नदी। तो गंगा की सहायक नदियाँ तथा गंगा तथा उसकी सहायक नदियाँ, ब्रह्मपुत्र तथा उसकी सहायक नदियाँ और आपकी सिंधु तथा उसकी सहायक नदियाँ। ठीक है, इसके बाद दक्षिणी भारत क्या कहते हैं कि प्रायद्वीपीय पठा, वो प्रायद्वीपीय हिमालयी, वो प्रायद्वीपीय प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र है, उसके बारे में पढ़ेंगे। उसमें कैसे पढ़ेंगे, अरब सागर में जल गिराने वाली नदियाँ और आपकी बंगाली खाड़ी में जल गिराने वाली नदियों के बारे में। तो बंगाली खाड़ी में जल गिराने वाली नदियाँ कौन कौन सी हो गई आपकी, जैसे दामोदर हो जाती है, ब्राह्मणी हो जाती है, बैगई हो जाती है और ताम्रपर्णी हो जाती है, महानदी हो जाती है आपकी, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी और पेन्नार, जिसको हम पेन्ना नदी भी कहते हैं। अब अरब सागर में जल गिराने वाली नदियों के बारे में बात करेंगे तो जैसे कि ताप्ती हो जाती है, नर्मदा हो जाती है, माही हो जाती है और भदर नदी हो जाती है, सतरंजी नदी हो जाती है, शरावती नदी हो जाती है, ज्वारी नदी हो जाती है, मांडवी नदी हो जाती है और और भी कोई पेमन पंबा नदी हो जाती है, पेरियार नदी हो जाती है आपकी। पेरियार के बाद और अगर बात करें तो भरतपुर नदी, तो ये किसमें निकाल डालती है अपना जल, अपने बंगाली खाड़ी में। समझ आ गया? तो इस तरह से हम लोग इन नदियों के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं, तो भारत में उच्चावच के आधार पर दो अपवाह तंत्रों का विकास हुआ है, हिमालयी अपवाह तंत्र तथा प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। ठीक है, तो चलिए समझते हैं। सबसे पहले हिमालयी अपवाह तंत्र के बारे में बात करते हैं। हिमालयी अपवाह तंत्र में तीन नदियों को शामिल किया जाता है, गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदी। ठीक है, तो हिमालयी अपवाह तंत्र में समझेंगे तो हिमालयी अपवाह तंत्र जो है या हिमालयी नदी तंत्र जो है, इंडो ब्रह्म परिकल्पना के आधार पर किन्हीं कारणों से ये तीन भागों में बट जाता है, यानी टूटकर बिखर जाता है, जिससे तीन नदी तंत्रों का क्या होता है, विकास होता है। पहले ये एक ही नदी तंत्र था। ठीक है, तो इसमें तीन नदी तंत्र कौन कौन से, सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। सबसे पहले बात करेंगे सिंधु नदी तंत्र के बारे में। तो आइए सिंधु नदी तंत्र के बारे में समझते हैं।
चलिए तो सबसे पहले बात करते हैं सिंधु नदी तंत्र के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं सिंधु के बारे में। सिंधु नदी कहाँ से आती है, कौन-कौन से क्षेत्रों से बहती है और ये कैसी नदी है। तो सिंधु नदी जो है एक अंतर्राष्ट्रीय नदी है। अंतर्राष्ट्रीय नदी कौन सी होती है? वह नदी जो दो या दो से अधिक देशों से होकर बहती है। तो सिंधु नदी कहाँ से निकलती है? आपकी तिब्बत वाले क्षेत्र में। तिब्बत जो कि आपका आप चीन वाला क्षेत्र माना जाता है क्योंकि चीन उस पर कब्जा जताता है, तो चीन, भारत और पाकिस्तान तीन देशों से हो गई, ठीक है। तो चलिए समझते हैं। तो सिंधु नदी यह तिब्बत में कैलाश पर्वत श्रेणी से बोखरचू नामक ग्लेशियर के पास से तिब्बती क्षेत्र से निकलती है। मैं आपको बता देता हूँ, कैलाश पर्वत श्रेणी से बोखरचू नामक ग्लेशियर के पास से तिब्बती क्षेत्र से निकलती है। ये मैं आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ। ये है आपका कैलाश पर्वत श्रेणी। कैलाश पर्वत श्रेणी, कैलाश पर्वत श्रेणी के ठीक उत्तर में चलेंगे तो यहाँ पे सेंगे खंबव नाम की एक नदी है जिसको सिंधु नदी के नाम से जाना जाता है भारत देश में, ठीक है। तो कैलाश पर्वत की उत्तरी भाग पर, यानी कैलाश पर्वत के उत्तरी भाग पर एक नदी है, एक हिमनद है जिसको हम कहते हैं बोखरचू। तो बोखरचू के पास से आपकी सिंधु नदी निकलती है। जब तिब्बती क्षेत्र से आपकी सिंधु नदी निकलती है तो इसको यहाँ पर सिंगी खम्बाम, सिंगी खम्बान या शेरमुख नदी कहा जाता है। यह नदी 2800 किलोमीटर लंबी है, जिसमें से 2800 किलोमीटर लंबी में से लंबाई में से 709 किलोमीटर भारत में प्रवाहित होती है। यानी कि जो सिंधु नदी है वो कितनी लंबाई है उसकी 2800 किलोमीटर है, जिसमें से 2800 में 709 किलोमीटर ही वह भारत में बहती है, ठीक है। चलिए, तो सिंधु नदी का संग्रहण क्षेत्र या जलग्रहण क्षेत्र की अगर बात की जाए तो सिंधु नदी का जलग्रहण क्षेत्र ग्यारह लाख पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। यानी कि यहाँ से सिंधु नदी जो है कैलाश पर्वत श्रेणी के उत्तर से उत्तर पश्चिमी क्षेत्र से निकलती है और यहाँ पर पूरा जो क्षेत्र है इसकी सहायक नदियों के द्वारा ये पूरा क्षेत्र का निर्माण होता है। ये पूरा जो क्षेत्र है ये क्या कहलाता है? जलग्रहण क्षेत्र। यानी कि पूरा क्षेत्र जो कि है कितना है? ग्यारह लाख पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर। ग्यारह लाख पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर में से तीन लाख इक्कीस हजार, इक्कीस हजार, तीन लाख इक्कीस हजार वर्ग किलोमीटर भारतीय क्षेत्र में फैला हुआ है। चलिए आगे बात करते हैं। हाँ, तो यह नदी कौन सी नदी? सिंधु नदी जो है लद्दाख व जास्कर श्रेणियों के बीच से उत्तर पश्चिमी सीमा में बहती हुई लद्दाख और बल्तिस्तान में बल्तिस्तान से गुजरती है। सिंधु नदी की बाईं ओर से मिलने वाली नदियों में पंजाब की पांच नदियां हैं, जिनमें है आपकी सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब, झेलम। ये पांच नदियां मिलकर पंच नद का निर्माण करती हैं। इसको मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। तो मैंने आप लोगों को क्या बताया? मैंने बताया कि आपकी जो तिब्बती तिब्बत का पठार है उस पर एक पर्वत श्रेणी है, उसको हम कहते हैं कैलाश पर्वत श्रेणी। कैलाश पर्वत श्रेणी के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र से एक हिमनद है, उसको कहते हैं बोखरचू। बोखरचू के पास से आपकी जो तिब्बत में से एक नदी निकलती है जिसको कहते हैं सेंगे खम्बान नदी, जो कि भारत में जैसी प्रवेश करती है सिंधु नदी के नाम से जाना जाता है इसे। वैसे भारत में जैसी प्रवेश करती है तो भारत में जैसी प्रवेश करती है यहाँ पर घुसती है और जास्कर और लद्दाख श्रेणियों के बीच में होते हुए यह आपकी जम्मू कश्मीर में चलती है, उसके बाद बल्तिस्तान यानी कि लद्दाख वाला क्षेत्र पार करती है, बल्तिस्तान वाला क्षेत्र पार करती है और यहाँ पर ये इस तरह से दक्षिण पूर्व की ओर फिर से दक्षिण पश्चिम की ओर मुड़ जाती है और यहाँ पर ये पहुँचती है पाकिस्तान में। पाकिस्तान के बाद ये आपका यहाँ पर कराची होते हुए ये बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। तो ठीक है, और इसकी कुछ सहायक नदियाँ हैं जो कि इसके ये बाएं तट से मिलती हैं, यानी कि दायां और बाएं कैसे जानते हैं, यानी कि ये मान लीजिए मुंह है तो इसका ये है दायां यानी कि राइट और ये है बायां यानी कि लेफ्ट। तो इसकी बाएं तट से कुछ नदियां मिलती हैं जो कि पंचनद का निर्माण करती हैं, जो कि प्रमुख हैं। इनमें मैंने कौन कौन सी बताई आपकी, यहाँ पर देख सकते हैं सतलज सबसे पहले, उसके बाद है यहाँ पर रावी, उसके बाद है ब्यास, उसके बाद है चेनाब, उसके बाद है झेलम, यानी कि पांच नदियाँ हैं जो कि इसके बाएं तट से आकर मिलती हैं। ठीक है, ये नदियाँ पाकिस्तान में, यानी कि ये जो नदियाँ हैं पांचों नदियाँ मिलकर पाकिस्तान के मिठानकोट में कहाँ पर मिल जाती हैं, सतलज नदी से मिल जाती हैं। ठीक है, बाईं ओर से मिलने वाली अन्य नदियां भी हैं जिनमें आपकी हैं जास्कर, सियांग और सिगार, यानी कि जास्कर ये भी आपकी बाएं तट से मिलती है सतलज नदी में। एक और नदी है इसको हम कहते हैं सियांग, एक और नदी है इसको हम कहते हैं सिगार। दाएं तट की अगर बात की जाए, ये तो बाएं तट की हो गई, दाएं तट की अगर नदियों के बारे में बात की जाए तो यह इनमें प्रमुख नदी है आपकी सियोक नदी है, गिलगित नदी है, स्वात नदी है, काबुल नदी है, कुर्रम नदी है और गोमल नदी है। कौन कौन सी हैं? सियोक, काबुल, कुर्रम, गोमल और गिलगित प्रमुख नदी हैं जो कि बाएं दाएं तट से आकर मिलती है, यानी सीधे जो सीधे हाथ का जो तट है उसकी ओर से जो नदियाँ मिलती हैं वो आपकी सियोक, काबुल, कुर्रम, गोमल और गिलगित है। और बाएं तट की अगर बात की जाए तो पांच नदियां आकर मिलती हैं, सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब, झेलम, और इसके अलावा भी कुछ दो तीन नदियां हैं, जास्कर, सियांग, सिगार। ठीक है, तो चलिए आगे बात करते हैं। तो एक एक करके इसकी सहायक नदियों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहली जो इसकी सहायक नदी यानी सिंधु नदी की सबसे प्रमुख सहायक नदी है, प्रमुख तो नहीं है, सबसे पहली जो सहायक नदी है उसको हम कहते हैं झेलम नदी। तो झेलम नदी की अगर बात की जाए तो झेलम नदी जो है यहाँ पर है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में वो सॉरी यह नदी जम्मू कश्मीर के कश्मीर घाटी के दक्षिण पूर्व में स्थित एक जिला है, इसको हम कहते हैं अनंतनाग। तो जम्मू कश्मीर घाटी वो कश्मीर घाटी के अनंतनाग जिले के बैरीनाग के पास एक झील है, उसको हम कहते हैं शेषनाग झील। तो आपकी कश्मीर घाटी के बैरीनाग के पास शेषनाग झील से आपकी झेलम नदी निकलती है। यह नदी जैसे यहाँ से निकलती है, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, फिर से मैं बता देता हूँ। तो आइए इसको मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ। ये है आपका कश्मीर, जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में यहाँ पर है कश्मीर घाटी। कश्मीर घाटी में एक जिला पड़ता है अनंतनाग। यहाँ पर आप देख सकते हैं अनंतनाग के पास एक बैरीनाग करके जगह है, वहाँ पर बैरीनाग में बैरीनाग के पास में एक झील है, उसको हम कहते हैं शेषनाग झील। तो शेषनाग झील से आपकी झेलम नदी निकलती है और यहाँ पर प्रवेश कर जाती है। ये इस तरह से बैरीनाग के पास से बैरीनाग के पास से शेषनाग झील से ये नदी निकलती है और ये बहती हुई आपकी जम्मू कश्मीर में बुलर झील से होती हुई या कहीं बुलर झील का निर्माण करती है। उसके बाद ये आगे बढ़ जाती है और चेनाब नदी में जाकर मिल जाती है। ठीक है, तो यह नदी कश्मीर घाटी के दक्षिण पूर्व में स्थित अनंतनाग जिले के बेरीनाग के पास शेषनाग झील से निकलती है। यह बुलर झील से होती हुई पाकिस्तान के पास एक महाखड्ड का निर्माण करती है और ट्रिगमू के पास, ट्रिगमू या ट्रिमू के पास यह दाएं तट पर चिनाब नदी से आकर मिल जाती है। यानी कि जो झेलम नदी है यह भारत तथा पाकिस्तान के बीच में क्या करती है, सीमा का निर्माण करती है और ऐसे हुए बहती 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 पाकिस्तान में ट्रिमू के पास यह चिनाब नदी के दाएं तट पर मिल जाती है। यह भारत तथा पाकिस्तान के बीच सीमा का निर्धारण करती है। चलिए आगे नदी के बारे में बात करते हैं। इसको हम कहेंगे रावी नदी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है रावी नदी। यहाँ पर तो यह नदी हिमाचल प्रदेश की कुल्लू पहाड़ियों के रोहतांग दर्रे से निकलती है। यानी कि यह है आपका हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में यहाँ पर एक कुल्लू घाटी, कुल्लू घाटी के पास यहाँ पर एक रोहतांग दर्रा, यहाँ पर एक रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा से आपकी कौन सी नदी निकलती है, रावी नदी निकलती है। ठीक है, तो यह नदी हिमाचल प्रदेश कुल्लू पहाड़ियों से रोहतांग दर्रे से निकलती है। इस घाटी को, यानी कि जिस घाटी में यह बहती है उस घाटी को चंबा घाटी कहा जाता है। आपकी रावी नदी सराय सिंध के पास चिनाब नदी के बाएं तट पर आकर मिल जाती है। झेलम नदी कौन से तट पर मिलती है, दाएं तट पर। ये कौन से तट पर मिलती है, बाएं तट पर मिलती है। चलिए आगे बात करते हैं, ब्यास नदी के बारे में बात करते हैं। तो आपका यह नदी, यह नदी भी कौन सी, आपकी जो ब्यास नदी है, यह भी रोहतांग दर्रे के पास एक जलकुंड है, उसको हम कहते हैं ब्यास कुंड। तो रोहतांग दर्रे के पास ब्यास कुंड से यह नदी निकलती है। यह नदी कुल्ली कुल्लू घाटी से गुजरते हुए हरके के पास सतलज नदी में मिल जाती है। मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, यहाँ पर है आपका रोहतांग दर्रा, ये आप देख सकते हैं। रोहतांग दर्रा के पास यहाँ पर एक जगह है, उसको हम कहते हैं ब्यास कुंड। तो ब्यास कुंड से रोहतांग दर, ब्यास कुंड से यह नदी निकलती है और इस तरह से ये अमृतसर होते हुए यहाँ पर लाहौर के पास, ये यहाँ पर हरके लाहौर के पास पार करने के बाद यहाँ पर एक जगह पड़ती है, उसको कहते हैं हरके बैराज। ठीक है, तो हरके के पास यह सतलज नदी में मिल जाती है। चलिए आगे बात करते हैं। इसके बाद प्रमुख और आखिरी नदी के बारे में बात करते हैं, यह सतलज नदी। सतलज नदी क्या है कि ये आपका कैलाश पर्वत श्रेणी जो कि तिब्बत वाले क्षेत्र में है। तिब्बत के कैलाश पर्वत के यहाँ पर आप देख सकते हैं दक्षिण में ये है मानसरोवर झील। तो मानसरोवर सरोवर से सतलज नदी निकलती है। जब सतलज नदी यहाँ से निकलती है तो इसको हम कहते हैं लांगचेन खंबाब। लांगचेन खंबा भी तिब्बत वाले क्षेत्र में कहा जाता है इसको। ठीक है, इसके बाद यह है भारत में सिपकिला दर्रे के पास से हिमाचल प्रदेश में प्रवेश कर जाती है। यानी कि यहाँ से कैलाश पर्वत के दक्षिण से मानसरोवर झील से निकलती है। उसके बाद यहाँ पर चलती चली जाती, चलती चली जाती है और ये है सिपकिली दर्रा। सिपकिला दर्रा के पास में यह हिमाचल प्रदेश में प्रवेश कर जाती है। यानी कि भारत में कहाँ से प्रवेश करती है, हिमाचल प्रदेश में। यह नदी, यह जो नदी है यानी कि सतलज नदी है, इसकी प्रमुख सहायक नदी है इसका नाम है स्पीति नदी, ठीक है। तो जो सतलज नदी है इसी पर आपका भाखड़ा नांगल बांध या भाखड़ा नांगल बांध इसी नदी पर बना हुआ है। चलिए साथियों, एक नदी रह गई थी जिसका नाम है आपका चिनाब नदी। चिनाब नदी को मैंने लिख नहीं पाया था, मैं भूल गया था, तो मैं हल्का सा इसको कर देता हूँ मैं आप लोगों को। तो ये क्या है, मैं आप लोगों को ले चलता हूँ लाहौल जिले में, हिमाचल प्रदेश का। यहाँ पर है लाहौल जिला, हिमाचल प्रदेश का ये है लाहौल जिला, ठीक है। तो यहाँ पर एक पड़ता है, ये आप देख सकते हैं बारालाचाला दर्रा। तो लाहौल, हिमाचल प्रदेश के लाहौल जिले में दो नदियों के धाराओं से यानी चंद्र और भागा नदियों के मिलने से चेनाब नदी का निर्माण होता है। यानी कि ये कहाँ से निकलती हैं आपकी बारालाचाला दर्रे के पास से या बारालाचाला दर्रे से, जो कि लाहौल जिले में है। चंद्र और भागा नदियों के संगम से चिनाब नदी का निर्माण होता है या चिनाब नदी का उद चिनाब नदी बनती है, ठीक है। यह सिंधु नदी की सबसे लंबी सहायक नदी है। कि कौन सी? यह सिंधु नदी की सबसे बड़ी या कहें सबसे लंबी सहायक नदी है। इसकी लंबाई की यदि बात की जाए तो 1100, इसकी लंबाई की बात की जाए तो 1180 किलोमीटर यह लंबी है। कौन सी? चेनाब नदी, ठीक है। तो ये इतना काफी है चेनाब नदी के बारे में। तो बात करते हैं, ये हो गई इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ। चलिए सिंधु जल समझौता के बारे में बात कर लें जो कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ साठ में वो किया गया था। होता क्या है कि इसमें छह नदियाँ थीं, यानी कि सिंधु, सतलज, चेनाब, झेलम और रावी और ब्यास, छह नदियाँ थीं। तो इस न, इसके तहत इसके तहत यह तय हुआ था कि सिंधु नदी तंत्र की छह नदियों में से पश्चिम की जो तीन नदियां हैं उसका 20% जल का प्रयोग आपका भारत देश करेगा और 80% जल का प्रयोग कौन करेगा? पाकिस्तान करेगा। 20% जल का कौन कौन सी नदियां होंगी आपकी? यहाँ पर ये सबसे पहले आपकी सिंधु नदी, उसके बाद है ये झेलम नदी और तीसरी नदी है चेनाब नदी, जो कि खूब बड़ी बड़ी, काफ़ी बड़ी बड़ी नदियां हैं। तो तीन नदियों का जल का जो प्रयोग आपका 80% जल का प्रयोग पाकिस्तान और 20% जल का प्रयोग कौन करेगा? भारत देश करेगा, ठीक है। इसके बाद वहीं दूसरी ओर क्या था, इसकी जो पूर्व वाली नदियां थी यानी कि एक दो तीन चार, यानी कि पूर्व की नदियां कौन कौन सी थी? यहाँ पर है ये आपकी सतलज नदी, ये है आपकी ब्यास नदी और ये है आपकी रावी नदी। तो तीन नदियों का जल का 80% जल का प्रयोग भारत देश करेगा और 20% का प्रयोग यानी कि पाकिस्तान करेगा, ठीक है। चलिए, तो ये समझ में आ गया। फिर से मैं बता दे रहा हूँ कि जो सिंधु नदी समझौता के तहत पश्चिम की तीन नदियों का जल 80% कौन करेगा? पाकिस्तान, और पूर्व की तीन नदियों का जल का प्रयोग भारत करेगा 80%, ठीक है। ऐसे करके हम समझ सकते हैं। तो ये हो गया आपका सिंधु जल समझौता, सिंधु नदी तंत्र के बारे में, सिंधु अपवाह तंत्र के बारे में। तो चलिए आगे बात करते हैं। चलिए साथियों बात करते हैं गंगा नदी तंत्र के बारे में। गंगा नदी तंत्र मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि हिमालयी नदी तंत्र को तीन भागों में बांटा जाता है, सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, यानी कि तीन इसमें नदियों को शामिल किया जाता है प्रमुख रूप से, ठीक है। तो चलिए आइए समझते हैं गंगा नदी तंत्र के बारे में प्रमुख जो भी है। तो गंगा नदी के बारे में सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो गंगा नदी तंत्र है वह भारत के एक चौथाई भाग पर फैला हुआ है। एक चौथाई मतलब एक बटे चार भाग, या हम इसको कह सकते हैं पच्चीस परसेंट भाग पर गंगा नदी तंत्र फैला हुआ है। गंगा नदी जो तंत्र है इससे, यानी गंगा जिस क्षेत्र में बहती है, यानी कि यहाँ से लेकर इस तरह से गंगा नदी जिस तरह क्षेत्र से बहती है उस क्षेत्र के कारण, यानी कि इससे उपजाऊ मैदान का निर्माण होता है जो कि भारत का अन्न भंडार कहलाता है। मैंने भी थोड़ी देर पहले बताया था कि अपवाह जो क्षेत्र होता है या अपवाह तंत्र होता है, उससे उस देश की आर्थिक स्थिति, वहाँ की सिंचाई व्यवस्था, सिंचाई साधन और बस्तियों के विकास के बारे में हमें जानकारी मिलती है। जाहिर सी बात है, आप जानते हैं कि जैसे कोई नदी है उसके किनारे क्या है, अच्छा पानी आता है, एकदम टनाटन यानी कि हिमालय से आता है और साल भर पानी आता है। जाहिर सी बात है, साल भर पानी आता है तो हमें साल भर सिंचाई के लिए पानी मिलेगा। जब साल भर सिंचाई के लिए पानी मिलेगा तो आसपास के क्षेत्र में बढ़िया खेती होगी, क्योंकि जब पानी आएगा तो आ, मैंने अभी बताया भी था कि खादर और बांगर में क्या अंतर होता है। तो खादर जो मिट्टी होगी वो हर साल नई मिट्टी लाकर बिछा देगी, इससे और उपजाऊ मिट्टी होगी। जब और उपजाऊ मिट्टी होगी तो अच्छा खासा वहाँ पर अन्न पैदा किया जा सकता है। यही एक कारण है कि भारत का ये वाला जो क्षेत्र है जिसमें गंगा नदी बहती है उसको भारत का अन्न भंडार कहा जाता है। इस अपवाह तंत्र में गंगा तथा उसकी सहायक नदियों को शामिल किया जाता है, जिनमें यानी गंगा तथा उसकी सहायक नदियों में गंगा की जो सहायक नदियां हैं उनको भी दो भागों में बांटा जा सकता है। एक तरफ की वो नदियां जो कि हिमालयी क्षेत्र से आकर गंगा नदी में मिलती हैं और दूसरी तरफ की वो नदियां जो कि आपकी प्रायद्वीपीय भारत के पठार से गंगा नदी में जाकर नदियां मिलती हैं। कैसे नदियां मिलती हैं? मैंने बताया हिमालय का जो हिमाच्छादित क्षेत्र है इससे गंगा नदी में आकर नदियां मिलती हैं, हिमालय क्षेत्र से गंगा नदी में आकर नदियां मिलती हैं। दूसरी तरफ से वो नदियां जो कि भारत के प्रायद्वीपीय पठार से आकर प्रायद्वीपीय क्षेत्र से उत्तर पूर्व की ओर बहती हुई गंगा नदी में जाकर नदियां मिल जाती हैं। इसी आधार पर हम इनकी नदियों के बारे में भी बात करेंगे, सहायक नदियों के बारे में, और वो आगे बात करेंगे। तो चलिए हम समझते हैं। तो चलिए बात करते हैं। तो मैंने क्या बताया, इन नदियों में एक और वो नदियां हैं जो हिमालय के हिमाच्छादित क्षेत्रों से निकलती हैं, यानी कि हिमालय के बर्फीले क्षेत्र से निकलती हैं, जैसे कि यमुना है, गोमती है, घाघरा है, गंडक है। दूसरी तरफ वे नदियां हैं जो प्रायद्वीपीय प्रदेश से आती हैं, यानी कि दक्षिण की ओर से बहती हुई उत्तर पूर्व की ओर बहती हैं और गंगा नदी में जाकर मिल जाती हैं, जैसे कि चंबल है, बेतवा है, केन है, सोन है। अब ये मत कहना कि चंबल नदी आपकी यमुना नदी की सहायक नदी है, भैया चंबल में जाकर चंबल नदी यमुना मिल जाएगी, यमुना कहाँ चली जाएगी, बाहर थोड़ी ना, घर पर थोड़ी ना चली जाएगी, चंबल भी गंगा नदी मिल जाएगी। तो ऐसे आपकी गंगा, यमुना, सोन, केन, बेतवा, ये आपकी किसकी सहायक नदियाँ हो जाएंगी, आपकी गंगा नदी की। चलिए तो आगे बात करते हैं इसके गंगा नदी के बारे में। तो गंगा नदी का उद्गम सबसे पहले समझते हैं कि गंगा नदी आखिर निकलती कैसी हो, इसका निर्माण कैसे होता है, कैसे कैसे इसका क्या क्या प्रक्रिया होती है। तो गंगा नदी का उद्गम स्थान उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में गोमुख के पास गंगोत्री हिमनद से होता है। यानी कि यहाँ पर उत्तराखंड जिला मान लीजिए, यहाँ पर उत्तराखंड जिला है, यहीं पर एक जगह पड़ती है, इसको हम कहते हैं उत्तरकाशी जिला। उत्तरकाशी जिले में एक जगह है, उसको हम कहते हैं गोमुख। तो गोमुख के पास एक हिमनद है, या कहें एक ग्लेशियर है, इससे एक नदी निकलती है, इसको हम कहते हैं भागीरथी नदी। यानी कि जब गंगोत्री से जब गंगा नदी निकलती है तब इसे गंगा न कहकर क्या कहते हैं, गंगो भागीरथी नदी कहते हैं। भागीरथी आगे बढ़ती है, भागीरथी में एक नदी और आकर यहाँ पर मिल जाती है, इसको हम कहते हैं अलकनंदा नदी। तो अलकनंदा का निर्माण, अलकनंदा का निर्माण सतोपथ तथा भागीरथी खड़क की खड़क नाम की दो धाराओं से मिलकर बनता है। यानी कि अलकनंदा जो है सतोपथ तथा भागीरथी खड़क नाम की दो धाराओं से मिलकर बनता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझते हैं इसको। तो जो अलकनंदा नदी है वह पांच प्रयागों का निर्माण करती है। पांच प्रयाग कौन कौन से हैं? आपका विष्णुप्रयाग, नंदप्रयाग, कर्णप्रयाग, रुद्रप्रयाग और देवप्रयाग। यानी कि नंबर एक विष्णुप्रयाग, नंबर दो नंदप्रयाग, नंबर तीन कर्णप्रयाग, नंबर चार रुद्रप्रयाग और नंबर पाँच देवप्रयाग। यानी कि अलकनंदा नदी देवप्रयाग में आने से पहले चार और प्रयागों का निर्माण करती है। या कहें जो नदियां हैं अलकनंदा में जहाँ पर मिलती हैं उनको हम क्या कह देते हैं, प्रयाग कह देते हैं। तो यहाँ पर मैं पहले आपको मैप दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो मैंने कुछ कलाकारी की है, ये आप जो रेड कलर का देख रहे हैं, ये जो रेड कलर की जो रेखा है इसको हम कहेंगे अलकनंदा नदी, ठीक है। अलकनंदा यहाँ पर आती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये जो इसको हम कहते हैं पिंक कलर, पिंक कलर की जो है इसको हम कहते हैं भागीरथी नदी। ये जो ग्रीन कलर में जो आप देख रहे हैं इसको हम कहते हैं गंगोत्री हिमनद। और यहाँ पर जो नंबर डाल रखे हैं मैंने, नंबर एक पर है आपका भागीरथी खड़क, नंबर दो पर है सतोपथ, नंबर तीन पर है विष्णुप्रयाग, नंबर चार पर है आपका नंदप्रयाग, नंबर चार पर है कर्ण, नंबर पाँच पर है कर्णप्रयाग, नंबर छः पर है रुद्रप्रयाग और नंबर सात पर है देवप्रयाग, ठीक है। तो चलिए, तो अलकनंदा पांच किसकी करती है, पांच किसका क्या करती है, पांच प्रयागों का निर्माण करती है। तो उनको हम समझते हैं। तो जब अलकनंदा यानी कि ऊपर से निकलती है सतोपथ तथा भागीरथी खड़क से मिलकर, तो अलकनंदा का निर्माण हो जाता है। इसके बाद जब अलकनंदा है, अलकनंदा यहाँ पर दिखाता हूँ, जब अलकनंदा नीचे की ओर बहती है, अलकनंदा में बाएं तरफ से, यानी कि ये है दायां, ये है बायां, अलकनंदा में बाएं तरफ से जब आपकी धौली गंगा नदी मिलती है तो यहाँ पर विष्णु प्रयाग का निर्माण होता है। फिर अलकनंदा नीचे की ओर बढ़ जाती है और चलती चली जाती है, चलती चली जाती है और ये चमोली को पार करती हुई आखिर में यहाँ पर एक नदी मिलती है, इसको हम कहते हैं नंदाकिनी नदी। तो नंदाकिनी नदी जब दाएं तट पर आपकी अलकनंदा नदी मिलती है तो नंद प्रयाग का निर्माण करती है। इसके बाद फिर अलकनंदा नदी बढ़ जाती है और अलकनंदा में पिंडर नदी आकर मिलती है दाएं तट से, तो कर्णप्रयाग का निर्माण होता है। इसके ऊपर से एक नदी आ रही होती है, इसको हम कहते हैं आपकी, इसको, इस नदी को हम कहते हैं मंदाकिनी नदी। तो मंदाकिनी नदी दाएं तट पर आकर रुद्र उस पर मिलती है किससे, आपकी अलकनंदा से, तो रुद्रप्रयाग का निर्माण होता है। फिर आगे अलकनंदा आपकी नदी बढ़ती चली जाती है, बढ़ती चली जाती है और यहाँ पर देवप्रयाग में एक नदी मिलती है इस तरफ से, यानी कि अलकनंदा में दाएं तट से भागीरथी नदी मिलती है। तो जैसे ही भागीरथी अलकनंदा देवप्रयाग में मिलती है, वैसे ही भागीरथी का नाम, भागीरथी का नाम क्या हो जाता है, गंगा हो जाता है। यानी कि देवप्रयाग में आपका भागीरथी नदी और अलकनंदा के निर्माण से गंगा नदी का निर्माण होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा है अलकनंदा से जब धौली गंगा नदी मिलती है तो विष्णु प्रयाग बनता है, अलकनंदा से जब नंदाकिनी मिलती है तो नंदप्रयाग, पिंडर नदी से मिलती है कर्णप्रयाग, ठीक है, पिंडर नदी जब मिलती है अलकनंदा में कर्णप्रयाग, अलकनंदा से मंदाकिनी नदी मिलती है तो रुद्रप्रयाग, ठीक है। तो भागीरथी नदी जब अलकनंदा से मिलती है तो देवप्रयाग का निर्माण होता है और यहीं से गंगा का निर्माण हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं।
चलिए, तो यह यानी कि जो गंगा होती है, गंगा, इसके बाद जैसी गंगा का निर्माण हो जाता है, गंगा नदी हरिद्वार के पास मैदानी क्षेत्र में क्या करती है, प्रवेश कर जाती है, जहां इसकी दिशा जो होती है वह दक्षिण की ओर होती है, यानी कि उत्तराखंड में जब ये बहती है तो दक्षिण की ओर इसकी दिशा होती है, और दक्षिण हरिद्वार के बाद यह मुड़ जाती है आपकी किस ओर मुड़ जाती है, यह मुड़ जाती है इलाहाबाद की तरफ। इलाहाबाद की तरफ इसकी दिशा क्या हो जाती है, दक्षिण पूर्व हो जाती है, यानी ऊपर से नीचे जब आती है तो दक्षिण, और इधर मुड़ जाती है तो दक्षिण पूर्व इसकी दिशा हो जाती है, किस ओर दिशा हो जाती है दक्षिण पूर्व इलाहाबाद की तरफ, ठीक है। इसके बाद इलाहाबाद के बाद यह नदी इलाहाबाद से फरक्का तक इसकी जो दिशा होती है बहने की दस पूर्व की ओर होती है, यानी कि ये सीधी जाती है, और फरक्का से आगे जब यह होती है तो यह बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। बांग्लादेश में इसकी जो दिशा होती है वह दिशा जो होती है वह दक्षिण पूर्व होती है, और जैसे ही गंगा नदी बांग्लादेश में प्रवेश करती है वैसे ही इस नदी को पद्मा के नाम से जाना जाता है, यानी पद्मा के नाम से है बांग्लादेश में प्रवेश करती है। गंगा नदी की यदि बात की जाए कौन कौन से क्षेत्रों से होकर बहती है, तो गंगा नदी आप सभी लोग जानते ही हैं उत्तराखंड से निकलती निकलती है, तो उत्तराखंड में तो होगी होगी। उत्तराखंड में आपका उत्तर प्रदेश में, बिहार में, झारखंड में और पश्चिम बंगाल में कितने राज्यों से जाती है, एक दो तीन चार पाँच राज्यों से होकर जाती है। अगर झारखंड की बात की जाए तो झारखंड वैसे तो नहीं लगेगा कि झारखंड से जाती है, लेकिन झारखंड का एक क्षेत्र है पड़ता है हल्का सा, झारखंड का एक जिला है साहेबगंज, तो साहेबगंज से आपकी झारखंड से भी गंगा नदी होकर जाती है। तो चलिए गंगा नदी की सहायक नदियों को हल्का सा जान लेते हैं। गंगा की दाएं तट की सहायक नदियां कौन कौन सी, दाएं तट मैंने आप लोगों को बताया था दायां कौन सा होता है। ये नदी जब मुहाने की तरफ चलती है, मान लीजिए इस तरह मुंह है तो आप अपना मुंह इस ओर कर लेंगे तो आपका जो ये वाला जो होगा तो वो होगा आपका बायां और ये होगा दायां। तो ये इस तरह से आप हमेशा ध्यान रखेंगे, ये होगा आपका लेफ्ट और ये होगा right, left right left right, ठीक है। तो मैंने क्या बताया कि दाएं तट की प्रमुख नदियां जो हैं यमुना, सोन, टोंस, पुनपुन, दामोदर, तमसा, ठीक है। बाएं तट की अगर नदियों की बात की जाए तो रामगंगा, गोमती, गंडक, घाघरा, कोसी, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले एक एक करके इनका देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने अलग से गंगा नदी का प्रवाह क्षेत्र भी लिख दिया है, जो कि आप कंफ्यूज ना हो। हरिद्वार से लेकर इलाहाबाद तक दक्षिण तथा दक्षिण पूर्व की ओर बहती है। इलाहाबाद से लेकर फरक्का तक पूर्व की दिशा रहती है। पश्चिमी बंगाल में यह दक्षिण पूर्व की दिशा रहती है और फिर बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। चलिए सहायक नदियों के बारे में बात चल रही है तो सबसे पहली जो सहायक नदी है वह है यमुना नदी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट और सबसे बड़ी सहायक नदी है किसकी, गंगा नदी की। तो गंगा नदी जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं एक चोटी है, इसको हम कहते हैं बंदरपूंछ। यह है आपका पूर्वी ढाल और ये है पश्चिमी ढाल। तो बंदरपूंछ चोटी के पश्चिमी ढाल पर एक हिमनद है, इसको हम कहते हैं यम, यमुनोत्री हिमनद। तो वह नदी बंदरपूंछ चोटी के पश्चिमी ढाल से यमुनोत्री हिमनद से निकलती है। यह नदी आपकी उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में, हरियाणा में, दिल्ली में और उत्तर प्रदेश में बहती हुई गंगा नदी से इलाहाबाद में, उत्तर प्रदेश का एक जिला इलाहाबाद में मिल जाती है। ठीक है, तो यमुना नदी गंगा के समानांतर इलाहाबाद के पास गंगा नदी में मिल जाती है, यानी कि समानांतर कैसे है, मतलब समानांतर पर, यानी कि एक नदी ये जा रही है तो दूसरी उसके ठीक थोड़ी सी दूरी पर, लेकिन समानांतर पर उसके बराबर जाती है और गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। ठीक है, चलिए यमुना नदी की प्रमुख सहायक नदियों के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये आपकी मान लीजिए मुँह है, मुहाने की तरफ ये जा रही है, तो ये वाला जो क्षेत्र होगा ये वाला होगा बायां, ठीक है, बायां, और ये वाला जो होगा दायां, यानी कि लेफ्ट राइट। ठीक है, तो ये वाला ऐसे जा रही है तो ये वाला इस ओर का भाग जो क्या कहलाएगा आपका दायां, वो बायां यानी कि लेफ्ट, और इस ओर का होगा राइट। तो राइट की तरफ से जो नदियां मिलती हैं उसको हम कहते हैं चंबल, बेतवा, केन, सिंध। चंबल, बेतवा, केन और सिंध। ठीक है, इसके बाद बाएं तट की यदि बात की जाए, बायां तट मतलब लेफ्ट की तरफ से, तो एक प्रमुख नदी है जिसका नाम है हिंडन नदी। तो इसकी आइए समझते हैं। ये पहली यमुना की सहायक नदी देख लेते हैं। पहली नदी जिसका नाम है चंबल नदी। तो चंबल नदी है, चंबल जो नदी है वो आपकी मालवा के पठार से, यानी कि मध्य प्रदेश में एक जगह स्थित है, इसको हम कहते हैं मऊ। तो मऊ जो है वो महू, मऊ नहीं, महू जो है वह मालवा के पठार में स्थित है। ठीक है, तो मालवा के पठार में जो कि आपका मध्य प्रदेश में स्थित है, मध्य प्रदेश में महू नामक स्थान से एक नदी निकलती है, उसको हम कहते हैं चंबल नदी। चंबल नदी जैसी मालवा, मालवा के पठार से महू नामक स्थान से निकलती है, वह आपकी राजस्थान उत्तर की ओर बहती है और राजस्थान की तरफ चलती है, यानी उत्तर की ओर बहती है और राजस्थान की तरफ चलती है। राजस्थान में कोटा पहुंचती है, कोटा पहुंचने के बाद आपके उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर जाती है। उत्तर प्रदेश में प्रवेश करने के बाद यह है इटावा में चंबल नदी यमुना से जाकर मिल जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर बता देता हूं मैं, यह नदी जब मध्य प्रदेश के महू से निकलती है तो उत्तर की ओर बहती हुई राजस्थान के कोटा में पहुंचती है। आखिर में यह नदी उत्तर प्रदेश के इटावा नामक जिले में यमुना से मिल जाती है। यह नदी उत्खात भूमि, उत्खात भूमि या उत्खात भूमि वाली भू आकृति के लिए कुख्यात है। इसकी दाएं तट की नदियों की बात की जाए, दाएं तट की तो बनास नदी है, यह है आपका दाएं तट की नदी बनास नदी। और बाएं तट की बात की जाए तो आपकी पार्वती, क्षिप्रा, काली सिंध, ठीक है, काली सिंध, सिंध की बात नहीं हो रही है, काली सिंध, इसको छोटी काली सिंध भी कहते हैं। ठीक है, तो ये इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। तो उत्खात भूमि हल्की सी समझते हैं। उत्खात भूमि क्या है, मान लीजिए ये नदी है, चंबल नदी अपनी घाटी में बह रही है, लेकिन जो चंबल नदी है अपनी घाटी में बह तो रही है, लेकिन ऊपर से पार न कर पानी क्या करती है, ये अपनी घाटी में ही क्या करती है, अंदर छेद बना लेती है, यानी कि घाटी में ही अंदर पानी प्रवेश कर जाता है। तो घाटी में ही अंदर जब पानी प्रवेश कर जाता है तो अंदर ही अंदर क्या करता है, जमीन के अंदर रेंगता रेंगता पानी जब हो जाता है तो रेंगता चला जाता है। जब पानी अंदर रेंगता चला जाता है तो कई किलोमीटर दूर तक चला जाता है और कई कई किलोमीटर क्या काफ़ी काफ़ी चौड़े इसमें गड्ढे से हो जाते हैं। जब वो मिट्टी क्या हो जाती है, गीली हो जाती है, तो मिट्टी जो होती है एकदम धंस जाती है, और जब मिट्टी धंस जाती है तो इसको हम कहते हैं उत्खात भूमि। यानी कि ये जो चंबल नदी है उत अवनालिका अपरदन करती है। अवनालिका मतलब नाली के द्वारा अपरदन करती है, यानी कि अपनी घाटी में ही नालियां बना लेती है गहरी गहरी कई किलोमीटर दूर दूर तक, जो कि इस तरह की आकृति बनती है। यानी कि मान लीजिए ये सपाट मैदान है अभी, इस पर मान लीजिए मिट्टी डाल दीजिए, तो जब नदी इसमें पानी प्रवेश कर जाती है तो होता क्या है कि जो मिट्टी होती है अंदर की ओर धंस जाती है, क्योंकि यहाँ की मिट्टी नदियों के द्वारा अंदर ही अंदर अवनालिका अपरदन के द्वारा बहा ले गई। ये कि यह जो आकृति बनती है, यानी कि मिट्टी जब धंस जाती है तो ऊबड़ खाबड़ आकृति बनती है। इस ऊबड़ खाबड़ को बीहड़ कहते हैं, जो कि कभी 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 पहले पुराने ज़मानों में डाकुओं का अड्डा हुआ करता था। यानी कि जैसे कि आपका ये भिंड मुरैना या इधर एमपी वाले क्षेत्र में डाकुओं का गढ़ हुआ करता था। क्यों? जो उत्खात भूमि निर्माण होता था, यानी कि जो बीहड़ निर्माण होता था चंबल के द्वारा, उसमें डाकुओं का क्या होता था, अड्डा हुआ करता था। समझ में आ गया? चलिए आगे बात करते हैं। रामगंगा नदी जो किसकी सहायक नदी है, आपकी गंगा नदी की। तो रामगंगा नदी कहाँ से निकलती है? रामगंगा नदी आपके शिवालिक श्रेणी से निकलती है। शिवालिक श्रेणी पे मैंने बताया था, जब मैं आपको कुमायूं हिमालय प्रादेशिक विभाजन पढ़ा रहा था हिमालय का, तब मैंने बताया था कि इस वाला क्षेत्र यानी कि पूर्व का जो हिमालय का भाग है वो क्या कहलाता है, वो पूर्व का भाग कहलाता है आपका, मतलब शिवालिक की श्रेणी का जो आपकी सतलज से काली नदी के बीच का। तो शिवालिक का एक भाग पूर्व वाला भाग गढ़वाल हिमालय और गढ़ गढ़वाल हिमालय और पश्चिम वाला भाग कुमायूं हिमालय कहलाता है। ठीक है, तो यह नदी यानी कि रामगंगा नदी गैरसैंण के पास गढ़वाल की पहाड़ियों से निकलती है और गढ़वाल की पहाड़ियों में यानी कि उत्तराखंड में गढ़वाल की पहाड़ियों में एक जगह पड़ती है, इसको हम कहते हैं गैरसैंण। तो गैरसैंण के पास रामगंगा नदी निकलती है और दक्षिण की ओर बहती बहती यहाँ पर बहती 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 यह कन्नौज के पास उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर जाती है और कन्नौज में ये आपकी गंगा नदी से जाकर मिल जाती है, यानी कन्नौज के पास गंगा नदी में आपकी रामगंगा नदी मिल जाती है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये आपका उत्तर प्रदेश का यहाँ पर कन्नौज जिला। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं घाघरा नदी के बारे में, जो कि गंगा नदी सहायक नदी है। घाघरा नदी को ऊपरी भाग में क्या कहते हैं, करनाली नदी कहते हैं, जो कि नेपाल वाले क्षेत्र में होती है। तो घाघरा नदी वैसे तो दो धाराओं से मिलकर बनती है यहाँ पर, लेकिन इनकी धाराओं के नाम जानने की जरूरत नहीं है। तो यह नदी कौन सी नदी, आपकी घाघरा नदी जो है, तिब्बत का जो पठार आप यहाँ पर देख सकते हैं, तिब्बत का पठार, तिब्बत के पठार में एक एक हिमनद है, उसको हम कहते हैं कि माप चाचुंग। तो घाघरा नदी तिब्बत के पठार में माप चाचुंग हिमनद से निकलती है। यह नदी नेपाल में बहने के बाद भारत में प्रवेश कर जाती है और इस नदी के ऊपरी हिस्से को क्या कहा जाता है, करनाली नदी कहा जाता है। यह नदी यहाँ पर नेपाल से आती है, नेपाल से बहती बहती यहाँ पर उत्तर प्रदेश, यहाँ पर पटना में पहुँचती है। पटना के पास यह छपरा में आपकी गंगा नदी में मिल जाती है, ठीक है। पटना के बाद यहाँ पर छपरा आता है, छपरा के पास वो छपरा, वो पटना के पास यहाँ पर छपरा पड़ता है ना, तो पटना आगे है छपरा के बाद, तो छपरा के पास यह गंगा नदी मिल जाती है। तो मैंने फिर से बता दे रहा हूँ कि जो घाघरा नदी है, घाघरा नदी तिब्बत के मापचाचुंग हिमनद से निकलती है। जैसी मापचाचुंग हिमनद से तिब्बत से निकलती है, जैसे नेपाल में प्रवेश करती है, इसका नाम करनाली पड़ जाता है। करनाली कहाँ पर कहा जाता है? नेपाल में इसे कहा जाता है करनाली नदी। करनाली नदी जैसी भारत में प्रवेश करती है, प्रवेश में जैसी करती है, इसको घाघरा नदी कहा जाने लगता है। घाघरा नदी में एक सहायक नदी भी है जो कि है शारदा नदी या सरयू नदी भी इसको हम कहते हैं, जो इसमें प्रवेश करती है, जिसको हम आगे देखेंगे। चलिए आगे बात करते हैं। सरयू नदी या घाघरा नदी या सरजू नदी या शारदा नदी, इसको काली नदी भी कह देते हैं। तो यह नदी आपकी शारदा वो घाघरा नदी की प्रमुख सहायक नदी है। तो यह नदी कहाँ से निकलती है? यह नदी नेपाल हिमालय से, यानी कि ये नेपाल वाला क्षेत्र है। नेपाल हिमालय में एक हिमनद पड़ता है, उसको हम कहते हैं मिलाम हिमनद। तो नेपाल हिमालय के मिलाम हिमनद से सरयू नदी निकलती है, जहाँ पर इसे गौरी गंगा के नाम से जाना जाता है। यानी कि नेपाल हिमालय में मिलाम हिमनद से आपकी सरयू नदी जब निकलती है तो इसको गौरी गंगा के नाम से यहाँ पर जाना जाता है। नेपाल हिमालय से यह पर दक्षिण की ओर बहती है और नेपाल और भारत के बीच में क्या करती है? सीमा का निर्माण करती है। जब सरयू नदी या कहें गौरी गंगा नदी नेपाल और भारत की सीमा पर जब बहती है तो इसको हम काली नदी के नाम से जानते हैं। यानी काली नदी किस नाम से जानी, काली नदी कब जानी जाती है? जब नेपाल और भारत की सीमा पर बहती है, ठीक है। यानी नेपाल और भारत के बॉर्डर पर जब यह नदी बहती है तो काली नदी के नाम से जाना जाता है। इसके बाद यह भारत नेपाल सीमा में बहती हुई आती है, जहां से इसे काली नदी या चायक नदी कहा जाता है। यह घाघरा में आगे जाकर मिल जाती है। कौन सी नदी? आपकी शारदा नदी घाघरा में जाकर मिल जाती है। इतना काफी है इस नदी के लिए। चलिए आगे बात करते हैं गंडक नदी। गंडक नदी जो होती है दो धाराओं से मिलकर बनती है, एक है काली गंडक, दूसरी है त्रिशूल गंडक। कौन कौन सी? काली गंडक या कहें काली गंडक तथा त्रिशूली या त्रिशूल गंगा नदी के मिलने से बनती है। यह नदी धौलागिरी, धौलागिरी व माउंट एवरेस्ट के बीच से निकलती है। यानी कि यहाँ पर मैं आपको दिखा सकता हूँ, यहाँ पर है यह माउंट एवरेस्ट, यहाँ पर पड़ती है धौलागिरी चोटी। तो दोनों चोटियों के बीच में एक जगह पड़ती है, वहाँ से यह नदी निकलती है, ठीक है। यह नदी निकलती है और यहाँ से निकलने के बाद यह बिहार में चंपारण, चंपारण जिले के पास यह बिहार में मैदानी क्षेत्र में प्रवेश कर जाती है और यह पटना के पास सोनपुर में गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। यहाँ पर पटना, पटना के पास जगह पड़ती है, उसको कहते हैं सोनपुर। सोनपुर में यह नदी किस में मिल जाती है? आपकी गंगा नदी में मिल जाती है। तो ये हो गया गंडक। चलिए आगे बात करते हैं कोसी नदी के बारे में बात कर लें तो कोसी नदी की वैसे बात करें तो कोसी नदी जो है वह सप्त कोसी का निर्माण करती है, यानी सात नदियों का ये एक मान लेंगे टूटा फूटा इधर उधर से संगम बनता है, सप्त कोसी इसको कहते हैं। इसकी हमें यहाँ पर जरूरत नहीं है सप्त कोसी कैसे कहाँ से बनती है, बस हमें जानना है कि कोसी का निर्माण कैसे होता है। तो कोसी का जो निर्माण होता है वो तीन नदियों की धाराओं से मिलकर बनता है, यानी कि सनकोसी, अरुण कोसी और तामुर या तमर कोसी के मिलने से इसका निर्माण होता है। मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको, एक नदी है ये यहाँ पर सनकोसी, दूसरी है अरुण कोसी, तीसरी है तमर तमर कोसी। तीनों जब मिल जाती हैं तो कोसी नदी का निर्माण होता है। गंगा की है सहायक नदी है। कहाँ कहाँ से बहकर आती है? यह तिब्बत में बहती है, नेपाल में, उसके बाद भारत में प्रवेश कर जाती है। तो मैंने क्या बताया, यह कहाँ कहाँ से बहती है? तिब्बत में, नेपाल में और भारत में है बहती है। तो यहाँ पर जो लिखा है मैं वो उसको बोल देता हूँ। यह नदी यानी कि जो कोसी नदी है, सनकोसी, अरुण कोसी और तामुर कोसी के संगम से मिलकर बनती है। पूर्वी हिमालय से होकर यह नदी बिहार के चागड़िया के पास गंगा नदी में मिल जाती है। यानी कि जो हिमालय है इसका जो पूर्वी वाला क्षेत्र है, यहाँ से यह नदी निकलती है और बिहार में प्रवेश करती है। एक स्थान है, इसको हम कहते हैं चागड़िया। तो चागड़िया के पास यह गंगा नदी में मिल जाती है। यह जो नदी है यानी कि जो कोसी नदी है, यह बहुत अपने मार्ग बदलने के कारण क्या थी, बहुत कुख्यात थी। कुख्यात मतलब क्या होता है? कुख्यात मतलब बुरे कामों के लिए प्रसिद्ध, यानी कि जो प्रसिद्ध तो दो तरह की होती हैं, एक तो होती है कुख्यात और दूसरा होता है विख्यात। अच्छे कामों के लिए विख्यात होता है और बुरे कामों के लिए कुख्यात। तो कोसी नदी जो थी अपना मार्ग बदलने के कारण कुख्याति, इसी कारण इसको बिहार का शोक कहा जाता था। ये होता क्या हुआ, होता क्या था कि वैसे तो पुराने ज़माने में इसकी यदि यदि इसकी हिस्ट्री निकाली जाए कोसी नदी की, तो कहा जाता है कि वर्तमान में जिस जगह से ये कोसी नदी बहती है यहाँ पर नहीं बहती थी, बल्कि यहाँ से कम से कम सौ से डेढ़ सौ किलोमीटर पूर्व की ओर यह नदी बहा करती थी। यानी कि ये मार्ग बदलने के कारण क्या थी, पूरे पूरे क्षेत्र को बहा ले जाती थी, इसलिए ये कहा जाता है कि यह नदी मार्ग बदलने के लिए परेशान थी। वैसे काफ़ी समय में होता क्या है कि जो आपकी कोसी नदी थी, तो जैसे मान लीजिए आप खेतों में भी काम करते हैं, खेतों में काम करते हैं तो आपकी फसल है, फसल को आप रखवाली करने के लिए जाते हैं, रखवाली करने के लिए आप एक चारपाई ले जाते हैं और खेतों पे जाकर आप लेटते हैं। रात में खेतों पर आप सोए, आराम से चैन की नींद ली आपने। जैसे ही आप सुबह तीन से चार या पाँच बजे के टाइम पे उठे और देखा यार जैसी ज़मीन पे पैर रखा और ये क्या यार पानी मालूम पड़ रहा है मुझे, हो सकता है कोई डाल गया, लेकिन जब सही से आँख खुली तो देखा यार आसपास के पूरे क्षेत्र में पानी, पूरा का पूरा क्षेत्र है, हमें तो गांव तक नहीं दिख रहा। यानी कि ये हुआ करता था कि रात में नदी मान लीजिए यहाँ पर बह रही है, रात में नदी यहाँ पर बह रही है, तो रात में ही तीन चार पाँच घंटे में ही ये पूरा का पूरा मार्ग इसका बदल जाता था, तो पूरा के पूरे गांव डूब जाया करते थे इसमें। यही एक कारण था कि इस नदी को अपना मार्ग बदलने के कारण इस नदी को क्या कहते हैं, कहा जाता था बिहार का सुख। वैसे आप इसमें काफ़ी काम चल रहा है और काफ़ी कुछ अब ये इस पर रोक लगा दी गई है, काफ़ी अब इतना बाढ़ वगैरह नहीं आती, फिर भी काफ़ी बाढ़ आज भी आ जाती है। चलिए तो देखते हैं आगे महानंदा नदी के बारे में। यह भी एक सहायक नदी है, किसकी? आपकी गंगा की सहायक नदी, ठीक है। तो यह नदी जो है दार्जिलिंग से निकलती है, यानी दार्जिलिंग की पहाड़ियों से निकलती है और पश्चिम बंगाल में गंगा नदी के बाएं तट पर जाकर मिल जाती है। यह जो नदी है बाएं तट पर मिलने वाली आखिरी नदी है। तो महानंदा नदी कौन सी नदी है? आखिरी नदी है। कहाँ पर?
दाएं वो बाएं तट पर मिलने वाली, ठीक है। तो होता क्या है यहाँ पर, ये है आप सिक्किम, सिक्किम की राजधानी गंगटोक, गंगटोक के दक्षिण में एक पहाड़ियों का समूह, उसको हम कहते हैं दार्जिलिंग पहाड़ियाँ। तो दार्जिलिंग पहाड़ियों के पश्चिमी ढाल से एक नदी निकलती है, इसको हम कहते हैं महानंदा नदी। तो महानंदा नदी यहाँ से निकलती है पश्चिम बंगाल के वाले क्षेत्र में बहती हुई, और यहाँ पर यह गंगा नदी में जाकर मिल जाती है, ठीक है। यह बाएं तट पर मिलने वाली आखिरी नदी है। चलिए, तो ये हो गई हिमालय से मिलने वाली जो नदियां हैं इसकी। अब हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय क्षेत्र से जो बंगला वो गंगा नदी में जो नदियां मिलती हैं उनके बारे में। तो देखते हैं सबसे पहली जो नदी है वो है सोन नदी। तो आइए समझते हैं सोन नदी के बारे में। तो यह नदी कौन सी, सोन नदी जो है, ये पहले मैं आप लोगों को बता दूं निकलती कहाँ से। ये है, मैंने जब आप लोगों को पढ़ाया था प्रायद्वीपीय पठार, तो वहाँ पर मैंने उच्चावचों के बारे में बताया, तब मैंने बताया था कि ये जो सतपुड़ा श्रेणी है वो तीन भागों में बटी है, राजपीपला, महादेव और मैकाल। तो मैं तीसरी जो श्रेणी थी वो है मैकाल। मैकाल पर एक चोटी है, उसको कहते हैं अमरकंटक। तो अमरकंटक से दो नदियां निकलती हैं, एक तो नदी निकलती है नर्मदा जो कि पश्चिम की ओर बहती है भ्रंश घाटी में और खंबात की खाड़ी में जाकर अपना जल गिराती है। दूसरी जो नदी है वह उत्तर पूर्व की ओर बहती है, यानी कि सोन नदी जो है उत्तर पूर्व की ओर बहती है और गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। कौन सी नदी? सोन नदी। तो सोन नदी आपकी मैंने क्या बताया अमरकंटक पहाड़ से निकलती है और पटना के पास गंगा नदी में मिल जाती है। सोन नदी की एक सहायक नदी भी है, इसका नाम है रेहंद नदी। क्या नाम है? रेहंद नदी सोन नदी की प्रमुख सहायक नदी है। चलिए आगे बात करते हैं। तो रेहंद नदी पर एक बांध भी है, उसको अगर आप बताना चाहें तो बता सकते हैं। चलिए बात करते हैं हुगली नदी के बारे में। हुगली नदी वैसे तो गंगा की सहायक नदी नहीं है, लेकिन गंगा की यह भाग है गंगा नदी का। कैसे है चलिए समझते हैं। तो मैं आपको पहले यहाँ पर बताता हूँ कि गंगा नदी जब है, गंगा नदी जब दक्षिण पूर्व की ओर बहती है, फरक्का के आगे जब बढ़ती है तो मुर्शिदाबाद के पास जब यह नदी पहुंचती है तो मुर्शिदाबाद के पास इस नदी में एक इसकी नदी जो है, जो गंगा नदी है वह तो बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है और पद्मा के नाम से वहाँ जाने जाने लगती है। लेकिन इसी गंगा नदी की एक धारा होती है दक्षिण की ओर क्या होती है, निकल जाती है, यानी कि इसका साथ छोड़ देती है और दक्षिण की ओर बहने लगती है। इस धारा को यानी गंगा की इस धारा को हुगली नदी के नाम से जाना जाता है। हुगली नदी के तट पर ही आपका कोलकाता बसा हुआ है, ठीक है। तो गंगा नदी की एक धारा मुर्शिदाबाद से गंगा का साथ छोड़कर दक्षिण की ओर मुड़ जाती है, जिसे हुगली के नाम से जाना जाता है। हुगली की प्रमुख सहायक नदी है दामोदर नदी। तो आइए दामोदर नदी के बारे में बात कर लेते हैं। चलिए, तो दामोदर नदी जो है, दामोदर नदी मैं आपको बता देता हूँ, जब मैंने उच्चावच पढ़ाया तब मैंने आपको पठार पढ़ा रहा था, पठार में मैंने आपको छोटा नागपुर का पठार भी पढ़ाया था। तो पठार में छोटा नागपुर पठार जो होता है, छोटा नागपुर पठार इस तरह से है। तो छोटा नागपुर पठार का ये पूर्वी भाग, ये पश्चिमी भाग, ये उत्तरी भाग, ये दक्षिणी भाग। तो छोटा नागपुर पठार के पूर्वी किनारे से एक नदी निकलती है और नदी निकलने के बाद अपनी भ्रंश घाटी में बहती हुई आपके हुगली नदी में जाकर मिल जाती है। किसमें मिल जाती है? हुगली नदी में। क्या नाम है इसका? दामोदर नदी। तो यह नदी छोटा नागपुर पठार के पश्चिमी किनारे से निकलती है और एक भ्रंश घाटी में बहती हुई हुगली नदी में जा गिरती है।
ठीक है, बराकर और जमुनिया और भी कई सारी इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं, जिसमें बराकर जो दामोदर नदी की प्रमुख सहायक नदी है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर इसको जूम कर देता हूँ, मैं आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ। ये यहाँ पर आ रही है हुगली नदी, यानी गंगा नदी ये जा रही है, और यहाँ पर ये हुगली नदी आ रही है। यहाँ पर कृष्णापुरा, चुनसुरा, यानी कि ये यहाँ पर देख सकते हैं कोलकाता, जो कि हुगली नदी के ठीक बिल्कुल तट पर बसा हुआ है। और ये है छोटा नागपुर का पठार। छोटा नागपुर के पठार में आप यहाँ पर देख सकते हैं पश्चिमी किनारे से आपकी जो है दामोदर नदी यहाँ से निकल रही है। दामोदर नदी निकलकर यहाँ पर ये हुगली नदी में जाकर मिल जाती है। ठीक है, तो दामोदर नदी, यह नदी बहुत अधिक प्रदूषित हो गई है और इस कारण इसको जैविक मरुस्थल कहा जाता है। यह कभी बंगाल का शोक हुआ करती थी, लेकिन वर्तमान में इसे बंगाल का शोक नहीं कहते हैं, क्योंकि हुआ क्या, जो आपने सुना होगा दामोदर नदी घाटी जो परियोजना है उसके तहत इस पर कई सारे बांध बना दिए गए हैं, इससे इसका बहाव क्या है काफ़ी कम हो गया है और पानी भी इसका क्या है जगह जगह रोक लिया जाता है, इसलिए इसमें बाढ़ आने के चांस बहुत कम है, इसलिए इसे बंगाल का शोक वर्तमान में नहीं कहा जाता, पहले बंगाल का शोक कहा जाता था। तो इसे जैविक मरुस्थल क्यों कहते हैं? जैविक मरुस्थल मरुस्थल इसलिए कहते हैं क्योंकि ये बहुत अधिक प्रदूषित हो गया है। तो प्रदूषण का थोड़ा चक्कर मैं आप लोगों को समझा दूं कि जो भारतीय छोड़ो, भारतीयों को बात नहीं करते, इस ब्रह्मांड में, ब्रह्मांड की बात नहीं करते, पृथ्वी पर जितनी प्रजातियां पाई जाती हैं इंसानों की, उन प्रजातियों या कहें इस पृथ्वी पर जितने तरह की प्रजातियां पाई जाती हैं उसमें सबसे खतरनाक जो प्रजाति है वह प्रजाति होती है इंसानों की। इंसानों का तरीका ये होता है, इंसान खाते हैं पेड़ पौधे, इंसान खाएं जमीन, इंसान खाएं मांस, इंसान खाएं जानवरों को, इंसान खाएं नदियों को, यानी कि इंसान जो है हर चीज़ को खा जाता है। तो इंसानों क्या किया, जो अपना फैक्ट्री बना रखी है, खदानों में जो माल निकलता है उससे जो गंदा पानी निकलता है वो नदियों में छोड़ देते हैं हरामखोर। जब नदियों में छोड़ देते तो नदियों में आप जानते हैं बेचारे, नदियों में छोड़ दिया तो गंदा पानी हो गया, जब प्रदूषित हो गया उसमें केमिकल चला गया, तमाम चीज़ें चली गई। तो जब आप उस नदी का गंदा पानी आप नहीं पी सकते तो जानवर और पेड़ पौधे कैसे? तो उस जो दामोदर नदी है उसमें यहाँ तक कि जानवर तो छोड़ो, पेड़ पौधे तक नहीं, यानी कि एक जीव का अंश नहीं है। यही एक कारण है, जब जीव का अंश नहीं है, यही एक कारण है कि दामोदर नदी को प्रदूषण होने के कारण बहुत अधिक इसको जैविक मरुस्थल कहा जाता है। समझ में आ गया? समझ में आ गया क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें बहुत अधिक प्रदूषण हो गया है। तो इस नदी को जैविक मरुस्थल क्यों कहा जाता है, इसको हल्का समझते हैं। मैं पहले शुरुआत करता हूँ सबसे खतरनाक चीज़ से। इस पृथ्वी का सबसे खतरनाक जीव है जो आप सभी लोग जानते भी होंगे, उसको कहते हैं इंसान। यानी कि इस ब्रह्मांड में तो छोड़ो, पृथ्वी पर सबसे खतरनाक जो जीव है, जब सबसे खतरनाक जो जीवित प्राणी है वो उसको हम कहते हैं इंसान। इंसान क्या करता है, इंसान जिस जगह जिस जगह खाता है ना, जिस जगह से उठाकर उसी जगह ही हक देता है। यानी कि आप समझ रहे हैं ना, यानी कि मान लीजिए इस पृथ्वी पर ही वो निकाल कर खाता है और पृथ्वी पर ही हक देता है, यानी कि जिससे वो पाता है उसी को ही गवाता है, यानी कि उसी को ही नन्ना नन्ना काट रहा है। मैंने क्या बताया, जो इंसान है सबसे खतरनाक प्राणी पृथ्वी पर पाया जाता है, जो कि क्या क्या खा लेता है? देखो देखो खाना खाए, खाना में देखो रोटी सब्जी सब चीज़ खाता है। खाना खाने के बाद यानी शाकाहारी खा लेता है। वो क्या करता है, मुर्गा खाए, मछली खाए, ऊँट खा ले, जो भी है जानवर सारे खा जाता है, पेड़ पौधे खा जाता है, जंगल खा जाता है, जल खा जाता है, नदियों को खा जाता है। यानी कि इस दुनिया में सबसे खतरनाक प्राणी यही है, यानी कि हर एक चीज़ को खा जाता है। अब ये खा खा के अब थक गया है, अब ये पृथ्वी को निगलने की कोशिश कर रहा है। कौन प्राणी? जो इंसान है जो पृथ्वी को खा रहा है, ठीक है। तो ये हर चीज़ को खा जाता है। यानी कि ये जो अपना, यानी कि जो अपनी फैक्ट्री चलाते हैं, खदान का प्रयोग करते हैं, वहाँ पर जो माल निकालते हैं, यानी कि जो कचरा निकाल रहे हैं वो कहाँ करते हैं, जिस चीज़ का हम इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जल ही जीवन का नारा तो देते हैं हम लोग, लेकिन नारा तो बहुत अच्छा देते हैं, लेकिन हम ना हमारा सहारा नहीं बनता है। यानी कि जल ही जीवन तो है, लेकिन कहाँ कर रहे हैं, उल्टी कहाँ कर रहे हैं, उसी पानी में। यानी कि दामोदर नदी है, उसमें सारा जो फैक्ट्री से मलबा निकलता है उसी में डल जाता है, जो खदानों से जो गंदा पानी निकलता है वो उसी में ही जाता है। तो यही एक कारण है, क्योंकि आप सभी लोग ये बात जानते हैं कि गांधी जी ने एक बात कही थी कि इस ब्रह्मांड में, पृथ्वी पे, ब्रह्मांड दूर चला जाता हूँ मैं, मैं पृथ्वी की बात कर रहा हूँ। गांधी जी ने कहा था कि इस पृथ्वी पर इतना साधन है, यानी कि इंसान का पेट भरने के लिए पर्याप्त साधन है, या कहें पर्याप्त भोजन है, लेकिन इंसान का पेट भरने को भोजन तो है, लेकिन इंसान के पेट में जो हरामखोर गड्ढा है उसको भरने के लिए पर्याप्त नहीं है। यानी कि इंसान तो है, उसका पेट तो भर जाता है, लेकिन साला का गड्ढा नहीं भरता है कभी भी। वो मैंने क्या बताया, ईंट खा ले, पत्थर खा ले, वो आपका जंगल खा ले, ज़मीन खा ले, और पानी खा ले, नदियों खा ले, समुद्र खा ले, अब पृथ्वी खा ले, तो उसका जो पेट है वो उसमें हर एक, यानी कि उसमें तो पूरा ब्रह्मांड समा जाए। तो पेट भरने के लिए तो पर्याप्त साधन है, लेकिन इस इंसान के पेट में जो गड्ढा है उसको भरने का नहीं है। ये कारण है कि वो हर एक चीज़ को जिस जगह वो जाता है उसको प्रदूषित कर देता है, वो इस्तेमाल करने लायक नहीं रहती है। जिस जगह आप ले लो, जिस जगह आप चले जाओ, जिस जगह जहां इंसान रहता होगा वो वहीं पर हगता है, यानी कि वहीं पर ही गंदगी फैलाता है। समझ आ गया? चलिए ये बात की बात है, जोश ज़्यादा आ जाता है उसको थोड़ा कम करता हूँ और टॉपिक की ओर बढ़ता हूँ। तो, तो यही एक कारण है कि वो जिस जगह करता है वो यही एक कारण है कि जो दामोदर नदी है उसमें इतना प्रदूषण हो गया है कि उसमें एक जीव का अंश नहीं मिलता, यानी कि जा, जानवर तो छोड़ो, उसमें कोई जलीय जीव तो छोड़ो, उसमें पेड़ पौधे भी नहीं मिलते हैं। यही कारण है कि दामोदर नदी को जैविक मरुस्थल कहा जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका गंगा नदी तंत्र के बारे में जो भी जानकारी थी उसके बारे में। चलिए आगे बात करते हैं ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में प्रमुख जानकारी लेते हैं ब्रह्मपुत्र नदी के। तो ब्रह्मपुत्र नदी हिमालय हिमालयी अपवाह तंत्र का भाग है, जो कि तीसरी नदी है ये। मैंने इससे पहले आपको बताया था सिंधु के बारे में और गंगा के बारे में। तो आइए ब्रह्मपुत्र के बारे में बात कर लेते हैं।
मैंने जो ये कलाकारी की है, सबसे पहले तो मैं कलाकारी आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने कैलाश पर्वत बनाया है। कैलाश पर्वत के दक्षिण में आपका मानसरोवर, मानसरोवर के दक्षिण पूर्व में यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चेमायुंगडुंग हिमनद है, और क्या मानसरोवर के ठीक पूर्व में एक हिमनद और पड़ता है, उसे राक्षस ताल कहते हैं। यहाँ पर इसकी जरूरत नहीं है। तो कैलाश पर्वत के दक्षिण पूर्व में एक हिमनद है, इसको हम कहते हैं चेमायुंगडुंग, जो कि तिब्बत के पठार पर है। तो तिब्बत के पठार से चेमा चेमायुंगडुंग हिमनद से एक नदी निकलती है जिसको सांगपो नदी कहा जाता है। ब्रह्मपुत्र ध्यान रखें, ये ब्रह्मपुत्र नदी नहीं है, ब्रह्मपुत्र हम अपने क्षेत्र में कहते हैं, वो भी थोड़े से हिस्से में कहते हैं। ये नदी जिस तरह से गंगा बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जानी जाती है, तो गंगा ऊपरी भाग में भागीरथी के नाम से जानी जाती है, तो इसी तरह से जो आपकी सांगपो नदी है उसे अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग नाम से जाना जाता है। लेकिन ये रहेगी सांगपो, सांगपो ही रहेगी, ब्रह्मपुत्र नहीं रहेगी। अलग अलग क्षेत्रों में ये नहीं कि आप ब्रह्मपुत्र कह देंगे, ब्रह्मपुत्र भारत में आती है तो ब्रह्मपुत्र कह सकते हैं, लेकिन इसको आप जब भी पढ़ें तो सांगपो के नाम से ही पढ़ें। तो मैंने क्या बताया, ब्रह्मपुत्र नदी कैलाश पर्वत में मानसरोवर झील के पास चेमायुंगडुंग हिमनद से निकलती है, और यहाँ से निकलने के बाद, तिब्बत के पठार से निकलने के बाद पूर्व की ओर लगभग ग्यारह, सांगपो नदी जो है पूर्व की ओर 1100 किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद यहाँ पर है आपका हिमालय का क्षेत्र। यहाँ पर एक चोटी है, इसको हम कहते हैं नामचा बरवा। तो यह नदी नदी हिमालय के समानांतर पूर्व की ओर 1100 किलोमीटर बहती है। इसके बाद यह नदी नामचा बरवा चोटी के ऊपर से निकलती है और मध्य हिमालय को काटकर एक महाखड्ड का निर्माण करती है, या एक गॉर्ज का निर्माण करती है, या एक खाई का निर्माण करती है। इसके बाद यह भारत में प्रवेश कर जाती है और भारत में अरुणाचल प्रदेश वाले क्षेत्र में प्रवेश करती है। जैसे ही भारत में प्रवेश करती है वैसे ही सांगपो से नाम इसका क्या हो जाता है, इसे दिहांग नाम दे दिया जाता है। चलिए मैं एक बार फिर से बता देता हूँ कि जो तिब्बत का पठार है उस पर एक हिमनद है, उसका नाम चेमायुंगडुंग है। चेमायुंगडुंग हिमनद से एक नदी निकलती है, वो आपकी पूर्व की ओर बहती है और हिमालय के समानांतर 1100 किलोमीटर दूर बहने के बाद महा जो मध्य हिमालय है उसमें एक चोटी है, मध्य हिमालय को काटकर एक महाखड्ड का निर्माण करती है, यानी कि नामचा बरवा के ऊपर पार करते हुए वह दक्षिण की ओर मुड़ जाती है। नामचा बरवा को पार करते हुए महाखड्ड का निर्माण करते हुए भारत में प्रवेश करती है। भारत में ऐसे जैसे प्रवेश करती है वैसे ही इसका सांगपो से नाम बदलकर क्या हो जाता है, दिहांग नाम हो जाता है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। चलिए आगे बात करते हैं। तो इसके बाद इसे क्या कहा जाता है, जैसे ही ये भारत में प्रवेश करती है अरुणाचल प्रदेश में, वैसे ही इसे दिहांग नाम दे दिया जाता है। इसके बाद यह नदी असम में प्रवेश करती है। असम में असम में जैसे ये प्रवेश करती है उसके बाद यह नदी जैसे असम में प्रवेश करती है थोड़ी सी आगे बढ़ती है, एक जिला पड़ता है उसको कहते हैं सादिया। ठीक है, सादिया जिला है या फिर सदिया भी कहीं कहीं लिखा होता है। सदिया के पास बाएं तट से, यानी कि ये आपका दायां और ये हो गया बायां, बाएं तट से दिहांग नदी में दो नदियां आकर मिलती हैं। पहली नदी है दिबांग नदी, दूसरी है लोहित नदी। तो बाएं तट पर दिहांग नदी से दो नदियां मिलकर मिलती हैं आपकी, और जैसे ही इसमें दो नदियां मिलती हैं वैसे ही इसका नाम ब्रह्मपुत्र पड़ जाता है। और जैसे ही इसका नाम ब्रह्मपुत्र पड़ता है वैसे ही यह असम घाटी में क्या करती है, प्रवेश कर जाती है। यानी कि जैसे ही असम घाटी में प्रवेश करती है वैसे ही इसका नाम क्या पड़ जाता है, इसका नाम ब्रह्मपुत्र पड़ जाता है। यानी कि एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ कि कैलाश पर्वत यहाँ पर आप देख सकते हो, कैलाश पर्वत श्रेणी, कैलाश पर्वत के दक्षिण में यहाँ पर मानसरोवर, ये है राक्षस ताल, राक्षस ताल के पूर्व में आपका मानसरोवर, मानसरोवर के ठीक पूर्व में आपकी एक हिमनद है, उसको कहते हैं चेमा युंगडुंग। तो चेमा युंगडुंग से एक नदी निकलती है, इसको हम कहते हैं ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र ब्रह्मपुत्र या इसको हम कहते हैं सांगपो। सांगपो जो है वो पूर्व की ओर बहती है, लगभग 1100 किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसे यारलुंग सांगपो भी कहते हैं। तो यारलुंग सांगपो जब यहाँ पर बहती है और 1100 किलोमीटर दूर दूरी पूरी करने के बाद मध्य हिमालय या कहें लघु हिमालय को लघु हिमालय को काटकर एक महाखड्ड का निर्माण करती है। लघु हिमालय में जब ये महाखड्ड का निर्माण करती है उसके बाद ये दक्षिण में प्रवेश कर जाती है भारत देश में, ठीक है, जहाँ पर इसे अरुणाचल प्रदेश में दिहांग नाम दे दिया जाता है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए तो इसके बाद इसमें कुछ नदियां भी आकर मिलती हैं, जैसे ये कहाँ पर मिलती है आपकी, इसमें दो लोहित और दिबांग नदी मिल जाती हैं। ऐसे ही इसमें आगे और बढ़ती है तो इसमें और भी कई सारी नदियां मिलती हैं। इसके बाएं दाएं तट से जो नदियां मिलती हैं, दाएं तट कौन सा है इसका और बाएं तट ये, तो दाएं तट से कुछ नदियां मिलती हैं जिनमें है आपकी सुबनसिरी, मानस, तीस्ता, दे, देसांग, ठीक है, मानस, तीस्ता, सुबनसिरी, दिसांग। इसको मैं मैप में अभी दिखा दूंगा आप लोगों को, अभी मैं बोल दे रहा हूँ। इसके अलावा इसमें कई अन्य भी नदियाँ हैं जिसमें आपका जिया बरेली, पगला दिया, ठीक है, धनसिरी, कामेंग, ठीक है, तो इस तरह की ये प्रमुख नदियां हैं, इसमें आकर मिलती हैं। ब्रह्मपुत्र नदी जो है असम घाटी में धुबरी के पास, यानी कि यहाँ से लेकर जब ये असम में प्रवेश करती है ऐसी बहती चली जाती चलती जाती है, डिब्रूगढ़ पार करती है, माजुली द्वीप को पार करती है, यहाँ पर ये बारपेटा पहुँचती है, इसके बाद धुबरी में असम में पहुँचती है। वैसे ही असम में धुबरी के पास जैसी पहुँचती है वैसी यह दक्षिण की ओर मुड़ जाती है। जैसे ही ब्रह्मपुत्र नदी दक्षिण की ओर मुड़ती है वैसे ही इसका नाम बदलकर ब्रह्मपुत्र से क्या हो जाता है, बांग्लादेश में इसका जमुना नाम हो जाता है। ठीक है, फिर से बता देता हूँ, ब्रह्मपुत्र नदी असम घाटी में धुबरी के पास दक्षिण की ओर मुड़ जाती है और बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जहां पर इसे जमुना के नाम से जाना जाता है। तो फिर से मैं बोल दे रहा हूँ, सांगपो नदी के कैसे कैसे नाम बदले। सांगपो नदी पहले बहती है 1100 किलोमीटर, वैसे ही भारत में प्रवेश करती है। भारत में जैसे प्रवेश करती है इसे दिहांग नदी कहा जाता है। जैसे दिहांग नदी थोड़ी आगे बढ़ती है वैसे इसको ब्रह्मपुत्र नाम दे दिया जाता है। ब्रह्मपुत्र जैसे ही आपकी बांग्लादेश में प्रवेश करती है वैसे ही यह जमुना के नाम से जाना जाने लगता है इसे। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। तो जमुना नदी जो है, जमुना नदी पद्मा नदी से मिलकर विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है। तो अब एक बात आती है कि ये जो मान लीजिए ब्रह्मपुत्र नदी जमुना बन जाती है बांग्लादेश में, और ये जो गंगा नदी है पद्मा बन जाती है, और ये आपस में जब मिल जाती हैं, तो जब आपस में जब दोनों मिलती हैं तो ये आपस में जो धाराएं हैं उसे क्या कहते हैं? जब जमुना आपकी पद्मा में मिलती है तो इसका नाम नहीं बदलता, बल्कि ये जमुना जो होती है जमुना भी पद्मा ही बन जाती है। यानी कि आगे जो धारा जाती है वह किसकी धारा जाती है? गंगा नदी की धारा, यानी कि पद्मा के नाम से ब्रह्मपुत्र में गिरती है। तो आखिरी समय में किस नाम से गिरती है? पद्मा के नाम से गिरती है। ठीक है, तो जमुना पद्मा नदी से मिलकर विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है, जिसको गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा कहते हैं। गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टा में एक वनस्पति पाई जाती है, या कहें एक पेड़ पौधे का समूह पाया जाता है, उसको हम सुंदरी नाम की वनस्पति, उस, उस वनस्पति क्या नाम है? सुंदरी वनस्पति है। तो गंगा ब्रह्मपुत्र जो डेल्टा है उसमें सुंदरी नामक वनस्पति की बहुत अधिकता होने के कारण गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा को सुंदरबन का डेल्टा भी कहते हैं। यह नदी असम के ज़्यादातर भाग में गुम्फित नदी के रूप में बहती है। यह यह ठीक है, यह अपने साथ बहुत अधिक अवसाद लाती है, इस कारण इस नदी में बहुत से द्वीप बन गए हैं। तो गुम्फित नदी हल्का समझ लेते हैं। मान लीजिए कि कोई नदी है, ठीक है, जब कोई नदी है और वो एक घाटी में आती है, घाटी में आती है तो उसका जो भाव होता है बिल्कुल मंद हो जाता है, यानी कि इस तरह से हो जाता है। तो जो नदी है हमेशा क्या करती है, नदी अपनी घाटियों काटती है, अपनी पूर्वी जो पहाड़ियाँ उनको काटकर माल लेके आती है, मलबा लेकर आती है, मिट्टी लेकर आती है, अवसाद लेकर आती है, जो भी आप नाम देना चाहें, जो आपको सरल लगे कह सकते हैं। तो जो नदियाँ होती हैं अपना साथ माल या मलबा लेकर आती हैं और उनको बहा कर ले जाती हैं, लेकिन इसमें इतनी क्षमता नहीं होती है, यानी कि इतना भाव इतना तेज नहीं होता कि जो माल लेकर आई है वो आगे ले जा सकें। जब इस माल को आगे नहीं ले जा सकती तो क्या करती हैं ये नदियां, अपने माल को अपने ही मार्ग में डाल लेती हैं। जब अपने ही मार्ग माल को अपने ही मार्ग में डाल लेती हैं तो अपना इनका खुद का जो मार्ग होता है वो क्या होता है, रुक जाता है। जब रुक जाता है इनका खुद का अपना मार्ग, तो ये नदी क्या करती हैं, अपना मार्ग बदल लेती हैं और दूसरी जगह से बह जाती हैं, और फिर ये दो तीन धाराओं में बह जाती हैं, यानी कि एक धारा इधर आ गई, एक धारा इधर आ गई। तो आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मान लीजिए इस माल को यहाँ पर इसने डाल दिया तो एक धारा इधर से आ गई और एक धारा इधर से आ गई, ठीक है, कोई इधर से तो कोई इधर से। तो इसमें जो ये आप देख रहे हैं ये गुम्फित नदी का उदाहरण है, यानी कि अपने ही क्षेत्र में इनने अपना माल डाल दिया है। इसलिए क्या हुआ, इन अवसादों से क्या हुआ, बीच में कुछ टापू से उभर आए, इन्हें हम क्या कहते हैं, द्वीप कहते हैं। इन्हीं द्वीपों का एक उदाहरण है जो कि माजुली द्वीप के आप नाम से आप लोग जानते हैं। तो चलिए आगे बात करते हैं। तो मैंने क्या बताया, इसी गुम्फित नदी के द्वारा ब्रह्मपुत्र नदी में असम की घाटी में कुछ द्वीप बन जाते हैं, जिसमें माजुली द्वीप आपका प्रमुख है। माजुली द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। माजुली द्वीप आपका माजुली द्वीप जो है वह विश्व का पहला नदी जिला घोषित कर दिया गया है। तो इसकी जो नदियां हैं मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। नदियां जो हैं वो आपकी यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके दाएं तट से जो नदियां मिलती हैं तीस्ता, मानस और खेरकुटिया, यहाँ पर आपका सुबनसिरी, ठीक है, कमेंग, ये नदियां हैं। इसके बाद बाएं तट की नदियों की बात की जाए तो दिबांग, लोहित, दिसांग और धनसिरी, यहाँ पर कलांग, ठीक है, इस तरह की ये नदियाँ आपकी किस में मिलती हैं, ब्रह्मपुत्र नदी मिलती हैं। तो यहाँ पर हल्की सी एक झलक डाल लेते हैं ये नदियाँ कहाँ कहाँ से आती हैं। सबसे पहले बात करते हैं सुबनसिरी नदी की। ये यहाँ पर सुबनसिरी जो ब्लू कलर में मैंने बनाया है, सुबनसिरी नदी है, यह आपकी अरुणाचल प्रदेश में बहती है, असम में बहती है और आती कहाँ से, तिब्बत से आती है, तिब्बत वाले क्षेत्र से आती है, अरुणाचल प्रदेश में बहती है, फिर असम में पहुंचती है और ब्रह्मपुत्र नदी में जाकर मिल जाती है। लोहित नदी की बात की जाए तो यह अरुणाचल प्रदेश से आती है, बहती हुई यहाँ पर असम में प्रवेश करती है और ब्रह्मपुत्र नदी में मिल जाती है। चलिए मानस नदी की यदि बात की जाए, मानस नदी जो है इसके हल्की सी बात कर लेते हैं तो भारत में असम में प्रवेश करती है और भूटान और चीन में होते हुए यह बांग्लादेश, यह आपकी असम में वो असम में ब्रह्मपुत्र नदी से मिल जाती है। इसके बाद तीस्ता नदी की यदि बात की जाए तो तीस्ता नदी यहाँ पर सिक्किम वाले क्षेत्र से निकलती है, सिक्किम के बाद यह पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है, पश्चिम बंगाल के बाद यह बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है और बांग्लादेश में यह जमुना नदी से जाकर या कहें ब्रह्मपुत्र नदी से मिल जाती है। चलिए इसकी सहायक नदियाँ समाप्त हो गई। अब हम बात करते हैं बराक नदी के बारे में। बराक नदी क्यों इंपॉर्टेंट है इसको हम हल्का समझते हैं। बराक नदी जो है ये कई बार सहायक नदियाँ जब मिलान करने को होती हैं तो उसमें दी जाती है कि बराक नदी सहायक नदी है, तो बराक नदी ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी नहीं है, बल्कि यह मेघना नदी की सहायक नदी है और मेघना में मिल जाती है। तो यह नदी मणिपुर की पहाड़ियों से निकलती है, यानी कि जो मणिपुर की पहाड़ियाँ हैं यहाँ से आपकी बराक नदी निकलती है और मणिपुर के बाद यह असम में प्रवेश कर जाती है, असम के बाद यह मिजोरम में प्रवेश कर जाती है और मेघना नदी में मिल जाती है। यानी कि बराक नदी कहाँ से निकलती है, मणिपुर की पहाड़ियों से, फिर यहाँ पर ये मणिपुर में बहती है, उसके बाद यहाँ पर मणिपुर में बहने के बाद आपका असम में जाती है, असम के बाद यह मिजोरम में, मिजोरम के बाद यह बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है, बांग्लादेश में यह मेघना नदी से मिले जाती है। समझा गया किससे मिल जाती है, मेघना नदी से मिल जाती है। इससे इसका यानी कि बराक नदी का ब्रह्मपुत्र नदी से कोई भी लेना देना नहीं है, क्योंकि मेघना नदी भी आपकी ब्रह्मपुत्र नदी में नहीं मिलती है, बल्कि किसमें मिलती है, पद्मा नदी मिलती है, जो कि किसका भाग है, आप किस किसकी धारा है, गंगा नदी की धारा है। चलिए आगे बात करते हैं। तो ये हो गया आपका ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र के बारे में जो भी प्रमुख जानकारी थी उसके बारे में। तो चलिए आगे बात करते हैं। चलिए साथियों बात करते हैं प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र के बारे में। अब मैंने बताया था, जब आपको बताया था कि अपवाह तंत्र भारत में कितने प्रकार के हैं, दो प्रकार के अपवाह तंत्र हैं, यानी कि उनके बहाव, उनका उच्चावच के आधार पर दो भागों में बांटा जाता है, हिमालयी अपवाह तंत्र और दक्षिण भारत का यानी कि प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। ठीक है, तो चलिए समझते हैं इसको भी। तो हिमालयी अपवाह तंत्र में हम लोगों ने तीन नदियों के बारे में प्रमुख रूप से बात की थी, गंगा, ब्रह्मपुत्र और आपकी सिंधु नदी के बारे में। सिंधु नदी उसकी सहायक नदियां, ब्रह्मपुत्र नदी तथा उसकी सहायक नदियां और गंगा नदी तथा उसकी सहायक नदियों के बारे में हम लोगों ने बात कर ली है। ठीक है, चलिए अब हम लोग जो बात कर रहे हैं वो होगा आपका प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र को भी हम दो भागों में बांटते हैं। कैसे बांटते हैं, दो तरह से देखते हैं, यानी कि ये है आपका बंगाली खाड़ी वाला क्षेत्र, यहाँ पर बंगाली खाड़ी है और यहाँ पर इसको हम कहते हैं अरब सागर वाला क्षेत्र, ठीक है। तो जो नदियां, यानी दो भागों में बांटा जाता है, अरब सागर में जल गिराने, अरब सागर में जल गिराने वाली नदियां और बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियां, यानी कि ऐसी नदियां जो बंगाली खाड़ी में अपना जल गिराती हैं वो नदियां, और ऐसी नदियां जो अरब सागर में अपना जल गिराती हैं। तो बंगाल की खाड़ी में जो अपना जल गिराती हैं उनमें से नदियां जो हैं आपकी स्वर्णरेखा, बैतरणी, ब्राह्मणी, बंसधारा, इसको बमन तार, बमन धारा भी कहते हैं, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी और बैगई, ताम्रपर्णी, ऐसी नदियां आपकी अरब बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती हैं। और अरब सागर में जल गिराने वाली नदियों में जैसे कि आपकी भादर, सतरंजी, बैतरणा, मांडवी, ज्वारी, गंगावेली, शरावती, भरतपुजा, पेरियार, पाम्बा, ऐसी नदी जो कि आपकी अरब सागर में अपना जल गिराती हैं। तो इस आधार पर हम इनको कितने भागों में बांटते हैं, दो आधार पर बांटते हैं, ये बंगाली खाड़ी और ये है अरब सागर, ठीक है। तो चलिए तो समझते हैं इसको भी, ठीक है। तो प्रायद्वीपीय जो पठार है उसका सामान्य ढाल पश्चिम से पूर्व की ओर है, यानी मैंने जब आप लोगों को प्रायद्वीप पठार पढ़ाया तब मैंने बताया था कि जो पश्चिम वो प्रायद्वीप पठार है उसका जो ढाल है वह पश्चिम से पूर्व की ओर है। यही एक कारण है कि जो प्राय पश्चिमी घाट से जो नदियां निकलती हैं वो पूर्व की ओर बहती हुई बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती हैं। लेकिन पश्चिमी घाट से पश्चिम दिशा की ओर बहने वाली जो नदियां हैं वो बहुत छोटी छोटी हैं जो अरब सागर में अपना जल गिराती हैं, क्योंकि ढाल किस ओर है, इस ओर है, तो ज़्यादातर नदियां जो बड़ी बड़ी नदियां किस ओर चली जाती हैं, पूर्व की ओर चली जाती हैं। और जो पश्चिम से पश्चिमी घाट से निकलती हैं, यानी पश्चिमी घाट है ये, पश्चिमी का ये पूर्वी तट और वो पूर्वी ढाल और ये पश्चिमी ढाल, तो पश्चिमी घाट से पश्चिमी ढाल की तरफ बहने वाली नदियाँ बहुत ही छोटी छोटी हैं और ये तुरंत निकलती हैं और सरर करते हुए सीधी बंगाल अरब सागर में अपना जल गिरा देती हैं। तो चलिए एक एक करके समझते हैं इनको हम। चलिए साथियों बात करते हैं बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियों के बारे में। तो चलिए आइए देखते हैं आगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं और बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियों के बारे में। बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियां कौन कौन सी हैं? यहाँ पर स्वर्ण रेखा, बैतरणी, वैसे दामोदर नदी भी इसमें सबसे पहले शुरुआत करूंगा दामोदर नदी से। दामोदर नदी, स्वर्ण रेखा, बैतरणी, ब्राह्मणी, बमनधारा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, पेन्नार, ऐसी नदियां ये आपकी बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर शुरुआत करेंगे दामोदर नदी से। दामोदर नदी के बारे में मैं वैसे पढ़ा चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर एक दो पॉइंट जोड़ दूंगा क्योंकि ये अरब सागर में ही वो बंगाली खाड़ी में जल गिराती है। प्रायद्वीपीय नदियाँ नदी भी है ये, क्योंकि प्रायद्वीपीय पठार से निकलती है। कौन से? दामो छोटा नागपुर के पठार से निकलती है, तो जाहिर सी बात है कौन से क्षेत्र की नदी हो गई, प्रायद्वीपीय पठार की नदी हो गई। तो इसको हम हल्का समझते हैं। तो बंगाली खाड़ी में जल गिराने वाली सबसे पहली नदी जो है वो है छोटा नागपुर से निकलने वाली आपकी दामोदर नदी, ठीक है। तो छोटा नागपुर पठार के पश्चिमी किनारे से यह नदी निकलती है और एक भ्रंश घाटी में बहती हुई हुगली नदी में मिल जाती है पश्चिम बंगाल में, ठीक है। इसकी सहायक नदियों के बारे में बात की जाए तो बराकर, जमुनिया और कोनार इसकी दामोदर नदी की सहायक नदियां। चलिए आगे बात करते हैं स्वर्ण रेखा नदी के बारे में, ठीक है।
आइए समझते हैं स्वर्ण रेखा नदी। दूसरी जो अरब बंगाली खाड़ी में जल गिराने वाली नदी है इसे हम कहेंगे स्वर्ण रेखा नदी। तो यह नदी यानी कौन सी नदी, स्वर्ण रेखा नदी छोटा नागपुर पठार के पश्चिमी यानी कि दक्षिण पश्चिमी भाग से निकलती है। दक्षिण पश्चिमी आप, आप पहचाने क्या मैंने आप लोगों को ऐसे बताया, मैंने कि ये आपका मान लीजिए मैं मैं दिशाएं बना दी मैंने, ये उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, तो ये उत्तर हो गई, ठीक है, यानी कि ये उत्तर हो गई। तो इसमें मैंने कौन सी बताई, दक्षिण पश्चिमी, तो ये है आपकी दक्षिण दक्षिण दिशा और ये है पश्चिमी, तो ये इसके बीच की जो दिशा होगी इसको हम कहेंगे दक्षिण पश्चिमी दिशा, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, छोटा नागपुर पठार के दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र से एक नदी निकलती है, इसको नदी को हम कहते हैं स्वर्ण रेखा नदी। ये जब झारखंड से निकलती है, झारखंड में निकलने के बाद ये उड़ीसा में प्रवेश करती है, उड़ीसा में प्रवेश करने के बाद ये पश्चिमी बंगाल में अपना मुहाना बनाती है। यानी कि ये कहाँ से निकलती है, आपकी छोटा नागपुर पठार के दक्षिणी पश्चिमी भाग से यह निकलती है और आपकी झारखंड में बहती है, उड़ीसा में बहती है और पश्चिमी बंगाल में आकर बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। इतना काफी है। चलिए आगे बात करते हैं तीसरी नदी के बारे में, जो कि है आपकी ब्राह्मणी नदी, ठीक है। ब्राह्मणी नदी के बारे में यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये जो क्षेत्र है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये ब्राह्मणी नदी वाला क्षेत्र है, ठीक है। स्वर्ण रेखा आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये है आपका छोटा नागपुर का, यहाँ पर स्वर्ण रेखा के बारे में दिखा देता हूँ, ये है इस तरह से, यानी कि यहाँ पर आप जूम करके मैं दिखा दूं तो स्वर्ण रेखा नदी ये छोटा नागपुर पठार से निकलती है और ये बहती हुई झारखंड में प्रवेश करने के बाद आपकी वो झारखंड से निकलती है, झारखंड के बाद उड़ीसा, उड़ीसा के बाद यहाँ पर पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल के बाद यहाँ पर अपना मुहाना बनाती है। इसके बाद मैं बात कर रहा हूँ आपकी ब्राह्मणी नदी के बारे में, ठीक है। तो ब्राह्मणी नदी जो है कोयल तथा, यानी कि जो ब्राह्मणी नदी है यह दो नदियों के संगम से मिलती है, यानी कोयल तथा शंख नदियों के संगम से मिलकर एक नदी बनती है, इसको हम क्या कहते हैं, ब्राह्मणी नदी कहते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर जूम करके दिखा देता हूँ आपका महानदी, यहाँ पर एक नदी है ये स्वर्ण रेखा, ये है यहाँ पर ब्राह्मणी नदी, ठीक है। तो चलिए मैंने क्या बताया, कोयल तथा शंख नदियों से मिलने से एक नदी का निर्माण होता है, इसको हम ब्राह्मणी नदी कहते हैं। यह ज़्यादातर उड़ीसा में बहती है और यहाँ पर अपना मुहाना भी उड़ीसा के पास में ही बनाती है, यानी यहाँ से निकलती है। ये है कोयल नदी देख सकते हैं, यहाँ पर ये शंख नदी देख सकते हैं, दोनों जब आपस में मिल जाती हैं तो एक नदी का निर्माण होता है, इसको हम बैतरणी नदी कहते हैं। और ये उड़ीसा वाले क्षेत्र में बहती हुई बहती हुई यहाँ पर अपना मुहाना बनाती है। चलिए आगे बात करते हैं। तीसरी प्रमुख नदी है जो कि एक बड़ी नदी है और इसके बारे में थोड़ा सा ज़्यादा जानेंगे, ये है आपकी महानदी, ठीक है। यह नदी कौन सी नदी, महानदी जो है छत्तीसगढ़ के धमतारी जिले के सिहावा नामक गांव से निकलती है। फिर से एक बार मैं बता दे रहा हूँ, यह आपकी जो यह नदी है, यानी छत्तीसगढ़ के धमतारी, यहाँ पर छत्तीसगढ़ राज्य है, ये वाला जो क्षेत्र है छत्तीसगढ़ राज्य का, ये वाला जो क्षेत्र है छत्तीसगढ़ राज्य का क्षेत्र है। छत्तीसगढ़ राज्य में एक जिला है जिसको हम कहते हैं धमतारी, ये यहाँ पर देख सकते हैं धमतारी जिला है। धमतारी जिला के पास एक गाँव पड़ता है, उसको हम कहते हैं सिहावा नामक, यानी सिहावा गाँव है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई मैंने बुक्स देखी हैं उसमें आपकी कई बार गलत लिखा हुआ होता है, तो मैं फिर से बता दे रहा हूँ कि छत्तीसगढ़ राज्य की धमतारी जिले में एक गाँव पड़ता है, उसको हम कहते हैं सिहावा। सिहावा से आपकी महानदी निकलती है, ठीक है। चलिए तो आगे बात करते हैं। यहाँ पर है सिहावा, सिहावा से महानदी निकलती है। यह नदी यानी कि महानदी उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है और बंगाल की खाड़ी में जा गिरती है। यानी कि यहाँ पर मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र से उड़ीसा, वो छत्तीसगढ़ राज्य के यहाँ पर एक जगह पड़ती है, इसको हम कहते हैं धमतारी जिला। धमतारी जिला से आपकी महानदी निकलती है, ये चलती चली जाती है ऐसे उड़ीसा छत्तीसगढ़ में बहती है। छत्तीसगढ़ के बाद ये उड़ीसा में प्रवेश कर जाती है, उड़ीसा में बहती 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 इसमें कई सारी सहायक नदियाँ मिलती हैं और यहाँ पर टीकड़ा पार पर्वत श्रेणी को पार करते हुए अस्थाई पहाड़ियों के पास कटक में, जो कि उड़ीसा में एक जिला है, कटक के पास ठीक कटक के किनारे पर एक ये अपना मुहाना बनाती है। किसका मुहाना बनता है? महानदी का, यानी कि धमतारी जिले से छत्तीसगढ़ से ये निकलती है और अपना जल छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में बहाने के बाद आपका उड़ीसा के कटक के पास यह अपना मुहाना या कहें डेल्टा बनाती है। चलिए महानदी का अपवाह क्षेत्र की यदि बात की जाए तो छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड और उड़ीसा और महाराष्ट्र में इसका अपवाह क्षेत्र शामिल है। मैंने बताया था कि अपवाह क्षेत्र, अपवाह तंत्र क्या होता है, जाल के नुमा, जाल की तरह कार्य करता है। मतलब एक नदी तो ये प्रमुख रूप से बहती हुई जाती है, लेकिन उसमें कई सारी नदियां मिल जाती हैं, उसकी सहायक नदियां, और उन सहायक नदियों की भी कई सारी नदियां होती हैं, फिर वो एक जाल का निर्माण कर लेती हैं। तो जाहिर सी बात है भैया, नदी है, मान लीजिए गंगा नदी है, गंगा नदी तो दो चार राज्यों से जाती है, लेकिन उसकी सहायक नदियाँ तो कई सारे राज्यों में फैली हुई हैं। तो मान लीजिए गंगा नदी तो आपकी, मान लीजिए ये मान लीजिए कोई नदी है, ये उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा से बहती हुई जाती है, लेकिन इसके जो क्षेत्र हैं यानी कि जल, इसकी जो अन्य नदियां हैं वो कहाँ से आती हैं? हरियाणा से भी आती है, यहाँ पर जम्मू कश्मीर से भी आती है, उस उसके बाद इसकी जो सहायक नदी है उसकी भी कई सारी, यानी कि ये जब फैल जाती हैं तो अन्य राज्यों से भी इसमें क्या होता है, नदियां आकर मिलती हैं, तो वो इसका खुद का अपवाह पूरा क्षेत्र कहलाएगा। तो ये कौन कौन से राज्यों से आकर इसमें नदियां भी मिल जाती हैं, तो पूरे अपवाह क्षेत्र किन किन क्षेत्रों में फैला हुआ है? छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में, झारखंड में, उड़ीसा में और महाराष्ट्र में, ठीक है। चलिए तो इस नदी पर यानी कि महानदी पर हीराकुंड बांध बना हुआ है। किस नदी पर? हीराकुंड बांध महानदी पर ही स्थित है, ठीक है। इसकी सहायक नदियों की यदि बात की जाए तो जोंक, तेल, शिवनाथ, मांड और हसदो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं, जैसे कि आपकी यहाँ पर देख सकते हैं शिवनाथ किसकी सहायक नदी है? महानदी की सहायक नदी है। जोंक किसकी सहायक नदी है? महानदी की। यहाँ पर तेल नदी है, किसकी सहायक नदी है? महानदी की। हीराकुंड बांध आप यहाँ पर देख सकते हैं, हीराकुंड बांध यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है, महानदी की, ठीक है। इसके बाद मंड या मांड इसको हम कह सकते हैं। हसदो ये आपकी किसकी सहायक नदी है? आपकी महानदी की सहायक नदी है। चलिए आगे बात करते हैं।
एक नदी और है, इसको हम कहते हैं बंसधारा या बमसधारा, कई जगह कई नामों से इसे जाना जाता है। बमसधारा लिखा होगा बुक में वगैरह में, कई जगह मैंने बंसधारा पढ़ा लिखा है, लेकिन मैप में या फिर ऑनलाइन देखते हैं तो बमसधारा मिलता है ज़्यादातर, ठीक है। तो बमस धारा वाला क्षेत्र हम यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप जूम करके जब आपको दिख रहा होगा तो यहाँ पर है बमसधारा, ठीक है। तो चलिए, तो बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियों के बारे में बात हो रही है, तो बमसधारा के बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं। चलिए बंसधारा या बमसधारा के बारे में बात कर लेते हैं। तो बंसधारा ये बुक में कई जगह हम इसको बंसधारा पढ़ते हैं, ज़्यादातर बुक में ये बंसधारा ही लिखी होती है, तो हम इसको बमसधारा या बंसधारा दोनों के नाम से जानते हैं। तो यह नदी जो है कौन सी, बमसधारा जो नदी है या बंसधारा नदी है, यह नदी महानदी, आपको मैं एक चीज़ यहाँ पर कंफर्म कर दे रहा हूँ, ये जो आप यहाँ पर महानदी देख रहे हैं ना और ये गोदावरी, ये जो बंसधारा मैंने ब्राह्मणी और महानदी के बीच में बना दी है, ये गलत हो गया है, इसको सही कर लेना आप। इसको उठाकर आप यहाँ पर महानदी और गोदावरी के बीच में ले आएंगे। कहाँ पर ले आएंगे, यहाँ पर ले आएंगे बीच में, ठीक है। तो फिर से मैं बोल रहा हूँ, ब्राह्म बंसधारा या बमसधारा जो नदी है, महानदी, यानी कि ये यहाँ पर महानदी वाला क्षेत्र है और ये गोदावरी, महानदी तथा गोदावरी नदी के बीच में यह नदी बहती है, यहाँ से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। तो यह नदी महानदी तथा गोदावरी नदी के बीच में बहती हुई बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। मैं यहाँ पर भी इसको दिखा देता हूँ आप लोगों को, यह है महानदी, ठीक है, और यहाँ पर है गोदावरी नदी, इसके बीच में ये नदी एक बह रही है, इसको हम कहते हैं बमसधारा नदी, ठीक है, बमसधारा नदी। और ये यहाँ पर इस तरह से रायगढ़ के पास यहाँ पर अपना मुहाना बनाती है, यानी कि बंगाली खाड़ी में अपना जल गिरा देती है, ठीक है। तो यह नदी यानी कि बमसधारा जो नदी है उड़ीसा के कालाहांडी तथा रायगढ़ जिलों की सीमा से निकलती है, यानी कि उड़ीसा, उड़ीसा में जो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, यहाँ पर उड़ीसा में जिले हैं, इसको हम कहते हैं कालाहांडी और दूसरा जो जिला है रायगढ़, ठीक है। यहाँ पर नहीं दिख रहा है, चलिए कोई बात नहीं, मैं बोल दे रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैंने क्या दो जिले बताए, कालाहांडी तथा रायगढ़ दो जिले हैं, उनकी सीमा से यह नदी निकलती है यानी बमसधारा, और उड़ीसा में बहने के बाद करीब दो सौ चौवन किलोमीटर की दूरी तय करती है। उड़ीसा में बहने के बाद यह आंध्र प्रदेश में एक क्षेत्र है, उसको हम कहते हैं कलिंगपत्तनम। तो आंध्र प्रदेश में कलिंगपत्तनम के पास यह बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती है। फिर से मैं बोल दे रहा हूँ कि बमसधारा जो नदी है वह उड़ीसा के रायगढ़ तथा कालाहांडी जिलों की सीमा से निकलती है और दो सौ चौवन किलोमीटर बहने के बाद आंध्र प्रदेश के कलिंगपत्तनम में यह अपना मुहाना बनाती है, यानी कि बंगाली खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। चलिए आगे बात करते हैं।
गोदावरी नदी के बारे में बात करते हैं, एक प्रमुख नदी और बड़ी नदी के बारे में बात करते हैं। यह नदी बंगाली खाड़ी में जल गिराने वाली नदियों के बारे में बात चल रही है। चलिए तो देखते हैं। यह नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। जिस तरह से उत्तर भारत की यानी कि सिंधु नदी तंत्र, वो सॉरी, हिमालय अपवाह तंत्र में सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गंगा नदी। भारत के बारे में बात हो रही है, भारत में बहने वाली सबसे बड़ी नदी है। वैसे तो फिर अब ये कहोगे आपकी सिंधु नदी बहुत लंबी है या फिर ब्रह्मपुत्र नदी सबसे लंबी, उससे नहीं, हमें भारत के क्षेत्र के हिसाब से बात करनी है, ठीक है। तो गोदावरी जो नदी है यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। क्या गोदावरी नदी अंतर्राष्ट्रीय नदी है? नहीं, गोदावरी नदी एक राष्ट्रीय नदी है, यानी भारत में इसका उद्गम है और भारत ही में इसका क्या होता है, इसका मुहाना बनता है। यानी कि वो नदियां जो दो या दो से अधिक राज्यों से होकर बह, वो सॉरी, वो नदियां जो दो या दो से अधिक देशों से होकर बहती हैं उसे अंतर्राष्ट्रीय नदी कहते हैं। जैसे कि सिंधु, आपकी सिंधु हो गई, आपकी गंगा हो गई और ब्रह्मपुत्र, ये अंतर्राष्ट्रीय नदी हैं क्योंकि ये दो या दो से अधिक राज्यों देशों से होकर बहती हैं। तो गोदावरी नदी जो है वह राष्ट्रीय नदी है, यानी कि सिर्फ भारत में ही ये बहती है, ठीक है। तो यह नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। इसकी जो लंबाई की यदि बात की जाए तो चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। किसकी? गोदावरी नदी की। यह नदी पश्चिमी घाट पर्वत के नासिक जिले के त्र्यंबकम से निकलती है, यानी कि पश्चिमी घाट पर्वत का एक जिला है उसको हम कहते हैं नासिक जिला। नासिक जिला के पास त्र्यंबकम पहाड़ी है, वहां से त्र्यंबकम से निकलती है। यह नदी यानी कि गोदावरी नदी को दक्षिणी गंगा या बूढ़ी गंगा भी कहा जाता है। इसे दक्षिणी गंगा, बूढ़ी गंगा या दक्षिण गंगा भी कहा जाता है। क्या क्या कहा जाता है? इसको दक्षिणी गंगा कहा जाता है, बूढ़ी गंगा कहा जाता है, या फिर इसे दक्षिण गंगा भी कह देते हैं, ठीक है। दक्षिण भारत की गंगा नहीं कहते इसे, दक्षिण भारत की गंगा आपकी कावेरी नदी है, ठीक है। इसकी सहायक नदियों के बारे में अगर हम बात करें, गोदावरी नदी की सहायक नदियों के बारे में बात करें तो दाएं तट की सबसे पहले हम बात करते हैं। दाएं तट कौन सा होगा? ये वाला इसका दायां तट होगा और ये वाला बायां तट होगा। तो दाएं तट की सबसे पहले नदियां बात करें तो प्रवरा, मंजीरा, ठीक है। बाएं तट की बात की जाए तो पूर्णा, बेनगंगा, वर्धा, इंद्रावती, प्राणहिता इसकी प्रमुख सहायक नदियां। मैं इसको जूम कर देता हूं, मैं यहाँ पर नदियां दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर देख सकते हैं आपकी दाएं तट की नदियां। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मजीरा, ठीक है, या मजरा भी हम इसको पढ़ देते हैं, ठीक है। और दूसरी मैंने कौन सी नदी बताई थी यहाँ पर, प्रवरा नदी, ठीक है। यहाँ पर आप प्रवरा नदी भी देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद बाएं तट की अगर नदियों की बात करें तो आपकी यहाँ पर पूर्णा दिख रही होगी, पूर्णा नदी, पेनगंगा दिख रही होगी, वर्धा नदी दिख रही होगी, पेनगंगा है, प्राणहिता है, बेनगंगा है, इंद्रावती है। तो ये इसकी कुछ प्रमुख सहायक नदियां हो गई। चलिए आगे बात करते हैं, ठीक है। तो गोदावरी की कुछ प्रमुख सहायक नदियों के बारे में हम हल्का सा जान लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्राणहिता नदी के बारे में। तो जो प्राणहिता नदी है, यहाँ पर मैं जूम कर दूं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जा रही है एक नदी, इसको हम कहते हैं प्राणहिता। ये यहाँ पर, यहाँ पर है, इसको प्राणहिता नदी कहते हैं, यहाँ पर आपको देख सकते हैं। तो यह नदी बेनगंगा तथा वर्धा नदी के संगम से बनती है, यानी कि ये है आपकी बेनगंगा नदी और ये है आपकी वर्धा नदी। तो वर्धा नदी तथा बेनगंगा के संगम से इसका निर्माण होता है, किसका? प्राणहिता नदी का। इसके बाद यहाँ पर बेनगंगा की बात की जाए तो यह नासिक जिले से निकलती है, ठीक है। और मंजीरा नदी की बात की जाए तो बालाघाट, बालाघाट पर्वत से, ये है आपका बालाघाट, मैं जूम कर देता हूँ यहाँ पर, ये है बालाघाट, यहाँ से एक नदी निकलती है, इसको हम कहते हैं मंजीरा नदी। यहाँ पर इस तरह से बालाघाट पर्वत श्रेणी से निकलती है, जो कि आपकी महाराष्ट्र में, कर्नाटक में और तेलंगाना में इसका जलग्रहण क्षेत्र है। और कहाँ पर मिलती है ये? गोदावरी में, तेलंगाना के पास मिल जाती है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बात करते हैं कृष्णा नदी के बारे में। कृष्णा नदी जो कि आपकी दक्षिण भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, यानी कि दूसरी सबसे लंबी नदी है। तो आइए समझते हैं कृष्णा नदी को। तो कृष्णा नदी दक्षिण भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है। यह नदी यानी कि कौन सी नदी? कृष्णा नदी जो है पश्चिमी घाट या कहें सह्याद्री पर्वत से, सह्याद्री पर्वत के महाबलेश्वर चोटी के पास से एक झरने से निकलती है। यानी कि मैं आप लोगों को दिखा दूं, ये है आपका पश्चिमी घाट पर्वत। पश्चिमी घाट पर्वत पर आपको यहाँ पर दिख रही होगी एक चोटी, इसको हम कहते हैं महाबलेश्वर चोटी। तो महाबलेश्वर जो कि ऊंचाई इसकी है 1438 मीटर, तो महाबलेश्वर के पास से एक झरना, झरना है, वहां से आपकी कृष्णा नदी का क्या होता है, उद्गम स्थान, कृष्णा नदी का उद्गम स्थान ये माना जाता है। यह नदी कौन सी? कृष्णा नदी जो है महाराष्ट्र में बहती हुई फिर कर्नाटक में प्रवेश कर जाती है, उसके बाद तेलंगाना में, उसके बाद आंध्र प्रदेश में, और यहाँ पर आंध्र प्रदेश में अपना मुहाना बनाती है, यानी कि गुंटूर के पास आंध्र प्रदेश में अपना मुहाना बनाती है। कौन सी नदी? कृष्णा नदी। कौन कौन से राज्यों से बहती है? महाराष्ट्र, कर्नाटक के, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना, उसके बाद आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में अपना मुहाना बना लेती है। चलिए आगे बात करते हैं। इसकी कुछ प्रमुख सहायक नदियां हैं, कृष्णा नदी की कुछ प्रमुख सहायक नदियां, उनको हम हल्का से देखते हैं। तो दाएं तट की इसकी सहायक नदियों के बारे में बात करें तो कोयला, ठीक है, पंचगंगा, दूधगंगा, तुंगभद्रा, घाट प्रभा। यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये यहाँ पर देख सकते हैं बरना, पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, माल प्रभा, तुंगभद्रा, ये किसकी सहायक नदियां हैं? आपकी कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं। कौन से तट से आ रही हैं? दाएं तट से आ रही हैं, यानी कि ये राइट वाला है, यानी कि राइट जो है, राइट मतलब सीधे तट से पर आकर जो नदियां मिलती हैं उन्हें हम दाएं तट की नदियां कहते हैं। बाएं तट की नदियों की बात की जाए तो भीमा और मूसी नदियां, इसमें दो प्रमुख नदियां हैं, भीमा और ये मूसी, ठीक है। अब आप अगर मैप अपना खोलने की कृपा करें तो मैं आपको मैप में भी दिखा दूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैप में ये है मूसी नदी। मूसी नदी के बारे में कहा जाता है कि इस नदी के तट पर आपका हैदराबाद बसा हुआ है, ठीक है। इसका ये भीमा आप देख सकते हैं, यहाँ पर भीमा। इसके बाद दाएं तट की नदियों के बारे में अगर बात करें तो ये आपकी दिख रही होगी यहाँ पूर्णा नदी, पंचगंगा, दूधगंगा, मालप्रभा, तुंगभद्रा, ये तुंगभद्रा, ठीक है। तो इस तरह की ये नदियां आपकी दाएं और बाएं तट की नदियां हैं। चलिए, तो यहाँ पर मैंने आपको बता दूं, कोयला इसके पास महाबलेश्वर चोटी है, यानी कि जो कोयला नदी है, कोयला नदी के पास महाबलेश्वर चोटी है। मैं आपको जूम कर दूं, महाबलेश्वर चोटी मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर है महाबलेश्वर, यहीं एक नदी बहती है, इसको हम कहते हैं कोयला नदी। तो कोयला नदी जो कि महाबलेश्वर चोटी के पास में है, ठीक है। इसके बाद पंचगंगा नदी के बारे में अगर बात की जाए तो पंचगंगा नदी यहाँ पर आप देख सकते हैं, पंचगंगा नदी महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में बहती है। दूध गंगा की यदि बात की जाए, दूध गंगा यहाँ पर है, दूध गंगा आपकी महाराष्ट्र और केरल में बहती, महाराष्ट्र और कर्नाटक में बहती है। इसके बाद तुंगभद्रा नदी की बात की जाए तो तुंगभद्रा ये नदी यहाँ से शुरू होती है और ऐसे जाती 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 ये कृष्णा नदी में मिल जाती है। तो तुंगभद्रा नदी जो है कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना की सीमा पर, ठीक है, कर्नाटक वाले क्षेत्र से निकलती है और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की सीमा पर बहती हुई आपकी कृष्णा नदी में मिल जाती है। मूसी नदी की बात की जाए तो मूसी नदी के तट पर हैदराबाद शहर बसा हुआ है। चलिए आगे बात करते हैं। कावेरी नदी के बारे में अगर बात करें तो कावेरी नदी को समझ लेते हैं। तो कावेरी नदी, यह नदी पश्चिमी घाट में कोडागू जिले, जो कि कोडागू जिला कहाँ पड़ता है, कर्नाटक में। तो यह नदी यानी कावेरी नदी कोडागू जिला जिला में ब्रह्मगिरी श्रेणी से निकलती है। यानी कि यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा दूँ, ये है आपका यहाँ पर ये कावेरी नदी निकलती है। यहाँ पर कर्नाटक में कोडागू नामक एक जिला पड़ता है, यहाँ पर ब्रह्मगिरी चोटी है, या कहें ब्रह्मगिरी, यहाँ पर आ, मैं कोशिश कर लूँ यहाँ पर देखने की, शायद इसमें पे मिल जाए, लेकिन आप चलिए कोई दिक्कत नहीं है, इसमें नहीं है। फिर भी मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ कोडागू नामक जिला है कर्नाटक में, कोडागू नामक जिले में ब्रह्मगिरी श्रेणी से आपकी कावेरी नदी निकलती है। ये तो कावेरी नदी जो है यह कर्नाटक से निकलती है, कर्नाटक के बाद तमिलनाडु में बहना शुरू हो जाती है। तमिलनाडु में प्रवेश करने के बाद यह यहाँ पर अपना मुहाना तमिलनाडु के पास ही, तमिलनाडु में ही कावेरी पत्तन में अपना आयताकार मुहाना बनाती है, वो सॉरी आयताकार डेल्टा बनाती है। यानी कि आयताकार डेल्टा बनाते हुए यह बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आयताकार कैसे, जिसके चार भुजाएं होती हैं, यानी कि इस तरह से ये अपना डेल्टा बनाती है। आप देख सकते हैं, यानी कि ये यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चतुर्भुज बन गया है, यानी कि चार इसकी भुजाएं, एक दो तीन चार, ठीक है। चलिए, तो यह यह नदी यानी कि जो कावेरी नदी है, यह नदी वर्ष भर जल से भरी रहती है, क्योंकि यह इसमें यानी कि कावेरी नदी में ग्रीष्मकालीन तथा शीतकालीन दोनों मानसून से जल प्राप्त होता है, यानी कि गर्मियों के मौसम में भी वर्षा का जल इसे प्राप्त होता है और सर्दियों के मौसम में भी इसे वर्षा का जल प्राप्त होता है। ये कारण कावेरी नदी जो है उसमें वर्ष भर जल बना रहता है, ठीक है। यह नदी यानी कि इस नदी पर आपका जो कावेरी नदी है, यह नदी शिव समुद्रम शिव समुद्रम जलप्रपात का निर्माण करती है। कृष्णा नदी तथा कावेरी नदी के बीच में पेन्नार नदी का बेसिन है, जिसको हम आगे बात करेंगे, यानी कि ये कृष्ण कृष्णा नदी है और इसके बाद ये है कावेरी नदी। कावेरी नदी तथा कृष्णा नदी के बीच में आपका पेन्नार नदी बहती है, यानी कि इसका बेसिन है। सहायक नदियों की बात की जाए, यदि आपकी कावेरी नदी की, तो कुछ प्रमुख सहायक नदियां जिसमें आपकी हेमावती, लोक पावनी, अमरावती, अमरावती, लक्ष्मण तीर्थ, स्वर्णावती, ठीक है। तो आइए मैं आप लोगों को यहाँ दिखा देता हूँ। ये कावेरी, ये आपका जिस ओर इसका मुहाना होता है उस ओर इसके मुहाना की तरफ देखते हुए इसका ये वाला जो होगा दायां यानी कि राइट होगा और ये होगा लेफ्ट यानी कि बायां। तो इसके दाएं तट की नदियों के बारे में हम सबसे पहले बात कर लेते हैं। दाएं तट की जो नदी है सबसे पहले है अमरावती, दूसरी है नोयल, तीसरी है भवानी, तीसरी है काबिनी, चौथी है लक्ष्मण तीर्थ, ठीक है। उसके बाद बाएं तट की बात की जाए तो अर्कावती, ठीक है, अर्कावती यानी कि अमरावती और अर्कावती में कंफ्यूजन नहीं होना है आपको। अर्कावती, अर्कावती बाएं तट की नदी है, ठीक है। सिमसा और ये है आपकी हेमावती। तो चलिए आगे बात करते हैं, पेन्नार नदी देख लेते हैं। पेन्नार नदी, पेन्ना या पेन्नार नदी, तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि कृष्णा नदी तथा कावेरी नदी के बीच में एक नदी बहती है, इसको हम पेन्नार नदी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ये पेन्नार कृष्णा नदी है और ये है आपकी कावेरी नदी। तो इसके बीच में एक नदी बहती है, ये है आपकी पेन्नेरू, पेन्नेरू जिसको हम पेन्ना पेन्नार नदी भी कह देते हैं, ठीक है। तो यह नदी कृष्णा तथा कावेरी नदी के बीच में बहती है। पेन्नार नदी कर्नाटक के कोलार जिला के नंदी दुर्ग पहाड़ियों से निकलती है। कहाँ से निकलती है? जो पेन्नार नदी है वह नंदी दुर्ग पहाड़ियों से निकलती है। कौन सी नदी? पेन्ना या पेन्नार नदी। चलिए इतना जानना काफ़ी है, यानी कि कभी भी पूछा है कहाँ किसके किस किन नदियों के बीच में है, कृष्णा नदी तथा कावेरी नदी के बीच में ये नदी बहती है। कहाँ से निकलती है? कर्नाटक से निकलती है, कोलार जिले के नंदी दुर्ग पहाड़ियों से। चलिए बैगई नदी के बारे में बात करते हैं। कावेरी नदी के ठीक नीचे है बैगई नदी, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो बैगई नदी में आप लोगों को दिखा दूं, यहाँ पर ये नदी बहती है, आप ये देख सकते हैं यहाँ पर, तो जो बिल्कुल ठीक पम्बन द्वीप के पास में जाकर गिरती है, ठीक है, मदुरै से इसी नदी के तट पर है। तो तमिलनाडु में मदुरै नगर, मदुरै नगर से एक नदी निकलती है जिसको हम बैगई नदी कहते हैं। यह पाक जलसंधि में अपना जल गिराती है। कहाँ से निकलती है? फिर से मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। मदुरै जो नगर है, यहाँ पर तमिलनाडु से मदुरै नगर से एक नदी निकलती है यानी कि बैगई नदी, जो कि पाक जलसंधि में अपना जल गिराती है। इतना जानना इसके लिए काफ़ी है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए एक नदी और यहाँ पर रह गई है, जो ताम्र, ताम्रपर्णी नदी है। ताम्रपर्णी नदी यहाँ पर है, ताम्रपर्णी। तो ताम्रपर्णी नदी आपकी तमिलनाडु वाले क्षेत्र से निकलती है और यहीं पर अपना जल गिरा देती है। तो ये हो गई आपकी अरब सागर में ज, वो, बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियों के बारे में जो भी जानकारी थी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए साथियों बात करते हैं अरब सागर में जल गिराने वाली नदियों के बारे में। बंगाली खाड़ी में जल गिराने वाली नदियों के बारे में बात हो चुकी है, अब हम समझते हैं अरब सागर में जल गिराने वाली नदियों के बारे में। चलिए यहाँ सबसे पहली जो नदी मैंने रखी है उसका नाम है लूनी नदी। वैसे तो ये अरब सागर में नहीं पहुंचती है, लेकिन फिर भी इसको अरब सागर की नदी के रूप में देखा जाता है। होता क्या है, इसकी उद्गम सबसे पहले देख लेते हैं। वैसे उद्गम उद्गम तो नहीं है इसका कोई खास। ये यहाँ पर एक जिला पड़ता है, इसको हम कहते हैं अजमेर, जो कि अरावली पर्वत श्रेणी वाले क्षेत्र में ही पड़ता है। तो अरावली पर्वत के जो उत्तरी क्षेत्र है, यहाँ से एक नदी निकलती है, इसको हम कहते हैं अजमेर से ही निकलती है, ये अजमेर के पास से एक नदी निकलती है, ठीक है। यहाँ पर ये देख सकते हैं अजमेर वाले क्षेत्र से निकलती है, यहाँ पर जाती है दक्षिण की ओर बहती हुई बहती हुई, और ये कच्छ का रण पड़ता है। कच्छ के रण में यह नदी क्या होती है, दलदली क्षेत्र में विलीन हो जाती है या कहीं समा जाती है। यही एक कारण है कि जो लूनी नदी है उसको अंतः प्रवाही क्षेत्र कहते हैं, यानी अंदर ही अंदर जिसका प्रवाह होता है, ऊपरी सतह पर नहीं दिखाई पड़ता है, यानी कि अंदर ही अंदर प्रवाह होते हुए यह कच्छ के रण में दलदली क्षेत्र में क्या होती है, विलीन हो जाती है। इतनी इसके लिए जानना काफी है। कहाँ से निकलती है, अजमेर वाले क्षेत्र से, यानी अरावली पर्वत श्रेणी से अजमेर वाले क्षेत्र से, यानी कि अजमेर कहाँ पड़ता है, राजस्थान में, राजस्थान से निकलती है और दक्षिण दक्षिण पश्चिम की ओर ये प्रवाहित होते हुए कच्छ के रण में विलीन हो जाती है। कच्छ का रण कहाँ पर पड़ता है, गुजरात में, ठीक है। तो आइए देखते हैं। तो यह नदी अजमेर में अरावली पर्वत से निकलकर कच्छ के दलदली क्षेत्र में क्या करती है, कच्छ के रण के दलदली क्षेत्र में क्या होती है, विलीन हो जाती है। यह अंतः प्रवाही नदी कहलाती है क्योंकि यह अंदर ही अंदर प्रवाह करती है, यानी कि सतह पर कम आ पाती है। इस नदी को हम लबड़ नदी भी कहते हैं क्योंकि ये जो कच्छ का रण वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर समुद्र का पानी घुसाता है, नमकीन पानी जो, तो ये बिल्कुल लबड़ का मतलब सीधा सीधा मतलब होता है वो क्या बोलते हैं, नमक। तो यह एक नमकीन नदी भी इसको हम कह सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। दूसरी नदी है साम साबरमती नदी। साबरमती नदी की यदि बात की जाए तो यह नदी अरावली पहाड़ियों से राजस्थान के उदयपुर जिले से निकलती है, यानी कि यह है अरावली पहाड़ियाँ। अरावली पहाड़ियाँ में यहाँ चित्तौड़गढ़ देख सकते हैं, मेवाड़ का पठार, इसके ठीक नीचे यहाँ पर देख सकते हैं उदयपुर। तो उदयपुर से एक नदी नदी निकलती है अरावली पर्वत श्रेणी से, यहाँ इस, ये इसका नाम है साबरमती नदी, ठीक है। तो साबरमती नदी अरावली पहाड़ियों के या अरावली पहाड़ियों से राजस्थान के उदयपुर जिले से निकलती है। ये दक्षिण पूर्व की ओर, सॉरी दक्षिण पश्चिम, यानी कि ये उत्तर उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, तो ये पश्चिम वाला क्षेत्र और ये दक्षिण वाला क्षेत्र, इसके बीच का भाग क्या कहलाएगा, दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र। तो यह नदी दक्षिण पश्चिम दिशा में बहती हुई खंबात की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है, ठीक है, या क्या खंबात की खाड़ी में विलीन हो जाती है। यहाँ पर ये बहती हुई आती है, यहाँ पर गांधीनगर पड़ता है, या फिर मैं यहाँ पर आपको दिखा सकता हूँ, ये आपकी साबरमती नदी, ये यहाँ से आबू पहाड़ियों के पास से उदयपुर जिले से ये नदी निकलती है और ये गांधीनगर रास्ते में अहमदाबाद और ये आपकी गंगा वो खंबात की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। कौन सी नदी, साबरमती नदी। चलिए चलिए माही नदी के बारे में बात कर लेते हैं। माही नदी कहाँ से कहाँ तक है? तो यह नदी मध्य प्रदेश में विंध्य की विंध्य पर्वत श्रेणी से निकलती है, यानी कि जो बंद विंध्य पर्वत श्रेणी है मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र से, यह विंध्य पर्वत श्रेणी से मध्य प्रदेश से निकलती है और बांसवाड़ा होते हुए ये आपका इस तरह से ये गोधरा और ये बड़ोदरा होती हुई खंबात की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। तो यह नदी मध्य प्रदेश में विंध्य की श्रेणी से निकलती है और खंबात की खाड़ी में अपना जल गिराती है। यह नदी यानी कि माही नदी इसलिए प्रसिद्ध है, या कहें माही नदी इसलिए एग्जाम के लिए भी जरूरी है कि जो माही नदी है इसके बारे में पूछा जाए कौन सी भारतीय नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, यानी कि मान लीजिए कर्क रेखा है, कर्क रेखा को एक बार पार करती है, एक बार काट दिया और फिर ऐसे मुड़ती हुई ये कर्क रेखा को दोबारा काट देती है। तो इस तरह से कर्क रेखा को ये दो बार काटती है या हम कह सकते हैं दो बार पार करती है। तो ये किसका काम है? माही नदी का। ठीक है, फिर से मैं बोल दे रहा हूँ, माही नदी मध्य प्रदेश के विंध्य पर्वत श्रेणी से निकलती है और उत्तर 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 पश्चिम की ओर बहती हुई फिर ये दक्षिण पश्चिम की ओर निकल जाती है और यहाँ पर खंबात की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बात करते हैं घग्गर हकरा नदी के बारे में। ये बीच की नदी है ना, तो ये बंगाली खाड़ी में अपना जल गिराती है, ना ही अरब सागर में गिराती है। ठीक है, ये बीच में ही खत्म हो जाती है। तो आइए समझते हैं, जितना मैंने इसमें लिख दिया इतना ही काफ़ी है जानने आप के लिए, आप लोगों के लिए। तो यह एक मानसूनी नदी है। कौन सी? घग्गर हकरा नदी इसका पूरा नाम है। यह एक मानसूनी नदी है। यह हिमालय के शिवालिक श्रेणी से शिमला जिले से निकलती है, शिमला वाले क्षेत्र से निकलती है। यह आपके हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान में बहती हुई आपके राजस्थान में जैसी प्रवेश करती है, हनुमानगढ़ एक जगह पड़ती है, हनुमानगढ़ के पास भटनेर में यह विलीन हो जाती है। यहाँ पर आपका शिमला है, यहाँ पर शिवालिक श्रेणी है, शिवालिक श्रेणी से यहाँ पर शिमला पड़ता है, शिवालिक से ये यहाँ पर ऐसे नीचे दक्षिण की ओर बहती है और यहाँ पर ये आप यहाँ पर घग्गर नदी देख सकते हैं। घग्गर नदी राजस्थान के राजस्थानी भाग में विलीन हो जाती है। इतना काफ़ी है इस नदी के लिए जानने के लिए। चलिए आगे बात करते हैं। अरब सागर में जल गिराने वाली नदियों में सबसे प्रमुख नदी, सबसे बड़ी नदी, पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे प्रमुख नदी है, इसको हम कहते हैं नर्मदा नदी। ठीक है, तो यह नदी मध्य प्रदेश तथा छत्तीसगढ़ सीमा के पास से मैकाल पर्वत की अमरकंटक चोटी से निकलती है। जब मैं आपको सोन नदी के बारे में बता रहा तब मैंने बताया था कि एक पहाड़ी है जो कि सतपुड़ा श्रेणी का ही भाग है, यानी सतपुड़ा श्रेणी को तीन भागों में बांट दिया जाता है, राजपीपला, महादेव और मैकाल। मैकाल पहाड़ी पर एक चोटी है, इसको हम कहते हैं अमरकंटक। इससे तीन नदियाँ निकलती हैं मैकाल पहाड़ी से। वैसे तो अमरकंटक चोटी से जो दो नदियाँ निकलती हैं, एक तो है आपकी सोन नदी जो कि गंगा में जाकर मिल जाती है, दूसरी है आपकी नर्मदा नदी जो कि पश्चिम की ओर अरब सागर में अपना जल गिराती है, तीसरी है महानदी जिसके बारे में हमें यहाँ नहीं जानना है। तो सोन नदी आपकी ऊपर चली जाती है, नर्मदा के बारे में हमें जानना है। ठीक है, तो आइए समझते हैं। तो यह नदी यानी कि नर्मदा नदी मध्य प्रदेश तथा छत्तीसगढ़ सीमा के पास से मैकाल पर्वत की मैकाल पर्वत की अमरकंटक चोटी से निकलती है। यह मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात में बहते हुए भड़ौच के पास, भड़ौच कहाँ है मैं आपको भड़ौच दिखा देता हूँ, ये आप देखते हैं भरूच, भरूच, भड़ौच, इस तरह से आप अलग अलग हिंदी में जब इसका ट्रांसलेशन किया जाता है तो अलग अलग तरीके से कर देते हैं। तो मैंने क्या बताया, भड़ौच या भरू भरूच के पास खंबात की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। कौन सी नदी? नर्मदा नदी, ठीक है। मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, यहाँ पर है मैकाल पहाड़ी, मैकाल पहाड़ी पर एक चोटी है, इसको कहते हैं अमरकंटक। अमरकंटक से अमरकंटक से एक नदी निकलती है जो कि पश्चिम की ओर बहती हुई भरूच के पास पहुंचती है और खंबात की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। यह एक भ्रंश घाटी में बहती है नदी, यानी कि यहीं पर अपना ये जो नदी है यानी कि भरूच के पास अपना ज्वार नदमुख बनाती है, यानी कि यह नदी अपना डेल्टा नहीं बनाती है। क्यों नहीं बनाती, इसको हम आगे समझेंगे। यह नदी सतपुड़ा तथा विंध्य विंध्याचल के बीच में एक भ्रंश घाटी से होकर बहती है, यानी कि नर्मदा नदी के उत्तर में विंध्याचल पर्वत श्रेणी और नर्मदा नदी के दक्षिण में सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है, ठीक है, सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है। इस नदी के उत्तर में विंध्याचल तथा दक्षिण में सतपुड़ा, ये मैंने बता दिया आपको। तो ये ज्वार नद मुख क्यों बनाती है? मैंने जब आप लोगों को बताया था कि डेल्टा का निर्माण जब होता है, जब नदी जो होती है बहुत ऊंचे क्षेत्र से आती है, या ऊंचे नहीं काफ़ी दूर से आती है और कई सारी सहायक नदियां होती हैं, तो वो सहायक नदियां क्या करती हैं, इसमें माल लेकर आती है। माल मतलब मलबा, अवसाद वगैरह वगैरह लेकर आती हैं। तो नदी जो होती है अपनी घाटी को भी गहरा करती है। तो नदी जब हल्के ढाल पर पहुंचती है, यानी कि ढाल जब उसका मंद हो जाता है, तो जो ऊपर क्षेत्र, ऊपरी क्षेत्र से जब जो माल लेकर आती है, जो मलबा लेकर आई थी, वो आगे तक ले जाने में सक्षम नहीं होती। जब मुहाने तक नदी पहुंचती है तो कम ढाल होने के कारण वह अपना माल क्या होती है, अपना जो मलबा होती है अपने मुहाने पर ही डाल लेती है। अपने मुहाने पर जब डाल लेती है तो उससे एक डेल्टा नुमा आकृति बन जाती है, इसको हम डेल्टा कहते हैं, ठीक है। डेल्टा नुमा जब आकृति बन जाती है तो इसको हम डेल्टा कहते हैं। इसकी शर्त यही होती है कि बहुत दूर से आनी चाहिए नदी, उसमें कई सारी सहायक नदियां होनी चाहिए और बहाव उसका मंद होना चाहिए, ना कि तीव्र। लेकिन दूसरी ओर आपकी जो नर्मदा नदी है वह एक भ्रंश घाटी में बहती है और इसका ढाल बहुत तीव्र है और इसमें ज़्यादा सहायक नदियां नहीं हैं, यानी कि इसकी जो बड़ी बड़ी इसमें ज़्यादा सहायक नदियां नहीं हैं, यानी कि इसमें एक आध दुक इक्का दुक्का नदी मिलती हैं छोटी छोटी, और इसलिए इसमें ज़्यादा माल इकट्ठा नहीं हो पाता। और दूसरा कारण यह है कि यह पर्वतीय यानी पठारी क्षेत्र से होकर बहती है, तो ये पत्थर पर आती है तो अपनी घाटी को और गहरा नहीं कर पाती है, ठीक है। ये कई कारण है, इसलिए ये जो होती है बहुत तीव्र ढाल के कारण ये अपना जो माल होता है एकदम सरर करते हुए कहाँ पर डाल देती है, समुद्र में डाल देती है। इसलिए क्या होता है, ये ज्वार नदमुख का निर्माण करती है, ना कि डेल्टा का, क्योंकि इसके मुंह पर क्या नहीं हो पाता है, माल जमा नहीं हो पाता। चलिए नर्मदा नदी, इसके अपवाह क्षेत्र को, इसके इस यानी कि जो नर्मदा नदी है इसके अपवाह क्षेत्र की खासियत यह है कि इसकी सहायक नदियां न के बराबर हैं। फिर भी कुछ छोटी मोटी सहायक नदियां हैं, जानना वैसे जरूरी नहीं है लेकिन मैं बता दे रहा हूँ, कभी गलती से आ जाती है। बाएं तट की जो सहायक नदियां हैं, दायां बायां वैसे जरूरत नहीं है, बाएं तट की जो सहायक नदियां हैं तवा, दूध, शक्कर, तवा, दूधी, शक्कर, ठीक है। दाएं तट की बात करें तो यानी कि ये खाने वाली चीज़ें हैं इधर, और ये नीचे वैसे कुछ प्रजातियां भारत देश में पाई जाती हैं जो इन जानवरों को भी खा लेते हैं, तो नीचे भी खाने वाली चीज़ें हैं, लेकिन जानवर हैं। हम सो जो साधारण व्यक्ति हैं इन जानवरों को नहीं खाते हैं, किसी भी जानवर को नहीं खाते हैं, क्योंकि मैं एक शुद्ध शाकाहारी व्यक्ति हूँ, इसलिए ऊपर वाली चीज़ मैं खाता हूँ, नीचे वाली नहीं, ठीक है। तो जो नीचे वाली चीज़ खाते हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात है। तो चलिए देखते हैं मैंने क्या बताया। बाएं तट की जो नदियाँ हैं वो खाने वाली हैं, तवा दूधी शक्कर, यानी तवा पर दूध गर्म करेंगे और उसमें चीनी मिला देंगे, ठीक है। दाएं तट की जो नदियाँ हैं हथनी, हिरणी और ऊँटी, ठीक है। चलिए, यह नदी जबलपुर के पास धुआंधार जलप्रपात का निर्माण करती है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया नर्मदा नदी के बारे में जो भी प्रमुख था। चलिए साथियों, बात करते हैं तापी या ताप्ती नदी के बारे में। तो यह नदी आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये विंध्याचल, विंध्याचल के दक्षिण में नर्मदा नदी बहती है। नर्मदा नदी के दक्षिण में आपकी एक पहाड़ी है जिसको हम कहते हैं सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, और इसी के दक्षिण में इसी के दक्षिण में यहाँ पर एक नदी बहती है, इसको हम कहते हैं तापी नदी, ठीक है। तापी नदी के भी दक्षिण में अजंता पहाड़ी है, तो अजंता पहाड़ी दक्षिण में और ऊपर सतपुड़ा श्रेणी, तो अजंता और सतपुड़ा के बीच में एक नदी बहती है, इसको हम क्या कहते हैं, तापी नदी कहते हैं, यानी कि यह एक भ्रंश घाटी में होकर बहती है। तो आइए तापी नदी के बारे में देख लेते हैं। ये तो यह नदी यानी कि तापी नदी मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्तई नामक स्थान के पास से सतपुड़ा के महादेव पर पहाड़ी के दक्षिण से निकलती है। इसको साधारण भाषा में आपको समझा देता हूँ। मैंने अभी बताया था कि यह है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में एक जगह पड़ती है उसको कहते हैं बैतूल का पठार। ये जूम करके आप यहाँ पर देख सकते हैं बैतूल का पठार। तो बैतूल का पठार पर यहाँ पर एक जिला पड़ता है, उसको कहते हैं बैतूल जिला। बैतूल जिला के पास एक स्थान है उसको कहते हैं मुल्तई। मुल्तई जो जिला है वो मुल्तई स्थान है वह आपका महादेव के ठीक दक्षिण में पड़ता है, यानी कि यहाँ पर मुल्तई नामक स्थान है। तो मुल्तई से एक नदी निकलती है, इसको हम कहते हैं तापी नदी। तापी नदी आपकी सतपुड़ा और अजंता पहाड़ियों के भ्रंश घाटी में बहती है। यह नदी सतपुड़ा तथा अजंता के बीच में एक भ्रंश घाटी में बहती है। यह नदी आपके पश्चिम की ओर बहती हुई अरब सागर की एक जगह है उसको कहते हैं खंबाती खाड़ा, वो सॉरी इधर अरब सागर में एक जगह पड़ती है उसको हम कहते हैं खंबात की खाड़ी। खंबात की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। यह भी नदी यानी कि यह नदी यानी कि तापी नदी भी ज्वार नद मुख का निर्माण करती है। यह भी डेल्टा नहीं बनाती है। क्यों नहीं बनाती है? जो शर्त आपकी नर्मदा नदी के लिए थी वही शर्त इसके लिए, यानी कि माल नहीं ला पाती है, ज़्यादा दूर से नहीं बहती है, ढाल इसका तीव्र है, अपने मुहाने पर माल इकट्ठा नहीं कर पाती, ऐसी वही सारी कारण। चलिए बात करते हैं अन्य छोटी छोटी नदियों के बारे में, कुछ बात कर लेते हैं। छोटी छोटी नदियां हैं, एकदम आती हैं और समाप्त हो जाती हैं, तो उनको हम हल्का से देख लेते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे गुजरात वाले क्षेत्र की कुछ नदियों के बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हो गुजरात की, गुजरात को मैं आपको कर देता हूँ जूम। यहाँ पर है ये आपकी गिर पहाड़ियाँ और ये ऊपर गिरनार पहाड़ियाँ, यहाँ पर बरदा पहाड़ियाँ और ये है मांड पहाड़ियाँ, ठीक है। तो गिर पहाड़ियों के पास से एक नदी निकलती है उसको कहते हैं सतरंजी, और गिर पहाड़ियों में ये जाकर आगे बढ़ जाती है और यहाँ पर खंबा, यहाँ पर यहाँ पर अपनी जल को गिरा देती है। और दूसरी जो नदी है यहाँ पर भदर नदी, भदर नदी यहाँ से निकलती है और ये आपकी पोरबंदर तट पर अपना क्या करती है, जल को गिरा देती है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, गुजरात में दो प्रमुख नदियां हैं, भादर नदी और सतरंजी नदी। दूसरा आते हैं गोवा की तरफ। गोवा में दो नदियां प्रमुख हैं, मांडवी नदी और ज्वारी नदी। मांडवी और ज्वारी नदी, ज्वार जो ज्वारी नदी है जो ज्वारी नदी है गोवा की सबसे बड़ी नदी है। तीसरा नंबर आता है आपका कर्नाटक का। कर्नाटक में एक प्रमुख नदी है, इसको हम कहते हैं शरावती नदी। ठीक है, कर्नाटक में नदी जो बहती है इसको हम कहते हैं शरावती नदी। चलिए इतना काफी, आगे बात करते हैं सब। अब हम आते हैं यहाँ दक्षिण भारत की ओर। यहाँ पर ये जो आपका केरल वाला क्षेत्र है, यहाँ पर कुछ नदी हैं और उनको बात हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो केरल की कुछ दो तीन नदियां हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और कन्फ्यूजन वाली ज़्यादा हैं नदियाँ। तो सबसे पहला ये जो नदी है वो है पेरियार नदी। तो पेरियार दूसरी सबसे बड़ी नदी है किसकी? केरल की। कैसे है ये कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा रहता है। पेरियार जो नदी है केरल की दूसरी सबसे बड़ी नदी कहते हैं, जबकि लोग तो कहते हैं कि ये सबसे बड़ी नदी है, दूसरी नहीं है। तो समझते हैं, तो जो पेरियार नदी है उसकी लंबाई कितनी है? 244 किलोमीटर, जबकि भरतपुझा की लंबाई कितनी है? 250 किलोमीटर। लेकिन जो कि पेरियार नदी है वह केरल में केवल 209 किलोमीटर ही दूरी तय करती है। यही एक कारण है कि पेरियार नदी केरल की दूसरी सबसे लंबी या दूसरी सबसे बड़ी नदी है, जबकि भरतपुझा जो नदी है वह केरल की सबसे बड़ी या सबसे लंबी नदी है। ठीक है, केरल की तीसरी सबसे बड़ी नदी की अगर बात करें तो वो है आपकी पाम्बा नदी, जिसकी लंबाई कहाँ पर? केरल में 176 किलोमीटर है। ठीक है, भरतपुझा को हम पोन्नानी नदी भी कहते हैं, केरल की सबसे बड़ी नदी है। समझ में आ गया, कारण समझ में आ गया क्यों केरल की सबसे बड़ी भरतपुझा है। ठीक है, चलिए तो ये हो गई अरब सागर में जल गिराने वाली नदियों के बारे में जो भी जानकारी थी। चलिए भारत की झीलों के बारे में बात करते हैं, प्रमुख झीलें और इम्पोर्टेंट और मोस्ट इम्पोर्टेंट। चलिए देखते हैं, इनको समझते हैं। तो भारत की जो ज़्यादातर झीलें हैं वह उत्तर के पर्वतीय क्षेत्र में यानी कि हिमालयी जो क्षेत्र है इसमें प्रमुख झीलें पाई जाती हैं। समझ आ गया। इसके निर्माण के आधार पर यानी कि जो झीलों का निर्माण हुआ है उनके आधार पर इन्हें कुछ प्रमुख भागों में बांट दिया गया है। उनको हम देख लेते हैं कौन कौन से भाग हैं। सबसे पहले बात करेंगे विवर्तनिकी झीलें। विवर्तनिकी झीलें वो इसमें है नंबर एक है बुलर झील, जम्मू कश्मीर में झेलम नदी पर स्थित है। यानी कि मैंने आपको बताया था कि झेलम जो शेषनाग झील से जब निकलती है तो इस तरह से बुलर झील की होते हुए जाती है, विसर्पण करती है और वहां पर एक झील का निर्माण करती है जिसको हम कहते हैं बुलर झील। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ बुलर झील, ये आपकी झेलम नदी यहाँ से निकली, इस तरह से ये ऊपर बहती हुई, यहाँ पर ये इस तरह से यहाँ पर बहती हुई, यहाँ पर ये बुलर झील, तो बुलर झील का निर्माण करती है। ठीक है, तो बुलर झील जम्मू कश्मीर में झेलम नदी पर स्थित है। यह झील भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। कैसे पानी की? मीठा मतलब पीने योग्य जो पानी होता है, जो खारा न हो, उसे मीठा पानी कहते हैं। छोटे पे मैं जब मैं पढ़ रहा था, मैं थर्ड एंड सेवेंथ एंड फोर्थ में ऐसे कुछ था, तो मुझे ये लगता था कि जो मीठे पानी की झील है तो मुझे लगा कि वो शरबत वाली झील होगी, लेकिन ऐसा नहीं। वो गाना भी बना था, फर्जी गाना है, तू रंग शरबतों का, पता नहीं ऐसे कुछ गाना है, तू रंग शरबतों का मीठे घाट का पानी, पता नहीं क्या है, तो ऐसे कुछ गाना भी बना है। तो ये जो झील होता है मीठे पानी का अर्थ ये नहीं कि वो वहाँ पर शरबत मिलता है, मीठे पानी का अर्थ हुआ कि वो नमकीन नहीं है, यानी कि पीने योग्य है। पीने योग्य है यानी कि वो खारा नहीं है, तो जाहिर सी बात है उसका शरबत अपने आप बन जाएगा। चीनी डालेंगे, घोल लेंगे। अगर वह नमकीन है तो कितना भी उसमें चीनी डालोगे तो वो पीने योग्य नहीं बनेगा, इसलिए वो मीठा पानी बन ही नहीं सकता। चलिए तो आगे बात करते हैं, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील बुलर झील है। चलिए दूसरी देखते हैं ज्वालामुखी या क्रेटर झील। इनको हम जब कभी डिटेल में देखेंगे तब हम जानेंगे कैसे ज्वालामुखी झीलें बनती हैं, कैसे क्रेटर झीलें बनती हैं, कैसे विवर्तन की। अभी हमें यहाँ पर भागों में बांट दिया है। ज्वालामुखी या क्रेटर झील की बात अगर करें तो महाराष्ट्र की बुड़ बुड़ बुलढाणा जिले की लोनार झील है, यानी कि बुलढाणा झील, पता नहीं कैसे कैसे नाम है, बुलढाणा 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 जिले की लोनार झील है। महाराष्ट्र की बुलढाणा जिले में एक झील है जिसको हम कहते हैं लोनार झील। किसके द्वारा हुआ है? ज्वालामुखी, या इसको हम क्रेटर झील भी कहते हैं। चलिए लेगून झील या अनूप झीलों के बारे में हम हल्का सा बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं चिल्का झील किस क्षेत्र में है, किस राज्य में है? उड़ीसा राज्य में चिल्का झील आपकी चिल्का झील। यहाँ पर मैं जूम कर देता हूँ, यहाँ पर ये पुरी, पुरी के पास ये है भुवनेश्वर, भुवनेश्वर के पास में ही एक झील पड़ती है, उसको हम कहते हैं चिल्का झील। चिल्का झील भारत की सबसे बड़ी झील है, खारे पानी की भी तो है ही, सबसे बड़ी झील है कौन सी? भारत की, ठीक है। किस राज्य में स्थित है? आपकी उड़ीसा राज्य में। अरे कहाँ जा रहा है बिना पूछे, रुक, हाँ अच्छा बेटा, हाँ। इसके बाद बात आती है दूसरे नंबर की, जो कि है पुलिकट, जो कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु राज्य के साझे की झील है यह पुलिकट झील। कहाँ पर है पुलिकट झील? मैं आपको पुलिकट झील दिखा देता हूँ। ये है यहाँ पर पुलिकट झील, ठीक है। यह तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश की साझे की झील है। अष्टमुडी झील ये केरल में पड़ती है, आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। अष्टमुडी झील, अष्टमुडी कयाल झील, यानी केरल वाले क्षेत्रों में झीलों को क्या कहते हैं? कयाल कहते हैं, ठीक है। इसके बाद कोलेरू झील जो है आंध्र प्रदेश में ही स्थित है। कोलेरू झील किसके बीच में? गोदावरी और कृष्णा नदी के मुहाने, मुहाना जो है या डेल्टा के बीच में एक झील पड़ती है, इसको हम कहते हैं के कोलेरू झील, जो कि एक अनूप या लेगून झील है। चलिए आगे बात करते हैं। चलिए बात करते हैं वायु या हवा द्वारा निर्मित झीलों के बारे में। सबसे प्रमुख जो है आपकी राजस्थान में ही है सांभर झील। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर सांभर झील, ये लूनी नदी बहती है, फिर बीच में रुक जाती है और आगे बढ़ जाती है फिर लूनी नदी, ठीक है। तो यहाँ पर है सांभर झील जो कि राजस्थान वाले क्षेत्र में है। डीडवाना झील भी आपके राजस्थान वाले राज्य, राजस्थान में ही है। पंचभद्रा नदी भी आपकी राजस्थान में ही है। और ये है लूण करणसर, लूण करणसर झील भी आपकी राजस्थान में ही स्थित है, ठीक है। चलिए बात करते हैं हिमानी द्वारा निर्मित झीलें, यानी कि जो पहाड़ी क्षेत्रों में जो वो होते हैं हिमानी में बर्फ़ जम जाती है, उसमें से कुछ क्या होती हैं, झीलें निकल आती हैं, तो उसको हम देखते हैं। सबसे पहले है राकसताल। राकसताल आप यहाँ पर देख सकते हैं, कैलाश पर्वत के सिर्फ दक्षिण में यहाँ पर देख सकते हैं राकसताल। वैसे मानसरोवर भी है और यहाँ पे चेमायुंगडुंग है, ये भी हिमानी है।
हिमानी द्वारा ही निर्मित झीलें हैं। इसके बाद उत्तर भारत की बात करें तो नैनीताल, भीमताल, सातताल जो कि उत्तराखंड राज्य में स्थित है। और भी झीलों के बारे में बात करेंगे, अलग से देखेंगे, तब तक ये छोटी छोटी पढ़ लेते हैं। चलिए इसके बाद है अन्य झीलों के बारे में अगर बात करें तो फुलहर झील जो पूछी जाती है, कई बार आती है, वो है फुलहर झील आपके उत्तर प्रदेश राज्य में है, पीलीभीत जिला में, पीलीभीत जिले में उत्तर प्रदेश नामक राज्य में है। चपनाला झील आपके असम वाले क्षेत्र में है, चपनाला झील। और बर्फ से ढकी हुई झील जो है घेपन, आप यहाँ पर देख सकते हैं घेपन झील आपकी बर्फ से ढकी हुई झील है, यानी कि झील थी उसके ऊपर बर्फ जम गई है, उसको हम क्या, घेपन झील कहाँ पर स्थित है? आपकी हिमाचल प्रदेश में। चलिए आगे बात करते हैं। तो मैंने यहाँ पर झीलें बना दी हैं, उनको अलग अलग क्षेत्रों में देख सकते हैं और यहाँ पर आप इसकी जो चाहे जो भी करना चाहे कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर उसका एक डायग्राम बना दिया है। सबसे पहले बात करते हैं जम्मू कश्मीर राज्य की झीलों के बारे में। तो आपकी जम्मू कश्मीर की प्रमुख झीलें हैं बुलर झील, डल झील, गाड़सर झील, अनंतनाग झील, बेरीनाग झील, शेषनाग झील, कौरण कौसर कौसरनाग झील, सिमोरीरी झील, गंगावल झील और मानसबल झील, ठीक है। इसके बाद चंडीगढ़ की बात करें तो एकमात्र उसमें प्रमुख झील है वो है सुखाना झील, वो सुखाना झील, ठीक है, सुखना झील या सुखाना झील, ठीक है। इसके बाद हिमाचल प्रदेश की बात करें तो आपकी भृंगु विरंगु झील, मंछियाल झील, मच्छियाल झील, रेणुका झील, सूरत ताल और चंद्रताल। उत्तराखंड की बात अगर की जाए तो नैनीताल, डोडीताल, भीमताल, सातताल, नोक, हेताल, देवताल, खुरपाताल, तरह तरह के खतरनाक नाम है, और राकसताल। वैसे तो ये आपके उत्तराखंड वाले क्षेत्र में नहीं, लेकिन यहाँ पर है उत्तर में इसके, यहाँ कैलाश पर्वत पे, ठीक है। इसके बाद बात करें राजस्थान के बारे में तो राजसमंद, जयसमंद, नक्की, सांवर, फतेह सागर, लूण, लूण, करणसर और डीडवाना, फिहोला, अनासागर, ढेवर, कुचालान, पुष्कर झील, ठीक है, ये प्रमुख झीलें हैं। इसके बाद महाराष्ट्र की अगर बात की जाए तो लोनार झील और पोवई झील, ठीक है। इसके बाद आपके कर्नाटक में एक प्रमुख झील है उसको बेलानदुर झील कहते हैं। इसके बाद आपकी केरल में प्रमुख झील है उसको कहते हैं बेम्बानाथ झील, अष्टमुडी झील, यहाँ पर केरल में जो झीलें होती हैं उनको हम कयाल कहते हैं। सोंगमा झील जो है आपकी सिक्किम में सोंगमा झील, सोंगमा झील। तो ये मणिपुर की अगर बात करें तो मणिपुर में दो प्रमुख झीलें हैं, लोकटक झील और के केबुला लाम जाओ, केबुला लाम जाओ प्रमुख झील है। इसके बाद उड़ीसा में चिल्का झील, आपका तेलंगाना में हुसैन सागर, नागार्जुन सागर, आंध्र प्रदेश में कोल्लेरू, पुलिकट झील और तमिलनाडु में कोडाई कनाल झील और काली वेली झील। यानी कि ये सारी झीलें हैं, मतलब कंबाइंड इनमें सभी प्रकार की, चाहे वो विवर्तन की झील हो, चाहे चिल्का झील हो, चाहे अनूप झील हो, कोई सी भी हो, ये सारी झील हो गई। चलिए तो साथियों ये हो गया भारत का भूगोल का भारत के भूगोल का पहला पार्ट यानी कि फर्स्ट पार्ट। ये इसमें वो आ, मैंने भाग डाला था, यानी कि इसमें वो टॉपिक डाले हैं जिनमें मैप की बहुत ज़रूरत पड़ती है। इसके बाद जो टॉपिक है वो वर्ल्ड ज्योग्राफी से जुड़ा हुआ टॉपिक है, यानी कि पहले आप वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ लें, वर्ल्ड ज्योग्राफी अगर आपने पढ़ ली और उसके बाद आगे का यदि आपने पढ़ा तो जाओ ऐसी चुटकियों में समझ में आएगा। तो मैं इसके बाद में वर्ल्ड ज्योग्राफी का बनाने की कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी। मैं चाहता हूं कि आप लोग इसे शेयर करें, इतनी तेज़ करें, इतनी तेज़ करें कि मैं घबरा जाऊँ। मैं क्योंकि मैंने जब हिस्ट्री का वीडियो बनाया था तो आप लोगों ने क्या किया, इतनी तेज़ी से शेयर किया, आपने लाइक की, कमेंट करके बताया, तो मुझे इतना अच्छा लगा, मैंने उसका दस दिन के अंदर दूसरा वीडियो बना दिया, क्योंकि काफ़ी टाइम लग जाता ना, दस दिन के अंदर मैंने तुरंत दूसरा वीडियो बना दिया। लेकिन आप लोगों ने जो जिस तरह से आपने क्या किया, आपने उसको देखा तो लेकिन डाउनलोड कर करके रख लिया, ना ही आपने उसे लाइक किया ज़्यादा है, ना ही उसे शेयर किया जितना हिस्ट्री को किया था। तो मैंने क्या किया, मेरा इच्छा नहीं हुई, मैंने किया यार मज़ा नहीं आ रहा, तो मैंने उसको नहीं डाला। आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, दूसरों में इधर उधर देंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। मुझे और क्या चाहिए कि लोगों तक माल पहुँचे मेरा जो मैं बना रहा हूँ, भाई सीधी तो बात है ना, लोगों तक माल पहुँचेगा तभी तो मैं और व्यवस्था बनाऊँगा। तो यही एक कार्ड है, आप इसको शेयर किया करें, लाइक किया करें। डिसलाइक करने से पहले एक बार ये बता दिया करें, क्योंकि कुछ लोग तो हरामखोर इतने होते हैं, उन्हें मतलब नहीं, उनने देखा इस हरामखोर की तो शकल ही पसंद नहीं, आँख थो और डिसलाइक कर दिया। वीडियो बहुत गजब बना होगा, लोग अगर तीन सौ लोग हैं, तीन सौ लोग ने देखा, उनमें से कम से कम अस्सी नब्बे लोगों ने लाइक किया, तो एक अगर कीड़ा डिसलाइक करके चला जाता तो जाहिर सी बात है सत्तर लोग क्या बेवकूफ़ हैं यार, सत्तर लोग क्या बेवकूफ़ हैं, यानी कि ये तो अंदाज लगा सकते हैं। तो उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं डिसलाइक करने से पहले एक बार ये बता दिया करें कि यार इसमें कमी कहाँ रहेगी, तो मैं उसे सुधारूंगा, इससे फ़ायदा मिलेगा ना मुझे, यानी कि आप लोगों को भी फ़ायदा मिलेगा, ये जो कमी थी मैंने सुधार ली। चलिए तो ये बात की बातें हैं। चलिए तो ये था फर्स्ट पार्ट, और अगला पार्ट में जल्द पार्ट जल्दी डाल दूंगा, वर्ल्ड ज्योग्राफी का आएगा इसके बाद, उसके बाद आगे की बात करूंगा। तो अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।